Hello my dear students, this is Saloni Pandey, your psychology educator and I welcome you all to your favorite channel Magnet Brains, जहां पर आपको मिलती है 100% free and quality education without any paid subscription So, आज के हमारे इस lecture से हम स्टार्ट करने जा रहा हैं एक new chapter That is your chapter number 7, Human Memory Class 11th psychology हम पढ़ रहे थे अब तक हमने आपकी बुक में जितने भी chapters दिये हुए है Chapter number 6, that is learning तक पूरी तरह से complete कर लिया So, अब एक और new, very interesting और बहुती, entusing chapter आया है That is Human Memory Memory के बारे में हम सभी जानते हैं, है ना? कि हम सभी के पास में memory होती है Memory क्या है? Memory है एक card Mobile phone में पहले जो है, एक card हुआ करता था जिसमें mobile phone में जितना भी सारा data होता था ना उसको क्या करके रखते थे? इस store करके रखते थे अब धीरे धीरे करके ये inbuilt system आने लग गया Mobile phones के अंदर Clear? वैसा ही एक inbuilt system होता है हम सभी humans के अंदर ठीक है? जिसे क्या बोलते हैं? जिसे बोलते हैं human memory और हमसे related जितना भी data आज तक हमने जाना है जो भी सब कुछ हम जानते हैं That gets all stored in your memory तो memory एक तरीके का store house है Clear है? So इसी human memory को in detail हम discuss करेंगे वो भी हर एक topic के साथ में हमारे chapter number 7 That is human memory में But start करने से पहले क्या देखेंगे? देखेंगे कि आपका ये जो chapter है वो आपको कितनी सारी interesting चीजों से introduce करवाने वाला है यानि कि chapter का एक overview हम देखेंगे और एक बहुत छोटा से introduction की भाई human memory होती क्या है? या human memory काम कैसे करती है? And again ऐसा कोई भी नहीं होगा जिसे ये नहीं पता होगा कि memory क्या होती है? अक्सर हम बोलते हैं कि बहुत सी चीजे हमको ध्यान में रह जाती है बहुत सी चीजे हमको याद रह जाती है लेकिन बहुत सी ऐसी भी चीजे होती है जो अक्सर हम भूल जाते हैं क्या होता है अक्सर बहुत सारी चीजों को हम भूल जाते हैं बहुत बार आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि कभी किसी से बात कर रहे होगे और उसका नाम ही भूल गये अभी थोड़ी देर पहले मेरे साथ मैं ऐसा हुआ था कि मैं किसी से बात करी थी और मैं उसका नाम भूल गी ठीक है? और ये situation ना बड़ी embarrassing होती है बड़ा अजीब सा लगता है कि हम जिससे बात करते हैं उसका नाम एकदम से दिमाग से निकल गया और मैं ये साथ में तो दिक्कत भी है मैं बहुत जादा नाम भूल जाती हूँ ठीक है? सब कुछ याद रह जाता है मुझे लेकिन मैं नाम भूल जाती हूँ कि उसका नाम था क्या? ठीक है? और बहुत बार ऐसा भी होता है सबसे जादे interesting कभ होता है जब बिचारे रात भर बच्चे उठते हैं सब गोलमाल हो गया सब भूल गया कुछ याद ही नहीं रहा ये सबसे जादा tragic situation बहुत बार ऐसा भी होता है कि आपके बच्चपन की जब आप बिल्कुल बहुत छोटे से होता है तब कि कोई memory आपको अब तक याद होती है अकसर हमको भी ऐसी चीज़े याद रहती है सब ही humans है सब के साथ में इस सेम चीज़े होती है ऐसा तो है नहीं कि आपके साथ में नहीं होता होगा या आपके साथ में बहुत ज़्यादा होता होगा सब के साथ में equal treatment है तो क्या होता है कि बहुत बार ऐसी चीजे भी होती हैं जो हमको याद रह जाते हैं सालो पुरानी चीजे जो अब तक हमको याद है और पता चला भी एक घंटे पहले क्या होता बहुत याद नहीं रहता तो ये जो human memory है ना ये बड़ी ही interesting है और बड़ी ही dynamic है इसके बारे में हम सभी जानते हैं कुछ ना कुछ तो हम सभी जानते हैं के exactly human memory होती क्या है एक बहुत simple एक word में मैंने आपको बता है storehouse ये human memory क्या है एक तरह का एक storehouse है जो हमसे related सारा data store करके रखता है अब थोड़ा सा एक ऐसा question पूछती हूँ जब तक related अभी तक पढ़ते हुए आए होना उस से related ठीक है देखो ये तो जानगे हो कि chapter बड़ा interesting है और ये memories are related जितने भी games हमारे साथ में होते हैं ना life में ये सारा सब कुछ होता कैसे है ये सब कुछ in detail हम जाने के हमारे इस chapter के अंदर आप देख रहे हो यहाँ पर this is the overview of your chapter number 7 clear इसके अंदर वो सब कुछ है जो आप इस chapter के अंदर पढ़ने वाले हो in detail हम समझेंगे but before coming on that मेरा एक question है आप से ठीक है थोड़ा से introduction देखेंगे थोड़ा से discuss करेंगे chapter को तब मैं आपको बताऊंगी क्या क्या पढ़ने वाले हो एक दम से बता दू यह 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 पढ़ना stage model पढ़ना है आप बोलो कि माडम stage model क्या होता है है ना तो इसलिए पहले थोड़ा से introduction देखेंगे पहले human memory को समझते हैं फिर उसके बाद में सारी चीजों पर हम आते हैं तो question यह है कि human memory आपके psychology में concept processes का part है clear? mainly आपने chapter के अंदर क्या क्या पढ़ा हुआ है मतलब start करते हैं हमारे chapter number one what is psychology से? okay so क्या पढ़ा था? what is psychology? psychology is the study of mind और soul यह हम सभी जानते हैं है ना? but psychology is the study of mind और soul यह सबसे basic definition सबने पढ़िए सबको पता है भाई psychology यही होती है mind and soul होता है अच्छा psychology के अंदर ना? mainly जब psychology को हम ऐजा scientific study नहीं बोलते थे उसके पहले मतलब scientific study जब से हम बोलने लगे हैं तो उसके अंदर और और भी सारी चीज़े आने लगें लेकिन जब नहीं बोलते थे तो उसके पहले it was as simple like psychology is the study of mind आपके माइन में जो भी कुछ चल रहा है तीरे धीरे इसके अंदर थोड़ा scientific parameters को हमने डाला थोड़ा facts वगेरा पर हम बात करने लगे and finally we concluded that psychology is the study of mental processes human behaviors human experience पढ़ा है yes or no जल्दी बता हो comment section के अंदर बता हो ये पढ़ा है ना ये चीज़ पता है और मैंने पढ़ा ही है बहुत डीटेल में पढ़ा ही है तो basics तो clear है ना आपके so अब psychology अगर mental processes okay mental processes human behavior और human experiences okay so now अगर हम सबसे simple में जो समझते हैं psychology को वैसे psychology बढ़ी वास्त है ना उसमें तो बहुत सारी चीज़े आती है इतनी सारी चीज़े आती है कि हमेशा पढ़ती रहोगे पढ़ती रहोगे पढ़ती रहोगे है ना बहुत wide scope है psychology का human memory पढ़ी आ रहे हूं मैं इन सारी चीज़ों के थुरू मैं human memory पर आ रहे हूं और आपसे question पूछूंगी जिसका answer आपको मुझे comment section में देना है और मैं देखूंगी सबसे पहले कौन मुझे reply देता है और किसको यह चीज जो है पता है जिसने psychology बहुत अच्छे से पढ़ी होगी ना उसको बहुत अच्छे से answer आ जाएगा तो मैं कहां थी कि psychology जो है वो बहुत ही wide scope है उसका बहुत सारी चीज़ों उसके अंदर आती है but we basically, basically हम इन तीन चीज की बात करते है mind, behavior, experience now from all these three human memory comes under which domain दताओ अब ये सवाल है आपसे कि mental processes, human behavior, human experiences इन तीनों में से human memory को आप कहां पर रखोगे और मैं मतलब बिल्कुल ये ना ऐसे guarantee के साथ में बोल सकती हूँ कि 90 to 95% students ने मुझे सही answer दे दिया होगा comment section के अंदर जल्दी बताओ दिया है या नहीं दिया और सही answer होगा सही answer क्यों होगा क्योंकि इतना मुझे आप पर भरोसा है और खुद पर भी है कि अभी तक मैंने आपको जितना भी पढ़ाया है ठीक है और आप मुझे अगर follow कर रहे हो सो आपको यह चीज़ पता है कि human memory comes under which domain yes mental processes clear human memory comes under mental processes अच्छा आप psychology नहीं भी पड़ी तो भी पता है behavior का memory से कोई ले ना देना नहीं experiences का कोई ले ना देना नहीं mind से related है behavior मतलब ही memory आपकी क्यों mind में ही तो सारा store करते हो और एक चीज़ पता है ना क्या mind और brain अलग-अलग है बिल्कुल mind और brain जो है वो दोनों ही different entities है clear अब एक और question है ठीक है अब एक और question है और इसका answer अगर आपने दिया तो again you are very great student ठीक है mental processes हो गया now under mental processes mental processes में भी बहुत सारी चीज़े होती है ना तो mental processes के कौन से domain में आपका human memory आता है okay memory को हम कहां पढ़ते हैं so a term आपने पढ़ा होगा मतलब ऐसे तो question आप से आपको मुझा answer देना चाहिए but मैं थोड़े सा और hints देती जाते हैं थोड़े सा और hints देती जाती है we have studied about a process that is a process of knowing जिसके अंदर हम चीजों को समझते हैं understand करते हैं जानते हैं ठीक है knowing जानते हैं understand करते हैं learn करते हैं learning you have studied in your previous chapter chapter number six clear so वहां भी उस process के भारे में मैंने जिक्र किया था तब भी मुझे फिर से बताओ ठीक है फिर से बताओ मुझे की mental processes जो है वो आपका किस process के अंदर आता है ठीक है understanding knowing और आपका learning etc etc all these comes under the domain of which kind of mental processes जल्दी से बताओ जल्दी comment section के अंदर मुझे answer दो then I will tell you the correct answer yes cognition the correct answer is cognition what is cognition cognition is the process of knowing understanding यह साथी चीज़े तो हमारे mental processes के अंदर जो cognition है ना cognition का मतलब क्या होता है process of knowing इसी के अंदर यह human memory का सारा part है तो क्या पढ़ने वाले हो क्या पढ़ोगे mind पढ़ोगे clear so हम पढ़ने वाले है mind को okay और हम सब जानते हैं कि mind जो है वो बड़ा ही interesting है ठीक है सबका mind बिलकुल different तरीके से काम करता है सभी बिलकुल different जो है मतलब humans है different humans का मतलब यह complex species है सबके different different genetics है सबका different environment है तो हम सभी एक दूसरे से different है clear हम सभी का mind differently work करता है okay तो हमारी memory भी obvious है कि बिलकुल different ही होगी है ना हम मेंसे कुछ होंगे जिनकी memory बड़ी sharp होगी बोला जाता ना ऐसा सुना होगा कि अरे वा आपकी तो memory बड़ी sharp है ठीक है और किसी को बोला जाता है कि मतलब कोई खुझ से भी बोल देता है कि यार मेरी memory तती अच्छी नहीं है मुझे चीज़े ध्यान नहीं रहती है ठीक है जैसे अभी मैंने commit किया कि मुझे नाम याद नहीं रहते हैं मैं बहुत जल्दी नाम भूल जाती हूं अभी मैंने कोई चीज कोई मुवी के में बात कर रही होंगी मैं उसकी पूरी स्टोरी बता दूंगी लेकिन नाम याद नहीं आएगा ठीकिक मेरे साथ में यह दिक्कत है आपके साथ भी दक्रास हूं बढ़े होगी नाकुज नाकुन होकी कुछ सुर्ण रिलेट करी अब होगे कि, भी ही दिल्चस्प एक चीज धर बड़ी ट्रिकी चीज तहीं बहुत सारी ट्रिक्स करती हमारे सुर्ण में मेमोरी so basically memory indeed is very fascinating yet intruding human memory बड़ी ही दिल्चस्प सी faculty है यह आपकी memory ठीक है और आपको जो life के मज़दार experiences होते हैं न वो भी कहीं न कहीं यह memory से ही related होते हैं so indeed it functions to preserve our sense who we are maintains our interpersonal relationships अब ध्यान देना ठीक है अभी तक तो सवाल जवाब और सारा कुछ जो है मैंने आपको बता दिया कि क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता है अब थोड़ी सी ध्यान देने वाली बात ठीक है मतला अभी तक भी ध्यान देना ही था बट अब जो है थोड़ी सी और amazing चीजों को discuss करते हैं थोड़ा human memory पर focus करते हैं हमारी human memory हमको जो है यह याद रखने में help करती है कि हम कौन है पता चला मैं daily यहां आओ और बोलू अगले दिन मैं भूल जाओ मैं कौन हूँ मैं दूसरा नाम ले दूँ तीसरे दिन और भूल जाओ मैं कौन हूँ ठीक है तो कैसा लगेगा आपको सोच पा रहे हो मतलब नहीं भी सोच पा रहे होगे क्योंकि that's not possible that's not practical हमें हम कौन है यह जानने में help कौन करती है हमारी memory clear हमारे parents कौन है हम कैसे जान पाते हैं हमारी memory के थ्रू अगर हमारी memory ही fade हो जाए तो घर जाके बोलो कि यह कौन लोग है मेरे घर के अंदर clear so who we are this preserves our human memory second हमारे interpersonal relationships को maintain रखने में भी सबसे जादा help कौन करती है हमारी memory clear parents के साथ में आपके relationships हैं आपके siblings के साथ में आपके friends के साथ में आपके अपने साथ में clear हम सबके अपने साथ में भी होते हैं हम सभी दो लोग होते हैं मतलब practically कैसे हम लोग लोगोटे कि एक तो हम उते हो और अख्र हुमारी आदत होदी ना खुद से बात करने की वैसे वाले दो लोग ठीक है तो इंटर-पर्सनल रिलेशन्शिप्स को बनाये रखने में human memory हमारी बहुत हल पर जाथ ही साथ में decision लेने में problems को solve करने में our memory helps now this is related to human experiences clear previous chapter job cut that was chapter number six just kind of learning ki baat kari thi the learning and we discussed ki learning is a mental process but learning is a process that is connected to permanent change in your behavior clear what was learning learning is a change permanent change in your behavior and the changes in the behavior comes from experiences so this was your learning learning that was connected to mental processes human behavior human experiences here you will find out the same thing human memories your head book is that I say mental processes experiences are used to say connected so since memory is central to almost all cognitive processes such as perception thinking and problem-solving psychologists have attempted dances on the ticket dances on the key joe hamarie memory hair book cognitive processes case central to be with a cognition bolu bataya yeni bataya and now I'll be cognition for this case yeah the combination of the cheese at the perception the cognition matter perception can't put out without tell me the operation of the data chapter number five candor clear your chapter number five that was related to sensory attentional and perceptual processes behind the perception of the data clear thinking problem-solving yes are these is a cognitive processes may be a easy cognition candor at the up key human memory so what psychologist did they have attempted to understand the manner in which any information is committed to memory okay the mechanism through which it is retained over a period of time the reasons why it is lost they go kya-kya psychologist study karat ki joe bhi information humko milti hai bhai wo store kaise ho jati clear wo joe hai store kaise ho jati hai that's very normal for us ki mahi aapko ko koji chiz batarahi hoon padarahi hoon aap tak information pohonch rahi hai clear aap tak information pohonch rahi hai wo information store kaise ho jati hai thik hai wo hao hai wo ho hindi hormone k west and hao hoon aap tak machenoh mountain nao me normal e-mail phong ke in-dur joh hai storage rahan jisgi pohe jisgi wajhe se yoi memori joh hai store ho raha hai yo ho ta kaise haap bolo ka bhi bhi you technology ho ya technology ho raha yo ho ta ki say technology ho raha you like nai onyko Again, ठीक है, connect करते चलेंगे, सारा कुछ, जो पीछे भी पड़ा है न, मतलब previous lectures के अंदर, वो सब connect करो, सब मिलता जुलता ही है, अगर ऐसा सोचोगे, कि chapter 7 बिलकुल अलग है, chapter 5 बिलकुल अलग है, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब connected है, चाहे chapter 5 हो, 4 हो, 6 हो, 7 हो, even 8, 9, everything is connected, सब को आपको जोड के पढ़ना है, okay, so, coming back to information, चलो यहाँ पर आजाओ, information भाई, memory में जारी है, कैसे, कैसे होती है, यह information हमारी memory के अंदर, यह process हमने तो बहुत easily बोल दिया, कि information है, हमारी memory में जारी है, बट यह information, memory में जाती है न, तो इसके बीच में बहुत सारे processes होते हैं, clear, अ कौन कौन से processes होते हैं, अब मैं ऐसा expect करे हूँ, कि मेरे साथ में बहुत intelligent बच्चे हैं, और बहुत ही अच्छे पढ़ने लिखने वाले, बहुत ही अच्छी memory वाले, ऐसा में बान के जल रही हूँ, तो मुझे बताओ कि information, memory में जाएगी, इस बीच में कितने सारे processes होंगे, मैं hint देती हूँ, chapter number 5 recall करो, that is sensory, attentional and perceptual processes, जिसके अंदर आपने information processing पढ़ा है, अब आप मुझे फटाग से बता दो comment section के अंदर, कि भाईया ये चीज़ कैसे होने वाली है, how is that possible, मतलब ऐसा होता है कि information आई सीधे memory में, इतना, इतना मतलब high-tech process है, ऐसा हो सकता है किया, बता जल्दी बताओ, क्या सीधे ऐसा होता है, या इसके बीच में और भी processes होते हैं, और अगर होते हैं, तो कौन से processes होते हैं, मुझे जल्दी से बता दो comment section के अंदर, मैं थोड़ा सा आप लोग के लिए wait कर लेती हूँ, जब तक थोड़ी सांस ले लेती हूँ, लंबी-लंबी, जब तक बता रहो, जल्दी बताओ, जल्दी से बताओ कि इस बीच में कितने processes होते हैं, clear, so, जल्दी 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 से जो है typing, wiping कर दो comment section के अंदर मेरे को पतल जल जाए कि भाई, information से memory, मुझे नहीं पता है, आप लोग को मुझे बताना है, मैंने इतना पढ़ाया है, त ठीके, हमारे आज पास में अगर information है, तो मतलब क्या बोलेंगे, हमारा stimulus, हमारे stimulus से information collect कौन करता है, so, our senses, okay, second, जो information collect करता है, वो कौन करता है, senses करता है, हमारे जो sense होते हैं, human senses, वो इस information को कहां पहुचाते हैं, यह पहुचाते हैं, हमारे brain में, हमारे brain के अंदर क्या होती है, information process, IP का मतलब क्या information process हमारे brain के अंदर अब यह जो information आई है यह process होगी कि भाई ऐसा हुआ तो ऐसा क्यों हुआ यह हमारे आसपास में ऐसा stimulus है तो क्यों है क्या है सारी चीजों के जवाब होंगे और वह जवाब कहां मिलेंगे perception में कहां मिलेंगे perception में now what is perception perception means understanding clear for example just take an example जो example मैं आपको chapter number five से देती हुई आ रही हूँ just suppose this is a tree just suppose this is a tree आपकी आँके बताती है आपको कि यह tree है बताओ क्या आपकी eyes आपको बताती है कि यह ट्री है तो आप बोलोगे हाँ मैडम आख ही तो देखती है no that's not true आपकी eyes देखती है कि भाई यह यह एक object है बड़ा ही हरा भरा सा देख रहा है बहुत बड़ा सा है बहुत थी अच्छा देख रहा है देखने में clear तो अब मेरी आँखों ने बताया brain को भाईया मैंने कुछ देखा है ठीक है कुछ इस तरीके से पूरा ऐसा shaded था, leaves का, और बहुती बड़ा सा था, यहाँ पर green color था, यहाँ पर थोड़ा सा red brown सा color था, तो मेरे brain ने information को process करा, कि पता लगा हो क्या चल रहा है, ठीक है, brain ने information को process करा, और धीरे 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 करके वह information process हुई, और मेरे perception के through, understanding के through पता चला कि ऐसा दिखने वाला object जो होता है, that is, वो क्या होता है, tree होता है, clear, आरा समझ में, तो ऐसा जो दिखने वाला object होता है, वो tree होता है, clear तो हम अब जब भी ऐसा कोई object देखते हैं तो हमको पता चल जाता है कि ये tree है अब जब भी देखते हैं तो क्यों पता चल जाता है clear जब भी ऐसा कोई object देखते हैं तो क्यों पता चल जाता है क्योंकि क्योंकि नेरी जो memory है न उसने इस information को store कर लिया है अब आया समझ में, clear, no doubt, जल्दी बोलो, comment section में, yes or no, doubt है, तो हाँ बोलो, कि हाँ मुझे ये doubt है, और doubt को लिखो आगे, ठीक है, मैं देखते हूं मेरे को ऐसे doubts आते हैं, मैं पूछती हूं, आपको doubt है, so you are like yes ma'am, clear, मेरे को बताओ doubt क्या है, ठीक है, ऐसे मैं बोलो, yes ma'am, doubt पूछो, नहीं है doubt बोलो, no doubt, clear, so ऐसे doubt पूछना है, ठीक है बता जती हूं में पहली, so this is the process, ऐसा नहीं होता कि सीधे information आई और memory में, no, there is a process, there is a stimulus, there are human senses, there is brain, there is information processing system and from this information processing, we make a perception and that perception goes to your memory, clear, समझ में आया, कोई doubt तो नहीं है यहां तक कि कैसे भाई यह होता है, तो अब psychologist ने सवाल पूचा, अब यह तो समझ में आगे, आपको memory में चल गया, आप psychologist ने कुछ चीजों को answer किया, clear, उन्हें कहा कि यह information जो है, यह सीधे memory में कैसे चली जाती है, मतलब जो information, जो भी information है, वो memory तक कैसे जो है, मतलब store हो रही है, clear, और इसके यह memory हमारे mind में रहती है, जैसे अब ही मैंने आप से कहा, कि मानलो, आज आपने कोई photo खीची, ठीक है, अपने phone के अंदर, अपने mobile phone के अंदर, so, वो photo को आप 5-10 साल भी देख सकते हो, अपने Gmail account बना लो, बढ़िया से जो है, वहाँ पर backup बगेरा हो जाता है, आप अराम सो उसको देख सकते हो, ना मैं पूछू यह कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, so you would say, that's a technology, clear that's a technology, बट ऐसी कोई technology हमारे अंदर होती है क्या, जिसकी वज़े से हम कोई भी information को सालो सालो तक memorize कर सकते हैं, और अगर ऐसा होता है, तो क्यों memory lost हो जाती है, बहुत बार ऐसा होता है, कि हमने जो चीज को memorize किया था, हम उसको भूल गए, बहुत बार आपने देखा हो कि लोगों की याददाश चली जाती है, ठीक है, so that's a different process लेकर उसको discuss करेंगे, बट ऐसा क्यों होता है, कि लोगों की याददाश चली जाती है, और ऐसा भी क्यों होता है, कि जैसे मान लो, आज आप किसी से मिले थे, आपकी कोई रिष्टेदार आते हैं घर पे, जो ऐसा बोलते हैं कि आरे बेटा कितने बड़े हो गए हो, ठीक ह ऐसा होता है, ठीक है, उनने अपन को देखा था, दस एक साल पहले, पांच एक साल पहले, क्लियर, जब हमने भी उनने देखा था, लेकिन हम उनको इतना मेमोराइज नहीं कर पाए, और हम धीरे धीरे करके बड़े होते चले गए, लेकिन आप वो सालों बाद आते हैं और ब Memory Improvement, बहुत सारे ऐसे टिकनीक्स होती हैं, जिसके थुरू, ऐसा कहा जाता है कि अगर आप इसको प्रेक्टिस करोगे, तो आपकी Memory Improve हो सकती है, आपकी Memory Sharp हो सकती है, एक Yoga का मैंने सुना था, कि अगर आप Yoga करते हो, Meditation आप करते हो, तो आपकी Memory बड़ी शार्प रहती है, ऐसा नहीं करता है, clear, तो यह Memory Improvement होता क्या है, कैसे होता है, यह सारे सवाल एं Psychologist के, जिनके answer आपको मिलेंगे, Chapter Number 7, Human Memory के अंदर, clear, so, in this chapter we shall examine all these aspects of Memory and understand various theories which explain the mechanisms of Memory, तो इस एक Chapter के अंदर, इन सभी topics के साथ में हम deal करेंगे, साथ ही साथ में हम different, different mechanisms of memory भी देखेंगे, different, different tools, techniques, different, different machineries, etc, clear, machinery का मतलब यह नहीं है, कि मैं आपको कोई industrialization या कोई machine यहाँ पर समझाने वाली हूँ, but the mechanism, okay, the mechanisms, so the history of psychological research on memory spans over 100 years, तो अब यह जो research हुई है, memory को लेके, human memory को लेके, यह बहुत सालों तक हुई, ठीके, यह जो है, सालों सालों तक हुई, सबसे पहली किस ने करी, सबसे पहली करी, Herman Abingos, a German psychologist of late 19th century, 1885, सबसे पहली research होती है, sorry, 1885 में, जहाँ पर memory को systematically explore किया जा रहा है, systematically, memory को explain किया जाता है, सबसे पहली बार और कौन करते है, Herman Abingos, clear, he carried out many experiments on himself and found that we do not forget the learned material at an even pace or completely, initially the rate of forgetting is faster but eventually it stabilizes, ध्यान देना और इसको नोट भी करना, ठीके, इसको नोट भी करना, तो इसमें वो बहुत सारे experiments conduct करते हैं, और उनके जादातर experiments अपने ही उपर होते हैं, खुद के उपर, ठीके, तो जब वो experiments उगेरा करते हैं, तो वो इसे conclusion के उपर पहुँचते हैं, कि हम जो भी learn करते हैं, हम जो भी learn करते हैं, वो कभी भी completely extinct नहीं होता, याद है न, learning आपने chapter number 6 के अंदर पढ़ा, और उसी में आपने extinction पढ़ा है, ठीके, क्या पढ़ा है, extinction, Now, what is extinction? Disappearance of the learned material, जो भी आपने learning करी थी, वो क्या हो गई? Disappear हो गई, that is extinction, मतलब आपने जो याद किया था, वो आप सब भूल गए, But, here, Harman said, कि आप जो भी learn करते हो न, वो पूरी तरह से कभी भी खतम नहीं होता, कभी भी extinct नहीं होता, हाँ, जब भी आप किसी चीज को forget करते हो, भूलते हो, तो आप बहुत तेजी में भूलते हो, लेकिन एक time पर वो stabilize हो जाता है, ठीके, एक time पर जो है, वो stabilize हो जाता है, जैसे, for example, आपने कोई भी चीज को learn किया, ठीके, आपने किसी भी नई चीज को सीखा, कोई नई information आपको मिली, आपने उसको learn किया, मतलब जाना, समझा, उसके बारे में learning आपके अंदर हो गई, मैं learning नहीं explain करूँगा है, मैंने chapter number 6 में explain किया है, so learning पर जादा हम focus नहीं करे So learning जो है, आपके अंदर हो गई, ठीके, अच्छा देखो, एक और चीज में बोल दूँ, कि फिर भी doubt हो, तो मुझे comment section में पूछ ले ना, कि एक बार learning और बता दो, लेकिन अभी यहाँ पर पहले human memory की बात करते हैं, तो आपने जो भी learn किया है, ठीके, so उस learning को आप एकदम से forget नहीं करते हो, आप एकदम से सारी चीजों को नहीं भूल जाते हो, हाँ, जब आप किसी चीज को भूलते हो, तो वो बहुत faster pace पर होती है, लेकिन एक time पर आका बहुत stabilize हो जाती है, तो मतलब, जो भी आपने learn किय वो पूरी तरह से कभी भी खतम नहीं होगा, ठीके, जैसे for example, मान लो आपने किसी चीज को learn किया था, so now this memory is 100% within you, आप दीरे दीरे करके ये extinct होना start होती है, दीरे दीरे करके जो भी आपने learn किया था, वो आप भूलना शुरू करते हो, आपने practice नहीं करिया जो भी, so इसमें क्या हुआ कि धीरे धीरे करके एगदम से 10%, 20%, 30%, 40%, even 50% अब जो है, चीजों को forget कर गए, भूल गए, but after this 50% what happens, कि धीरे धीरे करके stabilize हो जाएगा, जितनी तेजे से अभी graph नीचे गिर रहा था, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, अब वो stabilize हो गया, अब वो क्या हो गया, अब वो stabilize हो गया, अब वो धीरे धीरे चल रहा है, ठीक है, तो मतलब की अब इसके बाद में आप नहीं भूलोगे, तो आपने जितना भी लर्न किया था, उसमें से थोड़ा बहुत या आधा ही तो आप भूले हो, बाकी तो आपको लर्न है, so he says that we do not forget the learned material at an even pace or completely, completely आप कभी भी किसी चीज को भूलत से नहीं हो, कहीना कहीं उसके percepts आपके mind में होते ही है, so initially the rate of forgetting is faster but eventually it stabilizes, तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसको हम करेंगे note down, ठीक है, देखो यहाँ पर, so क्या note करेंगे, सबसे पहले psychologist का जो नेम है बो लिखेंगे, okay, so Harman clear, और इनका time period जो है, मैं तब जब इन्होंने research करी, so वो है, late 19th century, okay, that is 1885 and what he did, he did the first systematic exploration of memory, first systematic exploration of memory, clear and इन्होंने किया एक बात बताई, कि memory जो है, that doesn't fades out completely, clear जो आपने learn किया है, the learned material not forget it completely, या इसको लिखलो fades out completely clear, so यह first हमारे psychologist हो गए, जिनको आपको यहाँ पर क्या करना है, note down करना है, यह सबसे पहले, फिर second की हम बात करेंगे, okay, so, कुछ भूले तो रही, हाँ, so, second was, another view on memory was suggested by Frederick Bartlett, sorry, 1932, who contended that memory is not passive but an active process, अब देखो, इन्होंने क्या एक चीज कही, कि memory जो रहना वो passive नहीं है, ऐसा नहीं है, कि आप information दे रहो दे रहो दे रहो दे रहो और और वो बस fill up होती हुई जा रही है, मैं यहाँ इशारा कर रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं है, कि mind यहाँ पर है, brain यहाँ पर है, and brain and mind both are different, mind की कोई location नहीं है, but again वो आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर बारवत दा देती हूं, so वो क्या बोलते हैं, कि जो यह आपकी memory है ना, यह passive नहीं है, बलकि यह तो एक active process है, clear, with the help of meaningful verbal materials, such as stories and text, he demonstrated that memory is a constructive process, now this is his important contribution, जहाँ वो यह बोलते हैं, कि stories के through, text के through, मतलब उन्होंने explain किया, कि कैसे आप जो है, memory को construct कर सकते हो, memory is not like, कि information आ रही है और information फिल होगी, कि ऐसा दिखने वाला object जो है, वो हमेशा tree ही होता है, तो अब वैसा जब भी दिखेगा, तो tree ही होगा, but, हम जो है, साथ ही साथ में actively भी work करते हैं, हमारी memory जो है, वो actively work करती है, ऐसा नहीं है, बस information फिल कर रहे हो, store कर रहे हो, but, that's a constructive process, clear? So, इनको भी note down कर लो, Frederick, यह spelling देख ले ना, Frederick Bartlett, clear? Frederick Bartlett, clear? साथ है, साथ ही लिखे हैं, यह थोड़ा सा चेंज, okay, so, he was the second one and he gave his research in 1932, okay, 1932, what he said? He said that memory is a constructive process, what he said? Memory is a constructive process, I hope आप लोग कर रहे हो, ठीक है, note कर देना, यह सारा सब कुछ, okay, so, इसमें के लिखना है? Passive and I say wrong, बलकि active process, and active process पर क्या करेंगे? ऐसे tick कर देंगे, clear? तो यह ऐसे short notes बन गया, अब आप भूलोगी नहीं, आप भी नहीं भूलोगी, आपको यह memory में रहेगी यह चीज, ठीक है? तो इसको क्या कर लो, इसको note down कर लो, आपको लगता है, तो इस screenshot ले लो, so, this is all about the researchers, okay, so, अब उन्हीं क्या बताया, कि यह जो है भाई, एक constructive process है, यह कोई ऐसा process नहीं है, जहाँ पर आप बस information को लो, और fill करते चले जाओ, that is, what we memorize and store undergoes many changes and modifications over time, तो मतलब, just suppose this is the memory, so, it doesn't matter, it doesn't mean, कि this information is coming and we are storing it, no, we will store it and also, this will bring so many changes and modifications, तो यह जो store किया है न, इस storage में बहुत बार changes आएंगे, बहुत बार modification आएगे, एक और example देते हो, okay, mobile से related, mobile में क्या होता है, जो storage होता है, उसमें सारी चीज़े store होती है, बैक अप होगा है न, सभी के mobile phones में होगा और सब mobile phones चलाते हो, ठीक है, आप लोग चलाते हो, आप ने चलाते हो, आपके parents चलाते है, ठीक है, तो अब जो mobile phone आप लोग यूज़े करते हो, obviously सब में backup होता है, अकसर जो भी हमारा backup होता है, वो हमको बहुत सारी memories को, जो है, memorize करने में help करता है, कि कभी 10-5 साल पुरानी कोई photo है, और वो एकदम से flash करी है, so what this google backup does, कि वो क्या करता है, वो आपको कुछ ना कुछ ऐसे animation करके, कुछ ना कुछ ऐसे collage बना के, आपकी मानलो, पिछली pictures का, या जो भी albums आपके phone में है, जो भी gallery में है, उनका कोई ऐसे collage वगेरा, कुछ तो भी बना के आपको time के साथ में देता है, ठीक है, so वो क्या कर रहा है, आपने तो स्टोर किया था, आपने ऐसा कोई collage नहीं बनाया था, अकसर आप देखोगे नहीं यह चीज, कि जो Google backup होता है, वो कहीं ना कहीं से, कुछ ना कुछ आपको ऐसे जोड़ोड के animation बना के देदेगा, कोई video बना के देदेगा, कि लो, आप इसको देख सकते What happens here, कि हम तो information देते हैं, बट यह information time के साथ में modify होती है, कुछ ना कुछ इसमें changes होते हैं, so there is a qualitative difference in what was initially memorized by us and what we retrieve or recall, तो difference है, difference किस एक चीज में है, कि आपने क्या information ली, लेकिन आप उसको कुछ time बाद कैसे recall करते हो, clear, so there is a difference, तो यह जो है, कुछ ऐसे psychologists हैं, जिनोंने memory के पर research करी, इन सबको, देखो, इतना सा नहीं जाना है, यह तो अभी बिल्कुल एक introduction चल रहा है, बट इन सबको, इन detail आप पढ़ोगी इस chapter के अंदर, clear, आया समझ में, अभी तक जितना बताया, what is human memory मैंने आपको बताया, memory में information कैसे जाती है, पूरा process मैंने आपको बताया, और इनी सारी चीज़ों के साथ में, कुछ research की भी हमने बात करी, कि human memory का जो concept है, वो कितना जादा पुराना है, तो दो psychologist की हमने यहाँ पर बात करी, cognition हमने डिसकस किया, cognition के अंदर आपके कितने सारे aspects होते हैं, psychologist, human memory को लेके, किस एक चीज़ को लेके concerned है, कि human memory कैसे होती है, कि memory में, जो है, मतलब आप lost, कैसे हो जाता है, आपकी memory, कैसे आपको सारी चीज़े सालों बात भी आ जाती है, तो यह सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर discuss किया, now we will come to our overview, ठीक है, जो छूट गया था ना, इसको अभी देखना है, ठीक है, तो हमने क्या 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 है, तो हमने ऐसे डरना नहीं है, ना, नदब डरोगे नहीं, देखो, बहुत सिंपल सा, जो है न, चाप्टर है, मज़ा आएगा, ठीक है, बहुत मज़ा आएगा, पढ़ेंगे, साथ में, निक्स लेक्टर में, डिस्कस करेंगे, नेचर ओफ मेमरी, बट एक बार overview देखते हैं कि क्या क next we have is information processing approach, that is the stage model, इसमें आपकी information जो process है, वो कैसे होती, मैं आपको क्या बताया, एक और बार देखो, हाँ, इसको भी note down कर ले न, ठीक है, इसको भी note down कर ले न, ये वैसे तो आपके पास में noted होगा, क्योंकि चैप्टर नमबर 5 में हमने किया था, बट एक बार और कर लो, clear So, we have the stimulus around us, now from this stimulus or stimuli, the information has been collected, the information has been collected and the information is collected by our senses, by human senses, human senses what they do, they collect the information from the stimulus, then they provide this information to the brain. Okay, now brain starts processing the information, okay, what the brain does, the brain starts information processing, when the information is processed, we have a perception, we have a perception and all this gets stored in human memory, okay. All this gets stored in human memory, is it clear, clear, ये इस एक चीज़ को आपको क्या करना है, note करना, मेरी आदत है इसा थोड़ा फेला फेला के लिखने की, आप लोग थोड़ा उसको कम space में कर दो, इस तरीके से बना सकते हो, clear, अब आजाएं वापिस से अगर आप लोगोंने note कर लिया है, ये screenshot जो भी So, here we are coming to our information processing approach, now, how this information gets processed, clear, अभी मना information processing लिखा है ना, ब्रेन के बाद में, तब ये information process होती कैसी है, इसमें हम discuss करेंगे stage mode, model को, next we have is memory systems, short term memory loss, सुना है, वो कौन सी movie थी, देखो, मैं फिर movie का नाम भूलगी, मैंने बोला था ना, कि मैं movies के नाम भूल जाती हूं, ठीके, मेर को ना, movie का नाम या दिया, but maybe, that's, I think, गजनी, okay, short term memory loss बोलते था, वो हर थोड़ी दिर में भूल जाता था, ठीके, गजनी picture देखिए ना, सबने, so, ये short term memory, long term memory, senses, ये क्या होते हैं, और, मतलब, और ज्यादा detail में, यहां discuss करोगे, senses तो पढ़ चुके हो, लेकिन आपके senses, memory से कैसे connected है, ठीके, ये इतने सारे जो processes यहां पर लिखे हैं, ये सब कुछ कैसे होता है, ये हम को जानना है, है ना, तो ये सब आप देखोगे कि human memory है, तो senses से कैसे connected है, human memory है, तो information कैसे process हो रहा है, ये in relation हम पढ़ेंगे, okay, so, we will discuss sensory, short term and long term memories, now the levels of processing, information processing मैंने आपको बताया तो कितनी levels होती है, information को process करने में, फिर आपने यहां long term memory पढ़ा, तो long term memory की कितने सारे types होते है, clear, working memory क्या होती है, ये भी एक concept होता है, this also we will discuss, knowledge representation and organization in memory, अब मैंने आपसे क्या क्या है, memory क्या है, storehouse है, just suppose, this is the memory, so now what is this, this is the storehouse, अब भी सारी information इसके अंदर आ रही है, तो इसके अंदर सारी information आ रही है, तो आपका जो knowledge representation है, और जो organization है memory के अंदर, वो कैसे हो रहा है, मतलब जो भी knowledge आपको मिल रहा है, आप उसको कैसे represent करते हो, आप उसको किस तरीके से organize करके रकते अपने इस storehouse के अंदर, this we will discuss, next we will come to memory as a constructive process, now this is very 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 important, okay, memory as a constructive process, memory जो है, उसका construction कैसे होता है, this we will discuss here, and the nature and causes of forgetting, वो जो कौनसी मुवी थी, again I forget the name of the movie, जिसमें वो जो जौनी लीवर होता न, भूला, वो वाला, चीके, तो कौनसी थी, चीके में को comment section में बताओ, शायद गोलमाल थी किया, शायद, शायद गोलमाल तो वो forgetting जो है, कैसे हो जाती है, कैसे आप चीजों को भूल जाते हो, कैसे अभी कोई चीज देखे थी, और फिर तुरंद भूल गय, या कोई चीज याद करी थी, फिर भूल गय, किसी का नाम लिया था, फिर भूल गय, तो यह भाया, forgetting जो है, वो कैसे होती है, and the very important, how you can enhance your memory how you can enhance your memory ठीक है यह पढ़के मेरे को भी समझ में आएगा कि मैं जो है मतलब किस तरीके से अपने यह जो नाम भूलने की पेसिक्स होते हैं वो आपको यहां पर पता चलेंगे थोड़े स्टांड़्स के साथ में और यह जो इतना वाला पार्ट है इस विल बी काईड ओस्टांड़ पार्ट इस टांड़र का मतलब यह की इस चैप्टर को पढ़ने के बाद में आप एक्जाम में कभी कुछ ना भूलो आपको पता जल जाए कि मुझा अपनी मेमोरी को कैसे इन्हेंस करना है तो आपको यह सब कुछ जानने को मिलेगा इन डीटेल चैप्टर नंबर सेवन में मेरे यानी सलोनी पांडी के द्वारा ठीक है अब इसके गाद में कोई भी डाउट है तो अगे ना एम सहीं कि क्या करोगे मुझे ऐसे नहीं बोलोगे कमेंट सेक्शन में येस मैम डाउट just ask what is your doubt say yes ma'am and then अपना doubt लिखो कि मेरेको क्या doubt है and if you don't have any doubt then please write no doubt don't write no ma'am ठीक है no doubt लिखो तो मेरेको और ज़्यादा अच्छे से clear होगा और ये जो मतलब conversation है इसको चलने दो ठीक है ये जो एक हमारा communication है इसको चलने दो comment section में आपकी replies मुझे दिखते रहेंगे आपकी बाते मुझे दिखती रहेंगी so it will be good है ना तो क्या होगा coordinate करेंगे तो और मज़ा आएगा पढ़ने में so वो अपने को जो है करते रहना है ठीक है अब हम मिलेंगे next lecture में और next lecture में हम क्या discuss करेंगे nature of memory और memory के जो है कुछ features वगेरा को हम discuss करेंगे like what is encoding what is the storage etc etc I hope so यहां तक सारी चीज़े clear है तो अब अच्छे से पढ़ो और read करो chapter को read करो जित्ता पढ़ते जा रहें उतना read करते हुए चलो so क्या होती है memory अगर मैं आपसे बूच हूँ कि भाई memory क्या होती है एक word में आपको define करना है so those who have watched the previous lecture उ in short in just one word what is memory memory is the storehouse storehouse क्या होता है clear अच्छे यहां यहां समझता है थोड़ा लिखते है थोड़ा लिखते है थोड़ा नोट्स वगरा बनाते है थोड़ा और और करनेक्ट करते है so what is memory here is memory and if I say define memory or just tell me a one word for memory so what you will say that it is a storehouse okay now what we do in a storehouse yeah storehouse किसके लिए होता है store करने के लिए हमारे घर में भी तोर हाउस होता है जहां पर आप क्या करते हो घर में जितने भी गेहूं चावल सारी चीजा नाज होता है उसको store करके रखते हो ठीक होता है नहीं एक चीज एक storehouse होता है जिसमें घर का जो ऐसा समान है जो daily यूज में यारा उसको store करके रखते हैं that is also a storehouse clear हमारे mobile phones में भी storehouse होता है again मैंने previous lecture में बताया था that is कि हमारे phone के अंदर mobile phone के अंदर laptop के अंदर computer के अंदर जो पूरा data है वो stored होता है clear किसमें store होता है mobile phone की memory में mobile phone के storage में या laptop में etc. clear same way में humans के अंदर भी एक storehouse है इस storehouse के अंदर वो क्या करते है इस storehouse के अंदर सारा data होता है clear सारा data होता है जो भी आपने जाना है जो भी information अब तक आपके पास में यह सब कुछ होता है that's why memory is termed as a storehouse now memory comes under which process so we have discussed so far that memory comes under the mental processes आपके mind के अंदर जो है human memory का काम है now under this mental processes we have a process known as cognition cognition का central part जो है that is memory समझ में आ रहा है connect कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे है मुझे बताओ comment section के अंदर ठीक है जल्दी से बताओ कि हा समझ में आ रहा है इंट्रोडक्शन बहुत इंपोर्टेंट होता है, इंट्रोडक्शन से समझ में आता है कि आगे क्या होने वाला है, जैसे मान लो मैं यहां पर आउँ और बस nature of memory स्टार्ट कर दूँ, ठीक है, मैं बताऊ इनी memory क्या होता है, human memory क्या होता है, मैं कौन हूँ, क्या कुछ नहीं बताओं ना कुछ लिखाओ बस मैं आओं नेचर ओफ मेमरी लिखो और पढ़ाने स्टार्ट कर दूँ आप बुलोगे अरे मैडम थोड़ा कुछ तो बताओ क्या पढ़ारी हो क्या है थोड़ी स्टार्ट तो करो इंट्रोडक्शन तो दो तो सेम वे में जो हमारे चाप्टर्स होते हैं उनका भी एक इंट्रोडक्शन होता है जिससे पता चलता है कि चाप्टर के अंदर क्या क्या सारा कुछ पढ़ने वाले हो तो प्रीवेस लेक्टर में बहुत डीटेल बताया था इसलिए बार-बार उस एक चीज को रिपीट करे हूं कि उसको देख ल होता है जिसके अंदर आपके मुबाईल का सारा डेटा होता है है ना उसे क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं इसे पुरानी से पुरानी बात भी कभी याद आ जाती है क्यों वो आपके memory में है वो आपके storehouse में है clear so that is memory a storehouse now human memory is a part of mental processes in psychology और psychology में ही mental processes के अंदर एक process होता है जिसे cognition कहा जाता है cognition का मतलब क्या होता है so here I am writing just note it down cognition is a process process of knowing किसी चीज़ को जानना understanding यानि समझना obviously thinking जब आप किसी चीज़ के बारे में सोच रहे होते हो तो सोचते कैसे हो दिमाग से ही सोचते हो है ना तो वो प्रोसेस भी cognition का पार्ट होता है perception perception build-up करते हैं हम chapter number five में आपने perception को भी पढ़ा है perception को भी हम समझते हैं कि जो भी information हमारे पास में आई उसको समझने की कोशिश करते हैं उसको interpret करते हैं that is also a part of cognition learning नई नई चीज़ों को learn करना that is also a part of cognition besides human memory is central to cognition ठीक है क्योंकि जो भी सोचा जो भी समझा जो भी perceive किया जो भी interpret किया जो भी learn किया अब भाई उसको store करने की भी तो जरूरत है ऐसा ना हो कि कोई चीज़ को think करो या किसी भी चीज़ के बारे में सोचो समझो कुछ करो और just भूल जाओ ठीक है जैसे for example अभी मैंने आपको जो भी समझाया जैसे class over होगी सब कुछ भूल जाओ memory मो कुछ भी नहीं गया कुछ भी नहीं गया एक word भी नहीं गया एक psychology word भी नहीं गया that's not possible ना तो इसी लिए cognition में जो भी सारी चीज़े होती है उसमें जो central है that is memory क्योंकि जो भी सोचोगे जो भी understand करोगे जो भी perceive करोगे that all needs to get stored and where it is going to store that is in the human memory clear so this is basic memory ठीक है इसे क्या बोलते है इसे बोलते है human memory अब memory हम सब के पास में होती है किसी की memory weak होती है किसी की memory strong होती है कोई बहुत जल्दी सारी चीजों को समझ जाता है recall कर लेता है कि कोई पुरानी से पुरानी सालों पुरानी बात होगी वो भी उसको ध्यान में रहेगी और कुछ ऐसे भी होते हैं जो भी थोड़ी देर पहले कुछ किया था या कुछ करने जा रहे था और भूल गए कभी ऐसा हुआ है आपके साथ में कि पर एक्जांपल पर एक्जांपल ठीक है ये मेरे साथ में होता है ना इसलिह मेंने रिलेट करके बताती खारतया में और आपके वसे खहर उफर नीचे ऐक फ्लोर वरी तो आपी जीक्षक काम कर रहे थे मेरे साथ महाता बहता है falsch कर रहे ते और पढ़ाई करते कुछ काम करते करते एगदम से याद है रियार वो समान उपर रखाय उसको ठाके लिया आता हूं ये ले आती हूं ठीक है मैंदम कोई बुख है जो इसा आपने थोड़ा-थोड़ा कुछ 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 किया और अबने खालो आभी मुश्को था हम क्यों आए हैं यहां पर देन पते क्या होता है हम नीचे आजाते हैं दापिस से डाउन स्टेर्ज आ जाते हैं फिर यह आ जाता है हम तो इसलिए गये दूपर क्लियर है सो इस तरीके से जो हम इस सारी डिया डिया लाइफ में प्ले करती हैं और बहुत दिल्चस्प होती है यह है हमारे रियल लाइफ से रिलेटिड है वैसे तो मैं आपको बता हूँ, psychology का P जहां से start होता है और जहां पर Y पर end होता है, इसमें जितनी चीज़े हाती है, सब real life से related है psychology is all about practical, psychology is all about our real life, clear so, जो आपकी memory है, जो आपकी memory है, वो आप ही से related है और उसी से related बड़े interesting facts आपको इस chapter में जारने को मिलने वाले है so, उसी में हम discuss कर रहे है nature of memory I hope so, अब memory का basics और अच्छे से clear है पहले भी clear था, अब और अच्छे से clear हो गया होगा so, this is something called as memory, clear now, coming to the definition of memory अब memory की एक definition पी चाहिए ऐसा तो लिख क्या होगे नहीं कि mobile phone होता है, that will come under example, clear लेकिन मान लो आपको बोले कि भाई, memory को define करो कैसे define करोगे, क्या बोलोगे, memory is a storehouse that's not a definition, clear that's something कि आप उसको बिलकुल simple words में समझ सकते हो ये आपके समझाने के लिए है ठीक है, exam में ऐसा लिखोगे ना बिलकुल first line अगर आपकी ऐसी हुई मान लो आप से पूछा, define memory and what is the nature of memory, clear so आपकी पहली नहीं line हुई, memory is a storehouse तो मतलब समझ रहो ना, क्या चीज हो जाएगी तो वो नहीं करना है memory is a storehouse आप लिख सकते हो storehouse of humans, etc, etc human data, human information, सारी चीज़े बट वो answer के बीच में से पहली लाइन में नहीं so पहली लाइन चीज़े भी है, interesting so उसके लिए के चीज़े definition what is definition of memory so memory refers to retaining and recalling information retaining and recalling information over a period of time depending upon the nature of cognitive task you require to perform are you getting my point कि मैं आपको क्या explain कर रही हूँ और क्या यहाँ पर लिखा हुआ है बोलो समझ में आया अभी तक जो पढ़ा उससे थोड़ा relate कर पा रहे हो कि क्या है memory retaining and recalling information retaining मतलब किसी चीज़ को बनाए रखना चीक है, retain करके रखना that is retaining retaining recalling तो समझते ही होगे किसी चीज़ को recall करना याद करना है ना तो एक बनाए रखना और दूसरा याद करना लिख लो बिलकुल हिंदी में लिखो basic बता रही हूँ ठीक है तो ना कभी इभी memory पढ़ोगे तो बिलकुल भूलोगे ही नहीं साइड में लिख लो साइड में लिख लो retaining का मतलब बनाए रखना हाना retaining का मतलब क्या होता है बनाए रखना ये बनाए रखना and what is recalling याद करना ऐसे लिखो बिलकुल short में लिख लो book में ही कहीं लिख लो वहीं पर याद रहेगा तो जब आप किसी information को एक तो बिलकुल retain करके रखते हो और दूसरा उसको recall करते हो over a period of time जो कि depend करता है आपके cognitive task पे cognition अभी बताए क्या होता है cognition knowing, understanding, thinking, perception, learning, memory etc. ये सारे चीज़े आती हैं आपके cognition के अंतर मान लो आप इस cognition में लर्निंग कर रहे हो clear आप लर्निंग कर रहे हो आप किसी नहीं चीज को सीख रहे हो just suppose you are doing skill learning you have studied skill learning and where you have studied skill learning please tell me in the comment sections please let me know where you guys have studied skill learning and what is skill learning जल्दी रिकॉल करो जल्दी जल्दी करो फटा फटा ऐसा है नहीं बस माडम पढा रहे हैं और बैठे हुए हैं सुन रहे हैं कि हाँ माडम एक कहानी सुना रही है it's not कहानी it's all related to your real life so इसलिए मुझे बताओ कि skill learning कहां पढ़ाओ और skill learning क्या है yes chapter number 5 learning के अंदर learning का ही एक type होता है skill learning जिसके अंदर हम क्या करते हैं new skills को learn करते हैं that means कोई टास्क आपको करना है तो उसे करने के लिए आपकी ability कितनी लगने वाली है जब आप उस task को करने के लिए able हो जाते हो that means you have acquired a skill और उस skill को बनाए रखने के लिए आप बार बार क्या करते हो practice करते हो समयंज में आ रहा है fast इतनी हो रहा कि क्या होता है जो भी skills आपके पास में होती है what is a skill? that is ability to perform a task जब आपके अंदर किसी task को perform करने की ability आ जाती है तो आपके अंदर skills आ जाती है जब आप उसके लिए बहुत बार practice करते हो तो आपके अंदर skill learning हो जाती है for example swimming आपको swimming नहीं आती थी लेकिन आपने इस ability को या इस task को perform करने के लिए अपनी ability को develop किया आप able बन गए तो मतलब sorry आपने इस skills को सीख लिया आपने skill acquire कर ली swimming skills आपको आने लग गया आपने धीरे-धीरे करके swimming सीखने स्टार्ट कर दिया that means swimming skill आपको आ चुकी है आप जब आप बार बार practice करोगे तो आप swimming में perfect हो जाओगे and that is known as skill learning है ना अब यह समझ में आया अब skill learning से connect करते हैं तो just suppose आप skill learning सीख रहे हो skill learning is a part of cognitive task तो इस task को करने के लिए या इस task को perform करने के लिए आप कितनी information को एक period of time तक retain या recall कर सकते हो that is called memory for example आपने आज मान लो for example just suppose आज आप class 11 में हो आप daily swimming classes जाते हो just suppose your swimming classes are for three months just suppose तीन महिने तक जो है बढ़िया आपने swimming वगेरा करी सीखा बहुत अच्छे से practice भी किया you are perfect in it okay now what happened कि भाई swimming class is over तो आप थोड़ी न जाओगे बार बार swimming के लिए या मान लो किसी कारेंट से आपने जाना बंद कर दिया ने भी exams वगेरा आगे then आप class 12th में आगे 12th के बाद में आपका 12th 12th सारा सब कुछ क्लियर हो गया now you will be in the graduation ठीक है अब graduation में आगे मान लो कभी कहीं पर जो है किसी टूर वगेरा पर जाना हुआ पिकनिक वगेरा पर जाना हुआ फैमिली ट्रिप वगेरा जाना हुआ सो वहाँ पर बढ़िया swimming pool था आपने भी अपना ऐसा कुछ कॉल कर पाते हो और कितना रिटेन कर पाते हो क्या आप जिस इस एक time पर जैसे swimming करते थे सेम वैसे ही आप अभी भी कर सकते हो या फिर कुछ changes आए है या फिर आप बहुत perfect हो गए हो या आपके skills और कमजोर हो गई है क्योंकि आपने practice नहीं किया called memory जहां पर आप अपनी skills को आप अब वापस इसको connect करो वापस इसको connect करो किसी task को perform करने के लिए आप किसी भी cognitive task को perform करने के लिए आपको retain और information को recall करने की जरूरत है अगर को swimming ही करना है तो swimming करने के लिए आपको swimming skills को retain और recall करना है over a period of time तो अब यह मुझे ऐसा लगता है कि डेफिनेशन बिल्कुल क्लियर है कि जब भी हम कोई टास्क करना चाहते हैं तो उस काम में हम अपनी मेमोरी को कितना यूज कर पाते हैं या हमारी मेमोरी हमको कितना ज्यादा हिल्प करती है फर एक्जांपल आपके फ्रेंड का बर्थडे तब भी याद रहता है अगर याद रहता है तो आपकी मेमोरी अच्छी है अगर आप भूल जाते हो तो कहीं ना कहीं थोड़ासा मेमोरी में दिक्कत है दिक्कत मतलब ऐसा नहीं कोई serious issue आपको हो गया है बट आप उस एक चीज को भूल चुके हो forgetting भी पढ़ेंगे ना इस एक chapter के अंदर clear? so that is known as memory clear? मतलब अब समझ में आ गया memory बिल्कुल basics क्या है so memory refers to retaining and recalling information over a period of time depending upon the nature of cognitive task you are required to perform अगर आप thinking ही कर रहे हो मान लो कि आप जो है अभी बैट के thinking कर रहे हो ठीक है? कि मुझे जो है मतलब क्या करना है, कैसे करना है या for example आप किसी answer को आपने अभी याद किया था ठीक है? आपने पढ़ा था, समझा था, understand किया था और आप एक घंटे बाद उसको recall करने की कोशिश करते हो तो that is a part of memory clear? So, अब memory का basic definition क्या हो गया? मतलब अभी तो meaning sound में आगे कि memory is a storehouse ठीक है? लेकिन memory का basic definition क्या है? So, retaining and recalling information for a given period of time या over a given period of time depending on the cognitive task that you are required to perform इसका एक और example यहाँ पर हम लेते हैं जैसे मान लो कि आपको कोई mobile number बोला जाता है कि इसको dial करो ठीक है? For example, mobile number बोल दिया 8827091234 clear? So, आपको अभी याद है कुछ seconds है कि याद है फटाक से dial कर दोगे फटाक से dial कर दोगे तो आपको याद नहीं रहेगा clear? तो क्या एक चीज़ सबसे जादे important है यहाँ पर कि आप information को कितने time तक hold कर रखते हैं सबसे important चीज़ यही है That is the game of memory ठीक है? कि आप तक information तो पहुंचती है आपको याद होगा मैंने previous lecture में पढ़ाया था फिर perception होता है तब जाके memory में set होता है clear? तो आप उस information को कितने time तक hold करके रखते हो यह चीज़ बहुत जादे important है अगर आपको information याद है तो भाईया आपकी memory अच्छी है अगर नहीं है तो उसमें आपको कुछ improvements करने की जरूरत है So, memory is conceptualized as a process consisting of 3 independent, 2 interrelated stages These are encoding, storage and retrieval तो इस तरीके से यह आपकी memory होती है और memory के अंदर जो है आपको सबसे एक चीज़ जो important है that is the conceptualization ठीक है एक conceptualized मतलब memory बहुत ही conceptualized है एक process की तरह जिसके अंदर 3 independent independent का मतलब कि यह 3 और एक दूसरे पर dependent नहीं है लेकिन connected जरूर है लेकिन जो है connected है ऐसी stages जिसमें कौन सी है encoding, storage, retrieval encoding, storage and retrieval यह 3 processes होते हैं जो memory में बहुत ज़्यादा important है जो conceptualize करने में हमारी बहुत help करते हैं clear? जो conceptualize करने में हमारी ज़्यादा से ज़्यादा help करते हैं तो अभी तक हमको nature of memory समझना है memory basic क्या है आपको समझ में आ गया आप जैसे जैसे chapter में आगे बढ़ते जाओगे आपको memory के धेड़ सारे dimensions जानने को मिलेंगे सब कुछ एकी बार में नहीं जान पाओगे है बहुत बढ़ा chapter है अराम से पढ़ेंगे एक एक topic को हम discuss करेंगे but let's understand these three stages of memory इससे आपको बहुत सारे concepts clear हो जाएंगे अभी अराम से सुनो अगर कोई doubt आ भी रहा है मन में तो क्या एक चीज होगी जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ना हो सकता आपका doubts resolve हो जाए अगर नहीं होता है तो फिर तो आप मुझे comment section में पूछोगे यह obvious है है ना but still एक बार सुनते हैं मतब सरी पढ़ते हैं clear so अब हम इन तीनों stages को एक के करके यहाँ पर deal करेंगे और कोई भी information जो हमारे pass में आती है ना वो इनी stages के through pass on होती है ठीक है information processing का system कैसा है एक और बार बता हूँ या पता है अच्छे से कि stimulus है stimulus से information collect करी किसने करी हमारे senses ने करी senses ने वो information brain को दी brain ने क्या किया उस information को process किया जब information process होई तो हमने perceive किया और finally वो हमारे memory में fit हो जाती है clear है एक बढ़ लिग दूँ समझ में आ जाएगा और अच्छे से देखो जिनोंने obvious again वही चीज की previous जिनोंने देखा होगा उने पता होगा बढ़ अगर नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है एक बार हम या आप देख लेते हैं ठीक है यह आपका stimulus है यानि आपकी surrounding आपकी surrounding से आपको कोई information मिली उस information को आपने collect किया किसने किया collect आपके senses ने किसने collect किया आपके senses ने आपके senses ने वो information दे दी brain को कि भईया मेरको जो है कोई नया object मिला है इसका पता लगाओ यह कौन है ठीक है या मुझे कोई ऐसी चीज दिखी है पता लगाओ क्या है तो brain ने बोला अपने information processing को information processing IP means information processing जो information यह senses लेकर आए है brain ने उसका पता लगाओ कि जिल्दी पता लगाओ क्या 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 थारी चीज़े चल रही है जब finally पता चल गया तो हमने उसको कर दिया perceive यह सारा साब कुछ विटर detail में हमने पढ़ा है कहां पर chapter number 5 के अंदर clear so वही सारा कुछ मैं आपको बता रहे हूँ और इसी perception से हमारे memory में जो information है न वो हो जाती है fit clear information memory तक कैसे पहुँचेगी उसके यह सारे processes है लेकिन इस information को memory तक पहुँचने में तीन stages लगती है ठीक है और वो कौन-कौन सी है so these are the three stages encoding, storage, retrieval और मैं ऐसा मान के चल रही हूँ कि सारे होनहार students जो है वो यह सारे चीज़ों को note-down कर रहे होंगे clear so यह समझते हो ना यह chapter number five के अंदर पढ़ा है बिल्कुल basic चीज़ बताई ही मैंने कुछ नया नहीं बताया है तो वही है ठीक है कि जैसे मान लो information मिली, senses मान लो for example मान लो आपकी टंग है ठीक है आपकी टंग ने कुछ नई चीज़ को जो है consume किया खाया ठीक है उसको बड़ा tasty सा लगा मतलब टंग को नहीं लगता tasty ठीक है तो अब टंग ने जो है उसके जो भी सारे receptors होते हैं यह chapter के अंदर आपने पड़ा है वो brain के पास जाएंगे brain को तो पता चलागे अच्छा यह टंग ने कोई नई चीज़ टेस्ट करी है क्या है यह पता लगाओ इसका पता लगाते information process होती है फिर ऐसा समझ बाता अच्छा यह जो है कोई स्वीट इंट सार सी चीज थी बड़ी ही tasty इसको अगली बार और खाया जाए क्योंकि यह बड़ी अच्छी चीज है तो वह human memory में information fit होगी यह चीज अच्छी होती है एक example देने ठीक है बिल्कुल basics example तो यह पूरा process होता है अब यह process नहीं explain करोंगी chapter 5 में बहुत बार explain किया इस chapter में भी दो बार explain कर चुगी मादब previous lecture में भी और यहां भी अब इस एक चीज को समझो कि अब आपकी memory तक information आ गई अब वह information का क्या होगा वह information कैसे store होगी retrieve होगी encode होगी इसको समझते हैं यह तीनों stages एक दूसरे से बिल्कुल अलग-अलग है लेकिन interrelated है ठीक है independent है ओके लेकिन interrelated है इस एक चीज को आपको समझना है ठीक है कोई भी एक दूसरे पर dependent नहीं है लेकिन आपस में एक दूसरे से related है समझते हो ना दोनों का meaning independent और interrelated independent मतलब आप किसी पर dependent नहीं हो interrelated आप किसी से related हो ठीक है लेकिन dependent नहीं हो तो यह तीन processes होते हैं तो सबसे पहला जो process है that is known as encoding encoding first stage है and it is referred to a process by which information is recorded and registered for the first time so that it becomes usable by our memory system encoding का मतलब यह होता है कि जो भी information मिली है उस information को सबसे पहले तो record कर लिया जाए और उसको register कर लिया जाए ताकि अब वो हमारी memory system के लिए usable बन जाए कि अब उस तरह की information जो है हमको समझ मैंगी सबसे पहले encoding में क्या कर रहे है information को record कर रहे है और register कर रहे है ताकि वो usable बन जाए ताकि वो क्या बन जाए usable इसको note down करना ये वापिस से अलग से notes बन वाने का I don't think कोई benefit होगा just encoding लिखो उसके सामने ये recorded and registered information लिखो और usable लिख लो clear नहीं भी लिखोगे तो भी दुबारा लिखवा दोंगी मैं so whenever an external stimulus impinges on our sensory organs it generates neural impulses देखो कोई भी external stimulus जब हमारे senses पर impinge करता है ना हमारे senses से information collect करता है तो उसमें neural impulses होते हैं ये neural impulses समझते हो ना brain तक information आना brain में processing होना these are received in different areas of our brain for further processing आपको याद होगा chapter number 5 में आपने eye का structure पड़ा था human eye जो होती है उसका structure कैसा होता है तो आपको इस structure में याद होगा जो optic nerve होती है clear eyes के अंदर जो optic nerve होती है वो brain से connected होती है और आपकी आँखें जो भी देखती है उस information को brain तक लेके जाती है that is the neural impulses clear तो अब यह जो आपके neural impulses है यह brain तक information देते हैं brain यहीं होता है ना बले mind यहाँ ना हो क्योंकि mind कोई location नहीं होती है लेकिन brain यहीं होता है तो अब वो information पहुंचाते है आपके brain तक अब brain में जाके वो जो information ने वो process होती वहीं जो अभी मैंने आपको यहां पर बताया same चीज कि senses information brain में गई कैसे गई डारेट गई क्या नहीं neural impulses neural impulses जिसके थू जो information है वो अब brain में जाएगी brain से फिर जो है processing वगेरा होगी और finally आप perception करते हो यहीं चीज़ समझाई नहीं अभी आपको so in encoding incoming information is received and some meaning is derived तो आप brain में जब information processing होती है तो आप क्या करते हो आपके पास में जो भी information है आप उसको एक meaning provide करते हो meaning provide करने का मतलब क्या होता है perception clear जब आप किसी चीज को meaning provide कर देते हो उसको interpret करते हो that means you are perceiving it perception भी मैंने आपको explain किया so जब भी कोई information आप receive करते हो आप उसको perceive करते हो आप उसको एक meaning provide करते हो and it is then represented in a way so that it can be processed further तो अब जो भी information हमने receive कि है हम उसको ऐसे represent करेंगे कि वो आगे process हो सकती है clear मतलब जो आपका first process है encoding का that is starting from देखो तो कहां से start हो रहा है वो आपका start हो रहा है यहां से जहां से आपने information को collect किया and this information has been perceived यह आपका first stage है that is encoding clear कि मतलब आपको को information आपकी senses की through मिला senses ने neural impulses की through उसको brain में पहुचाया brain में उसकी information processing हुई और इसके बाद में जो भी information हमारे पास में थी हमने उसको एक meaning provide कर दिया हमने उस information को receive कर लिया clear so receive करना उसको meaning provide करना कुछ इस तरीके से कि हम उसको दुबारा आगे जो है process कर सकें इसको क्या कहा जाता है इसको encoding कहा जाता है clear that means you are encoding the information information का आना उसको meaning provide करना ठीके ऐसे समझो यहां पर just note it down clear so our first step is encoding and what we do in encoding तो इसको आप यहां ऐसे लिखो कैसे लिखोगे देखो यह यह आपकी information यह information कहां पर गई यह information को आपने सबसे पहले तो receive किया clear Central major incoming प्रीय वो ही दियाना information ठीके तो इस लिए मैंने उसको ऐसा arrow बनाया है इसका मतलब यह नहीं है कि information घ्ट रही है is का मतलब यह है कि information जो है वो receive हो रही है information क्या हो रही है receive हो यह a you can call receive लिख लो नहीं तो आप लोग Nick को इसे पौत जला इसको इंटर-प्रे कि हम इसको आगे भी प्रोसेस कर सकें, that is processed further, तो यह आपकी जो first stage है, वो info से लेके, कहां तक चल रही है, meaning provide करने तक, info से meaning provide करने तक आपकी first जो stage है, human memory की, that is, clear, and the first stage is encoding, clear, इसको बोलते है, encoding, अब जो आपकी second stage है, that is storage, now what happens in storage, that it is the second stage of memory, and information which was encoded, must also be stored, so that it can be put to use later, नाम से ही suggest कता है, कि अब जो information मिल गई है, उसको इसको इस्टोर करके रखो, इस्टोर करके रखोगे, तो आगे भी वो चीज याद रहेगी, मान लो, आपने ABCD सीखी, बच्पन में सीखी है भी, या सबने ABCD सीखी है, अनार का, आम का, ये भी सीखा है, 1, 2, 3, 4, सब सीखा है हमने, ये information कहीना कहीं से तो मिली होगी, या तो teacher के थू मिली होगी, या आपके parents ने आपको सिखाया होगा, कहीं से तो information मिली होगी, और आपने क्या किया, आपने उसको इना जादा retain किया, कि आज वो आपकी memory में सेट हो तो वो आपने क्या किया, information को store करके रख लिया, ताकि आगे वो information हमको काम में आए, तो हमारे पास में जो भी information आती है, हम उसको store करके रखते है, ताकि वो आगे हमारे use में आए, and that is known as storage, storage refers to the process through which information is retained and held over over a period of time, तो आपको या दोगा न, memory में हमने क्या पढ़ा था, retaining and recalling information, तो सबसे पहले अगर information को retain करना है, बनाय रखना है, या recall करना है, तो information होने की जरूरत है, information भी तो होना चाहिए, जिसे आप retain या store करके रखोगे, तो information को, आपको information कहा से मिल रही है, encoding से, encoding में information आ रही है, storage में उस information को store करके रख रहे है, that means retaining, ताकि कुछ समय बाद अगर ह वापिस से रिकॉल करना हो, तो मतलब वापिस से उसको यूज करना हो, तो हम उसको यूज कर सकते है, तो इसलिए हम उसको क्या कर रहे है, store करके रख रहे है, and your third stage is retrieval, now what happens here, information can be used only when one is able to recover it from his or her memory, memory की definition क्या बताई मैंने आपको, what is memory, that means retaining and recalling information, ये दो terms use किये, retain का मतलब क्या होता है, store करके रखना, और recall का मतलब क्या होता है, जो information store करी थी, आप उसको कभी recall करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप उसको recall कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको एक example दिया, कि ABCD आपको, आपने learn करी, information आपको मिली ABCD के बारे में, किस ने दी, parents ने दी, that's a different matter, लेकिन हमको information मिली, हमने उसको encode किया, हमने उसको इतना जादा, इतना जादा learn किया, कि आज वो information जो है, वो retain हो चुकी है, हमारे अंदर store है, अब आज अगर आपको कोई बोल दे भाई, ABCDE सुनाओ, तो आप उसको recall कर सकते हो, clear, आप उसको recall क क्यों कर सकते हो, क्योंकि आपने उस information को अपनी memory में store करके रखा था, that is retrieval, recalling the information, clear, recovering the information that you have stored in your memory, so it means bringing the store information to his or her awareness, so that it can be used for performing various cognitive tasks, such as problem solving, or decision making, for example, आपके सामने कोई problem आजाती है, आपने problem solve करना, मतलब आपको पता है ना, कि कौन से situation में मुझे कैसा decision लेना है, कोई problem मेरे सामने आगी, तो मुझे कैसे solve करूंगा, तो मतलब इसमें, for example, for example, बहुत बिल्कुल basic example हम ले, match की problems तो सभी solve करते हैं, यहां match की problems की बात हो रही है, यहां तो real life problems की बात हो रही है, और overall सभी तरह की बात यहां पर हो रही है, तो just suppose आपने सीखा है, कि 2 plus 2 is equals to 4, यहां भी मैं आपको कोई बहुत बड़ी सी digit भी दे दूं, मैं आपको बोल दूं की, for example, मैं आपको बोलूं की 15497 divided by 23, you can do it, solve कर सकते हो ना, इस एक हो सकता है, बहुत से लोग ना solve कर पाएं, but आप इसे कर सकते हो, क्यों कर सकते हो, maths सीखी है, मतलब maths की information है, उस information को retain करके रखाए कि division होता कैसे है, और अब जब जब ज़रूरत पढ़ी, तो उसको recall करके, आप इस problem को solve भी कर सकते हो, that same goes with your practical life, कि जो भी information आपको अपने stimulus से मिलती है, उसको आप एक meaning provide करते हो, यहां पर देखो, जो भी information मिली, उसको आपने meaning provide करा, now this information will get stored, clear, now this information will get stored, अब यह store होईगी, ताकि कभी कल को काम आए, तो भाई, ध्यान भी तो रहना चाहिए, और इसे storage की वज़े से, यह information हम retrieve कर पाते हैं, that means हम recall कर पाते हैं, clear, तो य यह एक दूसरे पर dependent नहीं है, लेकिन interrelated है, information होगी, तभी तो store कर पाओगे, और store किया है, तभी तो recall कर पाओगे, अगर story नहीं करते हैं, तो रेकॉल कहां से कर पाते हैं, तो independent है, लेकिन interrelated है, so these are the three processes of your nature of memory, three stages of your nature of memory, clear, कोई doubt तो नहीं है यहां तक, so this is the basic process of memory, कि अगर आप memory को retain और recall कर पाते हो, so that, मतलब that is the part of memory, और एक time के बाद में, time में कुछ seconds भी हो सकते हैं, सालों भी हो सकती है, clear, so that is the part of memory, and it may be interesting to note that memory failure can occur at any of these stages, अच्छे एक और इंटरेस्टिंग वाद यह है, कि इन तीनों में से किसी भी stage पर memory fail भी हो सकती है, जो information आपने first stage में receive क हो जाए, आपकी वो information आप ध्यानी नहीं रख पाओ, ठीक है, क्योंकि वो information story नहीं हो, मानलो, ऐसा हो जाए, कि भाई, for example, मैंने अभी आप से कोई number बोला, या पर मैंने एक number लिखा था, है ना, क्या वो आपकी memory में site हो गया, नहीं हुआ, information तो मैंने दी थी, लेकिन store नही हो, लेकिन recall नहीं कर पा रहे है, ठीक है, इस store करने का मतलब यह नहीं कि copy में लिख लिया, और फिर देख के बोल रहो, that is not recalling, लेकिन, जो ध्यान किया, उसको recall कर पा रहे हो, clear, so you may fail to recall an information, because you did not encode it properly, or the storage was weak, so you could not access or retrieve it when required, कभी-कभी ऐसा होता है, कि मानलो, mobile phone, mobile phone सबसे अच है, सब connect कर पाते हैं, उससे, तो क्या होता है, मानलो, mobile phone है, already, जो storage था, just suppose, for example, 8GB का था, for example, ठीक है, 8GB का storage था, already 7.99 use कर लिया है, already 7.99 जो है, उसको use कर लिया है, अब again, कुछ 1GB का data, आप अपने phone को provide कर रहे हो, तो वो नहीं रखेगा, ठीक है, वो मना कर देगा, deny कर देगा, भये मेरे पास information रखने की जगा नहीं है, मैं कैसे रखूँ, clear, तो यह चीज हमारे साथ भी होती है, कि हम information को recall इसले नहीं कर पाते, कि या तो हमारा storage system उतना ज़्यादा weak है, कि मतलब उतनी information ले नहीं सकता, ऐसा नहीं है, कि मतलब storage नहीं है, उसके पास में जगे नहीं है, लेकिन main चीज यह, मतलब वो भी दिक्कत होती है, but main चीज यह कि उतना strong नहीं है, कि इतनी ज़्यादा information को जो है, अपने पास में रख पाए, clear, और दूसरा information होने के बाद भी हम retrieve नहीं कर पाते कभी कभी, क्योंकि हमारे storage system है वो weak है, और किसी चीज को store कर लो, आप बहुत ज़्यादा information को store कर लो, तो खिचड़ी पक जाती है, है न, ऐसा भी होता है न, so this is all about your nature of memory and the three stages, that is encoding, storage and retrieval, यह three stages है, memory क्या है, वो definition मैंने आपको बता दी, memory का meaning मैंने आपको बता दिया, stages मैंने आपको बता दी, clear, अब memory का meaning clear है, जो lecture start कर अब जहां पर आपका mental state था, अब वहां से आगे बढ़ गया है, तो जैसे जैसे chapters में आगे बढ़ोगे, वैसे वैसे और interesting चीजों को जानोगे, और वैसे वैसे सारी चीज़े और जादा clear होती चली जाएंगी, और कोई दिक्कत भी नहीं आएगी, अराम से पढ़ो, अराम सब समझ में आ गया, हमको कोई डाउट नहीं है, clear? So this is all about this lecture, I hope so सारी चीज़े clear होगी, memory का meaning और memory की तीन stages, और examples, ये चीजों को आपको ध्यान रखना है, अब हम मिलेंगे हमारे next lecture में, जहां पर हम और भी interesting topics को discuss करेंगे related to your chapter, so यहां तक अच्छे से पढ़ो, समझो, कोई So we have information processing approach, इसके अंदर हम क्या, क्या पढ़ने वाले हैं, आज बहुत सारा पढ़ेंगे, ठीक है, आज बहुत सारा पढ़ेंगे, डीटेल में पढ़ेंगे, so यहां पर देखो, we will discuss information processing approach, clear? information processing approach, यह हम discuss करेंगे, आज के हमारे this lecture के अंदर, then we will discuss the stage model, okay? Then we will discuss the stage model, now your stage model is divided, okay? Your stage model is divided into three stages we can say or three processes, that is your memory system, that is your memory system, okay? Second is your short term memory, second is short term memory and third is your long term memory, clear? So, हम जो है, यह इन डीटेल समझने वाले हैं, long term memory को और भी डीटेल में समझेंगे, और इस से related, जितनी भी चीज़े आपको चाप्टर के अंदर दिये, मतलब यह सारे topics, इन डीटेल हम यहां पर discuss करेंगे, और इसके साथ में क्या पढ़ोगे? इसके साथ में और क्या दिया है? So, बुक में दिया हो, या ना दिया हो, बट मेरे साथ में पढ़ रहे हो, तो बहुत सारे examples को यूज करते हुए, सारी चीजों को समझेंगे, कोई भी ऐसा word, कोई भी ऐसा term नहीं होना चीज़ आपको समझ में नहीं आए, और second, second, एक सबसे जाधा important चीज जिसको में bold and capital में लिख देती हू, notes, ये बनाएंगे साथ-साथ में है, notes बनाएंगे साथ-साथ में है, notes बनाएंगे इंपोर्ट है, आप तो सीख गए होगे, इतने time से मुझ से पढ़ रहे हो, आप तो सीख गए होगे, so this is all we are going to do in this lecture, clear, okay, so let's start, now what is information processing, we all have studied कि हमारे आस पास में जो भी stimulus होता है, चाहे वो physical stimulus हो, या चाहे वो हमारा biological, मतलब चाहे हमारे physical surrounding में हो, external हो, चाहे internal हो, किसी भी तरह का stimulus अगर हमारे पास में है, तो उस से जो हमारे senses होते हैं, वो information collect करते हैं, now how many senses humans have, so seven senses, clear, कौन कौन से होते हैं, eyes, ears, nose, tongue, or skin, kinesthetic, vestibular, clear है, ये seven जो है, हम सभी के पास में senses होते हैं, इन senses से हम information collect करते हैं, now ये जो senses होते हैं, वो information देते हैं brain को, ठीक है, वो brain से क्या बोलते हैं, कि देखो मुझे कोई नई information मेरी, ये कुछ नया, जो है, मैं आपके लिए input लेकर आया हूँ, ज़रा पता तो लगाओ, ये क्या बात है, तो brain बोलता, अच्छा, रुको, रुको, मैं पता लगाता हूँ, फिर brain क्या करता है, उस information को process करता है, उसको समझने की कोशिश करता है, और finally, जब brain इस information को समझने की कोशिश करता है, उसे बोलते है, information processing, clear, so उस information processing को, यहाँ पर हम detail में समझे कि वो information process होती कैसे है, और जब information process हो जाती है, तब हमारा एक perception बन जाता है, और इसी से related होता है, human memory, clear, I hope यहाँ तक तो clear ही होगा है, बहुत दर पड़े हो, so आप देखो, initially it was thought that memory is the capacity to store all information that we acquire through learning and experience, अच्छा, previous lecture में कुछ जो है, एक दो चीज़े हमने डिसकुस करीं थी, about our psychologist, clear, एक psychologist ने कहा था, कि human memory जो है, वो सिर्फ एक passive process नहीं है, human memory जो है, वो सिर्फ एक passive process नहीं है, बल्कि वो है एक active process, यानि कि memory का मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है, कि information आ रही है और store हो रही है, मैंने कहा कि memory store house है, ठीक है, that's a one word to define what is human memory, one word to define what is human memory, but अगर मैं ये कहूं कि क्या memory का मतलब होता है, सिर्फ और सिर्फ information को जो है, पूरा अपने mind के अंदर फिल करते जाना, क्या सिर्फ इतना ही होता है, human memory का मतलब, तो नहीं, that's not true, क्यों, that's partially true, but why, क्योंकि memory क्या होती है, retaining and recalling information, retaining and recalling information, ये पढ़ा हुआ है, ठीक है, देखो, मैं कुछ भी ऐसा अलग सा नहीं पढ़ाओंगी, जो पढ़ा है न, वही सारा कुछ बताने वाली हो, तो कुछ ऐसा अलग से नहीं है, आपको कोई दिकत नहीं होगी, clear, so retaining and recalling ये हमने पढ़ा था, जब हमने nature of memory पढ़ा था और हमने memory को define किया था, तो memory मतलब, जब आप information को अपने mind के अंदर बनाए रखते हो, retain करके रखते हो, और जब भी ज़रूरत पढ़ती है, उसको recall भी कर सकते हो, तो information सिर्फ और सिर्फ storehouse तो नहीं है, ठीक है, जो, sorry, जो आपकी memory है, वो सिर्फ और सिर्फ information का storehouse तो नहीं है, है न, क्या होता है, जो memory है न, वो learning और experiences के थ्रू हमेशा grow करती रहती है, हम सभी के अंदर, जो हमारी human memory होती है, वो हमारे learning, हमारे experiences के थ्रू हमेशा new information हम तक लाती है, clear, और उस information से हम उसको construct करते हैं, हमारी memory जो ह वो constructive process है, वो कोई passive process नहीं है, बलकि वो एक active process है, ये relate कर पा रहा है हो सारा सब कुछ समझ में आ रहा है या नहीं समझ में आ रहा है, मुझे बताओ ये चीज, कि ये जो मैं बता रही हूँ, ये clear है, मुझे yes और no बताओ, comment section के अंदर, ठीक है, so, ये न, सब पहले पढ़ चुके हो, एक बार और recall कराते है, मुझे ऐसा लगता है, कहीं ऐसा ना हो कि बिलकुल bounce कर जाए, और कुछ समझ में ही ना आए, so, एक बार और recall करते है, और बिलकुल शॉट में, बिलकुल शॉट में recall करेंगे, so, just suppose, this is the senses and these senses collected information and they give this information to the brain, now brain will process the information, न, brain will process the information, which is known as information processing, clear, after this, the information goes to your memory, clear, मानो, आपने कोई object देखा, ठीक है, object कैसा देखता था, just suppose, object कुछ ऐसा देखता था, आपकी आईज ने देखा, आपकी आईज ने ब्रेन को बताए, कि देखो मैंने ऐसा कोई object देखा, बताओ ये क्या है, कैसे ये चीज क्या है, मताब इसने मेरा attraction को grab किया, ये सब chapter number 5 की basics है, clear, अब आपके brain ने कहा कि अच्छा, ये object देखा, चलो, information को process करो, ठीक है, तो इसकी एक बड़ी सी trunk है, धेट सारी leaves है, बहुत shaded है, green color का है, और इस तरह के object को tree कहा जाता है, ठीक है, tree के क्या benefits, एक सिक्टर, एक सिक्टर, ये सारा स सब कुछ information process हो गए, अब ये information से मेरा perception बन गया कि इस तरह का दिखने वाला object होता है, that is called as tree, clear, so अब ये मेरी memory में fit हो गया, ठीक है, अब ये बात मेरी memory में fit हो गई, तो information का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना होता है क्या, कि information को जो है fit करते जाओ, क्या सिर्फ इतना होता है, so no, clear, information सिर्फ और सिर्फ, memory सिर्फ और सिर्फ इतनी नहीं होती कि information को fill करते जाओ, अपने mind के अंधर, तो इसके अलावा क्या होती है, so that is a constructive process, clear है, अगर मैं आप से कहूं कि memory का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ information को fit करते जाना, so that means I am saying कि जो आपकी memory है न, वो एक passive process है, clear, जो खुद कुछ function नहीं करी है, बसे कि store house की तरह काम करी है, but I said that memory is active process, मतलब की ये actively function करती है, इसी लिए इसे constructive process कहा जाता है, जो खुद से construct हो रही है, ठीक है, जो खुद से बन रही है, कैसे बनती है, so बनती है, through learning and experiences, ये मैंने आपको first class में बताया था, मतलब जब मैंने आपका chapter number 7 की first class ली थी, मैंने तब आपको ये चीज़ बताई थी, कि तीन processes होते हैं psychology में, एक होता है mental process, एक होता है human behavior, एक होता है human experience, आपने chapter number 6 पढ़ा learning, learning एक तरीके का mental process है, लेकिन learning कब होती है, जब हमारे behavior में change आता है, हमारे behavior में जो change आता है, वो हमारे experiences के through होता है, तो learning में ये तीनो processes connected है, psychological process है learning, same way में memory भी एक psychological process है, जिसके अंदर आपके mental processes, आपका learning, आपका behavior, आपके experiences, सारी चीज़े related होंगी, अब समझ में आया, अब clear है ये एक चीज़, अब कोई doubt नहीं होगा, अब आगे जो पढ़ रहो ना, वो बिल्कुल smoothly समझ में आ जाएगा, clear, so, तो इसलिए information जो है, ओ सारी, human memory जो है, वो information को सरफ फिट नहीं करती, बलकि learning और experiences के थ्रूँ grow करती है, it was seen as a vast storehouse, where all information that we knew was kept, so that we could retrieve and use it as and when needed, ऐसा माना जाता था कि memory जो है वो सिर्फ एक storehouse है, जहां पर सारी information लाओ और फिल कर दो, मतलब fit कर दो उसके अंदर, ताकि जब भी हमें कोई चीज याद करनी हो, retrieve करनी हो, तो वो easily हो जाए, but with the advent of computer, लेकिन जब से computer का आना start हुआ, और human memory जो है, उसको एक computer system की तरह समझने लगे, तब हमने देखा कि information process कैसे होती है, तो यहाँ पर human memory को computer के साथ में relate करके समझते हैं, चाहे computer ले लो, चाहे आपका mobile phone ले लो, चाहे आपका laptop ले लो, आपका tablet ले लो, कोई भी device, clear, अब क्योंकि पहले जब psychologist ने इसके उपर research करी, so they were mainly focused on computer, क्योंकि उस time पर computer ही आये थे, तो इसलिए उनने computer और human memory को relate कर दिया, कैसे किया, आपको भी पता है कि computer के अंदर कैसे functioning होती है, आप computer पर कोई भी काम करते हो, कुछ भी करते हो, you can store the data, clear, you can store the data, same way में humans जो भी सारी activities करते हैं, या जो भी उनकी पुरी life होती है, उस related information को वो अपनी memory में store करके रख सकते हैं, clear, उस information को computer में process किया जा सकता था, आपने इस computer के अंदर जो भी data को store करके रखा है, आप उस data को process भी तो कर सकते हो, ठीक है, आपने जो भी information secure करके रखी है, वो information दोबारा process हो सकती है, for example, आपने, for example, just suppose, आपने psychology के notes बनाए, ठीक है, अपने laptop में, just for example, तो psychology में, आज मैंने आपको topic पढ़ाया, human memory, clear, so मैंने आज आपको जितनी भी सारी बाते बताएं, जितनी भी सारे important points बताएं, आपने वो सभी अपने computer में, laptop में मान लो, docs में या word पर, आपने उसको save कर दिया, ठीक है, ऐसे आपके जो भी सारे notes थे, आपने सारा सब कुछ type किया, या जो भी किया, आपने उसको save कर दिया, clear, अब मान लो, कुछ time बाद, human memory से related मैं आपकी एक और class लेती हूँ, तब मैं आपको और नई-ने information देती हूँ, और सारे inputs देती हूँ, उसका और vast dimension आपको explain करती हूँ, तो आपको और नई topics मिल गया, तो अब आप क्या कर सकते हो, इसी एक dog के अंदर आप edit कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो, edit कर सकते हो, इसी में आप और information को fill कर सकते हो, आप इस information को process भी कर सकते हो, तो जैसे आपके laptop में, आपके computer में ये चीज पॉसिबल है, इवन आपके mobile phone में ये चीज पॉसिबल है, same way में this is possible in humans as well clear so both register store and manipulate large amount of information and act on the basis of the outcome of such manipulations to dono he chai insan ho chai computer ho dono he information ko register karte hai store karte hai aur manipulate b karte hai sahaj mara store e samas teo manipulation samas teo jeo maipko batati this is kind of manipulation or register karna matlab ki us a cheese ko johan note karke rakhna ya us a cheese ko apna retain karke rakhna clear so abhi ye jo hai yo dono hi karthe hai thik hai ye kaam jo hai store karna register karna manipulate karna ye computers bhi karre humans bhi karre hai to agar aapne kabhi computer pe kama kiya hooga to aapko ekor cheese pata hooghi ki computer mein dota ra ki memory hooti hai ya do tarah se aap memory ko store karke rakh sakti ho eek hooti hai temporary memory and the second one is permanent memory clear temporary memory hooti hai jiasse aapka ram hoota hai thik hai jiasse aapka jo ram hoota hai random access memory or eek hooti hai aapki hard disk clear to isma job memory joe bhi data up store karthi ho toh kuch permanent level par hootah hai kuch aapka temporary level par hootah hai mtlb kuch joh hai woh itne hi time tar gaega uske baad me wo data aapka hatt jayega iska main eek example djeti ho aapko mobile phones aap subuse karthi ho clear mobile phones subuse karthi ho aur mtlb aap personally use nye karthi ho go to aapke parents ka hooga aap mobile phone ko aachse se samajte ho mobile phones maik feature hoota hai aapke gallery se batati ho mein thik hai aapke jahaan parbhi pictures hootate hai jahaan parbhi aapki gallery hooti hai toh kya karthi ho aap doh chizhe hootie hai eek deleted folder and second google backup yaha pao samjho isko dekho yaha pao na thoda saak aachpach aapko lageega yaahaan par samejo chik hai yeh hai aapka mobile phone okay and aar yeh aapke mobile phone ki gallery hai jaha pao na aapki sari photos hootie hai abon appo dho chizhe bata hoongi eek recently deleted folder hoota hai chik hai I explain karongi maapko thud tension nil lena chik hai और दूसरा होता है Google Backup Google Backup Clear आपका जो mobile phone होता है अगर आपको उसमें कुछ photos आपको ऐसे लगती है काम की नहीं है भाई इसको delete कर दो तो आप उसको delete कर देते हो तो वो चली जाती है deleted folder में होता है न मोबाईल में यह चीज़ होती है कि वो जो photos होती है वो एक deleted folder के अंदर चली जाती है और आपकी photos जो आपको बहुत अच्छी लगती है जो आपको ऐसे लगते है कि नहीं यारी से मुझे preserve करके रखना है this is a kind of memory तो आप उसको Google Backup में क्या कर देते हो मतलब update कर देते हो क्लियर गूगल बैकप कैसी चीज़ है कि for example मानलो आज आप कोई फोन यूज कर रहे हो आप for example 2015 में आप कोई फोन यूज कर रहे हो आपने इस mobile phone को 2018 तक यूज किया क्लियर इसमें आपकी धेर सारी photos है सब कुछ है आपका इस फोन के अंदर just suppose आपका फोन किसी रीजन से खराब हो गया तीक है आपने new phone purchase किया आपने new phone purchase किया just suppose 2019 में आपने new phone purchase किया तो आप क्या करोगे just आपको आपके इस फोन में जो Gmail ID थी या Google ID थी बस आपको उसको इसमें एंटर करना है और आपका सारा data backup हो जाएगा clear this is a permanent kind of solution यहां पर क्या होता है recently deleted folder के अंदर कि जैसे मानलो आपने कोई photos को उसके अंदर रखा है delete किया हुआ है तो वो इस folder के अंदर आ जाती है 30 days के अंदर वो automatically delete हो जाएगी 30 days के अंदर वो जो photos recently deleted में गई है वो automatically आपकी क्या हो जाएगी delete हो जाएगी आप चाहो तो उसको restore कर सकते हो बट वो automatically delete हो जाएगी होती है यह एक चीज़ बताओ सब मुबाइल फॉन्स में यह चीज़ होती है आपको नहीं पता है तो आप इस एक चीज़ को पता करो कि यह चीज़ होती है और अगर यह नहीं पता तो computer वाला तो पता हो है आया समझ में तो यह example मैंने आपको क्यों दिया यह एक example है temporary memory का and this is a example of permanent memory तो आपको अपने phone का कोई data है जो सालो सालो तक रखना है so you can store it here clear again this is a kind of memory and अगर आपको कोई चीज़ नहीं चाहिए so temporary level के लिए चाहिए थी बट बाद में आपने delete कर दी for example आपने किसी चीज़ आपके काम का नहीं तो obvious उसको delete कर दोगे कोई मतलब का नहीं रहा clear so इस तरीके से जो है आपके mobile phones में भी temporary या permanent memory होती है computer में भी होती है so based on this program commands the computer manipulates the content of its memories and displays the output on the screen कि इस एक basis पर जो computer होता है वो क्या करता है अपना जो भी उसके पास में memory होती है उसको सारा कुछ analyze वगरा करता है सारा कुछ manipulate करता है और उस according फिर वो आपको screen पर दिखता है ठीक है in the same way human beings to register information store manipulate the stored information depending on the task that they need to perform मैंने एक example आपको दिया था यहाँ पर दुबारा वही example दिय हुआ है कि मानलो आपको कोई maths का problem solve करना है ठीक है और mathematical operations से related memory जो है वो इस में आपकी काम आने वाली है जैसे मानलो division है subtraction है तो यह सारी चीजे क्योंकि आपने already पढ़ी है ठीक है यह सारी चीजे already आपने पढ़ी हुई है तो कोई भी question आएगा तो आप उसको फटाक से कर कर लोगे आप उसको फटाक से solve कर लोगे for example आपने class third में या class 2 में जब आप second class में थे तब आपने addition, subtraction, division, multiplication यह सारी चीजे सीखी थी ठीक है अब आप आगे class 10 में पहले जब यहाँ पर सीखी थी तो सीखा था 2 प्लस 6 कितना होता है 2 divided by 2 कितना होता है ऐसा सीखा था अब ही आगे class 8 में आगे मान लो class 8 में you have a value okay now do this you can do easily you can do this clear क्यों सीखा थो भाई या बहुत पहले था अभी तक कैसे आता है memory में सब फिट हो गया memory में सारी चीज़े फिट हो गई जब टीचर ने हमको यह सिखाया था तो हमने इस information को क्या किया था बताओ मुझे बोल के बताओ क्या किया था हमने इस information को आप बोलोगे learn किया था but we registered अब थोड़ा सा जो है human memory वाली language बोलो ठीक है कि जब टीचर ने हमको यह सिखाया था त information को जब हमने इसको बार-बार प्रैक्टिस किया तो यह हमारी memory में store हो गई यह क्या हो गई हमारी memory में store हो गई अब जब class 8 में हमसे यह question पूछा गया so we can so we can manipulate our stored information clear समझ में आया कि अब वो जो information store हुई थी ना अब हम उसको manipulate कर सकते हैं अब हम उसको क्या कर सकते हैं manipulate कर सकते हैं इस एक problem को solve करने के लिए तो same चीज humans के साथ में हो रही है ना तो humans किस से related हो गए humans related हो गए आपके computers से clear समझ में आया कोई doubt तो नहीं है या तक तो इस तरीके से हमारे अंदर भी information process होती है clear जैसे computers के अंदर information process होती है ना register, store or manipulate के form में same way में humans के अंदर भी वही चीज होती है clear clear समझ में यां तक इतने में तो कोई doubt नहीं है मुझे बता ऊंक मेंट सेक्शन के अंदर हमं को तो कोई doubt नहीं है हमको तो सभ कुछ समझ में आगया झीख यह समील को लिग के बताओ कि मैंठ हम कोई doubt नही आए सब बढ़ीचन रहा है और अगर कोई doubt is so ask please ask clear ना move on to our stage model, ठीके सबसे interesting चीज़ है, यह information processing again base है, clear करना important है, so this analogy led to the development of the first model of memory which was proposed by Atkinson and Shiffrin in 1968 and it is known as the stage model, clear, इस एक information के basis पर पहला model बना memory को लेके, human memory पर पहली बार काम किया गया, पहला model बना 1968 में, कब बना 1968 में किसने प्रपोस किया, Atkinson and Shiffrin ने, और इस model को क्या कहा जाता है, stage model, clear, लिख लो इस एक चीज़ को note down कर लो, first model of memory, चीके, यहाँ पर देखो, यहाँ पर अपर note down करते हैं, first model of memory, so the first model of memory, first model of memory, I hope so, आप लोग डूट कर रहे हैं, okay, when, 1968, कब आया यह model, 1968 में, क्या बोलते हैं इस model को हम, stage model, क्या बोलते हैं, stage model, and who proposed this model, so Atkinson and Shiffrin, clear, यहाँ पर लिख लो, Atkinson I think, Atkinson and Shiffrin, Atkinson and Shiffrin, okay, Atkinson and Shiffrin, clear, so यह हो गया आपका first point, कि जो first model है memory का, वो 1968 में दिया, इसको stage model कहते हैं, Atkinson and Shiffrin ने इस model को दिया था, clear, यहाँ तक समझ में आया, अब बात कहते हैं, stage model की, so अब यह जो आपका stage model है, यह three processes में divided है, और stage model के according, वो तीन memory systems कौन से होते हैं, so one is your sensory memory, second is short term memory and third is long term memory, clear, यह यहाँ पर हमने note किया था, तो sensory memory I think so हमने नहीं note किया था, सरफ memory note किया था, तो उसमें sensory भी लिख लो, यह रेखो, यहाँ पर है न, अब अनने यह memory लिखा था न, तो इसको क्या करो, sensory memory लिख लो, okay, so sensory memory, short term memory, long term memory, यह तीन तरह के systems, जो है stage model के अंदर हम study करते हैं, clear, systems, so these are those three systems, जिनको हम यहाँ बर डिस्कस करेंगे, तो इस्टेज मोडल के अंदर यह तीन system दिये हैं, और हर एक system के अपने functions हैं, अपने features हैं, related to the sensory inputs, इसे related एक working memory है, clear, एक concept है, working memory का, आपके ही book में दिया है, जिसको हम हमारे next lecture में discuss करेंगे, मतलब coming lectures में आपको यह भी देखेगा, कि working memory क्या होती है, तो उसको इन टीटेल समझेंगे, बट पहले इन तीन को समझते हैं, कि sensory memory क्या है, short term memory क्या है, long term memory क्या है, इतना समझ गए ना कि पहला model जो आया, related to your human memory, वो stage model था, किस ने दिया, कब दिया, वो हमने discuss कर लिया, अब model three systems में divided है, sensory system, sensory memory, short term memory and long term memory, सब एक करके इन तीनों को देखते हैं, कि यह क्या है, सबसे पहले इस तरीके से आपको समझना है तीनों को, ठीक है, information, कोई भी information जब आपके पास में आती है, तो वो information आपके पास में कैसे आती है, collect करता है so senses collect करते हैं देखो तीनों के ही मैंने आपसे क्या कहा कि different features है different functions है तीनों अपना अपना role play करते हैं आपकी book में ये chart same ऐसा ही दिया है तो आपको tension नहीं लेना है ना उसे ही explain कर रहे हूं मैं कुछ अलग से कुछ नहीं मैंने बोला मैं कुछ अलग नहीं पढ़ाओंगी सब जो आप लोगों का है वही सारा कुछ पढ़ाओंगी मतलब अलग पूछोगे तो पढ़ाओंगी लेकिन अभी उसी को समझो जो आपको basic दिया है और extra input मेरी तरफ से आपको मिलता रहेगा echoic कोई भी senses हों वहाँ पर सबसे पहले information जाएगी ओके सो अब यहाँ पर क्या होगा storing capacity ज्यादा है ठीक है हमारे जो senses है ना वो ज्यादा से ज्यादा information को store कर सकते हैं senses memory नहीं कहा मैंने मैंने memory नहीं कहा मैंने क्या कहा जो हमारे senses है वो लार्ज capacity में information को store कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर जो duration रहेगी ना वो बहुत कम रहने वाली है less than one second clear for example just suppose आप रास्ते से जा रहे थे बहुत प्यारा व्यू था बहुत प्यारा व्यू था आप देख रहे थे बहुत सारी चीज़े देखी आपने ठीक है आपने धेर सारी चीज़े देखी अपने रास्ते में बहुत कुछ बहुत प्यारा नेचर था और भी बहुत सारी वो सरफ less than one second है डीटेल में बताऊंगी मैं ठीक है बस इस एक चार्ट को देखो इसी चार्ट को दुबारा से समझेंगे लेकिन जब आपके सेंसेज किसी भी इंफॉर्मेशन पर अटेंशन पर करते हैं अटेंशन भी बढ़ा है चाप्टर नमबर फाइव है यह पूरा सेंसरी अटेंशनल और परसेप्चल प्रोसेसेज में तो लेकिन उन में से कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे अटेंशन को कैच करती है अगर कोई बहुत ही लार्ज बहुत ही ब्राइट सी चीज है तो वो हमारे अटेंशन को ज्यादा कैच करेगी ओके सो कुछ चीजे होत storing capacity उड़ती है वो बिलकुल थोड़ी सी होती है कुछ ही time के लिए less than 30 seconds के लिए आपको वो जो भी information है वो आपकी memory में रहेगी ठीक है जब आप उसके उपर ज्यादा से ज्यादा rehearsal करते हो तो rehearsal करने से जो भी information है उसकी storing capacity unlimited हो जाती है और वो आपकी lifetime तक रहे सकती है clear इसका एक example समझो आपकी studies से related समझो okay for example मैं तो आपको नजाने कितनी सारी चीज़े पढ़ाती हूँ है न मतलब दिन भरी पढ़ाती हूँ बहुत सारा कुछ जो है आप पढ़ते हो मुझ से ठीक है अब मैं तो मैं आपको information का भंडार देती हूँ आपके सामने information का भंडार है बट जितना भी मैं आपको पढ़ाती हूँ यह यहां पर psychology है की for example बहुत कुछ पढ़ाती हूँ मैं आपको दिन भर में इतना सारा कुछ पढ़ाती हूँ लेकिन मेरी memory के capacity है कि वो कितनी चीज़ों को intake करेग इससे ज़ादा जो है मेरा mind store करके नहीं रख सकता तो मेरे पास में information को store करने की capacity दो बहुत ज़ादा है लेकिन वो information मेरे पास में याद नहीं रहेगी for example मैं आपको इतना सारा कुछ पढ़ाया ठीक है मान दो आज मैं आपको जितनी देर पढ़ाती हूँ एक घंटा पढ़ जाती हूँ तो बहुत सारी information ली आपने मुझ से है ना बहुत सारी information ली आपने मुझ से और जब आप यहां से जब यह lecture complete हो जाएगा सारा कुछ पढ़ाई वड़ाई हो जाएगी books बंद करोगे you will see आपको बहुत कम चीज़े याद रहेंगी for example कुछ दो चार बात शायद जो आपको attract करीं थी मेरी कुछ दो चार बातें या पांच बातें जो आपको attract करीं थी for example कि जैसे मैंने आपको एक information processing वाला बताया computer से related वो आपको याद रहेगा mobile phone के example दिया वो आपको याद रहेगा maths का example दिया वो आपको याद रहेगा short term long term पढ़ा रही हूँ वो आपक अगले दिन वो भी याद नहीं रहता ठीक है अगले दिन वो भी ध्यान नहीं है कि माम ने क्या बोला था भाई क्या क्या पढ़ाया था एक बर वापिस से रुको lecture खोल के देखता हूं क्या क्या पढ़ाया था माम ने ठीक है तो यह क्या था कि थोड़ी से देर के लिए ची क्या हो रहे हैं। यह क्या बवाल मंच रहा है, कि इतना सारा पढ़ा, माम से इतने ध्यान से पढ़ा लेकिन याद ही नहीं आदा। तो क्या करें हैं। चलो फृरसे lecture कित ते हैं। फिर से lecture न्टस बनाया, ठीक है। उसके बाफ में कहा कि जो भी या लटकाए जो भी biz मतलब इससे प्ड़ fur woman फिर उसके बाद है मरें नोटacas बनाए किया किया अब इसको पड़ुँगा अब इसको बुक से पड़ुँगा पडूँगी या जो भी यह जो भी मतलब है ना लड़के लड़की जो भी हूँ ठीक ह अब इसको बुक से पढ़ूँगा अब फिर उसको पढ़ रहें बुक से पढ़ रहें पढ़ रहें फिर नोट से रिवाइस कर रहें है माम ने जो पढ़ाया था वो भी एक बार देख लिया फिर उसको बहुत बार रहर्स किया याद करने की कुशिश करी हाँ अब जो है मुझे याद हो गया है अब मुझे बिलकुल भी मतलब इस एक टॉपिक को दुबारा चूने की जरुवत नहीं पढ़ेगी पांच दिन मान लो अब पढ़ा मतलब ऐसा मैं बिलकुल नहीं बोलूँगी एक टॉपिक को पांच दिन पढ़ो लेकिन जस्ट एक ग्जामपल दे रहे हूं ठीक है तो क्या होगा वो चीज हमेशा याद रजाएगी फिर उस चीज को कभी नहीं भूलोगे समझ में आया यह सबसे बेसिक सा एक्जामपल वापिस आएंगे इसी चाट के उपर वापिस आएंगे फिर से वापिस से इसी को डिसकस करेंगे बट यहां जितना बताया उतना यहाद रखना ठीक नहीं तो यह भी भूल जाओ कि माड़ा हमारी तो में मुरी गई सेंसरी में मुरी लार्ज कैपेसिटी लेस डियूरेशन क्लियर और डियूरेशन लेस दन वन सेकंड ओके शाट टम में मुरी देखो कैसे लिखो इसको ऐसे लिखो इस टोर लिखो चीक है ऐसे लिखो इस टोर मतला भी यह पूरा बनाने को नहीं बोल रही हूँ ऐसे सेंसरी सिस्टम मेमरी लिखो उसके आगे यह लिखो से भी कम इस शाट टम मेमरी इस टोर इसमाल ओके टाइम थर्टी सेकंड और लेस क्लियर ऐसे लिखना है यह लेस का है है ना साइन थर्टी सेकंड लेस और लॉंग टम में क्या लिखोगे इस टोर अनलिमिटेड इस टोर अनलिमिटेड टाइम लाइफ टाइम क्लियर यह बन गए बिलकुल शॉट नोट्स बन गए अब तो कुछ पढ़ने ही ने अब तो सब समझ में आ गया है ना अब तो विलकुल ऐसे ग्यान का बंडार हो गया हमारे अंदर अब इसमें क्या करेंगे एक के करके इन systems को हम discuss करेंगे okay so number one is your sensory memory so the incoming information first enters the sensory system sensory memory has a large capacity however it is of very short duration that is less than one second it is a memory system that registers information from each of the senses with reasonable accuracy often this system is referred to as sensory memories or sensory registers because information from all these senses has registered here as exact replica of the stimulus समझ में आ रहा है क्या बोल रहा है यह सब सर के ऊपर से जा रहा है मारम क्या बोल दिया आपने दो मिनट में इतना सारा कुछ कुछ समझ भी निया है हमको so देखो इतना आपको पता है कि जो सेंसे होते हैं वो हमारे स्टिमलस से इंफॉर्मेशन लेते हैं वो हमारे स्टिमलस से एग्जेक्ट वही सारी चीज़े आपको सब पता है आपको मैं कुछ पढ़ा ही नहीं लिए आप नहीं पता है फिर से ठीक है सो chapter 5 आपने बदा chapter 5 में आपने senses पढ़े आपने senses में जाना कि जो भी आपके सपास में stimulus होता है आप उससे information collect करते हो आपको मतलब कौन आपके जो senses होते हैं मेंली मेंली हमने आइस और इयर्स को पढ़ा फर एक्जामपल आपने कोई साउंड सुना ठीक है आपके आसपास में कोई जो है बढ़िया music चल रहा था ok so आप सुन रहे थे sound को तो भाई वो information ही तो है जो आपके जो यह ears है वो collect कर रहे है clear so जो आपके यह जो information collect होती है न through your senses उसको memory system में sensory memory कहा जाता है क्योंकि वो information हमारे senses लेकर आए है clear यह information को sensory memory या sensory register इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो information है वो senses ने register करी है और ये information same वैसी है जैसी देखी या सुनी गई है If you have experienced visual after images, that trail of light that stays after the bulb is switched off or when you hear reverberations of a sound when the sound has ceased, then you are familiar with iconic or echoic sensory registers समझ में आया अब आया समझ में क्या चीज़ कहीं मैंने आपने कभी देखा है आप light में काम करें थे, एकदम से light चली जाती है एकदम से जब light जाती है तो हमारी आखों के सामने थोड़ा सा ऐसे एक dimming type से होने लग जाती है जिसको हम क्या बोल रहे हैं, after images कि एकदम से अभी light जल रही थी, सब कुछ दिख रहा था लेकिन एकदम से light चली गई, एकदम से light चली गई तो कुछ एक अजीब सा feel आता है ना चीक है, या फिर मान लो, यहाँ पर कोई गाना चल रहा था और एकदम से, गाना ठीक है, मतलब एक song चल रहा था एक song प्ले किया जा रहा था, music चल रहा था और बढ़िया आपको पसंद आ रहा था, एकदम से बंद हो गया तो एक वो थोड़ा साइसे बंद होने का sound कही ना कहीं आता है बिलकुल एक शांती टाइप से, something that is dropping kind of, clear तो यह जो आपके senses register कर रहे हैं, यह कौन feel कर रहा है यह कौन feel कर रहा है, आपके senses ही तो feel कर रहे है तो यह जो information register की जाती है, यह senses कित्रू होती है और इसलिए इसको sensory memory कहा जाता है क्योंकि यह आपके senses तक ही सीमित है यह अभी वो short term, long term में आई नहीं है यह less than one second क्यों बोला जा रहा है less than one second क्यों बोला है और मैंना आपको एक और चीज़ बोली कि memory जो है, वो experiences के थ्रू आ रही है आपके पास में है ना, तो आपको उस एक चीज़ का ध्यान रखना है ठीक है, आपको जो है, उस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो मेरी memory बन रही है ना, वो मेरे experiences के थ्रू बन रही है अब यहाँ जो आपका experience है, वो less than one second है उसकी duration बहुत ही जादा short है clear, तो वो आपकी memory में sensory memory की तरह रहेगी कि अकसर जो चीज़े आपके senses देखते हैं या सुनते हैं so that comes under sensory memory या sensory registers clear, सबसे simple सी चीज़, जो senses ने देखा, जो senses ने सुना that is sensory memory, clear, बहुत कम duration, less than one second और जो capacity है, storage capacity है, वो large है large क्यों है storage capacity, क्योंकि हम बहुत सारे stimulus को feel कर सकते हैं clear, second is your short term memory now this short term and long term is important so you will perhaps agree that we do not attend to all the information that impinge on our senses information that is attended to enters the second memory store called short term memory which holds a small amount of information for a brief period of time आपको ये चीज़ पता है कि हमारे senses जो भी information को attend करते हैं वो सारी information को हम नहीं लेते हम कुछी information पर focus करते हैं जैसे मैंने आप से कहा, ये example मैंने आपको chapter number 5 में भी दिया था same example अभी फिर से देती हूँ for example आपका जो room है उस room में बहुत अच्छे से curtains भी लगे थे bed sheet भी थी और अच्छे से सारा room decorated होता था but one day you entered your room और आपके room में कुछ changes कर दिये जाएं ठीक है मतलब आपके room में क्या क्या होता है bed है study table है books है almira है और साथी साथ में और भी आपके जितनी भी चीज़े होती है वो सारा समान होगा walls है walls पर color है paint है window है door है ये सारा stimulus आपके आसपास में है आपके अपने room के अंदर one day you enter your room and you see कि window पर जो curtains डले हैं उनका color change हो गया okay bed sheet का color change हो गया मतलब ऐसे अपने आप automatically जादू नहीं हुआ है मम्मी ने change किया ठीक है नई bed sheet लगा दी new curtains लगा दी है आपकी जो wall थी ना उस पर कुछ new paintings लगा दी उस पर कुछ new paintings लगा दी उसमें से एक painting ऐसी भी थी मतलब एक जो scenery थी वो कुछ ऐसी भी थी जिसमें जो है बड़ी आसी light जलती थी और light के साथ साथ में मतलब उसमें बहुत ही light sparkle और वो बहुत large थी बहुत large थी उसको देके बहुत ही अच्छा लगता था मतलब वो इतनी attractive थी ठीक है तो आप जैसे अपने room के अंदर enter करें तो आपने देका changes तो हुए पर सबसे पहला ध्यान आपका गया वो बड़ी से सींदरी पर जो मम्मी ने room के अंदर लगाई थी बहुत प्यारी लग रही थी बहुत light जली थी बहुत large जैसी थी वैसे तो बहुत सारी चीजे थी आसपास में पर सबसे जादा जो attract किया ना वो उसी ने किया that is called attention simple simple as it is ठीक है इसे ही attention बोलते हैं अब आपके आसपास तो इतना सारे stimulus था ना और भी तो images थी और भी तो सिंद्री थी और भी तो paintings थी curtains भी थे bed sheet भी थी और भी बहुत कुछ था लेकिन ध्यान कहां गया कुछी चीज के उपर तो हमारे आसपास में बहुत सारे stimulus होता है लेकिन हमारा जो attention होता है वो कुछी चीज उपर होता है और यहां पर उसको हम second memory store या short term memory या STM के अंदर देखते हैं ठीक है उस एक चीज को हम STM के अंदर discuss करते हैं जहां पर हमारी जो information holding capacity होती है clear वो कम होती है small होती है और duration भी less than 30 seconds होती है तो जब Atkinson और Shiffrin ने यह STM के बारे में बताया So they said that information in STM is primarily encoded acoustically that is in terms of sound and unless rehearsed continuously it may get lost from the STM in less than 30 seconds For example, अभी ध्यान से सुनना सब ठीक है बिलकुल ध्यान देना और बिलकुल इसकित ने करना ध्यान से सुनो 8827891094 यह एक नमबर है इसको जल्दी से डाइल करो ठीक है Okay, डाइल तो नहीं किया होगा बट फिर भी मैं आपको बताओं कितना याद रहा 8827 मतलब मुझे भी याद नहीं मैंने भी क्या बोल दिया ठीक है आप खुद देखना आप खुद इस एक चीज को नोटिस करना आप दो सेगेंड के लिए वीडियो मिनिमाइस करना और अपने फोन पे जाना और अपने नमबर डायल करना जो मैं बोल रही हूं ठीक है लाइक 88278910 that's it clear बना आप आपने इस एक चीज को देखा ओगा है लिए विडियो पॉस करके समझाओ को किमें कितना कर सकता हूं या नहीं कर सकती हम अब आपको नमबर याद है मैंने किया भूला था ही का में नहीं करना है डिक कैश्म practicing करना थे को जाऀ भी कोई शाट सा जाता है am gust देखते हैं कोई एस information हम देखते है जो especially sound के form में है जो जिसे सुन अजा रहा है okay जिसे सुना जा सकता he especially that information बहुत ever confirmations भुख uh instagram doing जलाती हो गया है गई जाती हो गया है Sometimes Img मृत्स है आप यूट्यूप आप जो भी यूस करते हो, thief कभी कोई रील आ जाती है कभी कोई। शौर्ट याजाता है। साउंड बड़ा अच्छा लगता है। बहुत प्यारा म्युजिक था। बहुत अच्छा रील बनाया गया बड़ा ट्रेंडिंग चल रहा है मैं भी बनाऊंगा या बनाऊंगी इस बार ऐसा सोच लिया होगा है ना पूरा मन में आ गया होगा पूरी ख्वाइश हैं कौन सा स्षच्प हम जो है सर्च करने वाले थे रील पर हम भूल जाते ही बहुत बार यूरा यह चीज होती है होती यह नहीं होती है देखो कोंतुबून होगए पी तिस साथ सेकंड फिर नहीं सूंग सुना था पहले यार याद क्यों क्यों लूख ला और ये थोड़ी देर, थोड़ा टाइम कहा है, seconds, we are talking about seconds, कुछ seconds के लिए याद रहेगा और फिर भूल जाओगे, इसे कहते हैं short term memory, आया समझ में, तो Erickson, sorry, Atkinson और Shiffrin ने जब इस model को दिया था, STM model को, तो उनने ये कहा था कि इसमें जो information आप encode करते हो ना, वो सबसे पहल sound के form में होती है, और उसको continuously rehearse किया जाता है, अगर आप उसको rehearse करोगे, मान लो, आपने कोई reel देखी, या कोई short वगेरा देखा, कोई ऐसा trending TikTok वीडियो वगेरा, कुस तो भी आपने देखा, okay, और उसको देखने के बाद में, आपने क्या किया, song आपको पसंद आ गया, आ search कर लिया, आपको song पता चल गया कौन सा था, for example, तो अब क्या हुआ, अगर आप उस song को rehearse करोगे, अगर आप उस song को सुनोगे, 5-6 बार सुनोगे, आपको याद हो जाएगा, that is the part of long term memory, लेकिन, अगर आपने उसको उस time पर सर्च नहीं किया, और आपने थोड़ा आगे स् उसने start किया, you will see, आप उसे भूल जाओगे, क्योंकि रिहर्सल नहीं होती इसमें, acoustically जो information, एक ही बार में information आपके पास में आई, तो वो क्या होती है, less than 30 seconds में lost हो जाती है, जिसको STM कहा जाता है, short term memory, note, that the STM is fragile, but not as fragile as sensory registers, where the information decays automatically in less than a second, STM fragile है, जिसमें information less than 30 seconds में चली जा जाती है, but उतना जादा fragile नहीं है, जितना जादा sensory memory हुआ करती थी, क्योंकि sensory memory में ऐसा था, कि आपने कोई चीज देखी, आपने कोई चीज फील करी, and automatically that gets fades away, ठीक है, for example, दिया था ना अभी, कहीं घूमने जा रहे हो, घूमने जाते हो, कितनी सारी चीज़े देखते हो, कितना, कितना, सब कुछ देखते हो, मान लो, कहां जा रहे हो, केदार नाद घूमने जा रहे हो, ठीक है, कहां से जा रहे हो, मान लो, साउथ इंडिया से जा रहे हो, मान लो, ठीक है, मान लो, यह जहां रहते हो, वहीं से जा रहे हो, ऐसा मान लो, ठीक है, तब जब जब ज जनरली बहुत सारे पेड़, पौधे, खेत, ये सारी चीज़े दिखती है, mountains भी दिखते हैं, है ना, और बहुत बार कहीं पर ऐसी कुछ खूपसूरत cities होती है, बहुत प्यारा, painting, architecture, ये सारी चीज़े होती है, तो दिखता है, सब कुछ है ना, जाते हो, देखते रहते हो, sound भी आता है, बहुत कुछ देखते हो, अब मानलों पहुंच गए, जाना था, वहाँ पर आपसे पूचा जाए, बताओ, क्या क्या सारी चीज़े देखी रास्ते में, सारा कुछ सब कुछ मेंचिन करो, You will say in one word, highway था, क्या ही देखते, रोड़ी रोड़ी और पेड़ पॉदे थे, इसके अलावा कुछ याद नहीं रहेगा, कुछ भी याद नहीं रहेगा, क्यों नहीं रहेगा, that's just a sensory memory, that's just a sensory memory, senses ने कोई चीज़ रजिस्टर की, ठीक है, short term memory में वो चीज़ कब आएगी, जब आप उस पे attention पे करोगे, अगर आपने उस पे attention पे किया, तो वो short term memory में आ गई, लेकिन उस पर rehearsal नहीं होती, तो वो भी 30 seconds में fade out हो जाती है, यह बहुत छोटी छोटी चीज़े, या मारी daily life की चीज़े है, कि यहां पर बहुत बार ऐसा होता है, कि चीज़ को भूल गए, मैंने आपको एक एक ग्जामपल पहले भी दिया था, कि मान लो आपका आपका जो घर है, उसमें दो फ्लोर है, मतलब फर्स्ट फ्लोर एक सेकंड फ्लोर है, तो आप फर्स्ट फ्लोर पर हो, ओके, पढ़ाई कर रहे हो, आपका जो study room है, वो second floor पर है, बढ़ आपने सोचा, आज थोड़ा नीची बैठ जाता हूँ, यही पर ही पढ़ाई लिखाई कर लेता हूँ, ठीक है, तो आप क्या कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे, आपको याद है, अरे यार, वो वली बुक थी, उपर रखी थी, एक काम करता हूँ, लेकर आता हूँ, उसको, आप stairs चड़े, आप उपर तक पहुंचे और आप भूल जाते हो, आप बहुत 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 duration limitations of the STM finally enter the long term memory which has a vast capacity for example, एक इसी example को लेके चलते हैं कि जैसे मान लो कि मैंने अभी आपको एक example दिया कि आपका room है, okay, just suppose आपका जो room है उसमें कुछ changes किये गए हैं, है ना अभी मैंने आप से कहा कि this is your room इस room में बहुत सारे changes हुए हैं, बट सबसे जादा attractive अगर आपको कोई सा लगा, तो वो कौन सा लगा, मतला अभी ये आपका room है, इस room के अंदर बहुत सारी चीज़े हैं, इस room के अंदर धेर सारा furniture है, फरनीचर में bed है, आपकी table है, आपकी chair है और साथी साथ में almira है और बहुत सारे stimulus है, windows भी है, windows के पास में curtains भी लगे हुए है, gate, door सब कुछ है, ये सारे stimulus है, ये सारा क्या है, stimulus है generally कौन सा stimulus fade out हो जाता है, जो आपने पहली बार देखा हो, आपने अपने room का stimulus पहली बार नहीं देखा, तो आप नहीं भूलोगे लेकिन मान लो आप इसी जगे कहीं किसी hotel वगरा में गए थे, या कहीं ऐसी जगा पर गए थे, जहां जो भी stimulus present था, आपने उसको just देखा और आप वहाँ से चले गए, तो इतना जादा याद आपको नहीं रहेगा लेकिन मान लो इस पूरे stimulus में से, कोई एक ऐसी चीज थी, जिस पर आपने अपना attention focus किया, मान लो इसके अंदर कोई ऐसी painting लगी थी room के अंदर, जो आपके attention को catch कर रही थी, तो वो memory कहां आ जाएगी, STM में ठीक है, थोड़ा सा हम उसको देखेंगे, थोड़ा सा उसके बारे में सोचेंगे कि अरे वाकिती प्यारी painting है, यह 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 बना हुआ है, और थोड़ी ही देर बाद, वहां से जाओगे, 10-15 मिनिट बाद recall करने की कोशिश करोगे, तो थोड़ा बहुत ही याद आएगा, ठीक है, बहुत थोड़ा बहुत ही याद आएगा, और 30 seconds से ज्यादा जो है आप उसको, मतलब आप memory को वो भी नहीं कर पाओगे, क्या, जो duration है वो उससे ज्यादा रहे भी नहीं पाएगी, तो वो आपकी short term memory में आ गया, कुछ information जो आपकी short term memory में रह जाती है, जो fade out नहीं होती, वो pass on हो जाती है, LTM में, that is, long term memory, clear, आया समझ में, तो अभी मैंने आपको sensory बताया, मैंने आपको short term बताया, मैंने आपको long term बताया, अब जो भी information या जो भी material आपके STM में रह जाता है, survive कर जाता है, STM में, जो capacity है, duration limit है, अगर उसको survive कर जाता है, तो वो enter करता है, long term memory में, मतलब, for example, मैंने अभी आपको एक number बताया था, मानलो, आपको वो number याद रह गया, मानलो, आपको वो number याद रह गया, और आपने उस number को 5, 6, 10 बार rehearsal कर लिया, वो number आपको बिलकुल याद हो चुका है, learn हो गया, आपके अंदर learning हो गया, clear, so अब, ये जो आपका STM था, ये जो short term memory थी, ये pass on हो जाएगी long term memory में, क्योंकि ये 30 seconds से जादा आप इसको याद रख पाए, और दूसरी चीज, ये आपके memory में store हो गई, तो जो चीज आपकी memory में store हो जाएगी, और जो चीज आपकी memory में fade out भी नहीं होगी, time के साथ में रहेगी भी, तो वो चली जाएगी, कहाँ pass हो जाएगी, वो pass on हो जाएगी long term memory में, long term memory जहाँ पर vast capacity है और duration जो है वो lifetime तक है, it is a permanent storehouse of all information that may be as recent as what you ate for breakfast yesterday to as distant as how you celebrated your sixth birthday, तो देखो ये क्या है long term memory या LTM क्या है, एक तरीके का permanent storehouse, जहाँ पर अब आपकी information permanently stored हो चुकी है, जैसे आपको याद रहता है कि कल breakfast में क्या खाया था, या maybe last Sunday breakfast में आपने क्या खाया था, ये आपको याद रहता है, और even आपको ये तक याद रहता है कि जब आप 5 साल के रहे होगे तो आपका birthday कैसे celebrate किया गया होगा, या आप birthday कैसे celebrate किया होगा, है ना, तो ये सारी चीजे हमको हमारी memory में रहती है, and this is known as long term memory, इसको हम बोलते है, इसको हम बोलते है, हमारी long term memory, तो जैसे मैंने आपको short term, देखो sensory मैंने आपको बता है कि जो चीज देखी और फिर fade होगी, ठीक है, फिर हमको इतनी जादा याद नहीं है, that's your sensory memory, short term memory, कोई गाना वाना सुना, 36 second ध्यान रहा, उसके उपर काम नहीं किया, तो भूल जाते हो, है ना, भूल जाते हो, उसको क्यों कोई real बगेरा देखी, उसमें कोई गाना देखा, जो अच्छा लगा, कोई song था, पसंद आया था, लेकिन search words नहीं किया, 2-4 real, और बहुत बार रिहर्सल करने के बाद में, that comes to your long term memory, और फिर वो permanent हो गई, ठेक है, अब जो है, वो वहाँ से fade away नहीं होगी, so इसलिए इसको क्या कहा जाता है, long term memory, it has been shown that once any information enters the long term memory store, it is never forgotten, because it gets encoded semantically, that is, in terms of the meaning that any information carries, तो क्या होता है, कि जब भी कोई information आपके LTM store के अंदर आ जाती है, आपकी long term memory में आ जाती है, तो आप वो कभी भी fade away नहीं होगी, क्यों नहीं होगी, क्योंकि यह information जो है, यह semantically encoded की गई है, what is semantically encoded, मतलब कि उस information का जो meaning है, उसको आपने समझ लिया है, उस information का, जो meaning है न मैं आपको इतना सारा पढ़ा रहे हूँ, ठीक है, मान लो, daily मैं आपको कितना पढ़ाती हूँ, daily मैं आपको इतना सारा पढ़ाती हूँ, इतनी सारी information में आपको देती हूँ, इस में से जब पढ़ाई करने के बाद आप lecture lecture बंद करके books वगरा बंद करते होगे ना, तो मैं आपने कुछ 5-6 चीजों का जिकरी किया था, क्लास के अंदर, ठीक है, so this is known as sensory memory, मतलब आपने सुना, पर आपको 5-6 चीजे ही ध्यान रही, पर आपने क्या किया, आपने जो भी पढ़ा था, मान लो, ये तो sensory memory है, अब मान लो, आपने यहाँ पर मैंने आपको जितनी भ पढ़ाई थी, वो सारी आपने क्या करी, एक बार recall करी, जब आपने अपनी बुक्स बंद करी, तो आपने का मैं याद करता हूँ, मामने क्या क्या पढ़ाया था, क्या क्या पढ़ाया था, तो आप जादा चीजों को recall कर पाए, करीब 10 points ये 10 topics थे, जो मैंने आपको डिसक् रिहर्सल करी, रिहर्सल का मतलब क्या, क्या आपने इन topics को बार बार पढ़ा, उनके बार में research करी, notes बनाए, फिर उसको read करा, उसको learn करा, अब ये कहां चले गए, ये चले गए आपके LTM में, यानि आपकी long term memory में, और आपने जो भी पढ़ा था आपने meaning समझ के पढ़ा थ और जब आप उसका meaning समझ लेते हो, तो आप क्या करते हो, आप उसको LTM में ले आते हो, that is long term memory में, और इस long term memory में, जो information है वो fade away होगी ही नहीं, permanently fit हो गई, clear, I समझ में तीनों processes की sensory memory क्या होती है, STM क्या होता है, और LTM क्या होता है, अब आप जो भी experience करते हो ना, कि आप चीज़ों को भूल रहे हो, in fact वो retrieval failure है, and that is for various reasons, you cannot retrieve the stored information, तो अब जैसे आप सोचोगे, कि मतम exam में तो भूल जाते हैं, लेकिन है ना, होती है नहीं है चीज़, कि बहुत बार तो rehearsal किया था, पढ़ा था, समझा भी था, लेकिन जब exam में गये तो सारा कुछ भूला है, कुछ भी याद ही नहीं रहा, जितना information यहां mind में store किया था, वो सारा का सारा fade out हो गया, तो ऐसे कैसे LTM काम कर रहा है, exactly हो क्या रहा है, देको तीन process होते हैं, एक कौन सा होता है, encoding, एक होता है encoding, दूसरा कौन सा होता है, storage, य होता है retrieval, clear, जब ही कोई information आपके पास में आती है, तो आप उसको, उस information को जो है सोचते हो, समझते हो, वो information आप encode करते हो, clear, उस information को जब आप बार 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 रिहर्स करते हो, तो वो information आपके mind में store हो जाती है, तब वो information आपके mind में store हो जाती है, जब information आपके mind में store ह तो आप easily उसको retrieve या recall कर सकते हो जैसे कि for example मैंने आपको बताया कि 10 topics आपने पड़े आपने 10 topics को अच्छे से पढ़ लिया समझ लिया सब कुछ कर लिया यादवाद सब कर लिया तो वो उसको आप retrieve कर सकते हो उसको आप recall कर सकते हो लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि हम retrieve नहीं क कर पाते हैं अब आया समझ में कि long term memory में आपकी जो information है वो आपके mind में ही store है लेकिन आप उसको use नहीं कर पार है तीन चीज़े होती है एक information का होना है पहली तो information present हो फिर वो information आपके mind में store हो जाए फिर आप उस information को recall कर सको यहाँ पर क्या नहीं हो रहा है recalling नहीं हो रही है store तो है information तो mind के अंदर है क्योंकि इतना बार जो है हमने practice किया था और mind की capacity भी थी तो long term हमने उसको store कर लिया लेकिन हम उसको recall नहीं कर पार तो उसके कुछ reasons होते हैं इसी chapter में आगे हम उसको discuss करेंगे कि कैसे आप forget कर जाते हो मैंने आपको बताया था overview में आपको यह चीज को forget कर जाते हो भूल जाते हो उसमें हम इसको discuss करेंगे clear so far we have only discussed the structural features of the stage model questions which still remain to be addressed are how does the information travel from one store to another and by what mechanisms it continues to stay in any particular memory store so these were your three information processes or systems clear storage memory STM short term memory long term memory LTM यह तीनों को discuss कर लिया तीनों कैसे काम करती है यह भी discuss कर लिया I hope so यहां तक तो कोई doubt नहीं होगा but still there are some of the questions questions क्या है कि यार यह जो मैंने आपसे कहा कि memory system से short term memory में आ रही है तो यह एक से दूसरे store में कैसे password होती है और साथ ही साथ में यह store कैसे हो जाती है ठीक है हम उसको address कैसे करते हैं questions अभी भी हैं कि information को address कैसे किया जाता है information एक जगा से दूसरी जगा travel कैसे करती है और store कैसे हो जाती है information मैंने कहा कि LTM में store हो जाती है तो store कैसे हो जाती है इन questions को थोड़ा सा answer करने की कोशिश करते हैं so how does information travel from one store to another so as an answer to this question Atkinson and Shiffrin proposes the notion of control processes which function to monitor the flow of information through various memory stores इसे question को answer करने के लिए कि एक जगा से दूसरी जगे information जो है वो travel कैसे करती है एक store से जैसे मानलो यह आपकी sensory memory है sensory memory से short term memory में गई short term memory से LTM में गई तो यह जा कैसे रही है ठीक है यह जा कैसे रही है एक से दूसरी जगे travel कैसे कर रही है तो again Atkinson और Shiffrin ने इसका answer बताया और उन्होंने क्या कहा control processes के बारे में उन्होंने बात करी किसकी बात करी control processes की जो इस information के flow को control करते है या यह information कैसे flow करेगी इस एक चीज़ के उपर काम करते हैं clear किसकी बात करते है control processes की आप उसको control कर लेते हो कैसे as suggested earlier all informations which our senses receive are not registered if that be the case imagine the kind of pressure that our memory system will have to cope with तो अब हमारे senses क्या करते है वह तो धेर सारी information बहुत सारे stimulus होता है अगर मान लो जितना भी stimulus हमारे पास में है हम वो सब कुछ याद करने लग जाए तो भाई यह human छोटी सी में होरी पर कितना सारा pressure बढ़ जाएगा है ना क्योंकि हमारा stimulus तो इतनी सारी मतलब इससे भी ज्यादा बहुत सारी information को जो है मतलब अपने आस पास में देखता है बट collect कौनसी की जाती है सिर्फ वो जो हमारे attention को catch कर सके chapter number five recall करो sensory attentional perceptual processes जहाँ पर आपने attention पड़ा है आपने selective attention पड़ा हुआ है sustained attention पड़ा है तो selective attention क्या है कि इतने सारे stimulus में से किसी एक चीज़ को select करना और उसी के ऊपर सारा focus करना clear तो इसी लिए ये सारी चीज़े हमको याद दें for example मान लो आप एक छोटा सा example देते हैं आपको आपके अपनी family है आपके अपने parents हैं आपके siblings हैं आपके grandparents एक सेटा ओके अब आप क्या करते हो आप अपनी ये जो आपकी छोटी सी joint family है nuclear family kind of आप इन में जिन जिनके भी birthdays आते हैं आपको सारे याद होते हैं clear आपको सारे याद होते हैं क्यूं भाई बहुती special है हमसे बहुती ज्यादा related है हमारे मतला हमारा ही तो blood है ना सारा सब कुछ तो इसी लिए उनके साथ में बहुत love affection attachment है उनके birthday is not a special day birthday is a special day clear so birthday को साइड में रखते हैं memory की बात करते हैं हम कुछ इतने लोगों के birthdays हमको बिलकुल याद रहते हैं कभी नहीं भूलते कभी भी नहीं भूलते मेभी आपको अपने कजन का birthday पता होगा पर शायद आप भूल जाओ maybe आपको अपने friend का birthday पता होगा बट आपका भी भूल भी सकते हो clear लेकिन यह आप कभी नहीं भूलते क्यों क्योंकि selectively इस stimulus को हमने हमारी memory में fit कर लिया है clear so यह एक case होता है यहाँ पर and it is the first control process that decides what will travel from sensory register to STM come come here कहाँ पर आओगे यहाँ पर आओगे इस एक process पर okay sensory memory से short time memory में जाएगा कौन सा जाएगा जिसके उपर attention focus करोगे सारा का सारा नहीं जा सकता है ना अब जिसको rehearsal किया होगा बार-बार practice किया होगा वही STM से long time में जाएगा तो यह क्या करें एक control बना रहे हो एक control बना रहे हो कि इतने में से मुझे बस यही चीज़ चाहिए that's the control process clear और इस control process के through ही ऐसा होता है कि इतने सारे streamless में से हम सरफ कुछ ही को register करते हैं और कुछ ही को स्टोर करते हैं और कुछ ही को retrieve करते हैं and coding storage and retrieval sense impressions which do not receive attention fade away quickly और जिसके उपर आप attention नहीं करते हो वह बहुत जल्दी आपकी memory से fade हो जाता है मैं आपको बता दूँ कोई बहुत ही tough सा concept या कोई बहुत ही difficult सा chapter नहीं है सब बिलकुल basics हैं आप इतना memory का basic जानते हो कि for example कोई चीज है जो आप अपने बिलकुल वह बोलते हैं जहन में रखना चाते हो याद रखना चाते हो तो obvious है कि वह आपकी memory में रहेगी लेकिन जो आप ध्यान ही नहीं दोगे तो obvious है कि वह fade हो जाएगी clear तो बस वही चीज़ें यहाँ पर लिखी है तो उसमें confuse मत हो ना कि sense impressions यह कौन सा नया शब्द लेकर आगए तो sense impression मतलब यह कि वह सारे senses जिसको आप control नहीं करते हो जो आपका tension नहीं पाते हैं वह fade away हो जाएगे that's very normal the STM then sets into motion another control process of maintenance rehearsal to retain the information for as much time as required तो अब rehearsal करोगे तो STM से information कहां चली जाएगी? LTM में चली जाएगी जितना ज्यादा rehearsal आप करोगे उतनी ज्यादा information जो है वो आपके LTM में रहेगी as the name suggests these kinds of rehearsals simply maintain information through repetition and when such repetitions discontinue the information is lost another control process which operates an STM to expand its capacity is chunking now what is this chunking? Chunky Pandey का नाम सभी ने सुना है और Saloni Pandey का भी okay so अब जैसे नाम सही समझ में आ रहा है कि बार बार rehearsal करोगे तो अब्यस है कि कोई भी चीज भाई आपके जहन में रह जाएगी आपके याद में रह जाएगी लेकिन मान लो उसको rehearsal करना छोड़ दो कि तो याद रहेगी क्या 6th class का exam pass किये थे 10th class का exam pass किये थे science में जो है for example कोई भी physics का chapter था मान लो light पर कोई chapter था उसको पढ़ा था questions भी याद किये थे exam में लिखके भी आये थे rehearsal की थी बहुत बार practice की थी तो याद था आज याद है वो answer बोलोगे नहीं याद है मैं तो भूल गए क्यों भूल गए प्रेक्टिस ही नहीं की तब पढ़ा था वो तो अब कपकी बात हो गई है ना अब तो क्रास 11th में आगे इतना सारा कुछ पढ़ भी लिया तो अब वो चीज याद नहीं करेगी जनरली ये चीज होती कि जैसे बार बार आप किसी चीज कोई repeat नहीं हो रही है तो वो जनरली आपकी memory से fade out हो जाता है एक और control process ये control process है कि कहाँ पर attention देना है वो एक control process है दूसरा control process जिससे STM की capacity बढ़ती है कि आपकी short term memory में कोई information आई तो वो ज्यादा time तक रहे उसको chunking कहा जाता है chunking के through आपकी capacity बढ़ जाती है which is otherwise 7 plus 2 कैसे जैसे मान लो क्या है ये chunking का process इसको इससे कैसे हमारी capacity जो है STM की बढ़ जाती है उसको समझते है तो जैसे मान लो आपको एक number दिया आपको एक number दिया याद करने को one nine four seven one nine four nine two double zero four अब इस number में मतलब आप क्या करोगे जैसे मैंने पहली बार में number बोला तो आप मान लो अभी ये number आपको नहीं दिख रहा चीक है मैंने का क्या number बलता आप बोलोगे मैडम क्या one nine one nine seven four ऐसा कुछ बोला था ना आपने ऐसे बोलोगे क्यों क्योंकि एक दम से उतना अटेंशन थोड़ी ना पे किया था वो तो थोड़ी देर क्लिए था एक आज second याद रा चला गया ये that is the sensory memory क्लियर अब शॉट टम में गया था या दो एक बार मैंने बोला था सुन लिया तो भी nine four seven मैडम जीरो जीरो कुस तो बोला था है ना इतना ही याद रहेगा फिर फेड आउट हो जाएगा लेकिन मान लो मान लो ये number अभी आपको दिख रहा है आप देख रहे हो number को तो आप 2004 1947 1949 and 2004 अब क्या करोगे ऐसे chunks में डिवाइट करके number को याद करने की कोशिश करोगे कि 1947 इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था 1949 में इंडिया का constitution adopt किया गया था 2004 में साउथी स्टेशन कंट्रीज में एक सुनामी आई थी कोस्टल रीजिन में आप बोलोगे मैंडब हमको ये सब कुछ भी नहीं पता है हमको इतना कुछ नहीं आता है बताओ याद है ये सारी चीज़े की नहीं मैंडब इंडिया का independence जरूर याद होगा बट सुनामी और इध्यान रखने के लिए कोई एक टेकनीक दिमाग में सोच ली क्लियर तो अब जैसे मान लो ये नंबर आपके सामने नहीं लिखा है तो अब मैं आपसे बोलूँ कि बताओ कौन से नंबर था का आप एजी ली बता पाओगे कि 1947 में इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था आपको ज्यादा समय तक आपके दिमाग में रहती है और फिर यहां से STM से information long term memory में चली जाएगी जब आप बार बार रिहर्सल करते हो तो वो कहां चली जाती है LTM में चली जाती है As against maintenance rehearsals which are carried through silent or vocal repetition this rehearsal attempts to connect the to be retained information to the already existing information in long term memory अब हम क्या करते हैं हम rehearsals करते हैं बार बार रिहर्सल करते हैं ताके information हमारे mind में रहे यहां पर हम क्या एक चीज़ कर रहे हैं हम silent या vocal repetition करते हैं जो भी हमारे mind में चीज़े रहती हैं या जो भी सारा कुछ हमने अपनी memory में fit कर लिया होता है information STM के थुरू हम उसको silently अपने ही अंदर ही अंदर या बोल बोल के बार बार जो है repeat करते हैं इससे क्या होता है information हमारे mind में बनी रहती है और वो लंबे समय तक हो जाती है देखो memory से related ना एक और चीज़ कही जाती है generally ये students के लिए कही जाती है जो जिनको answers वगिरा याद करने में दिक्कत होती है या पढ़ने में दिक्कत होती है तो जैसे for example अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो आपको इतने में से बहुत थोड़ी बहुत information याद रहेगी जैसे मैंने आपको पढ़ा दिया पढ़ाने के बाद में जब सारा सब कुछ lecture खत्म हो जाएगा और आप recall करोगे मादम ने क्या क्या पढ़ाया था तो इतना सा कुछ याद रहेगा थोड़ा सा कि मादम ने इतना कुछ जो है थोड़ा बहुत पढ़ाया था आप इसके बाद में अगर मान लो आपने क्या किया आपने का किया पढ़ा तो है तो एक काम करते हैं इसको लिख लेता होँ लिखोगे तो इसका आधा पार्ट अल्रीडी याद हो जाता है लिखने से ही बोला जाता है ना लिख लिखके आंसर को याद करना चाहिए तो वह तो पूरा अंसर समझा दिया आप ने उस चीज को बोल दिया जो आपने सुना था उसको लिखा और फिर उसको बोल दिया तो around 90% of the information आपकी memory में रहेगी और आप उसको नहीं भूल पाओगे क्योंकि आपने उस चीज को कहीं लिखा भी था और लिखने के बाद में आपने उसको किसी को सुना भी दिया तो अब तो वो कंठस्त हो गई अब उस एक चीज को कभी नहीं भूल पाओगे तो सेम चीज यहां पर हो रही है कि information को बनाए रखने के लिए आप बार बार उसको repeat करते हो जब आप बार बार उसकी rehearsal करते हो तो वो आपकी long term memory में रह जाता है Like for example The task of remembering the meaning of the word humanity will be easier if the meanings of concepts such as compassion, truth, benevolence are already in place The number of associations you can create around the new information will determine its permanence इसका मतलब क्या है कि जैसे मान लो आपको humanity word का meaning क्या होता है यह ध्यान रखना है बहुत बार हम terms के meanings देखते हैं कुछ terms के meanings हमको याद रह जाते हैं कुछ terms के meanings हम भूल जाते हैं तो अगर मान लो आपको किसी term का meaning याद रखना है तो आपके लिए क्या एक चीज़ easy होगी कि आपको compassion क्या होता है truth क्या होता है benevolence क्या होता है इन सारी चीज़ों के meaning आपको already पता हो आपको यह चीज़े पता होंगी न तो आपको learning easier हो जाएगा आपका memory में चीज़ों को information को fit रखना वो easier हो जाएगा storage easier हो जाएगा क्यों क्योंकि आप उसको चीज़ों से associate कर पा रहे हो मतलब यह है कि अगर मैं आपको अभी एकदम से बिल्कुल कोई नई चीज़ समझाने लग जाओ जो आपने आज तक नहीं पढ़ी उसको याद करना आपके लिए थोड़ा सा difficult होगा लेकिन उससे related अगर आप किसी चीज़ को already पढ़े हुए हो या आप उसके बारे में जानते हो आप एक association बना सकते हो तो कहीं न कहीं वो चीज़ आपको ज्यादा अच्छे से ध्यान में रहेगी clear वो ज्यादा आपकी memory में रहेगी तो जितना ज्यादा associations आप बना सकते हो new information के साथ में उतना ज्यादा वो permanent आपके memory में रहता है in elaborative rehearsals one attempts to analyze the information in terms of various associations it arouses तो जब भी देखो मैंने आपसे क्या क्या कहा एक मैंने आपसे कहा जो sensory memory होती है sensory memory अगर इस पर आपने attention दिया है तो आपकी information store हो जाएगी और वो कहां चली जाएगी STM में चली जाएगी कहां चली जाएगी STM में चली जाएगी और STM से वो आपकी long term memory में आएगी long term memory में कब आएगी जब उस information को आप बार बार rehearsal करोगे यानि आप उसको बार बार recall करोगे revise करने की कोशिश करोगे repeat करोगे practice करोगे in short तो वो आपकी long term memory में रहेगी अब rehearsal एक तो मैंने आपको एक example दिया कि आप associate करके समझने की कोशिश करते हो और जब भी आप elaborative rehearsal करते हो किसी चीज़ को बिलकुल इस तरीके से जानना है कि वो हमेशा हमारी memory में रहे तो आप उसमें associations बनाते हो कि for example ये चीज़ इस से related है जो मैं already जानता था तो इसी लिए मुझे ये नई चीज़ भी समझ में आ जाएगी associations अमझते हो नो किसी चीज़ से associate करके पढ़ना या समझना या जानना ओके इसा करते थे याद ऐसा करते थे कि memory में fit हो जाए देखो सर्फ answer ही example नहीं है कि questions को answer करा तो वो memory में fit हो गया उसके लावा धेर सारे examples हैं लेकिन मैं आपको वह example दे रही हूँ जिससे आप relate कर पाओ तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब हम लोग भी schools में थे तो हम लोग भी answers को long time तक वो हमारी memory में रहे ऐसा याद करने की कोशिश करते थे तो generally क्या करते थे जब notes बनाते थे जब notes बनाते थे तो क्या करते थे जैसे for example कोई question है या कोई भी topic है कोई भी topic है ठीक है मान लो diversity topic है मान लो just for example clear तो अब इसके ऊपर जितना भी सारा data है उसको याद रखना है बड़ा important है exam में आने वाला था मान लो ठीक है तो क्या किया पहले दे इस पे notes बनाए इसको लिख लिख के याद करने की कोशिश करी लिख लिख के याद करने की हमको याद हो जाए जादा से जादा intake information का हो सके मतलब वो information रहे सिर्फ intake ही ना हो बलकि वो retain भी रहे clear तो क्या करते थे कुछ chart बना लेते थे कुछ diagram बना लेते थे या सबसे अच्छा तरीका होता है क्या करो उसकी कोई mental image बना लो मान लो कोई story आपको सुनाई जाती है ठीक है English की कोई story है English का exam आपका होने वाले English में कोई story आपको दी है अब उस English के अंदर जब story आपको teacher मतलब सुनाती है या जो भी सर वगरा जो भी आपको बताते है story आपको सुनाते है जैसे for example कोई भी story the last leaf है करके story story तो वह story सुनाई तो क्या होता है mental image हमारे अंदर चलती है एक mind में एक structure create हो जाता है मतलब हमारा imaginary world होता है हमारा imaginary world होता है जिसमें उन सारी चीजों को relate कर लेते हैं तो जब भी आप कोई mental image बना लेते हो जब भी आप किसी तरीके का कोई एक logical framework बना लेते हो उसको याद करने का सबका अपना अपना तरीका होता है सबका अपना अपना तरीका होता है human memory में या अपनी memory में किसी चीज को याद रखनी के लिए जैसे मैं आपको एक example देती हो मेरा ही जब मैं class 10th में थी तो मैं Sanskrit भी पढ़ती थी मेरे board exams थे Sanskrit बहुत सारे students के लिए 90% से भी जादा students के लिए Sanskrit सबसे tough होती थी Sanskrit जो है वो सबसे tough होती थी और हर बार उनको सबसे जादा time लगता था Sanskrit में मेरी class में जितने भी मतलब friends थे classmates थे सबको बहुत time लगता था Sanskrit को जो है मतलब revise करने में समझ में नहीं आती थी etc etc पर मैंने क्या किया क्योंकि अब भाई board exam है देना तो है pass भी होना अच्छे नंबर भी चाहिए और मेरे बहुत अच्छे नंबर आय थे ठीक है तो क्या हुआ कि मेरे Sanskrit में 98 marks आय थे मैं बहुत proudly बिताती हूँ so भाई क्या किया मैंने मैंने एक trick अपना ली ठीक है मैंने एक trick अपना ही और उस trick से मैंने Sanskrit की पूरी grammar Sanskrit is all about grammar grammar है ना जितना grammar समझ में आ जाएगी उतना Sanskrit आपका cover हो जाएगा आप लोगने भी Sanskrit तो पढ़ी होगी कुछ classes तक तो पढ़ी होगी आज भली ना पढ़ रहे हो पर Sanskrit आपने भी पढ़ी होगी है ना तो आपने देखा कितने tough होते हैं words बगेरा तो मैं क्या करती थी एक trick अपना लेती थी मतलब आज वो trick मुझे याद नहीं है क्योंकि यह बहुत सालों पहले की बात है तो अभी मुझे इतना याद नहीं रखो मेरी भी memory में नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि rehearsal मैंने नहीं की है लेकिन उसे टाइम पर मैं एक trick बना लेती थी कि मुझे किस तरहीके से जो है संस्कृत को याद रखना है और आप यकीन नहीं मानोगे जिस दिन board का exam था शायद 8 बजे exam था और 9 बजे मतलब 8 से 11 तक exam था morning में और 9 बजे I was done with the paper पूरा paper solve ठीक है पूरा संस्कृत ठीक है मतलब जैसे for example question है to question का e keyword में answer देना है generally इस एक तरीके का pattern होता था तो मेरा एक घंटे के अंदर पूरा का पूरा question paper क्या किया मैंने solve कर दिया ठीक है और मैं बस अपनी copy बगिरा बंद करके बढ़िया सा ऐसे बैठ गयू hands fold करके and the teacher जिनकी duty थी she came to me and she said की you are done with the exam I said yes so she was like show me your paper उनको doubt हो रहा था की ऐसा होई ने सकता Sanskrit का paper एक घंटे में पूरा so she checked my answer booklet and she said very good okay मतलब ऐसे मुझे very good and it was done clear 98 marks I scored in board exams in Sanskrit मतलब मैं अपनी तारीफ तो कर रहे हूं साथ साथ में यहां लेकर आ रहे हूं वापस से की trick कोई logical framework कोई एक mental image अगर वो अपने mind में create कर ली है regarding anything कोई भी topic I am not only talking about any of the subject but अगर ऐसा कुछ आपने बना लिया है so it is as easy for you to remember any kind of information to store any kind of information for long time and to retrieve or recall that information तो ऐसे जब हम करते है न तो क्या होता है कि वो information हमारे mind में रह जाती जब हम उसको associate भी कर लेते हैं जब हम उसको associate भी कर लेते हैं तो वो information हमारे mind में रह जाती है that presents the stage model of memory also depicts the arrows to show the manner in which information travels from one stage to another experiments which were carried out to test the stage model of memory have produced mixed results while some experiments unequivocally show that the STM and LTM are indeed two separate memory stores other evidences have questioned their distinctiveness तो अभी जो माना आपको स्टार्टिंग में बोला था ना कि हम वापिस से उसी चार्ट के उपर आएंगे यह वाली चार्ट के उपर यहां से समझ में आ रहा है कि information कहां गई census में गई okay census से अगर attention मिला तो short term में जाएगी नहीं तो यहीं के यहीं fade out हो जाएगी clear मान लो attention मिला attention मिला और आपने उसको अपनी short term memory में लिया लेकिन आपने थोड़ी time को उसको के उपर ध्यान दिया जादा देर तक नहीं so यहां भी fade out हो जाएगी लेकिन अगर आपने जो information attention के बाद आप तक पहुंची थी उसके उपर rehearsal करी कौन से rehearsal? elaborative rehearsal elaborative rehearsal के अंदर क्या होता है association करके आप क्या करते हो किसी भी concept को समझने की कोशिश करते हो आप कोई logical तरीके से जो है कोई एक picture एक mental image अपने mind में बना लेते हो और जब आप बार बार rehearsal करते हो तो वो आपकी long term memory में चली जाती है और फिर वो information कभी fade out नहीं हो सकती clear this was all about the stage model तो stage model के basically three systems है sensory memory, short term memory and long term memory और यह memories कैसे कैसे होती है यह मैंने आपको explain किया बहुत सारे examples हमने इसके अंदर discuss किये कि कैसे जो है सारे results वगेरा produce होते है कौन-कौन से experiments आप कर सकते हो stage model के अंदर बहुत सारे examples मैंने आपको बताए इसके अलावा और भी experiments होते है और यह सारे चीजे यह show करती है कि STM और LTM दो अलग-अलग stores है memory के, STM में अलग store होता है LTM में अलग store होता है ठीक है और कुछ ऐसा भी बोलते हैं कि दोनों same ही है कुछ ज़्यादा differences नहीं है Like for example, earlier it was shown that in the STM information is encoded acoustically while in LTM it is encoded semantically but later experimental evidence is show that information can also be encoded semantically in STM and acoustically in LTM आपको याद है यह एक चीज़ हमने discuss करी थी हमने बोला था कि STM में जो information होती है वो acoustically encode की जाती है जैसे मैंने आपको कोई number बोला तो वो number आपने याद करने की कोशिच की लेकिन 30 seconds से कम ही आपको याद रहा फिर वो आपको दुबारा याद नहीं रहेगा Reels का मैंने आपको example दिया clear LTM में हमने क्या पढ़ा कि semantically information आपको याद रहेगी semantically मतलब कौन सी information होगी वो सारी information जिसके उपर आपने क्या किया है बार-बार आपने उसको practice किया है और इस एक तरीके की information जो आपने मतलब sorry semantically मतलब इस एक तरीके की information जो आप तक पहुँचिए LTM में clear लेकिन experiments से हमको क्या एक चीज़ पता चली कि STM में भी semantic information आ सकती है और LTM में भी acoustically information आ सकती है clear Shell Eyes and Warrington in the year 1970 had cited the case of a man known as K.F. who met with an accidental undamaged portion of the left side of his cerebral आप देखो 1970 में क्या होता है Shell Eyes और Warrington रहते है उनके साथ एक accident हो जाता है मतलब वो बताते हैं ऐसा कि एक केफ नाम का इंसान होता है तो इसके साथ में क्या होता है ये एक accident मतलब इसके साथ में हो जाता है जिसकी वजह से इसका जो cerebral hemisphere है उसका left part जो है left portion जो है वो damage हो जाता है पूरी तरह से damage हो जाता है now subsequently it was found that his long term memory was intact but short term memory was seriously affected अब जब इसका जो है मतलब पूरा accident बगरा हो गया और इसका ये जो part है ये damage हो गया ये ऐसे सारा करके process treatment बगरा चला finally ये एक चीज समझ में आई कि ये जो kf person है इसका जो short term memory है वो तो intact है लेकिन जो इसका long term memory sorry इसका जो long term memory है वो intact है लेकिन short term memory affect हो गया अब हमने क्या एक चीज पढ़ी थी हमने ये पढ़ा था कि अगर ठीक है अगर कोई information आपके senses तक पहुँची है ठीक है और वो senses से आपके information processing में चली गई मतलब आपकी sensory memory में चली गई तो फिर वो pass होगी STM में okay senses से STM में कैसे pass होगी that means short term memory में जब आप उस information के उपर attention pay करते हो okay ज़र suppose कोई भी चीज है आप उसके उपर attention pay कर रहे हो तो वो चीज आपके STM में pass on हो जाएगी और आपकी short term memory में रहे जाएगी आपको याद रहेगी कुछ time तक के लिए clear इसके बाद में जो आपका LTM होता है that is long term memory वो long term memory में जाएगी कब जाएगी जब आप उसको बार-बार rehearsal करोगे जब आप उसकी बार-बार practice करोगे और बार-बार करने से ऐसा होता है कि वो information अब हमारी long term memory में रहे जाती है और हमको सारी चीज़े ध्यान रहती है clear इतनी चीज़ समझ में आई now what अब यहाँ पर क्या चीज़ हो रही है यहाँ पर LTM तो बिलकुल proper है लेकिन STM damage हो चुका है KF के साथ में क्या एक चीज़ हो रही है कि उसका जो hemisphere है cerebral hemisphere है वो damage हो गया left side जिसकी वज़े से उसकी long term memory तो intact है लेकिन उसकी short term memory जो है वो damage हो चुकी है या वो एक चीज़ जो है पूरी तरह से affect हो चुकी है तो अगर हमारे पास कोई information जब short term में आती है तभी तो वो long term में रहती है तो short term वाली कैसे affect होगी अगर होती तो फिर दोनों affect होती है न ऐसा क्यों हो गया कि long term affect नहीं हुई लेकिन short term affect हुई so the stage model suggests that information are committed to the long term memory via STM and if KF's STM was affected how can his long term memory be normal भई एक चीज़ जो भी मैं आप से कही कि stage model तो ये कहता है न कि जब STM में information आईगी तभी तो वो LTM में pass on होगी है न और STM और LTM में हमने क्या एक चीज़ पढ़ी है कि STM में जो information होती है that is more of most of the time semantic semantic का मतलब क्या जो चीज़ आपने सुनी है ठीक है जो चीज़ आपके auditory senses के through आप तक पहुंची है okay so that comes to your STM मतलब STM में जादातर information semantic होती है या जादातर जो हमारे पास में information है है जो हमारी memory में है वह semantic है कोई चीज़ आपने सुनी है आपको ध्यान रहे गई थोड़ी देर के लिए LTM में कैसी होती है acoustic होती है मतलब अगर आपको उसका meaning पता है आपने उसको समझ लिया तो वह चीज़ आपको याद रहेगी जनरली यही होता न हमारे साथ में जैसे मैंने आपको reels का example दिया है कि कोई reel सुनी अगर आपने उसके उपर focus पे किया है ठीक है आपने उसको थोड़ा सा rehearse किया है तो आपको वह reel का जो song होगा वो याद रह जाएगा और जब भी आपको song को सुनना होगा तो आप YouTube या Google पे सर्च करो गया एंड आप उसको enjoy कर सकते हो clear so यह चीज कब हो रही है जब STM में आपने जिस चीज को सुना था आप उसके उपर focus पे कर रहे हो आप उसको rehearse कर रहे हो जब बार बार आप उसको rehearse करते हो तो वह आपकी long term memory में चली जाती है clear वो जो song था वो जो भी real आपने सुनी थी वो so जो STM में information आई वो कैसी आई semantic आई लेकिन LTM में कैसी आई acoustic आई बट हमने यहाँ पर क्या एक चीज पड़ी कि बहुत सारी researches में ऐसा भी कहा गया है कि जरूरी नहीं है कि हर बार जो information है STM में वो semantic ही हो और LTM में acoustic ही हो के साथ में हो रहा है यहां पर कि STM उसका पूरा डामेज हो गया लेकिन LTM है that is long term memory तो यह possible कैसा है stage model में तो ऐसा नहीं बताया जाता तो फिर उसके बाद में और सारी studies conduct हुई कि ऐसा कैसे possible हो सकता है कि आपकी short term memory जो है वो affect हो गई है और long term memory में आपको सब कुछ यहाद रहेगा so several other studies have also shown that memory processes are similar irrespective of whether any information is retained for a few seconds or for many years and that memory can be adequately understood without posting separate memory stores तो यहाँ पर यह एक important चीज आती है मैंने देखो आपको दो चीज़े बताई एक मेना आपसे यह कहा कि आपके sensory memory से जो information है वो STM में जाएगी STM से कहां जाएगी LTM में Okay long term memory में STM क्या है STM में आपकी जो information है वो semantic होती है यानि जो आपने सुना उसके थुरू information आप तक पहुँचती है LTM में जो information होती है वो acoustic होती है वो कैसी होती है? Acoustic होती है लेकिन अभी हमने थोड़ देर पहले पढ़ा कि जरूरी नहीं है STM में semantic ही information जाए और जरूरी नहीं है LTM में acoustic ही information जाए तो दूसरी चीज़ वो यहाँ पर ये बोल रहे है कि ये भी जरूरी नहीं है कि हमेशा information STM से LTM में ही जाएगी या हमेशे sensory memory से short term में ही जाएगी क्यूंकि जो memory है ना memory के जो processes होते हैं वो similar होते हैं irrespective की information आपके पास में कुछ seconds के लिए थी या बहुत सालो के लिए थी समझ में आया कि आपकी जो memory है उसमें जो भी information आ रही है चाहे वो few seconds के लिए हो या चाहे वो आपको बहुत time तक show होती रहे वो आपकी memory में set होगी तो उसके पीछे धेर सारे reasons हैं है ना maybe आपको वो information बहुत attractive लगी या maybe वो information आपकी life से related है तो इसी लिए वो आपकी memory में set हो गई जरूरी नहीं है कि हर बार जो short term memory में रहेगा वो कुछ seconds के लिए ही रहे समझ में आ रहा है या नहीं समझ में आ रहा है अगर नहीं आ रहा है तो एक बार वापिस से सारा सब को समझते हैं देखो हमने ये पढ़ा इतना तो clear है कि sensory memory क्या होती है short term memory क्या होती है long term memory क्या होती है semantic क्या होता है acoustic क्या होता है इतना पता है इतनी सारी चीज़े clear है sensory memory में क्या होता है कि आपके senses ने बहुत सारी चीज़े देखी हैं अपने आसपास में धेर सारे stimulus था बट कोई ऐसा stimulus जो बहुत ही attractive लगा हो तो उसके उपर थोड़ा सा अगर हमने ध्यान दिया तो वो हमारे memory में रह जाता है लेकिन यहां पर जो information है वो कुछ seconds के ही लिए रहेगी जैसे मैंना आपको एक example दिया कि मानलो आप highway cynical रहे थे या आप किसी गाउं से गुजर रहे थे तो अब आपनी क्या किया आप बहुत सारी चीजों को देख रहे थे अब भाई village में गया हो तो बहुत कुछ दिखेंगे mud houses, brick houses और मतलब जो है धेर सारी variety मतलब अब के villages की अगर मैं बात करूँ तो mud houses भी होते हैं, brick houses भी होते हैं साथी साथ में वो क्या बोलते हैं उसको खपरे शायद आपने सुना हो टम वो वाले houses भी होते हैं, धेर सारे पेड होते हैं, धेर सारी farm activities होती हैं, बहुत बहुत कुछ होता है है तो अब अगर आप village में जाओगे तो यह सारी चीज़े देखोगे but just suppose आप निकल रहे थे, आपको कोई ऐसा घर दिखा, बड़ा ही सुन्दर सा और बहुत ही अच्छे से उसके ऊपर मतलब बहुत ही प्यारा घर था ठीक है, आप देखो घर तो सभी सही होते हैं लेकिन उस घर में जो architecture था वो बहुत ही प्यारा था और वहाँ पर आपको धेर सारा नीचर देखने को मिला और आपको वहाँ पर जो है बहुत सारी ऐसे काउज वगेरा भी थी घर के अंदर और साथी साथ में जिस तरीके से मतलब बनाया गया था तो बहुत सारा ऐसा combination था mud, breaks, सारी चीज़ बहुत कुछ था ठीक है तो आपको वो घर बहुत अच्छा लगा तो आपने उसको देखा तो थोड़ी देर के लिए आपको देखके अच्छा लगा फिर आप आगे बढ़ गए अब आपको वो घर कुछ जादे ही अच्छा लग गया था तो आप बार बार उसके बारे में सोच रहे थे कि आपके short time memory में जित्ती information आईगी वो ज्यादा तर semantic होगी मतलब वो information जो आपने सुनी हुई है For example, आप Instagram यूज कर रहे थे Okay, Instagram चला रहे थे, YouTube चला रहे थे सामने एकदम से कोई एक Reel आगी याना Reels देखते हो बहुत सारी Reels देखते हो दिन भर में तो अब क्या हो गया, कोई एक Reel आगी उसमें बड़ा अच्छा सा song था, new song था, सुना नहीं था अभी तक तो पहली बार सुना तो यसा लगा रहे वाँ बड़ा अच्छा song है, मैं भी इसको बाद में कभी Google करके पूरा सुनूगा, बाद में स्क्रॉल कर दिया, भूल जाओगे, थोड़ी देर बार क्या होगा कि उस song को भूल जाओगे, कि कौन सा song हमने सुना था लेकिन अगर आपने उसके उपर जो है, उसको तुरंत सर्च किया, उस song को और गूगल किया, आपको पता चल गया, अच्छा ये वाला song था और आप सुनने लगे, तो वो आपकी memory में रह जाएगा, clear, तो इसे short term memory बोलते हैं, लेकिन अभी हमने थोई देर पहले पढ़ा कि जरूरी नहीं कि short term memory में जित्ती information हो, वो ये भी हो सकता है कि कोई information directly आपकी long term memory में जा रही है, clear, कोई ऐसा incident आपके साथ में हुआ, जिससे आप बहुत जादा सोच रहे हो, जिसकी वज़े से वो आपकी long term memory में चला गया, अब जरूरी दो नहीं कि वो आपके पहले sciences में गया था, फिर short term में जा था, फिर long term में गया, ऐसा तो कुछ हुआ नहीं, है ना, तो ये एक चीज यहाँ पर proof की जारी है, second क्या बोला जा रहा है, कि LTM में जित्ती information जाती है, वो हर बार acoustic होती है, ऐसा stage model बोलता है, तो फिर बाद में evidences दिएगा, कि जरूरी नहीं, हर बार जो LTM के अंदर information जाए, वो acoustic ही जाए, वो semantic भी हो सकती है, अब clear है, तो इसी एक चीज को यहाँ पर कहा जा रहा है, तो जो ये हमने example पड़ा, कि जो KF है, के साथ में क्या हुआ, उसकी short term memory effect हो गई, लेकिन उसकी long term memory बनी हुई है, so this is because of all these things, कि हर बार semantic और acoustic नहीं होगा, हर बार SM, STM, LTM नहीं होगा, ओके, ये human memory के perspectives है, clear, तो इस तरीके से information processing होती, stage model तो बोलता है, कि processing इस तरह से होती है, लेकिन बाद में उसके criticisms भी किये गए, बाद में बताया गया कि जरूरी नहीं हर बार same ही हो, क्योंकि memory processes जो होते हैं, वो similar होते हैं, चाहे वो आपकी long term memory में जाए, चाहे वो आपकी short term memory में जाए, चाहे वो information कुछ seconds के लिए थी, या चाहे वो information सालू के लिए थी, clear, and that memory can be adequately understood without posting separate memory stores, तो information को समझने के लिए memory जो है आपकी, या memory में जो information है आपकी, उसको आप अच्छे से समझ सकते हो, उसको हर एक जगा separately store करने का concept जो है, उसको थोड़ा से यहाँ पर criticize किया गया है, all these evidences led to the development of another conceptualization about memory, तो ये जब सारी चीज़े, मतलते को जंडली होता क्या है, कोई भी theory दी जाती है, for example, आज मैं आपको कोई theory दे दू, psychology के बारे में, कि psychology में ये, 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 सारी चीज़े होती है, ओके, अब मैंने वो theory दे दी, उस theory को आपने पढ़ा, लेकिन आपने psychology और भी पढ़ा ना, या जो बड़े-बड़े psychologist हैं, जिन्नोंने इतना सारा कुछ research किया हुआ है, तो वो बताएंगे कि मेरी theory में क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या बुरी चीज़ें हैं, बुरी चीज़ें in the sense कि कहां कहां पर मेरी theory lag करती है, तो हर बार उसकी criticism होगे, तो हर एक theory के साथ में same चीज़ होती है, कि थोड़े बहुत criticism जो है, वो चलते रहते हैं, clear? और जब किसी theory का criticism होता है, तो एक नई theory बनती है, ठीक है? जैसे मान लो यह A theory है, यह stage model है, stage model में कुछ लेक्यूनास थे न, तो उन लेक्यूनास को बताते हुए, अब एक नई theory आईगी, जिसको हम discuss करेंगे हमारे next lecture में, clear है, यहां तक आया, so this was all about your information processing approach and the stage model, आपको इसमें सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि stage model बहुत important है, clear तो stage model है क्या, उसके होना चाहिए, इसी के साथ साथ में यह जितना पूरा process हमने discuss किया, फिर उसमें और भी धेर सारी चीज़ों को discuss किया है, तो वो सब कुछ आपको clear होना चाहिए, और without any doubt होना चाहिए, तो अब क्या करेंगे, अब आपका क्या काम है, topic तो सौंच में आ गया, explain में आपको कर अब आपको क्या करना है, आपको बस एक बार chapter से जो यह topic दिया गया है इसको पूरा एक बार read कर लेना है, read कर लोगे तो क्या एक चीज हो जाएगी, कि और अच्छे से समझ में आ जाएगा, और वहाँ पर भी अगर कहीं भी किसी भी चीज में doubt आता है, तो उसको mark कर लो, म working memory क्या होती है, long time memory के कितने types होते हैं, तो आपका एक तरह से stage model पूरा complete हो जाएगा, then we will move on to next model, clear जहाँ पर हम the organization of knowledge और इन सारी चीजों को discuss करेंगे, clear है, यहाँ तक आया समझ में, I hope सो इतने में कोई doubt नी होगा, ठीक है, जोते हैं memory कैसे होती है, कैसे काम करती है, फिर इ discuss किया, आपने जो है, आपके human memory के अंदर, किस तरीके से information process होती है, this we have discussed so far, we have discussed the stage model, तो आपको memory क्या होती है, यह एक clear idea हो गया होगा, और साथ साथ में memory कैसे store होती है, memory को हमें store house भी बोलते हैं, तो यह सारा सब कुछ कैसे होता है, यह clear हो गया होगा, और आपको धीर धीर करके, जैसे जैसे chapter पढ़ोगे ना, तो आप बहुत जादा अपने आपको और दूसरों को भी memory से relate कर पाओगे, clear, कि मतलब जैसे जैसे chapter पढ़ोगे, जैसे जैसे memory के बारे में आपको पता चलेगा, तो आपको पता चलेगा आपकी memory कैसी है, है ना, आपका बहुती sharp memory के आ आप भूल जाते हो, किस तरीके से सारी चीज़े धीरे-धीरे करके clear होंगी, okay, now let's come to this working memory, अचा नाम से क्या suggest कर रहा है, memory working मतलब वो memory जो work करी है, जो काम करी है, तो काम करी है, तो मतलब memory हमने जैसे, मैं क्या बोलती हूँ कि memory क्या है, मतलब मैंनी, in general हम क्या बढ़ने, what is human memory, so it is a storehouse, okay, ये एक चीज़ हम बोलते हैं कि memory क्या है, memory है, एक storehouse, मतलब एक ऐसा घर है, जिसके अंदर memory को हमने रख के रखा हुआ है, ऐसे है, ये मतलब हुआ क्या है, so, basically it is a cognitive process, memory क्या है, memory है आपका, एक cognitive process, अब cognitive process के अंदर क्या होता है, so, इसके अंदर सारे mental processes आते ह है, जिसमें ही memory भी एक part है, मतलब हमारे mind का एक function है memory, हमारा mind जो है, वो memory बना के रखता है, क्या करके रखता है, retain, retaining the information, clear, यही पढ़ा था ना, यही पढ़ा है, सारा सब को जो पढ़ा है वहीं बता रही हूँ, कुछ अलग से नहीं बता रही हूँ, so, हमने ये एक information को retain करके रखती है, लेकिन human memory का काम सिर्फ और सिर्फ information को store करके नहीं होता, मतलब store करके रखना ही नहीं होता, memory के और भी धेर सारे functions होते है, it is not like कि आपकी कोई memory है, कि आपका 5th birthday celebration कैसे हुआ था, और उसकी memories जो है वो आपको अभी तक याद है, clear, so, that is a kind of कि वो memory अभी जो है, मतलब mind में store है, आपको अभी तक वो चीज़े याद है, clear, लेकिन उस memory को आप बहुत बार जो है, मतलब याद करते हो, किसी को बताते हो, उस memory से relate करके, आप अकसर आज भी बहुत, maybe, maybe, जब आप आज अपना birthday मान लो, जब आप 20 years old हो जाओगे, या 15 years old होगे, तो आप क्या करोगे, कि 5 years जब मैं हो गया था, पांच साल का जब मैं हो गया था, तब मैंने जैसा अपना birthday celebrate किया था, मैं वापिस उसको recreate करता हो, 15th birthday पर, आप याप की family, clear, so आप क्या करते हो, सिर्फ और सिर्फ information को retain करके नहीं रखते हो, बलकि उस पर work भी करते हो, उसको अ करना भी होता है, उसको यूज में लाना भी होता है, तो उसी से related हम पढ़ेंगे कि working memory क्या होती है, वो memory जो work कर रही है, अब कैसे work करती है, कैसे यह सारा सब कुछ होता है, इसे हम discuss करते है, clear, so in recent years, psychologists have suggested that the short term memory is not unitary, rather it may consist of many components, अब अगें राइची, पिछले, मतलब प्रिवेस लेक्चर में हमने stage model को discuss किया, clear, what we have discussed in this stage model, let's revise, okay, so in the stage model, in the stage model, we have discussed three types of memory, first is your sensory memory, clear, first is sensory memory, second is your short term memory, clear, second is your short term memory, and third was long term memory, clear, यह पढ़ा हुआ है, हमने, अब हमने short term और long term memory, और मतलब sensory memory के बारे में क्या पढ़ा था, sensory memory मतलब वो memory, जो आपके senses के through, आप किसी चीज़ पर, जब आपके senses किसी चीज़ पर attention पे करते हैं, तो वो चीज़ उनके mind में रह जाती, उनकी memory में रह जाती, but this is for some seconds, maybe one second, two second, ten seconds, clear, यही पढ़ा था, हना, यही होती sensory memory, like आप रास्ते से जा रहे था, आपने किसी चीज़ को देखा, आपको अच्छी लगी, तो कुछ seconds के लिए आपको वो चीज़ ध्यान रही, तो आप आगे बढ़ गए अपने, मतलब, जहां भी आप अपनी जर्णी में आगे बढ़ गए, and आप उस चीज़ को वो हमारी short term memory में रहती है, clear, this is for a period of 30 seconds, duration क्या होती है, 30 seconds, इसमें मैंने आपको एक example दिया था, Instagram पर जब आप Reels देखते हो, दिया था ये example, कि जब आप Instagram पर Reels देख रहे होते हो, ठीके, स्क्रॉल कर रहे होते हो, या YouTube पर आप देख रहे होते हो, जनरली दे को सब करते है ये चीज है, आप भी करते हो, आपनी generation ऐसी ही कि आप लोग भी ये सारी चीज़े करते हो, technologically advanced हो, कभी थोड़ा कुछ देख रहे थे, सुन रहे थे, कोई भी चीज अपने फोन में कर रहे थे, जैसा आपने कोई song सुना, ठीक है, उसकी एक दो lines आपने सुनी, आपको बहु सुनूगा, अभी जो काम करा हो, वो कर लेता हूँ, ठीक है, तो वो चीज अराउं 30 seconds तक आपके mind में रहेगी, तिन आप उसको भूल जाओगे, so that comes under your short term memory, अगर आप उसको rehearse नहीं करते हो, तो आप उसको भूल जाओगे, बढ़ अगर आप उसको बार-बार rehearse करते हो, त आद में उसके criticism देखे थे, now what working memory is saying, कि जो आपकी short term memory होती है, वो सिर्फ और सरफ unitary नहीं होती, वो कैसी नहीं होती, unitary नहीं होती, बईकि उसमें बहुत सारे components होते हैं, देखो अब again, हमने क्या discuss किया, जैसे मानलो आपके senses ने किसी information को देखा, सुना, जो भी किया, clear, for example, आप रास्ते से जा रहे थे, तो आपको एक बहुत ही सुन्दर सा जो है, क्या दिखता है, जैस अपोस कोई statue देखता है, clear, आप रास्ते से कहीं जा रहे थे, आपको अपनी city में बहुत ही सुन्दर सा statue देखता है, okay, statue आपको जस्ट देखा, आपके senses ने देखा, किसने दे तो आपने statue को बहुत अच्छे से देखा, उस statue ने आपके attention को catch किया, आप statue को देख रहे थे और देखते देखते बहुत देर तक मतलब आपको बहुत अच्छा लगा, so that goes into your short term memory, अब वो इस statue से related information कहां चले गई, आपके short term memory में चले गई, क्योंकि हमेशा short term memory में information auditory ही हो, यह जरूरी नहीं है, तो वो आपके short term memory में चले गई, आप आपने statue के बारे में google किया, थोड़ा आपने search वर्च करना, start किया, तो आपने देखा कि जो है, वो किसी बहुत ही, महान पुरुष्या, महान महीला का था, ठीक है, और फिर उसके बारे में आपने सर्च किय कहां से थे, क्यों बलॉंग करते थे, उनका statue क्यों बना है, एक्सेक्टर, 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 आपने सब कुछ उसके बारे में search किया, now after the rehearsal, this information goes to your long term memory, ठीक है, अब उस statue से related information बहुत समय तक आपके mind में, आपकी memory में रह सकती है, तो जनरली इस तर suppose, just suppose, this is human memory, just suppose, this is human memory, तो यहां पर जनरली क्या एक चीज़, stage model के अंदर माना जाता है, कि there is something like this, compartments, clear, यह हो गई आपकी sensory memory, यह हो गई आपकी short term memory, और यह हो गई आपकी long term memory, clear, मतलब हम ऐसा मान के चलते हैं, कि information आपकी short term memory में आई, आपकी long term memory में आई, आपकी short term memory में इस तरीके से हम मान के चलते हैं, कि हमारी memory में जो information है, वो कुछ इस तरीके से stored रहती है, थोड़ी सी information, थोड़ी सी यह, थोड़ी सी यह, थोड़ी सी यह, सारे information रहती है, but working memory के first line जो हमने देट करी, वो क्या कह रही है, that psychologists have suggested that short term memory is not unitary, rather it may consist of many components, तो short term memory जो है, वो सिर्फ एक unitary structure नहीं है, बलकि उसके अंदर कुछ components है, उसके अंदर कुछ components है, clear, उसके भी अपने-पने कुछ components होते हैं, अब वो कौन-कौन से components होते हैं, उसको हम यहाँ पर discuss करने वाले हैं, clear है, एक मतलब छोटा सा जो मैं समझाना चाहरी थी, वो clear हुआ, कि working memory में हम किस एक च खले पड़ा था, वो recall करोगे, तो आगे का समझ में आएगा, है ना, अगर नहीं recall करोगे, तो कुछ समझ में नहीं आएगा, एक दम से सोचोगे, यह short term memory कहां से आगी, कहां की long term memory, क्या बताया था मामने, फिर वापिस से वो देखो गया है, तो इसलिए, यहाँ पर मैंने एक बार आपको revise करवा दिया, now, the multi-component view of short term memory was first proposed by Badly in 1986, अब यह, जो multi-component view है, short term memory का, कि जो short term memory है, उसके अंदर बहुत सारे components होते हैं, इसको सबसे पहली बार किसने suggest किया, यह इस model को सबसे पहली बार किसने दिया, so, Badly, कब दिया, 1986 में, इस एक चीज़ को याद रखना है, कि working memory में यह कहा जाता है, कि जो short term memory है, वो unitary नहीं है, उसके बहुत सारे components होते हैं, यह सबसे पहली बार Badly ने कहा, 1986 में, अब Badly ने क्या कहा, suggested that short term memory is not a passive storehouse, short term memory is not a passive storehouse, but, rather of workbench, that holds a wide variety of memory materials, अब इसके अंदर क्या कहा जा रहा है, मैंने आपको starting कहां से करी, storehouse से, कि हम generally क्या बोलते है, कि memory क्या है, एक storehouse है, जहां सारी information आती है, working memory के अंदर, हम mainly बात कर रहे हैं, short term memory की, that is STM, किसकी बात कर रहे हैं, short term memory की, अब इस short term memory के अंदर, अगर कोई information आ रही है, तो just उस information को हमने store कर लिया, ऐसा तो नहीं होगा, है ना, तो मतलब, memory सिर्फ और सिर्फ एक passive storehouse तो नहीं है, बलकि क्या है, एक workbench है, workbench जिसके अंदर, बहुत सारा memory material है, जिसके अंदर, दिन भर में, ना जाने, कितना सारा information हम तक पहुंसता है, कितनी सारी चीजों को हम store कर कर रखते हैं, आपने भी देखा होगा, कि बहुत बार ऐसी धेर सारी information होती है, या ऐसी बहुत सारी बाते होती है, बहुत सारी ऐसी चीजे होती है, जो हम हमारी daily life में करते हैं, जो हमें एक दिन, दो दिन, तीन दिन, जादा से जादा ध्यान रहती हैं, बट उसके बाद में हम उसे भूल जाते हैं, बहुत बार होती हैं, ये चीजे होती हैं हमारे साथ में, इसे हम अपनी short term memory के अंदर रखते हैं, इसे हम कहां रखते हैं, short term memory के अंदर, अब आप ये सोचोगे कि stage model में हमने पढ़ा था, कि 30 seconds तक की information short term memory में रहती है, बट, generally क्या होता है, देखो, जैसे मैं तो आपने का यार, बहुत अच्छा song लग रहा है, आपने उस song को Google किया, आपने क्या किया, आपने उस song को Google किया, या YouTube पर देखा, अब आपने उस song को सुना, आपको बहुत अच्छा लगा, आपने दो चार दिन उस song को सुना, मतलब जब भी आपका मन हुआ कि मेरे को music सु रहेगा देन धीरे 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 करके आप उसके कुछ ना कुछ लिरिक्स भूलना स्टार्ट करोगे धीरे धीरे करके वो सॉंग आप भूल जाओगे so that comes under the part of your short term memory clear आया समझ में तो इस तरीके की चीजों का हम short term memory में रखते हैं ऐसी चीजे जो unlimited time period तक हमारी memory में रहती हैं उसे long term memory बोलते हैं अब वो long term short term पर नहीं जा रहे हैं वापस working memory पर आ जाते हैं so अब हमारे पास में तो बहुत सारा memory material है ठीक है so that are constantly handled, manipulated and transformed as people perform various cognitive tasks तीन वर्ड, handled, manipulated and transformed तो अब जो भी information आपकी short term memory में आती है उस information को हम सभी handle भी करते हैं यानि कि short term memory में जो भी information आई उसको store करके रखना उसको handle करके रखना, उस information को manipulate करना, use करना फिर उसे transform करना, transform कहां करोगे? long term memory में या LTM में, generally ये बताया गया, stage model के अंदर लेकिन इन जनरल आप उसको transform करते हो, clear? तो ये कब होता है? जब हम सभी different cognitive task करते हैं यानि कि mental processes, जैसे कि understanding, knowing, etc, etc जब भी आपको ये cognitive task कर रहे होते हो तब आप अपनी short term memory से जो भी information आपने store करके रखी है आप उसको manipulate भी करते हो, आप उसको transform भी करते हो तो इस तरीके से short term memory जो है, वो सिर्फ और सिर्फ एक store house नहीं है बलकि वो एक work bench है, जिसके अंदर जो भी information है हम उसको work में, हम उसको use में ले रहे हैं तो basically जो आपका working memory है, वो क्या एक चीज बोलता है कि memory सिर्फ और सिर्फ store house नहीं है सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी चीज नहीं है, जहां पर आपने information को store करके रखा हुआ है बलकि working memory क्या है, work bench है जिसके अंदर जो भी हमारे पास information होती है हम उसको work में लाते हैं, हम उसको use में लाते हैं, हम उसको function कराते हैं clear, यह आया है समझ में अब badly ने जो भी सारा short term memory के बारे में बताया है multi component view को, उसको हम यहाँ पर discuss करेंगे the work bench is called the working memory clear है, आया समझ में कि यह जो work bench हम बोल रहे हैं, यही working memory है कि memory में जो भी information stored है, उसको use में लेकर आना that is your working memory clear है, यह भी आया है हम तक समझ में अब इसके एक बार बिल्कुल छोटे छोटे से short notes हम बनाएंगे, ताकि एक बार इतना जितना पढ़ाया वो revise हो जाए revise करो, मतलब एक और बार से सुनोगे तो और अच्छे से clear होगा, clear, देखो so, what we have discussed multi-component view multi-component of Bedelay और Bedelay ने यह view कब दिया, 1986 में clear, spelling सही लिखी है मैंने, that's Bedelay, clear so, यह इन्होने multi-component view दिया, इस multi-component view में इन्होने क्या एक चीज़ कही, what he propagated that your short term memory short term memory जिसको हम क्या बोलते हैं short में, STM क्या बोलते हैं, STM so, STM is not a passive storehouse of memory short term memory क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक passive storehouse नहीं है, बलकि क्या है एक workbench है clear, क्या है, workbench है, इस workbench के अंदर क्या होता है इस workbench के अंदर, जो भी information है जो भी information है information in STM is देखो handled, manipulated and transformed handled, manipulated and transformed clear यह आए समझ में यहां तक कि short term memory क्या है सिर्फ और सिर्फ एक passive storehouse नहीं है बलकि एक workbench है जिसके अंदर, हमारे पास जो भी information होती है STM में, हम उसको handle, manipulate और transform करते हैं और इसी workbench को और इसी workbench को क्या कहा जाता है working memory clear यह आए साज में, यहां तक तो कोई doubt नहीं है कि better layer क्या multi component view क्या है, उसमें short term memory के अंदर हमने क्या कहा है, क्या नहीं कहा है एक सेक्टर, एक सेक्टर, clear है, इतने में तो कोई doubt नहीं है, तो generally what is working memory, that means the information that is handled, manipulated and transformed within the short term memory is working memory, clear, समझ में आया, कोई doubt तो नहीं यहां तक, यहां तक आपको कोई doubt है, या कोई चीज़ आपको पूछनी है, तो मुझे पूछो comment section में, इसके अलावा, I think this much thing is clear to you, clear है, doubt तो discuss करेंगे, ठीक है, working memory के एक एक component को हम यहां पर discuss करेंगे, so number one, the first component of the working memory is the phonological loop which holds a limited number of sounds and unless rehearsed, they decay within two seconds, clear, ठीक हो, first component क्या है, phonological loop, लिखो यहां पर note down करो, ठीक है, short form में हम notes बनाते है, number one, phonological loop, clear, यह हम क्या लिख रहे हैं, यह components हम लिख रहे हैं, जो multi-component view है, बैडले का, उसका first component है, phonological loop, phonological loop के अंदर क्या एक चीज़ कही जाती है, कि आपके पास में, phonological loop का मतलब क्या होता है, phonological मतलब, जो भी information, auditory senses के थूँ आप तक पहुची है, जैसे for example, मैं आपको यह topic explain कर रही हूँ, so this explanation, जो मैं आपको मतलब बता रही हूँ, वो आप सुन पा रहे हो, है ना, आप सुन पा रहे हो, उस एक चीज़ को, कैसे, मेरी आवाज, मेरी आवाज आप तक पहुच रही है, आपके जो ears हैं, वो बहुत अच्छे से functioning कर रहे है है, that means मैं जो भी बोल रहे हूँ, वो आप तक पहुच रहा है, है ना, so that means कि auditory information आप तक पहुच रहे है, देख भी सकते हो, that is a different thing, but जैसे for example, मैं कोई song प्ले कर दूँ, ठीक है, या मतलब जैसे आप जनरली सुनते हो, जियो सावन पे, विंक पे, एक सकता, एक सकता, तो आप ने कोई song प्ले किया, आप उसको सुन पा रहे हो, so that comes अंदर your phonological, है ना, अब यहाँ पर loop, phonological loop, that means कि जो भी information आप तक पहुची है, वो sound के through पहुची है, clear, और यह जो sound है, यह limited number तक आपके पास रहने वाला है, जो भी information है, वो limited number of sounds तक ही आप तक रहेगी, अगर हो जाएगी, loop हो जाएगी, that means, just for example, वही, वापिस continue करते है, real वाला example, वो सबसे best है, सारा topic आपको उसी से समझ में आ जाएगा, हाना, कि जैसे आपने कोई real देखी, आपने कोई real देखी, आप स्कॉल कर रहे थे, Instagram, आपने कोई real देखी, आपने sound को सुना, आपको समझ में यह तो आया, मतलब आपने सुना, आपको अच्छा भी लगा, अंदर से एक फील आया, बड़ आपने का, बाद में Google करूंगा, and you just scroll down, clear, तो आपने वो जो सौंग सुना था, आप उसको बहुत जल्दी भूल जाओगे, so that comes under your phonological loop, जहाँ पर आप किसी चीज को सुन पा रह है, कोई भी information आप तक, आपके auditory senses की through पहुँच रही है, but अगर आप उस पर rehearsal नहीं करोगे, तो वो 2 seconds के अंदर decay हो जाएगी, clear, वो क्या हो जाएगी, 2 seconds के अंदर decay हो जाएगी, for example, just suppose ध्यान देना, ठीक है, 992681393, 2 seconds तक याद रहेगा आपको, अभी मैं यहाँ पर clear, तो आप जैसे किसी चीज़ को सुनते हो है, यह जो number मैंने बोला, अब आप भूल चुक है, आपको नहीं पता कौन सा number था, clear, so that means कि यह जो, मतलब मैंने आपको कोई चीज़ बोली, आपने सुना, ठीक है, आपने सुना, पर आपने उसको rehearse नहीं किया, मैंने आपको मौ होता है, working memory का, अब हम इसको working memory का component क्यों बोल रहे हैं, मैंने आपसे एक word बोला, that means rehearsal, rehearsal मैंने आपसे बोला, अगर जैसे for example, मैंने जो भी number अभी यहाँ पर बोला था, अगर मैं वहाँ पर रुख जाती, आपको थोड़ा time देती, आप उस number को 5-6 बार repeat करते, तो शायद वो आपको rehearsal का time ही नहीं दिया, तो आप उस number को 2 second के अंदर भूल चुके हो, तो अब यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, आप information के उपर work कर रहे हो, that means आप rehearsal कर रहे हो, तो इसलिए यह first component होगा, किसका working memory का, clear, आय समझ में तो the first component is called phonological loop, clear है, second, now the second component, visual, spatial, sketch, pad, stores visual and spatial information, तो second component क्या है, visual, spatial, sketch, pad, clear, इसको भी note डाउन करो, visual, spatial, sketch, pad, visual, spatial, sketch, pad, देखो, यहाँ पर मैंने आपको phonological meaning बताया, phonological का meaning, auditory information, clear, क्या बताया है मैंने आपको, auditory information, visual, visual, spatial को अगर आप break करते हो, तो यह दो terms से बना हुआ है, एक है visual और एक है spatial, यानि space related information, space मतलब आपका वो अंतरिक्ष वाला space नहीं, ठीक है, space जहाँ आप रह रहे हो, या जिस भी information, ठीक है, अभी उसको हम समझेंगे, तो space related spatial information, visual यानि जो आपने देखा हो, तो that is visual spatial sketch pad, clear, यह second component है, clear, यह note कर लेना, ठीक है, इसको, now, अब visual spatial sketch pad, क्या बोलता है, कि like the phonological loop, the capacity of sketch pad 2, is limited, इसका मतलब यह होता है, कि information जो आप देख रहे हो, या जो भी चीज आपने observe करी है, अपने आसपास में, अपनी surrounding में, यह जहाँ भी, जैसे भी, ठीक है, अब अगर आप उसके उपर ज्यादा work नहीं करते हो, तो आप उसको भूल जाओगे, for example, वो जो मैंने आपको example दिया था, जैस सपोस आप किसी trip पर गए हुए हो, आप कहीं पर जो है, दूर गुमने जा रहे हो, लॉंग ड्रीफ पर जा रहे हो, ठीक है, तो आप जा रहे थे, आपने रस्ते में कोई चीज देखी, for example, आपने कोई बहुत ही attractive सी car देखी, आपने Lamborghini नहीं देखी, ठीक है, अब आपने क्या किया, आपने उसको देखा, आपको देखे बहुत अच्छा लगा, बट आप आगे बढ़ गए, ठीक है, इसकी भी जो capacity होती है, वो limited ही होती है, जैसे phonological loop की two seconds है, तो यहाँ भी कुछ ही seconds या कुछ ही minutes या कुछ hours, clear, that comes under your visual spatial sketchpad, clear, तो ऐसी कोई भी information अगर आपके short term memory में आती है, और आप उस पर work करते हो, तो वो आपको ज्यादा समय तक ध्यान रहती है, आपकी memory में रहती है, ना तो third component which badly calls the central executive, organizes information from phonological loop, visual spatial sketchpad, as well as from the long term memory, so the third component is central executive, तीसरा component क्या है, central executive, अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर किस तरीके से information पासान होती है, या कैसे memory में information रहती है, तो इसमें ये कहा गया है, कि information जो phonological loop से, visual spatial sketchpad से, और long term memory से organize की जारी है, इनसे information लेके हम उसको organize करते हैं, आपको ध्यान होगा, मैंने आपको यहाँ पर क्या एक चीज़ बताई थी, कि working memory में कहा जाता है, कि short term memory जो है, वो components में divided है, clear कैसे है, components में divided है, तो जैसे मान लो, यहाँ पर है phonological loop, मतलब वो information जो सुन के आपकी memory तक पहुँची है, यहाँ पर है visual spatial sketchpad, मतलब वो information जो आपने देखी है, और देख कर आपकी memory तक पहुँची है, clear, और एक information होती है आपके LTM में, long term memory में, जो बहुत लंबे समय तक आपको information ध्यान रहती है, इन सारी चीजों को जब हम organize कर देते हैं, कि कौन सी चीज़ है जो आपको सुन के ध्यान थी, कौन सी चीज़ है जो आपने देखा था, इसलिए आपको याद है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपकी long term memory में रह गई थी, आपने बहुत बार उस पर rehearsal बहुत बार practice करी थी, तो इन सारी information को जब आप organize कर देते हो, इस सारी information को जब आप organize कर देते हो, तो उसे central executive कहा गया है, उसे क्या कहा गया है, central executive उस एक चीज़ को कहा गया है, आया सांच में, यहां तक तो कोई doubt नहीं है, तो basically क्या इक चीज़ बोल रहा है, कि जो भी information, आपको भी बहुत बार इसी चीज़े ध्यान रहती होंगी था, कि कोई चीज जो आपने सुनी थी, इसलिए आपको अब तक याद है, या वो बोलता है आँखों देखी, हमने हमारी आँखों से देखा था, इसलिए हमें वो चीज़ याद है, तो basically जो चीज़ आपने देखी थी, सुनी थी, जिसके कारण आपकी memory में वो fit हो गई है, आपको वो चीज़ ध्यान में है, और अक्सर आप उस पर work करते रहते हो, या कोई भी information जो आपकी long term memory में है, तो इस तरीके से basically क्या होता है, हम उस information को पूरा organize कर लेते हैं, और उसे यहाँ पर बैटे लेने क्या कहा है, central executive, तो यह जो आपका control executive है, that is the third function, sorry, central executive, not control, central executive है, यह क्या कहता है, एक executive की तरह, executive का काम क्या होता है, क्या function होता है, execute करना, work को execute करना, कि कौन क्या चीज़ करेगा, कौन क्या काम नहीं करेगा, तो उसी तरह से, जो आपका central executive है, वो allocate करता है, allocate करता है, attentional resources को, to be distributed to various information, needed to perform a given cognitive operation, मतलब कि, आपका mind, जो भी काम करना चाहता है, उसमें memory की help लगती है, है ना, तो उस memory की कब कहां कैसे help लगने वाली है, कौन सी memory कहां पर use होने वाली है, उन सारी चीज़ों को use करता है, और फिर behavior को control करना, plan करना, monitor करना, ये सारे काम करता है, in short, जो आपका central executive है, आपने जितना भी information को store किया है, अपने mind, अपने memory के अंदर, उसको, उस information को कब कहां कैसे use करना है, कितना use करना है, पूरा plan करना, monitor करना, ये काम होता है central executive का, so basically, बैडले ने जो है, आपके three components दिये हैं, क्या दिये हैं, three components दिये हैं, of multi component view दिया है, जिसमें वो ये बोलते हैं कि short time memory जो है, वो workbench है, जो क्या करेगी, जो information को handle, manipulate और transform करेगी, इसके लिए three components हैं, सबसे पहला है, phonological loop, that means your auditory information, visual special sketch pad, that means the information that is stored through your visual or special information, central executive, जो क्या करेगा, सारा execution का काम करेगा, of the information, और इस तरीके से, जो भी short term memory के अंदर, information stored है, उस information को, हम working में लेकर आएंगे, आप देखो, इसके example से समझो, जैसे बहुत बार आपके साथ भी ऐसा होता होगा न, कि आपने बहुत सारी चीजों को, अपने आस पास observe करते होगे, feel करते होगे, देखते होगे, सुनते होगे, और बहुत सी चीज़े आपकी memory में रह जाती होगी, जैसे for example, आप मुझे इतने टाइम से पढ़ रहे हो है न, और आपने मेरी इतने सारे lectures देखे हैं, या कोई भी, कोई भी चीज़ आप देखते हो, मैं just take example दे रहे हूँ, तो ऐसी बहुत सारी चीज़े होगी, जो आप मेरी notice करते होगे, या जो देखके आपको ऐसे लगता होगा, कि हाँ, ये शायद माम हर बार करती है, ये चीज माम हमेशा बोलती है, या माम हमेशा इस चीज के उपर जादा focus करती है, आपका कही ना कहीं कोई भी चीज़ है, जो आपने ध्यान दी होगी, आप वो चीज क्या होती है, आपकी memory में store हो जाती है, आप उस एक चीज़ को, जैसे मान लो, मान लो, आपको for example, ऐसा लगता है, ठीके मैं जस्ट एक example दे रही हूँ है न, इसको जादा आप वो मत करना, आपको ऐसा लगी कि माम जो है, जो एक्जामपल्स देती हैं, वो बहुत ही real life से related होते हैं, और हम बहुत जल्दी उससे connect कर पाते हैं, कल को मान लो, आप भी teacher बनते हो, educator बनते हो, ठीके, तो आप उस चीज़ को use करते हो, कि हम जितने ज़्यादा basic examples देंगे, आप फिर अपने students को उस एक चीज़ को पढ़ाते हो, ठीके, तो ये क्या हुआ, जो चीज़ आपने मेरे बारे में focus करके, अपनी memory में store करी थी, retain करी थी, अब उसको आप use भी कर सकते हो, अपनी life में, तो ये generally क्या होता है, information को retain करना, उसको use करना, manipulate करना, transform करना, clear, that all comes under your working memory, clear, इसके अलावा, आपकी day to day life में भी बहुत से ऐसी चीज़ से होते होंगी, मान लो आपके friend ने आपको कोई चीज़ कही थी, कभी कोई बात कही थी, जो आपको ध्यान है, और उसे आप अपनी life में आगे use करे हो, for example मान लो, आपके parents आपको बहुत बार ऐसा बोलते होंगे, कि आपको हमेशा helpful होना चाहिए, कोई आपकी help करे ना करे, आपको हमेशा सबकी help करनी चाहिए, मान लो, आपके parents आपको ऐसा बोलते हैं, चीज़े, अब ये बात आपकी memory में है, ये बात आपकी memory में fit है, कि आपके parents ने आपको सिखा है, कि आपको हमेशा सबकी help करनी चाहिए, no matter कि वो आपकी help करते हैं या नहीं करते हैं अब आपने अपनी life में आगे मतलब जब भी आपको काम वांग करे था आपने कभी देखा कि आपका कोई friend है या आपकी class में कोई है जो आपकी कभी help नहीं करता बट there is a chance कि आपको उसकी help करनी चाहिए उसको help की जरूरत है ठीक है तो आप क्या करोगे आप उसकी help करोगे ठीक है out of the box जा के आप उसकी help करोगे क्यों करोगे क्योंकि उस एक चीज़ को आपने सीखा है तो generally जो भी चीज़े आपके आसपास होती है जो भी information आपकी memory में आप store करते है आप उसको use करते हो time to time आप उसके उपर work करते हो and this workbench of memory is called what working memory इसमें mainly हम किसके उपर focus करते है short term memory के उपर क्योंकि generally जो long term memory होती है वो कही ना कही retained होती है बहुत कम हमारे काम में आती बट शॉट term memory को हम बहुत बार use कर सकते हैं बहुत बार हम उसके उपर work करते हैं क्योंकि छोटी मोटी चीज़े जो day to day life में होती रहते हैं हम उसके उपर work करते रहते हैं clear so this is all about your working memory and the multi component view of better layer I hope so clear हो गया होगा सभी components भी समझ में आये होंगे या कोई चीज आपको समझनी है नहीं समझ में कोई भी चीज है तो आप मुझे comment section में बता सकते हो आपके सारे doubts को मैं वहाँ पर भी answer कर दूँगी बस आपको एक छोटा सा काम करना है आपकी बुक में यह जो topic दिया है न इसको एक बार read करना ठीक है read करना कोई चीज समझ में नहीं आए तो मुझे से comment section में पूछना हम मिलेंगे next lecture में जहां आपर हम एक और आपकी concept को discuss करेंगे related to your chapter number seven that is human memory और अब आप भी अपनी memory के उपर जो है काम करना है start करो देखो कि आप कैसे अपनी memory को sharp कर सकते हो clear अब आप कहते हैं levels of processing की तो देखो basically यहां पर हम यह पढ़ेंगे कि आपके जो human memory है आपने बढ़ा कि human memory एक तरीके का storehouse है है यह आपने बढ़ा starting में आपने बढ़ा initially आपने पढ़ा कि इस storehouse में जो information आती है वो senses के through भी आती है जिससे sensory memory कहा जाता है ऐसी information भी आती है जो हमारी memory में थोड़े समय के लिए रहती है जिससे short term memory कहा जाता है ऐसी information भी होती है जो long duration तक रहती है जिससे long term memory कहा जाता है और यह information एक से दूसरे में pass on होती है, transfer होती है यानि कि sensory memory से short term memory में आती है, short term memory से long term memory में जाती है यह पढ़ा हुआ है, stage model आपने पढ़ा हुआ है अब इसी के साथ में, हमने stage model के criticism वोगेरा वो सारा सबकुछ discuss किया जिसकी बात अभी नहीं करेंगे, ठीक है? उसकी बात जब models होगे रहा पढ़ेंगे, उसमें discuss करेंगे मतला stage model में तो हमने discuss किया था क्या है stage model अब stage model क्या था, क्या criticism वो दुबारा नहीं discuss करेंगे इसलिए क्या देखना है? previous lecture को देखना है अब यह जो processing होती है information की we have discussed information processing system, the stage model तो यह जो आपकी processing हो रही है, levels of processing वो कैसे होती है? कैसे human memory में information जो भी है, वो एक से दूसरे में transfer होती है कैसे process होती है? और इस information को हम कैसे हमारी life में use करते हैं? या जो भी information हमारी memory में है, उसे हम कैसे अपनी day to day life में ये अपनी life में use करते हैं ये सारा सब कुछ in detail हम discuss करेंगे और हम यहाँ पर कुछ psychologist की भी बात करेंगे इन details सारी चीजों को समझेंगे आपको बस ध्यान से सुनना है और जो भी notes मैं आप से लिखाऊंगे आपको उसको note करना है clear? देखो So the levels of processing view was proposed by Craig and Lockhart in 1972 Craig and Lockhart है इन्होंने 1972 में levels of processing की बात करी अब इसमें उन्होंने क्या बताया? आप जैसे जैसे पढ़ोगे ना आपको सारी चीजे clear होती चली जाएंगे देखो जनरली होता क्या है? जब आप किसी चीज को पढ़ते हो, कोई new चीज आप पढ़ते हो जैसे कोई new chapter आता है, for example human memory, तो human memory क्या है यह आप in short जानते हो बट अब जब आपने chapter पढ़ने start किया, नए-ने concepts आए, नए-ने topics आए तो आपको उसके बारे में, जानने में, समझने में, धीरे-धीरे समझोगे ना, step by step समझोगे थोड़ा सा time लगेगा, तो जब भी मैं यहाँ पर आपको समझाती हूँ, तो बस ध्यान से सुना करो ठीक है, क्या किया करो, बस ध्यान से सुना करो, सारी चीज़े भूल जाया करो, बस concentrate किया करो और उसके साथ में, जो भी मैं notes लिखवाती हूँ, उसको note down किया करो ऐसा मत सोचा करो, कि जब हम पढ़ेंगे, जब हम खुद से पढ़ेंगे, तब हम उसको note कर लेंगे क्योंकि ये बाते हैं आपके मन में, कि जब खुद से पढ़ेंगे, तब notes बना लेंगे, तब फिर से note down कर लेंगे अब इमाम से सुन लेते हैं, पढ़ लेते हैं, जनरली ऐसा होता है, बट अगर मैं करवा रही हूँ, तो notes को लिखो वो चीज आपको खुद काम आईगे, आप खुद उस चीज को realize करोगे exam time में, हना, तो इसलिए जो notes बनवाती हो, notes को बनाया करो, और बस ध्यान से सुना करो, जैसे सुनोगे ना, तो last तक आते आते हार एक चीज crystal clear होती है, तो इसलिए ध्यान से बस सुनना है, ठीक है, अनि new information, आपको ये चीज समझ में आएगी, कि अभी मैंना आपको कहा है, जब कोई new chapter पढ़ते हो, कोई भी नई चीज के बारे में जानते हो, तो क्या होता है, कैसे होता है, वो आपको यहां समझ में आएगा, कि कैसे आपको भी सारी चीज़े समझ में आती है, so level of processing view ये कह जाता है, कि जब भी कोई new information process होती है, so it relates to the manner in which it is perceived, analyzed and understood, which in turn determines the extent to which it will eventually be retained, अब यहां पर कुछ 4-5 terms मैं ने यूज किये, उन टर्म्स पर देखो, new information, मतलब कोई नई information आप तक आई है, वो information को आप कैसे perceive करते हो, उसको कैसे analyze करते हो, उसको कैसे understand करते हो, मतलब कोई भी मानलो मैं आपको कोई नया topic पढ़ा रही हूँ, तो उस topic को मैं आपको कैसे समझाती हूँ, मतलब मैं जैसे भी explain कर रही हूँ, तो आप उसे कैसे समझ पा रहे हो, कैसे उसे connect कर पा रहे हो और किस तरीके से आपने उस information को finally समझा है, analyze किया है, conclude किया है, perceive किया है इन तीनों चीजों से मिलके जो नई information है वो आप तक पहुँचती है आप उसको समझ पाते हो और इसी के साथ साथ में ये एक चीज भी determine हो जाती है कि information को आप कब तक ध्यान में रखोगे just for example, मैं आपको बता रहे हूँ rainbow के बारे में, just for example, clear मैं आपको explain कर रहे हूँ कि rainbow क्या होता है, rainbow कैसे बनता है, rainbow में कितने colors होते है ये just मैं आपको समझा रहे हूँ, अभी आपको rainbow के बारे में कुछ नहीं पता, just suppose, ठीक है तो मैंने आपको बताया कि rainbow ऐसा होता है उसमें इतने colors होते हैं ऐसे दिखता है ऐसे बनता है एक सिक्टा एक सिक्टा अब यह information आप तक पहुँची आपने उसको किस तरह से समझा है उसको आपने कैसे analyze किया है for example मैंने आपको बताया कि rainbow जो है उसमें seven colors होते हैं ऐसे बनता है जब वो जो है मतलब raise जो है sun की raise जो है वो किसी drop पर आती है ऐसे कर रही है मैंने आपको पूरे explain किया तो आपने उसको कैसे समझा फिर आप उसको कहीं ना कहीं analyze कर पाए कि हाँ इस एक चीज को मैंने देखा थ rainbow आपने देखा है हाँ ऐसा बनता है या next time जब आप देखोगे तो यह सारी information आप analyze कर पाओगे कि हम आपना ऐसे बताया था कि rainbow ऐसे create होता यतने colors होते है तो आप उसे चीज को analyze कर पाओगे next time जब आप rainbow देखोगे तीसरी चीज है आप उसको कैसे perceive करते हो कैसे समझते हो perception आपने बढ़ा chapter number 5 के अंदर clear तो आप उसे कैसे perceive करते हो है ना आप उसको कैसे समझते हो clear यह सारी चीजे बताएंगी कि rainbow से related जो information मैंने आपको दी है वो कितने समय तक आपकी memory में रहने वाली है यानि retain clear मैंने आपको rainbow के बारे में बताया okay आपने उस information को सुना समझा connect करन उसको अपनी real life में देखा समझा सारा सब कुछ तो आप जिस तरीके से किसी information को understand करते हो analyze करते हो perceive करते हो उससे यह decide होता है कि वो information कितने समय तक आपकी memory में रहने वाली है for example मान लो मैंने आपको rainbow के बारे में बताया आपने बस सुन लिया आपने का हम माम बोल रही है तो सुन लेते हैं क्या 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 बोल रही है हमको तो आपने सुन लिया कि अच्छा है ऐसा होता है हाँ चलो ठीक है class कहता हो या आप अपने घर गया अपना काम धाम करने लग या अपने फ्रेंड से मिलने लग गए या बाहर कहीं घूमने चले गए आप इस information को retain नहीं कर पाऊगे clear next time जब आप rainbow देखोगे तो आपको याद नहीं आएगा कि माम ने rainbow के बारे में क्या क्या बताया था clear तो वो depend करता है कि आप किस information को कैसे समझते हो कैसे analyze करते हो कैसे perceive करते हो इसके through हम determine करते हैं कि वो information आपकी memory में कितने समय तक रहेगी इसे क्या कहा जाता है this is known as the levels of processing this is the levels of processing view levels of processing view इसको note करना है clear और यह किस ने दी थी crack and lock heart ने clear आया समझ में तो crack and lock heart का नाम यहाँ पर लिख लो और उसके लावा ऐसे लिख लो कि levels of processing क्या बोलती है क्या बोलती है कि कोई भी new information है कोई भी new information है तो आप उसको कैसे understood analyze perceive करते हो उससे depend करता है कि वो information कितने समय तक आपकी memory में retain रहेगी clear समझ में आया यहां तक इतने में तो कोई doubt नहीं है this is all about levels of processing और इसी में हम different different levels को discuss करेंगे और एक से information कैसे transform होगी आप उसको कैसे समझोगे कैसे analyze करोगे यह भी हम यहाँ पर discuss करेंगे clear यहां तक तो कोई doubt नहीं बताओ मुझे comment section में कि यहां तक सारी चीज़े clear है या नहीं है समझ में आया है या नहीं आया है तो doubt पूछो मुझसे आ गया है तो मुझे बताओ कि yes ma'am everything is understood we don't have any doubt clear now although this view has undergone many revisions since then yet its basic idea remains the same अब यह जो levels of processing view है ठीक है इसको हम short में बोलते लोपी ठीक है short में यह जो लोपी view है यह starting से लेके अब तक जो भी यह जो एक पूरा process है नहीं एक तरीके का तो यह सारी चीज़े same ही रही है बस इसकी कुछ चीजों में हमने changes करे है मतलब जो basic idea है वो यही रहा है कि मैं आपको कोई भी बात बताऊंगी आप उसे कितने ध्यान से सुनते समझते हो अनिलाइस करते हो उतनी जल्दी वो चीज़ आपको ध्यान रहेगी अगर आप बस सुनोगे और चले जाओगे कुछ और करने लग जाओगे तो आप भूल जाओगे यह बिलकुल बेसिक चीज़ है ना यह सब के साथ में होती है तो दाट इस दी लेवल आफ प्रोसेसिंग इस लेवल आफ प्रोसेसिंग में टाइम के साथ में कुछ रिवीजन भी किए गया है क्या किये गया है कुछ रिवीजन भी किए गया है So it is possible to analyze the incoming information at more than one level उनका कहना यह है कि जब कोई भी information हम तक पहुँचती है तो हम उसको एक से ज्यादा level पर समझ सकते हैं हम उसको एक से ज्यादा level तक analyze कर सकते हैं One may analyze it in terms of its physical और structural features सबसे पहली चीज़ उन्होंने क्या कही कि कोई भी नई information को आप physical और उसके structural features के थूँ समझ सकते हो देखो यहाँ पर देखो Just suppose यह आपका mind है Just suppose या फिर यह आपका human memory है क्योंकि mind का ही जो है एक central point होता है Human memory अब यहाँ पर कोई नई information आ रही है अब जो भी information आई है Obviously आप उसको समझोगे Information processing आपने समझा है ना पढ़ा है ना कैसे information process होती है जैसे मान लो देखो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल short में बता रहे हूँ कि information जो process होती है वो कैसे होती है ठीक है बिल्कुल short में समझेंगे So ठीक है देखो यहाँ पर यह straight है ना line मान आपको क्या समझाया था कि मान लो यह कोई भी stimulus है यह कोई भी stimulus है आपके आस पास पे Just suppose इसको आपके senses ने देखा है ना आपके senses में हम eyes की बात करें मान लो आपकी eyes ने किसी चीज को देखा जो बहुत ही attractive थी बहुत ही अच्छी सी लग रही थी तो यह information आपके senses ने क्या करी collect करी आपके senses ने information को collect किया और इसको कहां भेज दिया इसको भेज दिया brain के पास में इसने बोला कि brain पता लगाओ यह जो मैंने information देखी हुई है यह जो भी चीज है यह क्या है तो brain ने पता लगाया अब brain के अंदर क्या होएगी information process होएगी और finally उसको आप perceived करोगे याद है यह पढ़ा हुआ है हमने यह हमने chapter number 5 के अंदर भी पढ़ा है कि जब भी आप अपने आस पास में अपने senses के थू कोई भी information collect करते हो वो information सीधे आपके brain में जाती है आपको याद होगा visual sensation हमने पढ़ा है हमने structure of the eye पढ़ा है हमने देखा structure of the eye में last में optic nerve होती है optic nerve आपकी आँखे जो भी देखती है उसे लेकर जाती है brain तक फिर brain में वो information process होती है और finally हम समझ पाते हैं कि हमारी आँखों ने क्या देखा clear तो इस तरीके से brain में information process होती है और फिर finally आप उसको perceive कर पाते हो clear है ना देखो six chapters तक पढ़ लिए हो इतने basics आपके clear होने चाहिए psychology के और यह chapter five में हमने पढ़ा था तो यह भी आपको clear होना चाहिए clear अब अब आपके जो भी मतलब आपकी memory में जो भी information आ रही है या for example आपके brain तक जो भी information पहुँची है अब वो information क्या होगी वो information होगी process clear वो क्या होगी information process होगी अब जो भी information आपके पास में आ रही है हम उसको सिर्फ एक ही तरह से समझने की कोशिश नहीं करते हम उसको दो तीन तरह से समझने की कोशिश करते हैं जिसमें सबसे पहला जो बताया गया है वो क्या है that is the physical or structural features physical या structural features जैसे मान लो मैंने आपसे कहा कि मैंने आपको information दी है about rainbow एक example मैं आपको दे लिए हूँ मैंने आपको बताया कि rainbow क्या होता है कैसा होता है यह सब मैंने आपको बताया तो जब आपने सबसे पहली बार rainbow देखा तो आपको कैसे समझ में आए कि वो rainbow है तो आपने identify कि अच्छा है इसके अंदर seven colors है और यह देखो मतलब जब water droplets या जो sun की rays है उससे मिल के बना है और मैंने आपको बता है कि monsoon के टाइम पर सबसे जाद़ rainbows देखने को मलते हैं यह चीज़े मैंने आपको rainbow के अंदर बताई ठीक है तो जब भी आप सबसे पहली बार rainbow देखोगे इतनी information के बाद में तो आप सबसे पहले rainbow को identify करोगे उसके physical structural features के साथ में कि वो कैसा दिखता है clear आया साच में तो जो आपके crack and lock heart है उन्होंने इस level of processing view में यही सबसे पहल पहली चीज़ बताई है कि जब भी हमारे पास में कोई information आती है तो हम उसके physical और structural features को देखने समझने की कोशिश करते हैं clear यह सबसे पहली चीज़ बताई उन्होंने काय में बताई levels of processing view में levels of processing में सबसे पहली चीज़ कि जब भी कोई information आएगी ठीक है जब भी कोई information incoming information clear क्या कहा incoming information तो वो information को आप सबसे पहले क्या करोगे आप उसको उसके physical और structural features से समझने की कोशिश करते हो इसी में आगे उन्होंने क्या कहा that for example one might attend only to the shape of letters in a word say cat in spite of whether the word is written in capital or small letters or the color of the ink in which it is written just suppose यहाँ पर दो एक सेकिंड के लिए आप ध्यान देना कि मैं एक चीज़ यहाँ पर note down करते हूं चीक है बस आपको ध्यान से देखना है fine अब आपने यहाँ पर देख पह रहे हो कि मैंने दो तीन colors यहाँ पर यूज़ किये है यह black color है clear यह भी black color है यह purple color है यह red color है यह blue color है okay क्या लिखा है यहाँ पर so cat लिखा है आप क्या बोलोगे cat लिखा है सबसे पहली चीज़ सबसे पहली चीज़ जब मैं यहाँ पर लिख भी रही थी तो क्या आपका ध्यान इस एक चीज़ पर था कि मैं color कौन सा use कर रही हूँ या मैं capital में लिख रही हूँ या मैं small में लिख रही हूँ You are like a cat लिखा है Simply अगर मैं यहाँ पर इन सब को rub कर दूँ इन सब को मैं यहाँ पर erase कर दूँ और मैं आप से बोलू यह क्या लिखा है So you will be like a cat लिखा हुआ है अब मैं यहाँ पर ऐसे लिख दूँ और मैं आप से बोलू क्या लिखा हुआ है So you will be like a cat लिखा हुआ है Clear? Doesn't matter मैंने capital letters में में लिखा मैंने small letters में लिखा मैंने कौन सा color use किया You are just seeing कि यहाँ पर cat लिखा हुआ है तो अब example क्या है Example यह बोलता है कि जब भी जैसे for example कोई word है जैसे cat word है तो आप उसमें letter कैसे लिखा है कौन से color से लिखा है इसकी बजाए आपका focus किस पर होगा कि जो one might attend only to the shape of the letters in the word This is the first and the shallowest level of processing तो यहाँ पर एक क्या चीज़ करेगी कौन से color से लिखा तो यह सबसे पहला level होता है processing का यह just उन्होंने एक example दिया है मतलब जो चीज़ वो कहना चारहे है कि सबसे पहली चीज़ आप उसके physical या आप उसके structural characteristics को देखते हो Second At an intermediate level one might consider and attend to the phonetic sounds that are attached to the letters and therefore the structural features are transformed into at least one meaningful word say a word cat that has three specific letters अब देखो Second या intermediate level पर वो यह बोलते हैं कि जब आप physical या structural features के साथ में sound attach कर देते हो तो उसको meaning मिल जाता है मतलब First level क्या है physical या structural features जिसे shallowest level of processing कहा गया है इसमें example किसका दिया cat का यह cat कैसे बना तीन letter से मिलके बना c-a-t cat अगर मैं यहां पर ऐसे लिख दू और मैं बोलू यह cat है तो क्या आप बोलोगे यह cat आप बोलोगे यह cat नहीं यह cat नहीं क्योंकि आपको पता है cat की spelling में three letters use होते है मतलब three alphabets use होते है उसमें first c होता है second a होता है और जो third है वो t होता है और यह three letters इसके अंदर है इसलिए आप बोल रहो यह cat है clear इसके अंदर नहीं है इसलिए आप बोल रहो यह cat नहीं है है ना यही एक चीज है so this is the shallowest level of processing जहां पर आप उसके physical या आप उसके structural characteristics पर ध्यान देते हो अब अभी तो यह cat लिखा है just लिखा हुआ है अब मैंने बोल दिया कि this is cat ठीक है मैंने बोल भी दिया कि यह cat मिलके एक word बनाते है and that is cat तो इससे एक sound भी attach हो गया तो इस word को एक meaning मिल गया यह यहाँ पर कहा जा रहा है तो जैसे basically for example इसमें बस इतना बताया गया है second level के साथ में कि जो आपका first level है उसमें आप किसी भी information के क्या physical या क्या characteristics है उसके उपर ध्यान देते हो जब उसके साथ में sound भी attach हो जाता है तो उसको एक meaning मिल जाता है for example मान लो कोई song compose किया जा रहा है तो जब उसका composition होगा तो उसमें lyrics होंगे उसमें क्या होंगे lyrics होंगे बट अब हमने उस song में lyrics के साथ में जब उसमें music को भी add कर दिया तो ये जो song था उसको एक meaning provide हो गया clear है for example आपका कोई favorite song है उसमें से music हटा दो सिर्फ आप lyrics ही सुनो तो क्या आपको अच्छा लगेगा आप बुलोगे बिल्कुल अच्छा नहीं है lyrics हटा तो आप सिर्फ music को सुनो तो भी आपको बहुत जाद अच्छा नहीं लगेगा तो जब आप उसमें किसी चीज में sound attach कर देते हो तो उसको एक meaning मिल जाता है ऐसा intermediate level of processing में कहा गया है clear देखो सबसे पहले जैसे मैंने आपको यहाँ पर भी example दिया था किसका umbrella का example मैंने आपको दिया था तो मैंने का कि कल को आप मान लो umbrella देखते हो तो आप सबसे पहले उसके physical और structural features को देखोगे कि umbrella ऐसा दिखता है मैं आपने बताया था umbrella ऐसा दिखता है उसमें seven colors होते है तो वो ऐसा ही दिखना चाहिए है अगर वो कुछ अलग सा दिख रहा है मान लो कोई आपको ऐसी रे दिख रही है सिर्फ और सिर्फ red color की सिर्फ red color की है तो क्या वो umbrella होगा आप बोलोगे नहीं यह तो umbrella नहीं मैं आमने बताया गी था आप उसको एक मीनिंग मिल जाता है बिल्कुल समझो कि कोई भी physical ये structural feature है उसके साथ में आप sound को जोड़ देते हो तो उसको एक meaning मिल जाता है ये levels of processing information में कहा गया है कि आपने किसी information को जो भी information आपके brain में process हो रही है अगर उसको sound भी मिल जाए उसको किसी तरह का phonetic sound मिल जाता है तो उसका meaning जो है बन जाता है अब मैंने जो सबसे पहले काता है कि अराम राम से सुनो सारी चीज़ क्लियर होगी तो यहाँ भी जस्ट ध्यान से सुनो और example मैंने आपको rainbow का दिया ठीक है umbrella नहीं रेंबो के example दिया था अब इसके बाद में जो आपके levels of processing view है उसमें थर्ड प्रोसेस भी बताया गया है यह वालड आपने इसको read करते हैं So analyzing information at these two levels produce memory that is fragile and is likely to decay rather quickly तो जब भी आप इस तरह से कोई information को लेते हो या इस तरह की information को analyze करते हो तो वो बहुत ही fragile होती है और वो बहुत जल्दी मतलब जो है क्या हो जाती है decay हो जाती है मतलब यह है कि मान लो कोई information आपके पास में थी आपने उसको देखा उसके physical characteristics को देखा उसमें sound को add किया तब भी information जो है वो उतने लंबे समय तक नहीं रहती बहुत जल्दी जो है वो information को हम भूलने लग जाते है मतलब वो हमारी memory में ज़्यादा time तक नहीं रह रही है यह दो level यह दो level पे बताया गया है तो इसी के लिए एक third level भी दिया है किसने third level पताया है वापिस से आपके जीए यह जो levels of processing view है आपके क्राइक एंड लॉकहर्ट का उन्होंने इसमें एक third level भी दिया है जहां पर हम deepest level of information को process करते हैं यह जहां पर हम information को बिलकुल deeply understand करते हैं Now in order to ensure that the information is retained for a longer period It is important that it gets analyzed and understood in terms of its meaning अब देखो आप यहां पर मैंना आपको सबसे पहली चीज़ क्या कही दी कि कोई भी new information आप तक पहुँच रही है अगर आप उसको अच्छे से understand करते हो perceive करते हो, analyze करते हो तो वो information लंबे समय तक आपके memory में रहेगी same चीज़ यहां पर कही जारी है कि अगर आप चाहते हो कि information लंबे समय तक आपके memory में रहे और meaning के साथ में रहे वो सारी चीज़ आपको समझ में आए उसके साथ में information आपकी memory में रहे तो उसके लिए आप को क्या करना होगा analyze बहुत अच्छे से करना होगा और समझना बहुत अच्छे से होगा जैसे for example you may think of a cat as an animal that has fur, has four legs, a tail and is a mammal you can also invoke an image of a cat and connect that image with your experiences अब मैंने यहां पर सिर्फ और सुर्फ अगर c-a-t लिखा तो आप समझ पाओगी कि यहां c-a-t लिखा है मैं बोलू यह cat लिखा है तो आप बोलोगे अच्छा ठीक है यह cat लिखा है पर यहां पर मैं आपको एक image दिखा दूँ कि cat ऐसी होती है तो next time जब आप cat देखोगे तो आपको समझ मैंगा कि अच्छा cat ऐसी दिखती है जिसकी दो eyes होती है दो ears होते हैं इस तरह से ears होते हैं सिर्फ और सिर्फ सुनने से हमको समझ में नहीं आता अगर हम उस चीज़ को meaning provide कर देते हैं तो हमको उसकी understanding ज़ादा समय तक होती है एक और example मैं आपको देते हैं जैसे मान लो अभी मैं आपको ये topic पढ़ा रही हूँ आप इस topic को सुन रहे हो समझ रहे हो मान लो अगर आप अकेले सिर्फ घर पे बैठ के सिर्फ आप अकेले इस topic को read कर रहे होते ना आपको आपकी teacher ने समझाया ना आपको आपकी किसी friend ने समझाया आप उसको understand आप उसको analyze करने की कोशिश कर रहे हो तो आप पढ़ोगे थोड़ी देर तक आपको याद रहेगा थोड़ी देर तक आपको याद रहेगा आपकी memory में रहेगा क्योंकि अभी ताज़ ताज़ा आपने पढ़ा है लेकिन अब इसी एक चीज को मैंने आपको explain कर दिया आपको यहां सारी चीज़ें दिखा दी मैंने आपको एक्स्प्रेंट कर दिए देखो ऐसा होता है इसमें यह चीज़ कही गई है इसका यह मीनिंग होता है मैंने आपको नोट्स वगिरा सारा कुछ लिगवा दिया तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगा जब आपको अच्छे से समझ आता है तो वो आपकी मेमोरी में भी जादा समय तक रहता है और मान लो मैं आपको बहुत बार बोलती है ना नोट्स बनाओ अब आपने समझ के उसको एक मीनिंग प्रोइट कर दिया आपने उसको केंड कर्ती है क्लियर तो यहां पर यहीं कहा जा रहा है जो कैट क müsste कि अधार लिए जारा था कि कैट के लेटर्स लिखनें से आपको समझ में देरिंगा लेकिन आपको दिखा दिया मैंने आपको बता पाओगे आप जादा analyze कर पाओगे information जादा समय तक retain करेगी तो जो third view है levels of processing का वो यही बोल रहा है clear वो यही चीज बोल रहा है कि पहला physical structural features दूसरा sound और तीसरा meaning clear मतब sound से भी उसको meaning provide होता है बट उसी के साथ साथ में अगर आप उसको अच्छे से analyze करोगे अब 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 अच्छे से understand करोगे meaning के साथ में तो वो आपको जादा समय तक retain रहेगी तो यहाँ पर आपका third क्या हो गया ठीक है यहाँ पर आपका third क्या है retain करके रखना और रिटेन कब रहेगी जब आप उसको analyze करोगे understand करोगे उसको meaning provide करोगे analyze understand meaning clear तो इस तरीके से levels of processing उन्होंने बताए कि सबसे पहले जब आप किसी भी चीज़ को किसी नई information आप तक पहुँचती है तो पहले आप उसके physical structural features को देखते हो फिर आप उसको सुनते हो फिर आप उसे समझने की कोशिश करते हो clear आया सांच में आप कभी किसी नई person से मिलते हो तो सबसे पहले क्या करते हो obviously उसको देखते हो ठीके कि वो कैसा देखता है उसके किस तरह के features है फिर वो आप से बात करते हो आप उसको सुनते हो क्लियर रिटेन करने का मतलब क्या है जादा समय तक information आपकी memory में रहे तू समप नाउ तू समप analyzing information in terms of its structural and phonetic features amounts to shallower processing जब भी आप किसी information को उसके structure उसके sound के थू समझने की कोशिश करते हो तो वो information shallow processing level होती है और ये कम समय तक आपके mind में आपकी memory में रहती है while जब आप information को encode कर लेते हो जब आप उसका meaning समझ लेते हो तब deepest level of processing होती है और इस deepest level of processing में जो information है वो आपकी memory में लंबे समय तक रहती है और लंबे समय तक आप उस information को retain करके रख सकते हो understanding memory as an outcome of the manner in which information is encoded initially has an important implication for learning memory में जो भी आप information आ रही है आप उसको समझो as an outcome of the manner in which information is encoded मतलब जो भी information आप तक आई है आप उसको समझो आप उसको एक meaning provide करो तो उससे learning में बहुत ज्यादा help होती है मैंने आपको इस chapter की starting में बताया था कि ये learning भी आपको इस chapter में मिलेगा आपको perception भी इस chapter के अंदर मिलेगा आपको senses भी इस chapter के अंदर मिलेगे आपको attention भी इस chapter के अंदर मिलेगा तो आपने जो chapter number 5 और 6 पड़ा है ना वो सारा यहां इस chapter में आपको काम आएगा clear तो learning आपने पड़ा है learning क्या होती है है ना ये पड़ा हुआ है ना chapter number 6 के अंदर change in behavior permanent change in behavior और किसी नई चीज़ को learn करना डेर सारे experiments यह सारा सब कुछ तो इसमें यह कहा जा रहा है कि जब भी understanding memory as an outcome of the manner in which information is encoded जिस तरीके से information आई है उस information का meaning समझना और उसके meaning को समझते हुए उस information को अपनी memory में ज़ादा समय तक रखना इससे learning बहुत अच्छी होती है इससे learning जो है वो बहुत अच्छी होती है and this view of memory will help you realize that while you are learning a new lesson you must focus on elaborating the meaning of its content in as much detail as possible and must not depend on rote memorization perception इसका मतलब यह है यही चीज जो अभी मैंने आपको एक example दिया था ना कि मान लो आप किसी topic को पढ़ रहे हो ठीक है आप किसी concept को पढ़ रहे हो for example आप पढ़ रहे हो perception क्या होता है for example just for example चीक है आप पढ़ने बैटे हो perception क्या होता है अभी तक आपने मुझसे perception कभी नहीं पढ़ा मतलब मान लो chapter 5 में तो मैंने पढ़ाया था पर आपने कभी नहीं पढ़ा मुझसे आपने कभी नहीं जाना कि perception क्या होता है तो अब आप जो है perception को पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो पढ़ र आपने का रेट लो रेट लोगे एग्जाम में लिख लोगे लेकिन आगे तक कभी याद नहीं रहेगा लेकिन मांद लो आपने पर्सेप्शन के मीनिंग को समझ लिया आपने पूरा उसमें जो भी सारी चीजें ती हमने सको समझ लिया अपनी clear तो यहां पर यहीएख चीज जा रहे है कि जब भी आपके पास में कोई भी information है आप उसके meaning को समझ लेते हो information क्या है क्यों है ये समझ लेते हो तो वह information आपकी memory में रहेगी जितनी ज़्यादा समय तक आपकी memory में information रहेगी उतना ज़्यादा आपको किसी नई चीज़ को learn करने में भी help होगी क्योंकि आपकी memory कैसी अच्छी memory है है ना आप information को retain कर पा रहे हो ज़्यादा समय तक आपकी memory में information रहे पा रहे है मतलब आपकी memory बहुत strong है clear आपकी memory strong कैसे बनी जब आपने information के meaning को समझा तो इससे आपकी learning बहुत अच्छी हो रही है इससे आपकी learning जो है वो बहुत अच्छी हो रही है I attempt this and you will soon realize that understanding the meaning of information and reflecting on how it relates to other facts, concepts and your life experiences is a sure way to long term retention यहाँ पर यही एक चीज गही है कि जैसे मान लो कोई भी information है कोई भी चीज है आपके आसपास में है, कुछ भी है अगर आप उसको सिर्फ देखते हो, सुन लेते हो तो आपको वो थोड़ी देर के लिए तो याद रहेगी थोड़ी देर के लिए आपकी memory में रहेगी लेकिन अगर आप उसके meaning को समझ लेते हो आप उसके सार को समझ लेते हो, आप उसके content को समझ लेते हो तो आप उसे कभी नहीं भूल सकते है ना तो ये सेम चीज जैसे आप पढ़ाई भी करते हो तो बहुत बार ऐसा कहा जाता है कि concept के meaning को समझो अगर concept आपको clear है तो आपको आगे की सारी चीज़े clear हो जाएंगी मानलो आप psychology पढ़ रहे हो आपको पता ही नहीं psychology क्या है तो आप यहां कुछ भी पढ़ लो आपको कभी कुछ समझ में नहीं आएगा है ना तो सेम चीज यहां पर भी कहीं जारी कि अगर आप चाहते हो कि आपकी memory शारप रहे आप जादा देर तक किसी चीज को ध्यान में रख सको जादा देर तक आपकी memory में रहे तो आपको उसके meaning को समझना है जब आप उसके meaning को समझ लेते हो तो आप उसको दूसरी चीजों से relate कर सकते हो आप उसके concept को समझ सकते हो आप उन चीजों को अपनी life में भी implement कर सकते हो इसके धेर सारे examples आपको आगे मिलेंगे chapter के अंदर clear, so that is the levels of processing अब देखो, अब इस levels of processing को समझो तो जो भी information है senses से आपके brain में आई वो information यहाँ पर क्या हो रही है process हो रही है तो वो information को generally, किस तरीके से वो information हमारी memory में आती है सबसे पहले हम उसके physical या structural features को समझते है सबसे पहले हम क्या करते है कि पहली चीज तो उसके physical और structural features को समझना कि basically information जो है, वो क्या है यहाँ पर आप क्या समझ रहे हो, क्या है second आप उसको phonetic features से relate कर देते हो that is sound किस से relate कर देते हो phonetic features किस से relate करते हो phonetic features से sound के साथ में आप उसको relate कर देते हो तीसरा, वो information अब आपके human memory में ज़्यादा समय तक कब रहेगी जब आप उसको अच्छे से analyze करोगे जब आप उसको अच्छे से understand करोगे जब आप ये दो काम कर लेते हो आप उसके मीनिंग को समझ लेते हो और जब आप information के मीनिंग को समझ लेते हो तो वो आपके लंबे समय तक memory में रहती है clear है आया concept समझ में क्या इक चीज़ कही जारी है कि किस तरह से processing होती है किस तरह से information memory में आती है कैसे आप चीज़ों को जादा लंबे समय तक याद रख पाते हो इसलिए रख पाते हो क्योंकि कहीं न कहीं आपने उसको बहुत जादा जो है यह information क्या थी sound क्या था यह याद रख सकते हो आप कभी भी उससे लंबे समय तक retain नहीं कर सकते हो अब यह मैं नहीं बोल रही हूँ यह कौन बोल रहा है यह levels of processing approach या view बोल रहा है हमने एक stage model पढ़ा था आपको याद होगा हमने एक क्या पढ़ा था एक stage model पढ़ा था stage model basically क्या था जहां पर आपने sensory memory को पढ़ा आपने short term memory को पढ़ा आपने long term memory को पढ़ा आपने देखा इन तीनों में information कैसे आती है कैसे पास होती है कैसे retain करती है levels of processing में यह कहा जा रहा है कि जो भी information है उसे ज्यादा समय तक कैसे याद रख सकते हो अपनी memory में तो उसका एक तरीका है कि उसके meaning को समझ लो या उस information को 2-4 चीज़ों से connect कर लो है ना तो आप उसे ज्यादा समय तक याद रख पाओगे लेकिन अगर आप किसी information को ज्यादा समय मतलब आप उसके meaning को नहीं समझते तो आप उसे ज्यादा समय तक ध्यान नहीं रख पाओगे इसका सबसे अच्छे example है आपकी studies में अगर आप किसी concept को सिर्फ रटने की कोशिश करते हो तो वो आपको कभी समझ नहीं आएगा वो आपको समझ नहीं आएगा तो वो आप ध्यान भी नहीं रख पाओगे आप कभी देखना ऐसे लोगों को जो generally exams में रट के चले जाते हैं ठीक है रोट क्या बोलते हैं रोट monetization बोलते हैं न memorization ठीक है सिर्फ रट लेते हैं तो वो थोड़ी देर के लिए तो उनको ध्यान रहता है exam के बाद आप अगर उनसे पूछोगे कि यह concept क्या था या इसका क्या meaning था तो वो आपको कभी उसका meaning नहीं बता पाएंगे क्योंकि वो उस चीज को भूल चुके हैं clear लेकिन जो लोग ध्यान रखते हैं जो लोग meaning को समझते हैं उनकी memory बहुत sharp होती है तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी memory sharp होई तो अब से कोई भी information आप तक पहुँचेगी तो आप उसको क्या करोगे आप उसे किसी ना किसी चीज से relate करके समझो आप उससे कोई meaning provide करो आप हमेशा उसको अपनी real life में use करो तो वो information ज्यादा समय तक आपकी memory में रहेगी otherwise वो क्या हो जाएगी decay हो जाएगी यह कौन बोल रहा है यह levels of processing view बोल रहा है जो कि crack and lock heart ने दिया है clear this is all about your levels of processing clear है यहां तक कोई doubt नहीं है बस इतनी ही चीज इसके अंदर explain की गई है और आपको इसे ही अच्छे से पढ़ना है और समझना है बहुत छोटा सा concept है आप बार बार रीट करोगे तो आपको clear होगा और दूसरी चीज यहां पर उसको आपको connect करना है ठीक है यह ती physical, structural features, phonetic features या retaining यह अलग अलग नहीं है यह तीनों चीज़े बिल्कुल साथ में है तीनों ही एक दूसरे से related है एक के बाद में दूसरा होता है दूसरे के बाद में तीसरा होता है लेवल की हम बात करें एक लेवल complete होगा तब आप दूसरे लेवल पर पहुंचोगे फिर इतने में तो कोई डाउट नहीं है जो भी अभी तक हमने पढ़ा डिसकस किया था कि working memory जो है वो क्या होता है तो working memory के अंदर आपने short term memory को पढ़ा कि जो workbench होती है short term memory के अंदर जो है components होते है multi component view हमने पढ़ा था और उसी में हमने पढ़ा था कि एक workbench होती है जिसके through हमारी memory work करती है and that is called working memory in short आपने ये पढ़ा था कि जो short term memory है वो सिर्फ और सिर्फ unitary नहीं है बलकि उसके बहुत सारे components होते है clear same way में जो आपकी long term memory होती है that is LTM clear so LTM भी unitary नहीं है बलकि उसके भी बहुत सारे components होते है क्योंकि इसके अंदर एक बहुत ही wide variety of information होती है clear समझ में आया क्या एक चीज़ कहीं या नहीं आया समझ में मुझे बताओ comment section में जो चीज मैंने कही वो understood है या नहीं है देखो अचा एक और बार सुनो ठीक है हमने क्या पढ़ा हमने working memory के बारे में पढ़ा था last lecture we have discussed working memory levels of processing ये सब कुछ हमने पढ़ा stage model recall करो stage model के अंदर आपने three memory types को पढ़ा आपने sensory memory पढ़ी आपने short term memory पढ़ी आपने long term memory पढ़ी तीनों किस तरह से work करते हैं एक दूसरे से कैसे related हैं ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा clear then we came to short term memory यानि working memory के अंदर हमने discuss किया कि जो आपकी short term memory है वो सरिफ unitary नहीं है कि उसमें एक तरह की information आईगी और बस वो थोड़े समय के लिए रहेगी और अगर आप उसको rehearse करते हो तो वो long term memory में चली जाएगी बल्कि जो आपके short term memory होती है उसमें components होते हैं clear उन components को हमने discuss किया था है ना हमने sound loop के बारे में पढ़ा था आपके then phonological loop है ना फिर हमने central executive को भी पढ़ा था और कैसे information process होती है ये सारा multi component view हम working memory के अंदर पढ़ चुके हैं discuss कर चुके हैं same way में ये कहा जा रहा है कि जो long term memory होती है जिसके अंदर wide variety of information है जिसे आप लंबे समय तक retain करके रख सकते हो clear so ये भी unitary नहीं है इसके भी बहुत सारे components होते हैं जिसे हम discuss करें types of LTM के अंदर clear so in in view of this contemporary formulations and visage long term memory as consisting of various types अब यहां पर थोड़ा सा समझेंगे ठीक है देखो एक बर वापिस से recall करते है इस stage model मैंने कहा कि हमने पढ़ा हुआ था stage model में हमने तीन चीजों को discuss किया sensory memory short term memory long term memory कोई भी information सबसे पहले आपके sensory memory में आएगी यह stage model बोल रहा है उसके बाद अगर आप उसके उपर attention focus करते हो तो वह आपकी short term memory में जाएगी अगर आप उसको बार-बार rehearse करते हो यहाँ आपको attention pay करना है अगर आप उसको बार-बार rehearse करते हो तो वो आपकी long term memory में जाएगी यह stage model कहता है STM में जो information है वो ज्यादा तर sound के form में आने वाली है ज्यादा तर sound के form में आने वाली है clear LTM में जो information है वो जादा तर meaning के form में आईगी In short कोई भी information है या कोई भी song है आपने सुना अगर आप उसको थोड़ी देर गुन गुनाते हो तो वो थोड़ी देर तक आपको ध्यान रहेगा लेकिन अगर आप उसको हर बार आपका बिल्कुल favorite song वो बन जाता है तो वो कहीं न कहीं आपकी long term memory में आजाएगा आपको वो हमेशा याद रहेगा उसकी lyrics क्या थी ये सारे चीज़े याद रहेंगी Second thing Long term memory में जो information होती है वो बहुत लंबे समय तक रहती है मतलब unlimited duration तक long term memory में information रह सकती है तो इतनी बड़ी information को store करके रखने के लिए retain करके रखने के लिए एक चीज़ दो सबसे जादे important है वो है meaning जब आप किसी भी information का meaning समझ लेते हो तो वो लंबे समय तक आपको ध्यान रहती है ये हमने levels of processing के अंदर भी पढ़ा आपको याद होगा जब हमने levels of processing view discuss किया था last lecture में हमने ये चीज़ पढ़ी है ना तो हमने इसमें क्या दिखा कि कोई भी information जादा समय तक कैसे retain रह सकती है कोई भी information को आप बहुत लंबे समय तक memorize करके कैसे रख सकते हो तो उसके तीन components है एक है analyze करना दूसरा understood या understanding clear and third is meaning third is meaning जवाब किसी चीज़ को बहुत अच्छे से analyze करते हो बहुत अच्छे से समझते हो और फिर finally उसके meaning को भी समझ लेते हो तो आप बहुत लंबे समय तक किसी भी information को retain करके store करके रख सकते हो clear अब long term memory के अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो information है that has been stored for unlimited duration clear बहुत लंबे समय तक आप information को retain करके रख रहे हो मतलब long term memory में wide variety of information है मतलब जो आपकी long term memory just suppose this is your long term memory तो इसमें बहुत सारी information है ना जिससे सालों सालों तक आप retain करके रखे हो और आगे भी रखोगे clear तो इसी long term memory की बात यहाँ पर हो रही है कि long term memory जो है वो unitary नहीं है बलकि इसके अंदर wide variety of information है इसलिए इसके types होते हैं mainly हम इसको two types में divide करते हैं mainly हम इसको two types में divide करते हैं बस इतनी ही चीज अभी तक मैंने आपको समझाईए मतलब इसमें ठीक है इस topic के अंदर इतनी एक चीज पर हम बात कर चुके है and I am hoping this कि आपको stage model बहुत अच्छे से clear है आपको working memory बहुत अच्छे से clear है आपको levels of processing बहुत अच्छे से clear है यह चीज़े clear होंगी तो आगे के concepts अच्छे से समझ पाऊगे ठीक है so what I said that in view of this contemporary formulation and visages की long term memory जो है उसमें various types होते हैं ठीक है sorry two types नहीं होते हैं various types होते हैं बट उसको बाद में हम कैसे divide करेंगे वो आप देखना like for instance one major classification within the LTM is that of declarative and procedural memories कभी-कभी इसे non-declarative भी कहा जाता है तो mainly हम उसको दो compartments में या दो types में अभी जो divide कर रहे हैं तो वो क्या है declarative और procedural क्या है declarative यह first आजाएगा आपका declarative that means किसी चीज़ को declare करना and the second one is procedural procedural को non-declarative भी कहा जाता है clear note करो इसको note करो इसका अच्छे से chart बनाओ ठीके कैसे बनाओगे देखो यहां पर इतना note किया यह मतरब यह तो already noted ही होगा बट यह एक चीज़ clear हुई है ना अब देखो LTM पर आते हैं So, here is your long term memory long term memory now we are dividing it okay, we are dividing it into its two types and what are those so number one number one is declarative LTM declarative LTM and the second one is non-declarative or procedural procedural है और उसी के साथ में bracket में लिख लो non-declarative clear अब यह क्या है declarative और non-declarative इसको हम यहाँ पर समझते हैं ठीक है इस तरीके साब को chart बनानी है now second so all the information pertaining to देखो ध्यान से सुना ठीक है जितनी भी information है जिसमें आप किसी fact को याद रखते हो किसी के नाम को याद रखते हो कोई date को आप याद रखते हो आप किसी तरह के कोई event को याद रखते हो आप रिक्षा में जो है मतलब three wheels होते हैं इस एक चीज को याद रखते हो India independent हुआ 15th August 1947 को इस एक चीज को याद रखते हो यह सारा कुछ जो है किसका part है declarative memory का clear facts को याद रखना dates को याद रखना कब कहां कौन सी चीज हुई थी इसको याद रखना आपके friend का नाम क्या है frog जो है वो एक amphibian होता है और इसी के साथ में your friend share the same name and are all part of the declarative memory जैसे आपको पता है कि आपके friend का नाम क्या है और उसके नाम को आप हमेशा याद रखते है ऐसा नहीं कि आप जितने time अपने friend के साथ रहते हो उतने ही time तक आपको उसका नाम याद रहता है नहीं हमेशा याद रहता है लाइक अगर आपका कोई बहुत छोटे बहुत मतलब जवाब बिलकुल चार-पांच साल के होगे तब कभी अगर आपका कोई friend होगा तो आपको उसका नाम याद होगा है ना आपका birthday कब आता है आपकी family में जितने भी सब रहते हैं जितने भी persons है उनका birthday कब आता है dates ओके इंडिया कब independent हुआ या इंडिया में जो है for example economic liberalization की policy adopt की जाती है तो वो कव adopt की गी 1991 में की गी तो ये कुछ चीजें है जो आपको याद रहती है clear ये ऐसी कुछ चीजें होती है जो आपको याद रहती है अगर मैं आपसे कहूँ कि जो cow है वो हमेशा पानी के अंदर रहती है तो आप बोलो कि नहीं नहीं आप गलत बोल रहे हो क्योंकि जो cow है वो land पर रहती है क्यों? क्योंकि ये एक चीज़ आपने सीखी हुई है frog amphibian है land पर भी रहता है पानी में भी रहता है तो ये एक चीज़ आपने बचपन से सीखी हुई है तो facts, names, dates इन सारी चीज़ों को याद रखना ये आपकी declarative memory का part होता है क्लियर किसका part होता है? जो आपकी declarative memory है उसका part होता है क्या dates, names, etc. procedural memory on the other hand refers to memories relating to procedures for accomplishing various tasks किसी भी task को perform करने के लिए जो procedure होता है clear, उस procedure का मतलब उस procedure को याद रखना that is the procedural memory जैसे for example अगर आपको कहा जाता है कि आप bike चलाओ ठीक है, या स्कूटी चलाओ तो आपको उसका procedure पता होना चाहिए कि मैं स्कूटी या bike कैसे start करूँगा तो पहले मुझे accelerator को जो है मतलब press करना है मुझे key उसको चलाओ ना या ऐसा तो कुछ नहीं होता कि पहले गयर लगाते हो, फिर accelerator on करते हो फिर उसके बाद में key on करते हो ऐसा कुछ नहीं होता एक procedure है उसका है कि पहले key start करेंगे तो उसके बाद में accelerator देंगे फिर उसको जो है चाय बनानी है तो चाय कैसे बनाओगे पहले एक बरतन लोगे उसमें थोड़ा सा दूट डालोगे मिल्क डालोगे फिर उसके बाद में क्या डालोगे चाय पती डालोगे शक्कर डालोगे ऐसे जो भी जिस तरहीके से ऐसा तो कुछ नहीं होता कि पहले एक कप लेते हो उसकप के अंदर जो है मिल्क पूर कर देते हो फिर उसमें जो है चाय पती डाल देते हो शक्कर डाल देते हो फिर उसको जो है मतलब थोड़ा जो है क्या बोलते है उसको इस्टोव पर रख देते हो ऐसा कुछ नहीं होता ना, एक पूरा procedure है, उस procedure को आप follow करते हो, that comes under the part of your procedural memory, clear आया समझ में, तो अब देखो यहाँ पर क्या लिखोगे, declarative के अंदर क्या लिखोगे, so the facts, names, dates, etc, all these are part of your declarative memory, procedural memory के अंदर क्या आएगा, so the procedure to accomplish such task, किसी भी task को accomplish करने के लिए, एक जो पूरा procedure लगता है, वो procedure आपकी procedural memory के अंदर रहता है, तो मैंने आपको क्या बताया, कि जैसे मान लो, अगर ये LTM है, तो मैं इसको two parts में divide करी हूँ, एक यहाँ पर जितने भी सारे facts बगरा हैं, वो सारा कुछ मैं याद करके रखूँगी, एक वो part होगा, जहाँ पर मैं हर एक काम को करने के लिए, एक जो procedure है, उसको ध्यान रखूँगी, अगर आप swimming करने जाते हो, तो swimming कैसे की जाएगी, उसका एक पूरा procedure होता होगा, कि ऐसे ऐसे करना है, इन इन steps को follow करना है, clear, आपको याद होगा na, skill learning हमने पढ़ा हुआ था, किसी skill को attain करने के लिए, हम step by step आगे बढ़ते हैं, तो वो steps क्या है, एक तरीके का procedure होते है, that comes under the part of your procedural memory, इसको skill learning से connect करके समझने की कोशिश करो, clear, समझ मैं है यहाँ तक, इतने में तो कोई डाउट नहीं कि declarative क्या है, या procedural क्या है, बिल्कुल simplest, clear, Now, facts written in the declarative memory are amenable to verbal descriptions, while contents of procedural memory cannot be described easily, जैसे अगर मैं आप से पूछू कि इंडिया इंडिपेंडेंट कब हुआ, तो आप मुझे बहुत बहुत इसीली बताओगे, 15th August 1947, मैं आप से पूछू, आपका बर्थ कब हुआ, तो आप मुझे अपने बर्थ डेट बता दोगे, मैं आप से पूछू, आपका नाम क्या है, या आपकी फैमिली में, मैं बहुत सारे लोगों के आप से नेम्स पूछू, तो आप मुझे सब के नेम्स बता दोगे, clear, मैं आज से 5 years बाद आप कौन सी class में होगे तो आप वो मुझे calculate करके date बता दोगे कि आज से 5 साल बाद हम इस class में होंगे या हम college कर रहे होंगे या जो भी एकसेटर एकसेटर तो इस तरीके से ये कहा जा रहा है कि जो भी facts होते हैं वो declarative memory में आप easily verbal description के थू समझ सकते हो याद कर सकते हो clear लेकिन जो procedural memory का content है उसको बहुत ही easily describe नहीं किया जा सकता like for example when asked you can describe how the game of cricket is played but if someone asks you how do you ride a bicycle you may find it difficult to narrate यहाँ पर ये एक चीज़ कहें गही है कि जैसे मान लो आप से कहा जाए कि बताओ cricket कैसे खेला जाता है तो आप बताओगे कि उसमें जो है टीम्स होती है सभी टीम्स के जो है members मतलब जितने भी सारे players होते हैं फिर एक choose करता है batting करने के लिए एक जो है बालिंग करता है फिर ball को जो है से फिका जाता है फिर वो बाटिंग करता है आप बता दोगे procedure आप से कोई पूचे कि आप गाड़ी कैसे चलाते हो तो वो थोड़ा सा difficult होगा क्यों कैसे बताओगे कि मैं कितनी दूर जाता हूं तो मुझे लगता है exact उसको exact description बोला मैंने ठीक है मतलब यह नहीं कि आप नहीं बता पाओगे गाड़ी कैसे चलाई जाती है बट आप उसको exactly describe नहीं कर पाते हो बहुत बार procedures ऐसे होते हैं जिसका content क्योंकि ऐसा है ना कि आप उसको easily describe नहीं कर सकते हो आप facts को easily retain कर सकते हो लेकिन आप procedure को describe करना उतना ज्यादा easy नहीं होता clear so here comes tool wing tool wing had proposed yet another classification and has suggested that the declarative memory can either be episodic और semantic आप देखो यहाँ पर और थोड़ा सा इसका description है हम यहाँ से ही continue करेंगे clear यह इतना एक आपको basic या दठना है ठीक है declarative and procedural procedural क्या है declarative क्या है यहाँ पर एक और point note कर लो की facts next पर लिखो ठीक है मैं इसी के आगे आपको notes मतलब notes बन वारी हो आप उसको note down कर लेना I hope so यह आपने बना लिया है clear coming next so यह आपका declarative memory है और यह आपका यहाँ पर procedural memory है okay this is procedural memory this is declarative memory declarative memory में हमने क्या एक चीज़ पढ़ी कि facts can be retained easily facts को आप easily याद कर सकते हो but procedural memory के अंदर हमने क्या एक चीज़ पढ़ी कि जो procedure है procedure's description is quite difficult is quite difficult मतलब किसी procedure को describe करना थोड़ा सा difficult होता है इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो describing a procedure is quite difficult या procedure description is quite difficult clear यह एक चीज़ हमने डिसक्रस करीए अब इसमें आते हैं आपके next tool wing कौन आते हैं tool wing देखो tool wing इस classification को और आगे बढ़ाते हैं और वो यह बोलते हैं कि जो आपका declarative memory है हम उसको two parts में divide कर सकते हैं ठीके हम उसको two parts में divide कर सकते हैं कैसे so number one is semantic and number two is encoding semantic और encoding यह आपने पहले टर्म से सुने हुए हैं semantically, acoustically यह सारा सब कुछ हमने पढ़ा है sorry, episodic semantic और episodic not encoding episodic clear? now semantic आपने पढ़ा है episodic आपके लिए new term है तो टुल्विंग बोलते हैं कि इस तरह से दो parts में यह जो हमारी declarative memory है जिसमें हम facts, dates, names, इन सारी चीजों को retain करके रखते हैं उससे एक चीज़ को हम और थोड़ा सा describe करेंगे तो उन्होंने उसको two parts में, two segments में divide कर दिया one is your semantic and second is your episodic अब देखो, इसमें वो क्या बताते हैं? कि episodic memory contains biographic details of our lives episodic का मतलब biographic details of our lives अब what do you understand by the biographic details of our lives? बताओ, क्या समझ में आ रहा है? यहां पर लिखा है biographic details of our lives अभी तक इतना psychology पढ़े हो ना, सारा सब कुछ पढ़ लिया इतने सारी disciplines भी पढ़ लिया बहुत कुछ पढ़ा आपने तो क्या समझ में आता है? इतना पढ़ने के बाद में biographic details of our lives का मतलब क्या है? बताओ मुझे comment section में बताओ मुझे ठीक है? कि यह biographic details of our lives का मतलब यहां पर क्या है? episodic नाम को बार-बार पढ़ो और इस एक sentence को बार-बार पढ़ो आपको खुझ से समझ में आएगा कि episodic किस एक चीज के लिए जो है मतलब बोल रहा है यहां पर तुलविंग ने अगर उसको describe किया है या उसके segments बनाए है तो episodic का मतलब यहां पर है क्या? clear? बताओ जल्दी से सोचो और फटा-फट मुझे जो है बताओ comment section के अंदर कि यहां पर biographic details का मतलब क्या है ठीक है? now so क्या एक चीज कहीं जा रहे है कि episodic memory के अंदर biographic details होती है हमारी life से related मतलब हमारी life में जितने भी सारे events हुए होते हैं उनसे कुछ related memories कैसे? memories relating to our personal life experiences constitute the episodic memory and it is for this reason that it contents are generally emotional in nature यह देखो तो यहां पर बहुत important points है यह episode का मतलब समझते हो na episodes ठीक है? episodic इसको एक terms अगर हम relate करें तो that is episodes episodes generally क्या होता है किसी एक बहुत बड़ी series को आप कुछ episodes में divide कर देते हो clear episode one episode two episode three ऐसा होता है na generally आपने देखा होगा आपके घर में मतलब आपकी ममी दादी वगरा अगर कोई ऐसे daily soaps वगरा देखते हैं तो उसमें episodes होते हैं उसको divide किया जाता है हर एक दिन एक new episode आता है okay so that is generally कि आपकी एक जो life है ठीक है आपकी एक जो पूरी life होती है उस life में बहुत सारे incidents होते हैं बहुत सारी ऐसी चीज़े होती हैं बट कुछ ऐसे episodes होते हैं जो बहुत ही ज्यादा कहीं न कहीं आपकी memory में fit हो जाते हैं clear जैसे for example मान लो कि आप जब five years old थे तब आपका celebrate जो बर्थरे celebrate किया गया था वह बहुत थी बहुत ही अच्छे से किया गया था मतलब आपके सारे friends आपके सारे relatives आपकी में बहुत सारी उस से related information को retain करके गाओगा Now that is a part of your life clear और इसी के साथ में आपकी personal life में आप बहुत सारी चीजों को experience करते हो Just suppose आप अपनी life में कभी किसी ऐसे person से मिले, किसी ऐसे friend से मिले जिससे मिलके आपको बहुत ही अच्छा feel होता था, जिसके जादा बहुत ही attachment, बहुत ही जादा जो है मतलब एक connection feel कर पाते थे, but just suppose कि अभी वो person आपकी life में नहीं है किसी reason से, maybe वो कहीं दूर चला गया है, या जो भी चीज हो गई है, clear तो आप उससे एक चीज को लेके बहुत ही emotionally attached हो जाते हो, now that is an episode of your life, clear वो एक जो incident है, जब आप किसी एक time पर किसी एक बहुत ही अच्छे person से मिले होगे, so that is also episode of your life, clear और हम क्या होते हैं, generally इस तरह की जो memories होती हैं, उनसे बहुत ही जादा emotionally connected होते हैं, clear और human beings are obviously emotional in nature, so generally यहाँ पर यह कहा जा रहा है, कि जो भी memories हमारी personal life experiences से related होती हैं, हम उसको episodic memory के अंदर रखते हैं, that is the biographic details of our lives हम से related, हम जहां रह रह रहे हैं, जिस भी area में हैं, जहां भी जिस space में हैं, और हमारे अपने जो भी साथ में सभी लोग हैं, हमारे अपने biological सारा features और इसके लावा और भी धेर सारी चीज़े, biography, okay तो इसमें सारी चीज़े आगें, कि जहां humans आप सभी मिल बाढ़के जाएं कि space पर रह रहे हो, तो उससे related आपकी life का कोई incident होगा, so that will come under your episodic memory, clear? और इसी एक reason की वज़े से, क्योंकि ये हमारी real life experiences, हमारे personal life experiences related है, episodic memory, तो इसी लिए ये जो है, ये generally emotional होती है, episodic memory जो होती है, वो emotional होती है, इसको note down करो, ठीक है, episodic मतलब, biographic details, biographic details of our lives, now episodic memory is generally emotional in nature, is emotional in nature, हमारी जितनी भी episodic memory होती है, वो कैसी होती है, emotional होती है, clear? यहां तक समझ मैं आया है, और इसको note down भी करना है है, ठीक है, ना, coming next, how did you feel when you stood first in your class or how angry was your friend and what did he or she did when you did not fulfill a promise, if such incidents did actually happen in your life, you perhaps will be able to answer these questions with reasonable accuracy, जैसे, जब आप पहली बार school गए थे, पहली बार class में बैठे थे, पहली बार जब आप अपनी मम्मी के साथ में नहीं थे, तब आपका experience कैसा था, clear? या, for example, आपने अपने friend से कोई promise किया था, जैसे आप किसी reason की वज़े से fulfill नहीं कर पाए, तो आपके friend जो है, वो आपसे गुसा हो गया, या उसने आपसे बात करना छोड़ दिया, जैसे मैं आपकी life का incident बता रही थी, कि कोई friend है जिसके साथ मैं आपको बहुत अच्छा ल इस तरह के questions को आप answer easily कर सकते हो, अगर ऐसे incidents आपकी life में हुए हैं तो, ये नहीं हुए हैं तो भी ऐसी कुछ आपके personal life experiences होंगे, सरे friends से ही related नहीं, आपकी पूरी life, जितना अभी तक आप जितने भी बड़े हो ठीक है, तो आपके अपनी personal life के experiences होंगे, ओके, और वो experiences जो ह होते हैं, वो हमारी episodic memory के अंदर होते हैं, क्यों क्योंकि ये हमारी life के episodes से related है ना, इसलिए हम इसको episodic memory कह रहे हैं, और ये memory में generally जितना भी content होता है, वो emotional content होता है, clear, second, although such experiences are hard to forget, yet it is equally true that many events take place continuously in our lives and that we do not remember all of them, अब एक और चीज़ है, कि जैसे for example आपकी कोई memory है, जब आप 5 या 10 years old रहे होगे, clear, आज मेभी आप 17, 18 जितने भी years old हो, okay, अब जब आप 30 या 35 years के हो जाओगे, तो जरूरी नहीं है कि वो memories same वैसी कि वैसी अभी तक आपके जो है, मतलब ध्यान रहे आपको, अभी तक उन memories को आप retain करके रखो, हो सकता है, आप time के साथ में धीरे-धीरे कुछ चीजों को भूल भी जाओ, but हमारी life में events होते रहते हैं, इस तरह के, क्योंकि life तो बहुत बड़ी है, मतलब मान लो कोई person है, 70-80 साल तक भी अगर वो जी रहा है, उसकी life जो है, 70-80 years तक भी है, तो obvious है कि बहुत सारी events हुए होगे, and number of events, और ये events मे कुछ ऐसे भी होंगे, मतलब हर एक event तो हम याद नहीं रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़े होती ही जो हमारी memory में fit हो जाती है, कि हाँ ये चीज हुई थी, और इस एक चीज़ से आप बहुत ही attract हो गया, या बहुत ही attach हो गया, कुछ भी ऐसी चीज जो आपने feel करी, जि Secondly, यहाँ पर जो experiences होते हैं, वैसे तो आप उन्हें नहीं भूलते हो, बट time के साथ में कभी-कभी भूल भी जाते हो, लेकिन जो events हैं, जो episodes हैं आपकी life के, वो तो lifetime चलने हैं, तो इसी लिए बहुत बार ऐसी चीज़े होती हैं, जिने हम remember नहीं भी रखते हैं, और जिन ची आपको पढ़ना है, एक emotional आपने पढ़ा, एक आपने पढ़ा कि it is hard to forget, और तीसरी चीज़, यह है कि life में तो बहुत सारी events होते हैं, अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, अभी भी आप जितने years old हो, तो आपकी life में आपने बहुत सारी चीज़ों के experience किया होगा, कोई चीज़ गलत है, आपके लिए वो गलत ना हो, for example, if someone does smoking, तो for example, मान लो, मेरे लिए smoking गलत है, बड़ शायद उसके लिए सही होगी, तो सही और गलत के criteria's हम लोग अपने according set करते हैं, तो वैसे ही हमारे life के अपने-पने experiences होते हैं, कुछ ऐसा experiences होते हैं, जो हमको अच्छ भूलना चाते हैं, बट क्योंकि हम, मैंने आपको बता है, आप जिस चीज़ पर जादा attention focus करोगे, जिस चीज़ के बार में बार बार सोचोगे, तो वो जनरली आपकी long term memory में चला जाता है, ओके, तो यहाँ पर हम unpleasant experiences के बार में बहुत कम सोचते हैं, बहुत कम उसको remember रखन चाते हैं, और pleasant experiences को हम in detail याद रखते हैं, तो यह आपका episodic memory का part है, clear, सबसे पहले चीज़, emotional है, in nature, दूसरा, easily आप उन सारी चीज़ों को भूल नहीं सकते हो, ठीके, तो second आप क्या लिखोगे, hard to forget, ठीके, यहाँ पर no down करते हैं, इसके features, so number one, emotional in, nature, number two, hard to forget, and number three हमने क्या एक चीज़ डिसकेस करी, कि जो आपके pleasant experiences हैं, आप उसे ध्यान रखना चाहते हो, तो pleasant, preferred, और remembered, pleasant experiences, remembered, most of the time, जो pleasant experiences होते हैं, हम उन्हें ध्यान रखना चाहते हैं, ना कि unpleasant को, clear, this was all about your episodic memory, किसने दिया, टुलविंग ने दिया, यह concept, clear है, यहाँ तक I hope so, इतने में कोई doubt नहीं होगा, और यह इतना कुछ समझ में होगा, अभी तक जितना बताया, फिर हम बात करेंगे, सीमेंटिक की, and I hope so, कि आप जहें, नोट्स वगेरा सारा सब कुछ बना रहे हो, नोट्स बनाओगे, तो अभी भी अच्छे से समझ में आएगा, और नेक्स टाइम जब भी रीट करोगे, तब भी clear होगा, ठीक है, Now, the semantic memory on the other hand, is the memory of general awareness and knowledge, semantic memory क्या है, general awareness और knowledge, तो जहां हमने episodic memory में बात करी, biographic details of our lives, वही जो semantic memory है, वो हमारी general awareness और हमारे knowledge से related है, As much man, जैसे देखो, यहाँ पर हमने episodic में क्या बात करी, कि हमारी जो life है, उसकी biographic details, हमारी life में जितने episode होते हैं, उन में से जितने आप memorize करते हो, मान लो उसकी detail episodic memory है, semantic क्या है, आप कितने जादा generally aware हो, आपका knowledge कितना जादा है, आपका GK, आपका general awareness, तो यह सारी चीज़ है, जनरल awareness और general knowledge, जनरल awareness और knowledge, यह किसी चीज़ का पार्ट है, यह आपके memory का पार्ट है, clear, किसका पार्ट है, memory का पार्ट है, अब यह बताओ कि आप मैं से कितने identify कर पाए, कि memory की spelling यहाँ पर गलत लिखी है, जल्दी बताओ, फटाक से कितने लोगों को लिखते से ही समझ में आगया थे, कि अरे माम तो गलत spelling लिखने है, माम को तो आती नहीं spelling है न, ऐसा आया था, मांड में कि नहीं आया थे, जल्दी बताओ, कि यह spelling गलत है, यह कितनो, आपको खोद पता है, कि आपको दिखा था, यह आपको नहीं दिखाता, अगर आपको दिख गया था, कि यह memory की spelling में आपने गलत लिखी है, अगर आपका concentration होगा, तो आपको बिल्कुल दिख गया होगा, that means you are generally aware, अगर आपको नहीं दिखाता, so you are not generally aware, आपकी semantic memory अच्छी नहीं है, आया समझ में, is that is clear, that is your general awareness, कि आप कितना generally aware हो, आपका knowledge कितना जादा है, if I say 2 plus 8 is equals to 12, so am I right or am I wrong, जल्दी से बताओ, 2 plus 8 is equals to 12, so you will be like no, 2 plus 8 is equals to 10, so यह चीज आपको पता है, क्यों पता है, because आपकी semantic memory जो है, that is good enough, clear, so all concepts, ideas, rules of logic are stored in semantic memory, तो जितने भी आपके concept होते हैं, कोई भी rules होते हैं, कोई भी ideas होते हैं, if I am saying turn right, so obviously you will be turning right, you won't turn left, clear, so यह क्या है, यह कुछ rules है ना, कुछ ideas हैं, कुछ concepts हैं, कुछ logic की चीज़े हैं, जो हम सभी, हम सभी के अंदर होती हैं, so that comes under your semantic memory, तो एक तरह से पते क्या किया है, long term memory के compart departments बना दिये हैं, जैसे, देखो यहां पर समझो, just suppose this is your memory, just suppose this is your LTM, यह आपका LTM है, चीके, अब क्योंकि आप बहुत सारी information store करके रखते हैं, तो आप इसके अंदर क्या क्या होगा, यह long term memory है, यह आपका LTM है, okay, इसके अंदर semantic memory भी है, जहां पर आप सारे rules, सारी आपके logic, यह सारी चीजों को याद रखते हो, इसके अंदर आपका समझने के लिए dimension यहाँ पर मतलब इस एक सारी चीज़ को समझने के लिए diagram बनाया है exactly ऐसा होता नहीं है मतलब होता इननसेंस कि ऐसा नहीं है कि मानलो यह आपका memory है तो वो सारी चीज़े fit रहेंगे आप देखो memory क्या है memory cognitive process है memory is a cognitive process आपको पताया ना कि memory cognition का पार्थ है यह आपको फर्स्ट क्लास में ही बताया था है कॉगनिशन किस एक चीज़ का पाठ है mental process mental processes mental processes मतलब हम किसकी बात कर रहे है मतलब हम बात कर रहे है mind की अब हम सभी के पास में mind भी है हम सभी के पास में brain भी है ब्रेन तो पता है यहां पर fit है ठीक है उसकी location पता है कहां पर होता है body में होता है ब्रेन यहां पर fitted होता है ब्रेन के functions क्या होते हैं यह सब कुछ हमको पता है आपको पता है आपकी body में mind कहा है अच्छा brain और mind बिल्कुल अलग-अलग होते हैं कभी भी इसी को आपको एक साथ में जोड नहीं देना है brain is a different thing, mind is a different thing psychology में कहा जाता है कि mind जो है वो अलग है, brain जो है वो अलग है brain पता है location कहां पर है, क्या काम करता है mind इसकी कोई location नहीं है यह आपके body में कहीं भी fit नहीं कि आपका यहाँ पर mind है, यहाँ brain है यहाँ mind है, ऐसा कुछ नहीं है brain आपकी body में है लेकिन mind आपकी body में उसकी कोई location नहीं है बट वो हम सभी के अंदर होता है हम सभी का mind होता है, उस mind के अंदर जब भी आप कोई चीज सोच रहे होते हो जब भी आप किसी चीज को समझ रहे होते है जैसे मैं आपको पढ़ा रही है, आप समझ रहे हो तो that is also a kind of mental process तो वैसे ही जब आप चीजों को अपनी memory में रखते हो, तो that comes under your mind, clear अब जब mind की कोई location ही नहीं है तो human memory क्या ऐसा कुछ है कि आपका जैसे मान लो, यह आपका brain है तो इस brain में यहाँ पर एक compartment है, कि इसके अंदर आपकी जितनी भी memory होगी आप उसको store करके रखोगे है, ऐसा कुछ है क्या ऐसा कुछ नहीं होता है, clear brain के अपने functions हैं, बट हम ऐसी चीज़ों को store, मतलब mind में ऐसी कोई place है, जहाँ सारा कुछ store रहता है ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है ऐसा वंच में, जैसे for example मान लो, आपका जब cupboard होता है, आपकी room में आपका cupboard होगा ना, तो इसमें भी various compartments होगे, just suppose मान लो, यहाँ पर आप books रखते होगे यहाँ पर आप अपने सारे जो है मतलब clothes वगेरा रखते होगे, यहाँ पर आप अपने essential चीजों को रखते होगे ऐसा ही होता है ना, तो ऐसा बट यह क्या है, यह तो practical यह चीज होती है बट brain के साथ में ऐसा कुछ नहीं है कि यह brain है, यहाँ पर human memory रख ली यहाँ पर learning कर ली यहाँ पर सारे psychological concepts याद के लिए ऐसा कुछ नहीं होता है जो आपके human memory है that is a cognitive process मतलब वो आपके mental processes के अंदर आता है और mental processes के अंदर आता है मतलब आपका mind है तो आपके mind में आप जितनी भी चीज़ों को memorize करके रखते हो हम उसको कहीं न कहीं divide कर रहे हैं हम उसको divide कर रहे है SM, EM, PM और DM में clear? what is declarative memory declarative memory क्या है बताओ यहाँ पर notes बना ले ते हैं बिलकुँ short में फिर से so declarative memory, facts okay, episodic memory life experiences life life episodes, okay what is your semantic memory so अभी मैंने आपको बता है थोड़ी देर पहले that is logic okay, and what is your procedural memory that talks about the procedure of doing a task clear? अब इसमें से यह जो दो है यह किसने बताए? यह तुलविग ने बताए है okay, और यह जो दो है यह आप long term memory के types के अंदर ही discuss कर रहे हो और इसी DM के दो types ऐसे divide कर दिये कि जित्ता facts, numbers, dates, सारा सब कुछ याद करते हो उसी में दो और है logic और आपका life experiences clear? आये यहां तक संच में? so this is all about your types of long term memory अब इसी के साथ में देखो so यहां पर कुछ examples दिये हैं कि जैसे आपको पता है कि non volumes का मतलब क्या होता है आपको पता है कि 2 plus 6, 8 होता है आपको आपके जो भी जिस भी state जिस भी area में रते हो वहां का steady code क्या है वो आपको पता होगा है ना तो यह सारी चीज़े आप इन concepts को इन ideas को आप जानते हो क्यों जानते हो because आपकी semantic memory में आप general awareness और knowledge को store करके रखते हो यहां पर यह जो spelling लिखी है elephant की clear गलत लिखी है ना आप तो समझ में आ रहा होगा कि आप जो spellings के साथ में ऐसा सारे examples आ रहे हैं तो यह spelling गलत लिखी है आपको पता है क्योंकि आपने यह चीज़ सीखी है कि elephant की spelling हमेशा क्या होगी अगर मैं यहां पर ऐसे कुछ लिख दूँ मैं यहां पर लिख दूँ elephant तो क्या यह spelling सही होगी नहीं होगी क्योंकि बचपन से यही सीखी हुई है यहां पर यह कहा जा रहा है कि जैसे अगर मैं आपको एक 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 जामपल दिया कि जब आप 5 years old थे तो आपका birthday celebrate किया गया आपके उस birthday celebration की बहुत सारी memories है जो आपको याद है तो आपका birthday किसी ना किसी date किसी ना किसी particular year में पढ़ा होगा इसलिए आपको याद है या for example मैंने आपसे कहा कि आपका कोई friend है जिसके साथ में आपने बहुत ही अच्छे से आपकी memories उसके साथ में हैं तो obviously एक time period होगा कि आपका जो friend था वो इस एक time पर आपके साथ में था बट अगर मैं आपसे कहाँ कि आपको कब पता चला था कि non-violence का मतलब क्या होता है कि यह violence जो है वो नहीं करना है बिल्कुल भी किसी के साथ में मार धार हाता पाई यह सारी चीज़े नहीं करनी है यह non-violence होता है okay that means you are non-violent clear so yeh meaning आपको कब पता चला था तो क्या मुझे डेट बता पाऊगी क्या में तब पता चला था यह मैं आपसे कहाँ कि आपको कब पता चला था कि करनाटका का जो capital है वो बैंगलॉर है so आपको dates याद नहीं होंगी but you know that that means you are generally aware you have a GK okay but आप उस चीज़ को लेके कोई particular date नहीं बता सकते हो so that's the difference between episodic and semantic memory since the contents of semantic memory relate to facts and ideas of general awareness and knowledge it is affect neutral and non-susceptible to forgetting existing अब क्योंकि यहां पर जो content है वो facts ideas से related है तो obvious है कि इसको भूल जाना उतना जादा easy नहीं होता है मतलब आप बहुत जल्दी इस चीज़ को नहीं भूल पाते हो okay and various other classifications of long term memory as such जिने हम आगे discuss करेंगे clear यहां तक यह आया समझ में so semantic memory जिसे आप बहुत easily भूल नहीं सकते हो और दूसरी चीज़ यह dated नहीं होता है तो यहां पर इसको भी note down कर दो कि semantic यह रहको यहां पर भी लिखा था कि hard to forget but not everything is remembered but not everything is remembered मतलब हमारी life में तो बहुत सारे episodes होते हैं न बट हम सब के सब तो याद नहीं करते हैं कुछ ही याद करते हैं जिनें याद करते हैं easily भूल नहीं पाते दूसरी चीज़, semantic में क्या कहा जा रहा है कि यहां पर जो भी चीज़े है वो dated है ठीक है sorry not dated है इसमें आप किसी तारीक बगेरा को याद नहीं रखोगे कि कब आपको पता चला था कि for example मैं आप से बूच हूँ कि आपकी state का capital क्या है या आपके यहां पर STD code क्या है आपको यह चीज़ का पता चली थी तो आप मुझे बता पाओगे कि मैं exact इस यह में जब था इस तारीक को मुझे यह बात पता चली थी ऐसा नहीं होता ना so that comes under the part of your semantic memory दूसरा यहां पर logic आप यूज करोगे clear क्या एक चीज़ यूज करोगे logic को आप यहां पर यूज करते हो clear यहां तक आया सांज में so this is all about your types of long term memory और भी classification से आगे हम एके करके discuss करेंगे but I hope so यहां तक यह सारी चीज़े clear हैं और इतने में कोई भी doubt नहीं होगा और जितने notes बनवाए वो अच्छे से एक पूरा मतलब जो है आप organized way में उसको note down कर रहे हो so this much we have studied long term memory उसके types declarative एक होता है एक procedural होता है इसमें facts, names, dates यह सारी चीज़े होती है यहाँ पर procedure होता है कि आप किसी task को कैसे करोगे आप DM that means declarative memory को easily retain कर सकते हो क्योंकि facts होते हैं procedural को आप उतना easily describe नहीं कर पाते हैं इसी declarative memory को तुल्विक ने और जादा जो है क्या किया है उसको divide किया है या उसके और segments बता हैं एक है semantic एक है episodic and this is all about your semantic and episodic I hope so यहाँ तक सारी चीज़े clear हैं और कोई भी doubt नहीं है अब आपको क्या करना है आपको बस एक चीज़ करनी कि आपके chapter में जहां पर यह topic दिया है उसको एक बार read कर लो नहीं होती और सिर्फ बोल रही होती तो भली बात अलग होती बट मैं आपको बनवा भी रही हो ठीक है तो उसको note-down आपको करना है वोड़े से और कुछ classifications है three main classifications है जिनने हम यहाँ पर discuss करेंगे examples के साथ में clear यहां तक तो कोई सब्सक्राइब करना है यह भी हमने इंफरमेशन को रेटेन करके रख सकते हो उसके लिए आपको rehearsal करना है कितना attention पर करना है यह भी हमने in detail discuss कर लिया long term memory में कहां कहां कैसे compartments होते हैं like for example आप कहीं पर facts को याद रखते हो and that is your semantic sorry that is your declarative memory आप कहीं पर logic को use करते हो that is your semantic memory आप अपने life experiences को memorize करके रखते हो that is your episodic memory किसी task को perform करने में जो procedure लगता है उस procedure को भी आप memorize करते हो that is procedural memory तो memory एक बहुत ही fascinating field है बहुत सारी researches इसमें हुई है और इसी के इस complex dynamic nature को हम यहाँ पर discuss करेंगे so number one it is flesh bulb memories now what is flesh bulb memories अगर इस टर्म को हम थोड़ा सा जो है बाइफर्केट कर देंगे तो इस लाइक flesh bulb कोई bulb है जो बार-बार flesh हो रहा है क्या यहां पर ऐसा कहा जा रहा है कि आपके दिमाग की बत्ती जल रही है बार-बार कुछ इस तरीके से रिलेट करें okay so what is flesh bulb memories ठीक है अच्छा मैं यह जो examples देती हूँ ना जैसे मैंने एक चीज़ बोली दिमाग की बत्ती जलना तो यह क्या करें करो आज देको long term memory में क्या होता है जो भी information आपके पास है वो लंबे समय तक आप ध्यान रखोगे clear that means कि information बहुत longer duration तक retain हो रही है तो जैसे आपको कहा जाता है कि आज आप कोई concept पढ़ते हो ठीक है आज आप कोई concept पढ़ते हो और आज पढ़ने के बाद में हो सकता है चार-प उतना जादा आप concepts को ध्यान रखोगे तो revision is a kind of rehearsal आप जितना बार उस topic को rehearse करोगे उतने longer duration तक वो आपकी memory में रहेगा है तो इसलिए मैं जो भी बोलती हो जो भी बताती हो उसको note कर लिया करो clear so now what is flesh bulb memory so these are the memories of events that are very arousing और surprising अब यह surprising memories कैसे है memories में तो वही सारी चीज़े होती है जो हम ध्यान रखना चाहते हैं जिस information को हम retain करके रखते हैं यह जो चाहते हैं हमकि यह हमारी memory का part रहे clear तो वही रहती है तो आप यह surprising या arousing कैसे हो गई तो देखो such memories are very detailed they are like a photo taken with an advanced model camera मान लो कि for example आप कहीं घूमने गए थे okay आप कहीं घूमने गए बड़ी ऐसी new dress आपने पहनी थी ठीक है लड़किया भी लड़के भी जो भी ठीक है अब आप अपने family वगरे के साथ गये आपने friends के साथ में गये बहुत enjoy किया तो आपने selfies वगरा भी ले लेते है selfies ले ली बड़िया से pictures वगरा click कर ली okay now that is a kind of memory in your phone है अब आपके mobile phone में वह एक memory के तरह रह गई है उसकी photograph है आप जब भी चाहो चाहो जब भी आप उस memory को याद करना चाहते हो या जब भी आप वापिस से उस एक moment में जाना चाहते हो तब वापिस है आप उसको दोबारा देख सकते हो अपने mobile phone के अंदर same way में you can look at the photograph whenever you want so the flesh bulb memories are like images frozen in memory and tied to particular places, dates and times तो इसी तरह से आपकी जो flesh bulb memories होती है न वो images की तरह होती है images frozen मतलब ऐसी images जो कहीं न कहीं आपकी memory में हैं ठीक है मतलब कोई किसी particular date को किसी particular place में किसी particular year में या किसी भी ऐसे एक time period में कुछ ऐसा event हुआ था कोई भी ऐसी एक चीज होई थी जिससे लेके आपकी एक memory बन चुकी है और वो memory का एक pictured form आपके mind में है कहीं न कहीं वो आपके mind में है जब भी मैं यहां mind बोलती हूँ तो इसका मतलब brain बिलकुल भी नहीं है मैं just उसको आपको connect करके बजा दी हूँ कि generally हम बोलते हैं कि mind यहां है but mind की कोई location नहीं है okay so इस तरह की कोई ऐसी memory है जो हमारे मतलब कहीं न कहीं हमारी memory में है इस तरह की कोई ऐसी image है जो हमारी memory में है कहीं तो भी frozen है और किसी date, time, place related है perhaps people put in greater effort in the formation of these memories and highlighting details might lead to deeper levels of processing as well as offer clues for retrieval देखो basically what is flashable memories जैसे for example मान लो आज से 5 एक साल पहले आप कभी कहीं किसी trip पर गए थे ठीक है या आप अपने friends के साथ किसी कोई trip पर गए थे या for example जलो मेरे example ले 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 थे ठीक है में थी मतलब में 8, 9th के round की बात कर रही हूं मतलब memory जो है वो उतनी ज्यादा exact मुझे याद नहीं है कहीं न कहीं मुझे थोड़ा effort करना पढ़ रहा है उसको recall करने में अब जब हम class 8 में थे तो हमारा जो school था वो हमको एक adventurous trip पर लेकर गया था मतलब ठीक है एक adventurous trip पर हम लोग गए थे तो मेरा ऐसा plan नहीं था मतलब वो होता है घर से permission लेनी होती है तो मैं भी Indian ही हूं और मेरी family भी Indian ही है अब घर से permission लेना बहुत बिग डील होती है आपको कभी कहीं गूमने जाना हो तो मेरी family से permission नहीं थी but at the moment my parents allowed की ठीक है इतने सारे friends जा रहे हैं तो चले जाओ तुम भी ठीक है तो suddenly जो है मैं सुबह सुबह अपने school पहुंचती हूं मतलब मैंने inform कर दिया था कि मैं भी आ रहे हो trip पे and मैं सुबह सुबह पहुंचती हूं और सब लोग जो है ऐसे बाहर मतलब थे स्कूल के बाहर थे हम लोग बस वगयरा मैं बैट के जा रहे थे तो वो कुछ-कुछ ऐसे सीन्स कुछ-कुछ ऐसी है ठीक है frozen images कभी ना कहीं वो set है उस particular date time place को लेकर देट तो मुझे exact याद नहीं है बट मैंना आपको टाइम बता दे कि कहीं ना कहीं जब शायद मैं 8 या 9 में थी तब की बात है place adventurous place थी ओके मतलब भोपाल में एक place है ठीक हम लोग वहाँ पर गए थे और वहाँ पर हमने बहुत मस्ती मज़ब वगयरा सब कुछ किया ठीक है तो वह एक memory है जो कहीं ना कहीं अभी भी set है और उसको ध्यान करने में थोड़े से हमारे efforts लगते है और जब effort लगते हैं तो हम deeper level of processing में पहुंच जाते हैं मतलब बस के पास में मेरा वेट कर रहे थे कि हमारी फ्रेंड आईगी तो फिर हम जो है साथ में जाएंगी और साथ मैसे सीड पर बैटाने जब जाते हैं ट्रिप अगे रहा पे तो इस तरीके से कहीं ना कहीं मेरा वेट कर रहे थे तो आशसे थोड़े-फोडे थूज चीजे तो इस तरीके से आपके मोबाइल फोन में कोई इमेज होती है ना भली कितने भी पुरानी हो पर जब आप उस इमेज को देखते हो तो आप हम लोग एक बार यहां पर गए थे फिर आप उसको मेमोराइज करना स्टाट करते हैं जब हम लोग यहां पर कहते तो क्या-क्या सारी करनी चीज़े हुई थी क्लियर आ रहे हैं हम पर सब्सक्राइज में एकदम से वह ऐसे फ्लेश लाइट पड़ती है ना तो वैसे कभी कोई मेमोरी है जो उटके एकदम से सामने आ जाती है और फिर हम उसको याद करने की कोशिश करते हैं और धीरे धीरे करके स्टी कुछ क् भी कर पाते हैं clear that is a part of your flesh bulb memory second is autobiographical memory now what comes under your autobiographical memory so these are personal memories and they are not distributed evenly throughout our lives अभी यह जो कुछ मेमोरी है यह हमारी परसनल मेमोरी है हम सभी की अपनी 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 लाइफ से related memories है बट यह evenly distributed नहीं है मतलब कैसे देखो पढ़ो आगे sorry some periods in our lives produce more memories than others for instance no memories are reportedly pertaining to early childhood particularly during the first four to five years जैसे देखो हमारी life में बहुत सारे इवेंट्स होते हैं हा हना पूरी life time मैं आपको यह चीजछ प्रीविस लेक्चर में भी बत나ई थी कि हमारी पूरी लाइफ में बहुत सारे इवेंट्स होते हैं बहुत सारी ऐसी चीज़ों को हम experience करते हैं कभी-कभी बहुत ज्यादा memories होती है कभी-कभी बहुत कम होती है कोई ऐसा phase होता है life का जहाँ पर आपकी memories ज्यादा होती है आप ज्यादा चीजों को experience करते हो कभी-कभी पर उतने ज्यादा experiences नहीं होते हैं जैसे जब आप 4-5 साल के रहते हो कि आप जब 2 साल के थे GoPro तो कोई ऐसा साथ में जो हुआ था जो आपको याद he ऐसा नहीं कि आपको किसी ने बताए कि मममी ने बताया था अजब तो दो साल का था तो तेरे साथ मैं शारे experiences रहे होंगे, लेकिन वो हमें याद नहीं है, now this is called childhood amnesia, इसे क्या कहा जाता है, यहां पर देखों एक important concept है, childhood amnesia, इसे कहा जाता है, childhood amnesia, कि आपके बच्पन की जो भी सारी यादें है, वो आपको याद नहीं है, हो सकता है, उस ताइम पर आपको याद रही होंगी, लेकिन अब आपको याद नहीं है, मान लो, जब आप दो साल के थे, तो आप खेल रहे थे, खेलते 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 आपने matchbox उठा लिया, और आपने matchbox में जो है, उसको निकाला, एक stick को, और आपने जला दिया, और आपका हाँ जल गया, ठीक है, तो आपको जब आप मतलब लर्निंग वहाँ पर हो चुकी है, ये लर्निंग में पढ़ा था, चाप्टर निम्बर 6 में, ये लर्निंग आपको हो गई है, लेकिन ये incident शायद आपको याद नहीं होगा, हो सकता है, किसी के साथ में ऐसा हुआ होगा, बट उसे याद नहीं होगा, मतलब याद रखने का मतलब, memorize करने का मतलब यहाँ पर यह है, कि आपको खुद से याद हो, ऐसा नहीं हो कि आपको किसी ने बताया है, और इसलिए आपको पता है, जब मैं 3 साल का था, तो मेरे साथ में क्या हुआ था, आपको किसी ने बताया, वह वाला नहीं, आपको क्या पता है, that kind of experiences, clear, और यह जो आपके memories नहीं रहती है, from the first 4 to 5 years, इसको ही childhood amnesia कहा गया है, यह भी clear है, यहां तक, next, there is a dramatic increase in the frequency of memories, just after early adulthood, that is in the 20s, अब जब आप धीरे धीरे बड़े होते हो, 5-6 साल के होते हो, 10 साल के हो, even 11, 12, 15, 20 साल तक, यहां यह जो एक time होता है, बड़ा crucial time होता है, आपको पता होगा हमने human development में इस एक चीज़ को discuss किया था, कि यह जो एक adulthood वाला time period होता है, यह और साथी साथ में childhood वाला time period होता है, इस हमारे 20s तक में हमने इन इन चीज़ों का experience किया था, यह हमारे friends थे या यह हमारे friends नहीं थे, तो हमारे 20s में हमारी frequency of memories में increment होने लग जाता है, हमारी जो frequency of memories है, वो increase होने लग जाती है, perhaps emotionally, novelty and importance of events contribute to it, और इस एक time पर आप, जो भी आपकी memories होती है, या जो भी आपकी frequency of memories ब importance, मतलब importance of events को contribute करती है, कि कोई event कितना जदे important है, उसका emotional nature कितना है, कितना नहीं है, उसमें सही गरत, यह सारी चीज़े, क्योंकि आपको याद होगा, जब मैंने आपको adulthood पढ़ाया था, adulthood ही न, जब puberty वगरा हो जाता है, human development में मैंने आपको पढ़ाया था, तो हमने उसमे की वज़े क्या होती है, कैसे वो changes हमारी life को affect करते हैं, कैसे हम उनको experience करते हैं, यह सारा सब कुछ आपने पढ़ा था, adolescent में हना, तो जब आप adolescent age में होते हो, तो क्योंकि इतने सारे changes आ रहे होते हो, ज़्यादा तर आप emotional होते हो इस एक time पर हैना, और आप सही गलत को ढूं memories आपके पास में रहते हैं, क्योंकि आप old age तक पहुँच चुके हो, बहुत सारी चीजों को आपने experience किया है, उन में से बहुत सारी चीजे याद रह जाती है, जैसे आप कभी अपने खर में, अपने grandfather, grandmother, वगेरा के साथ में बैठोगे, तो वो आपको अपनी life से related धेर सार चीजों को बताएंगे, कि हमारे साथ में कभी ये incident हुआ, कभी वो incident हुआ, आप कभी बैठते होगे अगर तो आपने देखा भी होगा कि उनकी बाते फिर endless हो जाती है, है ना, कि वो हमेशा आपको कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ बताते ही रहेंगे, तो memories जो हैं वो इ सबसे पहले कौन सा होता है, infant होता है, 025 मान के चलते हैं, अभी यहाँ पर इस एक सिनारियो में मान के चल रहा है, then comes childhood, childhood is from 5 to around 12 years, 10-12 years, 10 मान के चलते हैं, ठीक है, then comes adolescent, okay, adolescent is something from 10-12 to 1920, okay, यह एक मतलब जब है, adolescent time period होता है, then comes adulthood, adulthood, this is starting from year 2021 to the time, generally आप जब work औगेरा कर रहे होते हो, शादी हो रही है, यह सारा कुछ ऐसे मान के चलते हैं, around 60 तक, then comes your old age, इसके बाद आप old age में आ जाते हैं, अभी हमारे retirement की age के बाद में, 60 प्लस पे old age माना जाता है, okay, तो क्या कहा जा रहा है कि आपकी जो memories हैं, वो infancy के time पे सबसे ज़्यादा low रहेंगी, childhood और adolescent, इस एक time period में आपकी memories सबसे ज़्यादा high रहेंगी, क्योंकि आप सबसे ज़्यादा चीज़ों के experience करते हो, दीरे-दीरे adulthood में आपकी memories थोड़ी कुछ decline होना start हो जाती हैं, थोड़ी-थोड़ी, मतलब बहुत सारी चीज़े तो आपको ध्याद रहती हैं, पर क्योंकि इतना ज़्यादा आप work में रहते हैं, इतना ज़्यादा आपकी social life, आपकी married life, आपकी personal life, बच्चे, वी-वी, य होती हैं, भले उन में से कुछ जो है वो decline हो चुकी है, आप भूल चुके हो, बर इस्टिल आपके पास में बहुत सारी memories होती है, जिने अकसर आप remember करते रहते हो, तो इस एक तरीके से बताया है कि जो आपकी second stage है, autobiographic level वाला ठीक है, autobiographic ही है न, autobiographic memory, तो यहाँ पर ये एक च and not distributed evenly throughout our lives, they produce more memories than others, तो यह आपकी personal memories जो होती है, आपकी अपनी personal life से related, जो भी आपकी सारी memories होती है, कुछ time पर कम होती है, कुछ time पर ज्यादा होती है, तो मैंने आपको पूरा lifetime बताया, और इस एक तरीके से वो memories आपकी long term memory में रह जाती है, तो that is the part of your autobiographical memory, clear, तो सबसे पह memories की कही न कही स्टोर एकदम से उठके आ रही है, that is flesh bulb memory, autobiographical memory की आप पूरे lifetime की जतने भी experiences रहेंगे तो वो इसके अंदर आपके रहने वाले है, then the last is your implicit memory, implicit का मतलब गया होता है, so the recent studies have indicated that many of the memories remain outside the conscious awareness of a person, आपको पता है conscious and consciousness होती है, है ना, consciousness is something related to awareness, आप कितने ज्यादा aware हो, unconscious आप उतने ज्यादा aware जो है, नहीं हो, clear, तो एक आपकी conscious awareness होती है, है ना, कि आप कितने ज्यादा conscious हो, आप कितनी ज्यादा चीजों को ले के, मतलब आपको पता है, जैसे for example, at present 5 pm हो रहा है, for example, example चल रहा है, ठीक है, मान लो अभी, शाम के 5 बज रहे हैं, तो मुझे पता है, कि शाम के 5 बज रहे हैं, so I am kind of consciously aware about that, okay, for example, मुझे, for example, मान लो, आज मुझे family dinner पर जाना है, 8 pm, तो मुझे उस time limit को exceed नहीं करना है, और उसके साथ साथ में मुझे time पर घर भी पहुंचना है, और वहाँ पर जाके मुझे ready भी होना है, ता कि मैं time पर dinner पर पहुंच पाँ, okay, so that is kind of कि मैं time को लेके consciously aware हूँ, है ना, तो हम सभी अपनी अपनी life में consciously aware होते हैं, but, there are some of the memories, those are outside of this conscious awareness, मतलब जहाँ पर आपको पता नहीं होता है, पर कुछ चीज़े आपकी memory में set हो जाती है, समझ में आया, that is implicit memory, मतलब एक तो आप conscious होते हो चीज़ों को लेके, जैसे मैंने आपको अक्सर क्या कहा है, कि जो हमारे senses होते हैं, ठीक है देखो यह कौर बार यहाँ पर समझते हैं, जो हमारे senses होते हैं, वो information collect करते हैं, जो भी stimulus हमारे आसपास में हैं उससे, और हमारे senses जब भी information collect करते हैं, तो उसमें एक चीज़ होती है attention, जब आप किसी भ information के उपर अपना attention pay करते हो, focus करते हो, उससे एक चीज़ पर आप ध्यान देते हो, यह सब आपने chapter number 5 के अंदर पड़ा है, तो वो चीज़ आपके senses में जाती है, आपके senses उससे related information को collect करते हैं, फिर इस information को brain तक पहुंचाते हैं, brain में यह information process होती है, और finally आप किसी चीज़ क perceive करते हो, जब आप perceive करते हो, तो वो चीज़ आपकी memory में store हो जाती है, यह समझ आ रहा है, क्या एक चीज़ में बता रही हूँ, यह already बहुत बार हमने पड़ा हुआ है, ठीके, तो अब मतलब फिर से एक आद बार example देके समझाओं, या I am thinking, मतलब I am hoping कि आपको यह चीज़ clear है, generally क्या होता है, कि जैसे मान लो आप कभी भी कहीं पर भी हो कहीं घूमने जा रहे हो, यह आपके वो room वाले example ले ले लेते हैं, कि मान लो आपका यह room है, इस room के अंदर bed है, cupboard है, doors है, windows है, books है, chair है, table है, और इसी के साथ में आपका सारा study material है, ओके यह आपका room है, एक द आप फोटोज वगरे लगा देती हैं, वहाँ पर, आप जैसी room के अंदर enter करते हो, कोई एतना पूरे change में से कोई ऐसी चीज़ है, जो आपको attract करती है, maybe curtain का जो color है, वो आपको बहुत attract करता है, तो आप सबसे पहले curtains की तरफ ध्यान देते हो, so that is a kind of attention, clear, इसे attention बोलते है, अब यह सब देखो chapter 5 में in detail पढ़ा है, मैं इसको नहीं पढ़ा रही हूँ अभी, बट मैं आपको जस्त एक चीज़ बता रही हूँ, कि हमेशा हम जब भी किसी चीज़ के उपर focus करते हैं, या कोई चीज हमारी memory में set होती है, तो जब हम उसके उपर ध्यान देते हैं, जब पूरा concept जो है पढ़ना है, prepare करना है, अब आपने पूरे concept को पहले तो पढ़ा, फिर आपने उसको समझने की कोशिश करी, फिर आपने उसको analyze किया कि exactly practical life में ये चीज़े कैसे क्या है, कैसे हमको sustainable development करना चाहिए, governments की क्या efforts है sustainable development को लेकर, ये सारा सब कुछ आपने पढ़ा और आपने समझ भी लिया, जब आप इस चीज़ को समझ लोगे तो ये आपकी memory में रहेगा, है ना, ये आपकी memory में रहेगा, कि हाँ मैंने ये सारी चीज़ों को पढ़ा हुआ है, कल को फिर आप से कोई sustainable development पूछेगा, तो आप उसको explain कर पाओगे, क्यों क्योंकि ये concept आपने उसको analyze किया, आपने उसको understand करने की कोशिश करिया, आपने उसको perceive किया, ये एक चीज़ हम सबके साथ generally होती है, हम जिस चीज़ को लेके conscious होते हैं, aware होते हैं, वो कहीं ना कहीं हमारी memory में set हो जाती है, जैसे आपकी class में just suppose 40 students हैं, इन 40 में से 3 आपके best friends हैं, ओके, अ obviously है, सभी 40 का आता होगा, और सभी का birthday किसी particular date पर ही आता होगा है, तो अब यहां पर क्या एक चीज़ है, कि आपकी class में 40 students हैं, और एक दिन जो है, मतलब आपकी teacher ने बताया कि इसका birthday तब आता है, इसका birthday तब आता है, या आपको सारे friends ने बताया, पूरे 40 students ने, कि ये ये birthday date को याद करना चाहते हो, क्यों करना चाहते हो, आपके best friends है, जब भी birthday आएगा, you will wish them, you will make them feel special, kind of, so, यहां पर क्या एक चीज़ है, कि आप इसक चीज़ को लेके consciously aware हो, है ना, कि मुझे ये चीज़ अपनी memory में रखना है, तो आपकी memory में वो चीज रहेगी, but, यहां पर implicit memory का मतलब यह है, कि जिन चीज़ों को लेके आप consciously aware नहीं होते हो, बहुत बार वो चीज़े भी आपकी memory में आ जाती है, that is implicit memory, clear, अभी इतना समझो, now, implicit memory is a kind of memory that a person is not aware of, it is a memory that is retrieved automatically, यह कैसी memory है, जो automatically आपके अंदर, मतलब, रिट्रीव हो जाती है, इसका एक बहुत interesting example है, एक्जामपल है, टाइपिंग को लेके, आप सभी टाइपिंग करते होगे, टाइपिंग से मतलब वो computer typing ही नहीं, सिर्फ, सिर्फ computer typing ही नहीं, इसके लाब आप अपने फोन को भी use करते हो, आप अपने फोन में भी कोई चीज़ सर्च कर रहे हो, या किसी से WhatsApp बात कर रहे हो, या कोई भी चीज़ कर रहे हो, तो आप अक्सर कीपट को use करते होगे, अगर मैं आप से कहूँ, देखो अगर आप बहुत typing वेरा करते हो, बहुत जादा मतलब जो है, आप कीपट को use करते हो, तो आपको पता होगा, कौन सा button कहां पर है, कौन सा alphabet कहां पर है, if I am saying Q, तो मैं कौन सा button कहां पर है, कौन सा word कहां पर है, कौन सा alphabet कहां पर है, यह आपको पता होगा, हना, if someone knows typing, that means he or she also knows the particular letters on the keyboard, and but many typists cannot correctly label blank keys in drawing of a keyboard, just suppose, मैं आपको यहां पर ऐसे बता देती हो, ठीक है, इतना तो मुझे भी याद नहीं है, but just suppose, कि जो keyboard होता है, वो कुछ इस एक तरीक का, अब generally क्योंकि हम बहुत जादा keyboard को use करते हैं, मतलब मैं भी use करते हूं, तो मुझे पता है कि कहां कौन सा letter होगा, अभी मुझे कोई बोले phone पर कुछ type करने को, तो मैं फटाफट कर दूँगी, अगर मान लो, कि उस keyboard पर alphabets ना लिखे हो, मान लो, उस keyboard या keyboard पर, जो alph alphabets वगेरा, सारा सब कुछ होता है, लिखा होता है, q, w, e, r, ty, etc, etc, ओके, लेकिन मान लो, कि alphabets नहीं लिखे, और स्रिफ ऐसे आपको keyboard दे दे, और आपको बुला जाए कि आप typing करो, थोड़ा बहुत आप कर पाओगे, कहीं ना कहीं आप confused हो जाओगे, क्यों हो कि इस keyboard में कौन सा letter, कौन सा alphabet कहाँ पर है, जिसकी वज़े से अगर कल को मान लो, आपको कोई ऐसा keyboard में जाता है, जिसमें alphabets नहीं लिखे हैं, तो भी आप typing कर लोगे, थोड़ी बहुत तो typing आप कर ही लोगे, clear, तो ये थोड़ी बहुत भी आप कर पा रहे हो, भले आपन कि memory में वो चीज़े fit हो चुकी है, कि कौन सा letter कहाँ पर होता है, वो आपने किया नहीं, आपने consciously उसे एक चीज़े को याद करने की कोशिश नहीं किया, बट वो automatically हो गई है, implicit memories lie outside the boundaries of awareness, जिन चीज़ों को लेके आप aware नहीं हो, और वो चीज़े भी आपके memory में चली जाती है In other words, sorry, we are not conscious of the fact that the memory or record of a given experience exists, और इस एक चीज़ को लेके हम conscious भी नहीं होते, कि भले हमने इस एक चीज़ को याद नहीं किया, बट वो हमारी memory में already fit है, मतलब, जैसे मैं यहाँ पर आपको keyboard का example दे रहे हो, कि आप typing करते हो, आपको कभी letter नहीं मिले, तो भी आप easily typing कर पाओ तो यह जो एक knowledge है, वो आपकी memory में है, अब उसे knowledge को आपने कभी खुद से acquire नहीं किया, आपने कभी keyboard पर जो भी alphabet होते हैं, कौन सा कहा होता है, वो आपने याद करने की कोशिश नहीं कि, बट automatically वो information आपकी memory में है, और आपको पता भी नहीं है कि वो आपकी memory में है, बट व है, वो एक meme है ना, कि तुझे पता नहीं है, पर तु है, तो same way में ऐसी सारी memory जो आपको पता नहीं है, बट वो आपकी memory में already है, इसको लेके एक experiment भी किया जाता है, experiment ये किया जाता है, कि कुछ patients होते हैं, जिने brain injuries होती है, उनको क्या होती है, brain injuries होती है, तो उनके सामने ए ये एक list of words है, और इसमें हमने कुछ words लिखके दिये हैं, ठीक है, इसमें हमने क्या किया, हमने कुछ तो भी, कुछ तो भी words, ये तो मतलब मैं बहुत easy सी, आपको list adjust दिखाना चारी हूँ, कि ऐसे कुछ words थे, वो हमने दिये और हमने कहा कि आप इसको याद करो, ठीक है, recall प हमने कुछ list बनाई words की, और हमने उन patients को दे दी, जिने brain injuries थी, हमने का आप याद करो, कुछ दिर बाद हम आपसे पूछेंगे, जब उनको कुछ time दे दिया, हमने फिर हमने उनसे वो paper list बापिस ले ली, और हमने का कि अब आप बताओ, आपने क्या-क्या पढ़ा list के अंदर तो उन्हें कुछ भी याद नहीं था, उन्हें कुछ भी याद नहीं था, मतलब ये चीज़ obvious है कि उसको brain injury है, तो कैसे वो सारी चीज़ों को याद कर सकता है, अभी वो patient मतलब बिल्कुल अच्छे से ठीक हुआ नहीं है, तो obvious है कि वो नहीं याद कर सकता, बट उसके ही होगा, थोड़ा कुस तो पढ़ाई होगा, तो first word cataract था, okay, so हमने उसको बोला कि आप बताओ कैसे क्या क्या words थे तो उसे कुछ भी याद नहीं था, बट हमने का कि कुछ ऐसा word था, क्या C, A, T करके तो उसने का हाँ, first word था cataract, ये चीज़ होती है, आपके साथ भी होती word बता दिया जाता, तो आप फटक से reply देता, कि हाँ, हाँ, ये word था, तो अभी आपके अंदर उस एक चीज़ को लेके learning नहीं हुई है, but still some information gets fit in your memory, जिसकी वजह से आप उसको recall कर पा रहे हो, so that is a part of implicit memory, कि जहां कुछ information है, जो हमारी memory में fit हो चुकी है, हमें नहीं पता, but वो fit हो चुकी है, और हमारी day-to-day life में या हमारे life में किसी भी time पर, ये information हमें use भी आती है, बहुत बार हमारे behavior को influence करने में ये information use आती है, clear, so this is the classification of your long term memory, जिसमें हमने सबसे पहली पढ़ी आपकी flesh bulb memory, first we have discussed flesh bulb memory, इसको सबसे अच्छे तरीका है याद करने का क्या, दिमाग की बत्ती जला दे, एकदम से ऐसे वो tube light नहीं होते, एकदम से जलती फिर बुझ जाती है, तो वो यहाँ पर यह हो रहा है, एकदम से थोड़ा थोड़ा ऐसे हो कि एकदम से वो जल गई, फिर आप वो सारी चीज़ों को memorize करना है, start कर देते हो, second is your autobiographic, autobiographical memory, okay, ये क्या है कि आपके अपने lifetime में जितनी भी memories होती है, उनमें से बहुत सारी आपको याद रहती है, बहुत सारी नहीं रहती है, personal memories, that is a kind of personal memories, side में ब्रैकेट में लिख लो, personal memory, third is implicit memory, memes follow करते हो, आप लोग करते होगे, आज 21st century में कौन memes नहीं follow करता है, है ना, तो memes वगरा follow करते होगे, दिखा ही होगा, एक meme है, जिसमें वो कहा जाता है कि तुझे पता नहीं है, तु है, है ना, इस तरीके से तो यहाँ पर वही लिख लो, कि आपको पता नहीं है, पर वो memory में fit हो गई है information, implicit memory, clear, so यह मैं तरीके बता रही हूँ, tricks बता रही हूँ कि कैसे याद रखना है, और confused नहीं होना है concepts में, clear, so this is all about the classifications of long term memory, I hope so clear हो गया होगा और कोई भी doubt नहीं होगा, जितना भी हमने पढ़ा उस एक चीज़ में, clear, sorted, ठीक है, अब क्या करना, अब chapter में जो यह दिया है, topic आपको box में दिया हुआ है, इसको एक बार अच्छे से read करना, और फिर कोई doubt आते, यहां तक पूरा read कर लेना, फिर कोई doubt आता है तो मुझे बताना comment section में, ठीक है, सारे doubts को वहाँ पर भी मैं आपके answer करूंगी, और अच्छे से अपना read वगेरा करो, revise करो, notes को बार बार revise करते रहो, ठीक है, तो बिलकुल कुछ भी नहीं भूलोगे, example जो बताती हो, उसे भ One type of memory may not be suited for another type, the major methods which are used for memory measurement are being presented here, आप देखो, जैसे अगर मैं आप से कहूं, कि वैसे तो mind की कोई location नहीं है, वैसे तो human memory की भी कोई location नहीं है, बट अगर हम मान के चले एक hypothetical situation, कि just suppose if this is human memory, अगर ये human की पूरी memory है, तो इसमें थोड़ी सी memory है sensory, बिलकुल थोड़ी सी, कि information collect करी, कुछ seconds के लिवा आपकी memory में रही, थोड़ी होती है आपकी short term memory, जो आपको कुछ समय तक ध्यान में रहती है, और बहुत ज़्यादा होती है long term memory, जहां पर wide variety of information है, बहुत सारा कुछ जो आपको lifetime भी याद रहता है, तो वो आपकी long term memory में आता है, इसमें आपकी बह hypothetical condition है, यह सरफ मैंने draw किया है, ऐसा in practical कुछ होता नहीं कि अलग-अलग compartments हो, यह जो है, यह सारी चीज़ें हमको ध्यान रहती है, अब जैसे short term memory है, तो उसके बारे में हमने working memory के अंदर पढ़ा था, clear, long term memory में हमने पढ़ा कि इसके अंदर, long term memory के ही अंदर, semantic memory भी होती है, clear, declarative memory भी होती है, procedural memory भी होती है, episodic memory भी होती है, यह सारा सब कुछ discuss कर चुके हैं, ठीक है, कुछ नया नहीं है, जो already पढ़े हो, वही आगे बता रहे हो, ठीक है, कि आपका जो LTM होता है, उसमें यह सारी memories भी होती है, जैसे for example, अगर मैं आपसे कहूं semantic memory, मत for example, 2 plus 6 is always equals to 8 and never 2 plus 6 is equals to 26, यह आपको पता है, यह logic है न, यह पढ़ा हुआ है, so that comes under your semantic memory, मैं आपसे कहूं कि आपका birthday कब आता है, for example, just for example, आपका birthday आता है 25 January, यह date आपको भी याद है, आपके घर में भी यादी होगी obviously, so कुछ dates, facts को याद रखना, clear that comes under your declarative memory, clear, procedural memory, किसी काम को करने के procedure को याद रखना, जैसे चाय बनानी है, तो कितना दूट डालना है, किती शकर, किती पत्ती, कितना उसको जो है, मतलब बॉयल करना, यह सब एक procedure है, that comes under your procedural memory, episodic memory, जो आपके life experiences से related है, that comes under your episodic memory, तो इस तरहीके से हम बहुत सारी information को ध्यान रखते हैं, बहुत सारी information हमारी memory में fit हो जाती, बहुत कुछ, बहुत सारा data, clear, तो अब इसको हमने classify तो कर दिया, बट क्या यह सारी चीज़े, exactly हमारी memory में रहती हैं, लंबे समय तक रहती हैं, तो हमको measure करना होगा, हमको पता लगाना होगा, कि सच में रहती भी हैं या नहीं रहती हैं, अब इतनी सारी information है, है ना, तो इतनी सारी information को, अगर आप सरिफ एक कोई method use करो, जिससे आपको ये भी पता चल जाए कि आप logical चीज़ों को याद रखते हो, आप dates याद रखते हो, आप procedure याद करते हो, तो that's not possible, तो अलग-अलग जो आपकी memory होती है, memory के types होते हैं, उसके लिए अलग-अलग methods को हम use करते हैं, उनहीं अलग-अलग methods को हम यहाँ पर discuss करेंगे कि कौन-कौन सी methods होती हैं, जिसके through, आप memorize कर पा रहे हो, और हम memory को इस accordingly measure कर पा रहे हैं, so number one, it is free recall and recognition for measuring, तो facts और episodes से related जो memory होती है, उसको याद रखने के लिए, आप free recall या recognition को use करते हो, आपको free recall याद होगा, हमने पढ़ा था verbal learning के अंदर, जब हमने आपका chapter number six, learning पढ़ा था, हमने उसमें verbal learning पढ़ा था, और इसी verbal learning में हमने free recall को discuss किया था, types of long term memory में भी हमने free recall को discuss किया था, clear है, तो उसी की बात यहाँ पर हो रही है, कि verbal learning के through, या free recall और recognition के through, आप कैसे facts और episodes से related जो memory होती है, उसको याद रख पाते हो, facts related memory मैंने आपको भी बताई, कि जैसे facts होगी, dates होगी, कोई time, place की बात हो गई, तो वो आपको याद है, episode मतलब आपकी life से related कोई event, कोई आपका personal experience, जो आपको याद है, तो ऐसी चीजों के लिए हम free recall और recognition को use करते हैं, free recall में क्या होता है, कि जो भी participants होते हैं, हम उनको कुछ words वगेरा कुछ list दे देते हैं, याद करने को, और उन्हें कुछ time भी दिया जाता है, उसके बाद में उनसे वो words पूछे जाते हैं, recall करने को कहा जाता है, अगर वो recall कर रहे हैं, तो उनकी memory अच्छी है, अगर वो recall नहीं कर पा रहे हैं, तो उनकी memory उतनी जादा अच्छी, नहीं हैं, उसको और increase करने की जरूरत है, आया समझ में, कि देखो, basically हम कर क्या रहे हैं, हम पता लगा रहे हैं, कि आपकी memory जो है, वो कैसी है, हम आपकी memory को measure कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आपकी, जो memory है, हम उसे measure करना चाहा रहे हैं, ये तो बता दिया कि memory क्या है, memory में कितनी information store होगी, कैसे होगी, एक्सेक्टर, एक्सेक्टर, बट exactly वो चीज़ हो भी रही है, ये नहीं हो रही है, ये पता चलेगा, जब आप इस memory को measure करोगे, तो इस memory को measure करने के लिए, एक method है, free recall, free recall के अंदर हम क्या कर रहे हैं, जैसे मान लो, मैंने आपको कुछ 20 words दिये, और 20 words की मैंने आपको एक list दी, मैंने का ये 20 words आपको पूरे याद करने हैं, और आपको याद कैसे करने हैं, एक एक करके, मतलब जैसे for example, जो first number पर word है, वही word आपको सबसे पहले बोलना है, जो second पर है वो आपको second पर बोलना है, जो third है वो आपको third पर बोलना है, Memorize कर पाते हो और आप मुझे सुना देते हो That means आपकी memory अच्छी है Clear? मतलब आपकी memory को measure हमने किया तो that means आपकी memory बिल्कुल बढ़िया काम करी है Facts related चीजों को लेकर अगर आप नहीं कर पाते हो थोड़े बहुत ही words सुना पाते हो तो थोड़ी बहुत memory weak है तो आप समझ रहो ना कि थोड़ा बहुत लेवल जो है उसको हम यहां से measure कर लेते हैं This is the first इसी में second है recognition ठीक है? इसी में जो second method है वो क्या है? Recognition अब recognition के अंदर क्या एक चीज़ होती है? So, in recognition instead of being asked to generate items participants see the items that they had memorized along with distracted items that is those they had not seen and their number their task is to recognize which one of those they had learnt Recognition में हम आपको कुछ items नहीं दे रहे हैं याद करने को जैसे हमने free recall में आपको 20 words की list दी हम आपको list नहीं दे रहे हैं बलकि यहां पर यह देखा जाता है कि जो items थे मतलब जैसे आपको यहां पर कोई list नहीं दी जारी है आप से का कि मैं जस्त यहां साइड में खड़ी हूई हूँ आपको यह पूरा paragraph याद करना है या for example आपको सिर्फ इतनी दो lines दो sentences जो है आपको इसको पूरा memorize करना है और फिर बिना देखे मुझे आपको सुनाना है ठीक है मैं आप से यह चीज़ कही अब मैं यहां पर जस्त खड़ी हूँ मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ ना मैं बोल रही हूँ मैं बस खड़ी हूँ यहां पर ठीक है थोड़ी देर आप concentrate करोगे मतलब यह एक general tendency होती है कि थोड़ी देर आप concentrate करोगे आप याद करने की कोशिश भी करोगे आप में से कुछ ऐसे होंगे जो पूरा याद कर लेंगे और बहुत जुल्दी कर लेंगे कुछ ऐसे भी होंगे जिनका ध्यान जाएगा कि यहां पर green color है यहां पर ब्राउन color है यहां पर एक girl है वो पढ़ रही है अपने phone में भी देख रही है माम खड़ी हुई है तो माम ने क्या-क्या पहना हुआ है माम की hairstyle कैसी है माम ने watch कौन सी पहनी है कौन सी color की है माम की t-shirt और यह वो मतलब कुछ भी चीज़ पर कुछ भी चीज़ पर आपका कही ना कही ध्यान जाएगा मेरे जगे यहां कोई और खड़ा होता तो आप उसे भी देखते देखते हैं दा सेंस की एक तरीके का distraction आपको होता है ना फिर उसके बाद में आप देखो कि अच्छा और क्या-क्या लिखा हुआ है और कौन-कौन से वर्ट्स है या मान लो या पर मैं कोई ड्रॉइंग बराद हूँ तो आप ड्रॉइंग देखो कि मामने ड्रॉइंग कैसी बनाई है तो ये एक तरीके के क्या है ये distractions है तो आपको मतलब recognition में ये एक चीज़ देखी जाएगी कि जो आप से memorize करने को कहा गया है उसके साथ-साथ में जो distractor items है आप दोनों में से ठीक है आप दोनों में से किस एक चीज़ को ज्यादा learn कर पाते हो क्या आपको जितना task दिया था आपने वो learn कर लिया जितना item आपको दिया था या distractor क्या-क्या है वो आपको ज्यादा पता है कि इसे याद करने के लावा आपको यह सब पता है कि यहाँ पर एक लड़की की photo है वो पढ़ रही है साथ में mobile चला रही है mobile उसका पुराने जवाने का है कोई सा ठीक है यहाँ पर green color है आपको यह सारे चीज़े पता है तो obviously आपकी memory ज्यादा अच्छी है आप distraction को ज्यादा कर पाते है तो आपकी memory कहीना कहीं भी है तो पहला free recall और recognition होता है second is sentence verification task for measuring semantic memory semantic memory क्या होती अभी मैंने आपको बताया यहाँ पर the memory that is based on logic logic, ideas, values ठीक है अभी हमने किस की बात करी अभी हमने facts की बात करी और हमने episodic memory की बात करी मतलब अभी तक हम यह एक चीज और इस एक चीज को discuss कर चुके हैं हमारी first method में free recall and recognition में second हम बात कर दें चाह रहा है semantic memory की जो logic, ideas, values पर based होती है so as you have already read कि semantic memory is not amenable to any forgetting because it embodies general knowledge that we all possess in sentence verification task the participants are asked to indicate whether the given sentence are true or false अब बहुत बार आपने कुछ ऐसे sentences देखे होंगे English में especially कि जैसे for example मैं यहां पर आपको कुछ लिख के दिखाती हों है ना मैं यहां पर 4-5 sentence लिखूंगे आपको मझे बताना है उसमें से कौन सा sentence सही है तीन यहां चार लिख देते हैं चीक है जैसे for example मैंने लिखा दी रोजेस आर ब्यूटिफुल चीक है ब्यूटिफुल थे रोजेस आर ब्यूटिफुल थे रोजेस आर ब्यूटिफुल और दी रोजेस आर ब्यूटिफुल अब आप मुझे बता हो इसमें से कौन सा सेंटेंस सही है अब्यूशली पता होगा बहुत बड़े बढ़े इस्टूदेंस हो आपको ही सारी चीज़़ पता है बट एक्ज़क्ली बट इस प्रिक्रेक्ट संटेंस है obviously second one the roses are beautiful because the spelling here is correct of the beautiful clear? बाकि जो तीनो spellings हैं वो बिलकुल गलत हैं तो sentence task जब आप verify करते हो तब आपका semantic memory जो होती है वो use होती है अगर मान लो इसमें आप confused हो जाते हो, मान लो इस तरह के question में अगर आप confused हो जाते हो, कि आप थोड़ा भी अगर सोचने लग जाते हो, थोड़ा सा भी आप सोचो अगर थोड़ा सा भी, आप इतने बड़े हो और आप थोड़ा भी इसमें सोचने लग जाते हो तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं आपकी semantic memory उतनी ज्यादा अच्छे से काम नहीं कर रही है एक और example देखते हैं, ठीक है यह मैंने यहाँ पर spelling लिखी कौन सी सही है, obviously आपको पता होगा कि number one जो है, वो सही है तो ऐसे questions आपने बहुत बार देखने हूँ यह मैं आपको बिल्कुल basic level बता रही है मतलब 4th, 5th class का बच्चा भी इसको कर लेगा और चोटा बच्चा भी कर लेगा क्योंकि उसको spelling का knowledge है semantic memory के अंदर हमने यही पढ़ा था कि 2 plus 6 is always equals to 8 and never 26 clear elephant की spelling हमेशा e-l-e-p-h-a-n-t ही होगी ना की e-l-e-p-h-a-n-t यह बिल्कुल भी नहीं होगी कभी नहीं होगी क्योंकि हमने उस एक चीज़ को पढ़ा हुआ है clear आये यहां तक सांज में तो वो होती है आपकी semantic memory जहां पर आप logic को use करते हो जहां पर आप ideas को use करते हो तो यहां पर आपका general awareness है जो आपका general knowledge है वो एक चीज़ यहां पर use होती है तो बहुत बार ऐसे sentence verification task आपको दिये जाते हैं यह method है ठीक है sentence verification task आपको दिये जाते हैं जिसमें देखा जाता है कि जो sentence है वो सही है या गलत है आपको बताना होता है तो अगर आप बहुत जल्दी उसको reply कदे जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर beautiful वाला sentence था आप जितनी जल्दी देखते ही अगर आपका response आ गया that means आपकी memory बहुत अच्छी है बट अगर आपको थोड़ा बहुत भी सोचने की जरूरत पढ़ रही है उसके information को उसके report को measure करने के लिए हम priming method को use करते हैं अब इसमें क्या होता है so we store many kinds of information that we can't report verbally like for instance information necessary to ride a bicycle और play a sitar besides we also store information that we are not aware of which is described as implicit memory आपको याद होगा implicit memory भी हमने discuss किया classification of long term memory के अंदर हमने discuss किया था कि बहुत बार ऐसी information भी हमारी memory में store हो जाती है जिसके बारे में हम aware नहीं थे बढ़ वो store हो गई है और कहीं न कहीं वो हमको use आने वाली है इसी के साथ में बहुत बार ऐसी information भी आपके पास में होती है जिसके बारे में आप जानते तो हो पर आप express नहीं कर पाते मैं आपसे पूछूँ कि गिटार कैसे बनाया जाता है कैसे play करते हैं गिटार आपको पता है बड़ आप मुझे explain नहीं कर पा रहे हो आप मुझे verbally नहीं बता पा रहे हो that comes under your procedural memory यादोगा ना और सेम वे में implicit memory भी होती है तो जैसे इसमें मैंने आपको typing का example दिया था यह सब पढ़ चुके हैं previous lecture में यह सारा कुछ discuss किया है तो आपको कुछ अलग से नहीं बता रहे हूं और इसलिए मैं बार-बार बोलती हूं कि आप previous lectures को follow करो अगर आप उसे follow करते हो तो आप आगे तक अच्छे से पढ़ पाओगे नहीं तो आपको clear नहीं होंगी चीज़े तो implicit memory में मैंने आपको typing वाला example दिया था कि अगर आप typing करते हो जनरली आप अच्छे typer हो तो अगर आपको keyboard पे या keep it पे अगर alphabets नहीं भी लिखे होंगे लेकिन same way में अगर buttons हैं तो आप अच्छे से typing कर पाओगे So that is a implicit memory कि कुछ ऐसी information जिसे आपने जानबूच के learn नहीं किया था जानबूच के अपनी memory में नहीं रखा था बट वो automatically आ चुकी है You are unconscious about that That is implicit memory और procedural memory तो priming method में क्या करते हैं Participants को कुछ list of words दिखाए जाती है जैसे मान लो garden, playground, house, etc और इसके बाद में हम उनको इन सभी चीजों के कुछ parts दिखाते हैं जैसे garden का हमने सरफ GAR दिखाया, playground का सरफ PLA दिखाया, house का सरफ HO दिखाया और दूसरे भी words ठीके, when asked they are often unaware of this and report that they have only guessed तो जैसे for example मैंने आपको बोला था कि ये terms है आपको याद करने है ठीके, मैंने आप से कहा था कि ये कुछ terms है और आपको इन terms को याद करना है अब आपने याद कर लिए अब मैं आपको ये terms नहीं दिखा रही हूँ अब मैं आपको ये terms नहीं दिखा रही हूँ और मैंने आपको बस ऐसे लिखके दे दिया और इसी के साथ में मैंने कुछ और terms भी दे दिये जैसे for example मैंने आपको एक ये term दे दिया मैंने आपको एक ये term दे दिया उसमें आपने थोड़ा से जमाग लगा है तो आपने सोचा है याद हो सकता है यह CAT cat होगा यह जो भी word आपके मन में आया हो या यह TI लिखा है तो मेभी यह tiger हो सकता है तो जब हम इस एक चीज की method को use करते हैं तो generally जो participants होते हैं वो क्या एक चीज बोलते हैं कि हमने याद नहीं किया था बढ़ हमने एक अंदाजा लगाया हमने guessing करी जिसकी वजह से हम इस एक चीज को इस एक information को fill up कर पाए तो that is a kind of priming कि जहां पर आपको पता नहीं होता है कुछ information already आपके मतलब कुछ memories आपके already set होती है that is the implicit memory और कुछ ऐसी चीज़े होती है जो आपको पता होती है बढ़ आप उसको describe नहीं कर पाते हो तो उसमें हम priming method यूज करते हैं कि हम आपको थोड़ा बहुत clue दे देते हैं जिससे आप एक final conclusion पर पहुँच पाते हो clear तो यह तीन methods होती है जिसके through हम memory को measure करते हैं कि आपकी memory कैसी है अगर आप इन सब में मतलब बहुत अच्छे से perform करते हो तो obvious है कि आपकी memory बहुत अच्छी है so firstly we have discussed free recall and recognition second is your sentence verification task and third one is priming कौन सी method कहां यूज कर रहे हैं तो free recall and recognition we are using for the facts facts के लिए यूज कर रहे हैं इसका मतलब कौन सी method है जो facts use करती है तो आपकी declarative memory और दूसरा आपकी episodic memory इसके लिए हम first method यूज करते हैं sentence verification task में हम आपकी semantic memory को use करते हैं या semantic memory को देखते हैं major करते हैं priming में हम आपकी procedural memory और implicit memory इन दोनों को major करते हैं clear तो इससे पता चलता है कि आपकी memory कैसी है अगर आप इन सारे criteria पर बिलकुल खरा उतरते हो तो आपकी memory बहुत अच्छी है कहीं ना कहीं अगर थोड़े बहुत लाकिना से हैं तो आपको work करने की ज़रूरत है अगर बिलकुल ही sharp नहीं है तो तो फिर आपको बहुत ज़्यादा work करने की ज़रूरत है और कैसे आप ज़्यादा time तक memory को retain कर सकते हो so that is now what is this a plus u equals to m that is analysis understanding और फाइनली उसका meaning अगर आप किसी भी concept या किसी भी चीज़ को अच्छे से analyze करते हो उसको समझते हो उसके meaning को समझते हो तो आप उस information को लंबे समय तक अपनी memory में retain करके रख सकते हो clear यह भी आये हां तक सब्सक्राइब आपको attentive रहना है और क्योंकि अगर attentive रहोगे तो ज्यादा अच्छे से ध्यान दे पाओगे ज्यादा अच्छे से ध्यान दे पाओगे तो concepts को लेके आप जो है मतलब memorize उससे अच्छे से कर पाओगे और अच्छे से memorize कर पाओगे तो क्या होगा आपकी memory sharp होगी और memory को sharp कैसे करना है वही आप पढ़ रहो चाप्टर नमबर 7 में इसलिए ध्यान देना है ध्यान से सुनना है clear so in this section we will take a look at the organizational structure that the contents of long term memory acquire over a period of time आपका जो LTM होता है clear long term memory इसमें जितना भी content है वो कैसे organize होगा एक time period में उसे हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं समझने वाले हैं just suppose this is the LTM just suppose यह पूरी आपकी long term memory है तो इसके अंदर कितने सारे dimensions आते हैं हमने types of long term memory पढ़ा हमने classification of long term memory पढ़ा हमने memory measurement भी पढ़ा तो आपको अच्छे से पता होगा कि long term memory के अंदर कितनी सारी चीज़े आती हैं like आपकी declarative memory, procedural memory, episodic memory, semantic memory, implicit memory, etc. यह सब तरह की memory हम already discuss कर चुगे हैं और यह मतलब components हैं एक तरह से आपके LTM के आपकी long term memory में इतने सारे जो है मतलब variety of contents हम store करके रखते हैं लेकिन human memory का काम सिर्फ और सिर्फ इस्टोर करके information को रखना नहीं है बल्कि क्या है? retain and retrieve so इसका मतलब क्या है? कि retrieve हो गई है, ठीक है? retain and retrieve so this means कि जो भी आपकी memory में है सिर्फ और सिर्फ आप उसको store करके ही ना रखो बल्कि आप उसे अपनी life में use भी कर सकते हो तो यहाँ पर यहाँ पर हम जो एक चीज पढ़ेंगे वो यह होगा कि जो आपके LTM में जितना भी सारा डेटा है आप उसे कैसे सबसे पहली चीज तो organize करते हो, उसका एक organizational structure कैसा है और फिर आप उस knowledge को किस तरह से represent कर सकते हो यह भी हम यहाँ पर देखेंगे, since long term memory holds a very large amount of information which is put to use with amazing efficiency it would be very useful to know how our memory system organizes it and so that the right information is available at the right moment अब मैंने वही एक चीज जो भी आपको कही के LTM जो है उसके अंदर आप देखो कितना wide variety of information है clear, अब इतना जादा wide variety of information को store करना और बहुत, मतलब उसके लिए बहुत जादा efficiency चाहिए तो LTM के पास में बहुत ही जादा efficiency भी है, वो बहुत सारी information को use भी करके रखता है जिसके, मतलब सारी, store भी करके रखता है, जिसके through retain कर सकता है जिसके through हम हमारे memory system को, मतलब जिसके through हम ये सारी information को अपनी practical life में use कर सकते है clear, बट उससे भी पहले एक चीज़ बहुत important है, कि इतनी सारी information को organize करके रखना भी बहुत जादा important है जैसे for example, just suppose, ये आपका room है, just suppose, अभी इसमें सारी चीज़े organized way में है for example, आपका जो bed है, वो यहाँ पर है, आपके जो cupboards है, वो यहाँ पर है, यहाँ पर just suppose door है clear, maybe यहाँ पर windows है, यहाँ पर आपकी study table रखी हुई है, यहाँ पर just suppose कुछ और समान रखा हुई है में भी यहाँ sofa रखा हुआ है, यहाँ पर एक और table रखी हुई है, आपके जितने भी clothes हैं, वो सब यहाँ covered में, मतलब almira के अंदर है, bed भी बिल्कुल organized way में है, books बिल्कुल organized way में है, अभी देखने में कितना अच्छा लग रहा है है, वो यहाँ door के पास में आ जाए, क्या अच्छा लग रहा है यह, बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, आपको अपना कोई भी समान नहीं मिलेगा, जा सपोज आपको अपनी psychology book ढूणनी है, तो आप इतने सारे मतलब बिल्कुल ऐसे जो हो गया है, इसमें आप अपनी book को नहीं ढूण सकते हैं, अगर वो organized way में है, ठीक है, अगर वो बिल्कुल organized way में है, तो you can easily find out your, मतलब जो भी आपको समान चाहिए है, जो भी चीज़ आप चाहते हो, वो organized way में आप easily ढूण सकते हो, clear, यह तो मतलब एक बहुत basic सा example है, बट यहाँ पर क्या एक जीज़ कहीं जारी है, कि LTM इतना large और उपर से उसमें large variety of information, इतनी सारी information को efficiently retain करके रखना, that is again a big task, बट उस information को अब क्योंकि काम सरफ store करना तो है नहीं, बल्कि उसको use करना भी है, तो use करने के लिए हम चाहते हैं कि यह जो हमारी information है, यह बिलकुल organized way में हो, अगर यह organized way में नहीं होगी, तो हम इसे आगे भी use नहीं कर पाएंगे, like for example, just for example, मैंने यह जीज़ आपको पहली बोली है, कि ऐसा कोई LTM exist नहीं करता है, in reality ऐसा कुछ नहीं है कि आपके अंदर कहीं पर ऐसी कोई एक space है, जहां पर आपकी memory है, इस memory में आप sensory information को भी रखते हो, STM को भी रखते हो, LTM को भी रखते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, clear, जैसे for example, आपकी जो body है, तो body में brain की एक location है, heart की location है, आपके stomach की location है, लेकिन mind की कोई location नहीं होती, हना mind just exist करता है, but it has no location in your body, mind का ही एक process है memory, okay, so mental processes के अंदर ही आपकी memory भी आती है, और ऐसा माना जाता है कि आप अपनी memory में जो भी information store करते हो, या जितना भी data होता है, वो कुछ समय के लिए भी हो सकता है, है, लंबे समय के लिए भी हो सकता है, जो ज्यादा duration के लिए होता है, उसे हम long term memory कहते हैं, और बहुत सारा ऐसा data होता है, जो हमारी long term memory में होता है, जैसे for example, dates वगेरा को याद करके रखना, facts को याद करके हो, तो चाय बनाने का एक procedure होगा, तो procedure को याद रखना है, किसी भी काम को करने का एक तरीका होता है, उस तरीके को हमेशा हमको ध्यान रखना है, clear, इसके अलावा semantic, ठीक है, semantic जितना भी memory, semantic के अंदर आपका logic या जाएगा, episodic ले लेते हैं, आपकी life से related जो भी सारे events होते हैं, उसको भी आप बहुत बार याद रखते हो, उसको यहाँ पर रखना, flesh bulb memories भी हमारे पास में होती है, हमारे पास में initial, sorry, implicit memory भी होती है, तो यह सारी चीजे हैं, हमारे life से related, हमारी life बहुत बढ़ी होती है ना, और उसमें बहुत सारी चीजे होती हैं, उन सब को ध्यान रखना, यह किस के अंदर होता है, LTM के अंदर होता है, जहाँ पर आप long duration तक चीजों को याद रखते हैं, like for example, अगर आपने बहुत छोटे थे, तब आपने सीखा था, कि 2 plus 2 is equals to 4 and not 22, तो ऐसा नहीं है कि जब आप 22 years old हो जाओगे, तो आप कहोगे कि 2 plus 2 जो है, वो 4 नहीं बलकि 22 होता है, that will be always 4, और यह आपको हमेशा याद रहेगा, अगर आप 70 years old भी हो जाते हो, तब आप से पूछे जाता है, तब भी आप यहीं कहोगे, कि 2 plus 2 is 4, that means आप logic based information को long duration तक store करके रखते हो, बट जैसे मैंने भी आप से कहा, कि आपको पता है, चाय कैसे बनाई जाती है, आपको पता है कि चाय बनाने का एक process क्या होता है, पर सिर्फ पता होने से, कि सिर्फ अगर आपको कोई information है, आपको किसी चीज का knowledge है, so that's not enough, अगर आप उसको practical use में नहीं ला पा रहे हो, मान लो, आपको पता तो है कि चाय कैसे बनाई जाती है, लेकिन जब आप से कहा जाए चाय बनाने को, तो आप कुछ अलगी करने लग जाओ, आप पानी ले लो, पानी में कॉफी ढाल दो, और फिर उसमें थोड़ा कुछ पतियां बतियां डाल दो, धनियां डाल दो, और बोलो ये चाय बन गी है, तो क्या, this makes sense, obviously not, तो इसी लिए, जो भी information, जो भी data आपके पास में है, use it, तो अब उसको use अगर आप करोगे, तो जब वो organized way में होगा, तो जाद अच्छे से use कर सकते हो, या जब वो बिल्कुल ऐसा बिल्कुल juggled up होगा, तब आप उसे जाद अच्छे से use कर सकते हो, तो obviously आप तब उसे जाद अच्छे से use कर पाओगे, अगर वो अपने organized form में है, clear, तो अगर organized form में हमको पूरा data मिल जाता है, या हमारी जो memory है, वो एक बिल्कुल organized way में है, तो हम हमारी memory को हमारी real life में बहुत अच्छे से use कर सकते हैं, clear, तो यहीं से वो चीज़े हो थी ना कि sharp memory and etc. जैसे मान लो, for example, just look at here, आपका exam है, okay, just suppose, आपका exam है और exam है आपका, just suppose, 1, 2, 3, 4, ये dates हैं, किसी भी मन्त की जो starting dates, 1, 2, 3, 4 है, तो आपका एक दिन हिस्ट्री का exam है, clear, एक दिन आपका साइकोलोजी का exam है, एक दिन आपका जियोग्राफिक का exam है, और एक दिन आपका पॉलिटिकल साइंस का exam पले, just suppose, okay, just suppose, मतलब लगातार आपके exams हैं, एक भी gap आपको नहीं मिल रहा है, but before this first of any month, just suppose, August, just suppose, कि 1st August को आपका history है, 2nd August को psychology, 3rd को geography, 4th को political science, और इसके पहले July मन्थ में आपको 20th to 31st July gap मिलता है, मतलब आपको time दिया जाता है कि आप पूरे subjects को अच्छे से prepare कर लो, then we'll conduct final exams, और इस तरीके से final exam का schedule है, तो अब 20, 31 तक अगर हम roughly देखें, तो 10 days हम लेते हैं, ठीक है, मतलब वैसे तो 11 days हुए, but हम 10 days ले लेते हैं, एक आपके आपके आलस में छोड़ देते हैं, So, अब इस 10 days में आपने divide कर लिया, आपने divide किया कि मैं 2 days history पढ़ूँगा, मैं 2 दिन psychology पढ़ूँगा, 2 दिन geography पढ़ूँगा, और 2 दिन political science पढ़ूँगा, और फिर मेरे पास जो 2 days extra बच रहे हैं, उसमें मैं एक दिन में history और psychology का revision करूँगा, और एक दिन में geography और political science का revision करूँगा, just suppose, तो ये तो एक organized format है, कि अगर आप पहले पूरा history complete करते हो, फिर आप पूरा psychology complete करते हो, तो मतलब एक organized way में आपको पता है, और फिर आप उसी का revision करोगे, बट just suppose आपने कुछ ऐसा schedule बनाया, कि आप कभी history पढ़ रहे हो, कभी psychology उठा रहे हो, कभी बीच में से कोई और subject, कभी और subject और ये विल्कुल एक organized way में नहीं है, मतलब आज मन हुआ, तो आज पूरा history, history उठा लिया, फिर history पढ़ने का मन नहीं हुआ, तो सोचा चलो psychology पढ़ लेते हैं, थोड़ा psychology पढ़ लिया, और psychology में भी ऐसे नहीं पढ़ा कि, पहले first chapter, second chapter, पहले मन करा human memory वाला chapter पढ़ लेते हैं, तो पहले वो वाला पढ़ लिया, फिर कहीं से political science का कोई सा chapter उठा के पढ़ लिया, तो ये एक organized way नहीं है, आप अपने exam वाले day पर देखोगे, कि अगर आप एक organized way में study नहीं करते हो, तो आप ना, मतलब जिस दिन exam होगा, बस बैठे रहोगे, ठीक है, और सोचते रहोगे, मैं क्या क्या लिखूँ, सारा सब कुछ मिल जाएगा, history, psychology के साथ में मिल जाएगा, geography, political science के साथ में मिल जाएगा, और मतलब सब मतलब खिचड़ी बन जाएगी, ठीक है, तो वैसे में क्या होगा, कि आपकी जो memory है, या आपने जो भी जितना भी आपने efforts दिया था, आपको उसका कुछ भी productive नहीं मिला, क्यों, क्योंकि एक organized way नहीं था, और memory मतलब आपने सारी चीज़ों को समझ की पड़ा तो था, memory में भी गया था, लेकिन just suppose आपने अच्छे से analyze नहीं किया, आपने अच्छे से understand नहीं किया, तो आपको जो memory है, वो अच्छे से, मतलब सारी चीज़ों का आप memorize नहीं कर पाए, बट अगर आप इस एक format को follow करते हैं, तो आप देखोगे कि आपको सारी चीज़े अच्छे से पता होंगी, history में history का ही याद आएगा, psychology में psychology का ही याद आएगा, लेकिन अगर वो खिचडी पकाओगे, तो सच में खिचडी बन जाएगी, तो same way में, जो हमारी memory है, memory तो कितनी सारी चीज़ों को मतलब हमने data रखा हुआ है, memory के अंदर कितना सारा सब कुछ हमें store करके रखते हैं, अगर हम इसको organized नहीं रखेंगे, तो obviously खिचडी पक जाएगी, ठीक है, और फिर मज़े से खाल लेना आप लोग, तो इसलिए, organization is must, समझ में आया, आप देखो, मैंने इतना लंबा समझाया, इतने अच्छे सा exam बस दिये, तो I hope so clear हो गया होगा, और doubt ने होगा इसमें कि memory को organize करना क्यों बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है, आप देखो, एक और चीज़ मैं आपको बताओ, रहना है, but if I ask how to organize the memory, या मतलब मेरे को describe करो, मुझे explain करके बताओ, कि memory को organization का मतलब क्या होता है, तो you will be like कि हाँ, memory को organize करके रखना है, बट आप उसको explain नहीं कर पाते, clear, तो अभी इतना सारा जो मैंने explanation दिया, वो किसलिए दिया, ताकि आप उन चीज़ों को connect कर पाओ, हमें पता तो बहुत सारी चीज़े होती है, बट हम explain नहीं कर पाते, यह बहुत बार होता है, यह सब के साथ में होता है, और ऐसा कुछ नहीं कि आपके साथ में हो रहा है, आपको unique हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, यह चीज़ सब के साथ में होती है, psychology पट रहो ना, आप लोग इतना तो आपको पता होगा, कि यह चीज़ बिल्कुल general है, सब के साथ में होती है, कि बहुत बार हमको बहुत से चीज़े पता होती है, but we don't know how to explain it, for example, मान लो मैं आज आपसे बूलू, आपको क्या करना अच्छा लगता है, या आपने आपकी schooling वगेरा पहले आप कहीं और रहा है, एक्सेक्ट, एक्सेक्ट, आप बहुत कुछ बता सकते हो मुझे अपने बारे में, हैना, तो बहुत बार हमें पता होता है, बट हम explain नहीं कर पाते, तो मेरा ये एक मतलब ऐसा वो बोलता है, कि मेरा एक ऐसा मोटिव होता है, कि मैं आपको बिल्कुल zero से पढ़ाऊं, ताकि आपको हर एक चीज़ clear हो, और आप उसको explain भी कर सको, तो यहाँ पर जो हमने इतना सारा कुछ memory organization को समझा, वो इसी लिए, हैना, कि आपको अगर कल को कोई पूछता है, कि memory organization क्या है, क्यों करनी की ज़रूरत है, आपको explain करने को मान लो question आ जाता है exam में, तो आप at least बता सकते हो, and examples are must, अगर आप psychology पढ़ रहे हो, तो example तो बिल्कुल आपके, मतलब वो बोलते हैं जबान पर होना ही चाहिए, कि हर एक चीज़ का example दे नहीं देना है, clear, I hope so, यहां तक मैंने जितना बोला, वो clear हो गया होगा और उसमें कोई doubt नहीं होगा, next, तो यहां पर यही एक चीज़ लिखेगी, क्योंकि long term memory बहुत large amount of information को hold करती है, जिसके, मतलब which is put to use with amazing efficiency, और इस information को हम बहुत efficiently use भी करते हैं, तो इसी लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि हम कैसे हमारे memory system को organize करके रखें, उसके contents को organize करके रखें, ताकि जब हमें right information की ज़रूर रहते तो वो right moment पर हमको मिले, मैंने आप से कहा, आप facts और logic को याद रखते हो, यानि आप declarative memory और आपकी जो semantic memory उसकी बात यहाँ पर हो रही है, अब जैसे for example मान लो, मैं आपसे पूछ रही हूँ, कि आप मुझे ये बताओ, कि जैसे मान लो birth date, मैं किसी का birthday आपसे पूछ रही हूँ, और आपको birth date की जगे ये याद आ रहा है कि इंडिया इंडिपेंडेंट 15 अगस 1947 को हुआ था, that means आप अपने content को अच्छे से use नहीं कर पा रहे हो, वही जो भी मैंने आपसे कहा, कि मान लो history में बैठे हो, question history का आया है, 1857 का revolt आपसे पूछा गया है, पर आपको याद आ रहा है कि political science में जो है, मतलब constitution assembly कैसे पूरी बनी हुई थी, या constitution assembly ने कैसे काम किया था, मान लो, तो ये क्या हो रहा है, सही time पे सही information use नहीं कर पा रहे हो, आपको पता 1857 का revolt क्या है, लेकिन दिमाग में खिचड़ी बन चुकी है, और इसलिए कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो उसके लिए memory organize हो, ये बहुत ज़्यादा जरूरी है, clear? Now, it is important to note at this point, that many ideas relating to organization of the content of long-term memory, have resulted from experiments, that have employed semantic retrieval task, अब ये एक चीज़ यहाँ पर important है, कि हमारे जादतर जो ideas होते हैं, जादतर जो ideas होते हैं, वो long-term memory में, जितना भी आपका content होता है, वो semantic retrieval task से related होते हैं, semantic retrieval task का मतलब क्या होता है, कि आपने जितना भी semantic memory को store करके रखा हुआ है, semantic memory क्या होती है, logic, ideas, values, इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना, like frog is an amphibian, that you know, 2 plus 2 is equal to 4, this you know, तो आप ऐसी चीज़ों को आप हमेशे remember रखते हो, clear, so यह होते हैं, आपकी semantic retrieval task, अब यहाँ पर क्या एक चीज़ कहीं जारी है, कि many ideas relating to organization of the content of long-term memory, have resulted from experiments, ज्यादा तर यह जो organization है, कि हमको content को किस तरीके सा organize करके रखना है, और यह क्यूं रखना है, यह हमने बहुत से ऐसे semantic memory को लेके experiments किये, जिससे हमको समझ में आया, you will perhaps agree, that there cannot be any error in recalling the contents of semantic memory, आप कभी भी semantic memory के contents को recall करने में आपको दिक्कत नहीं होगी, आपके दिमाग में चाहिए कितनी ही खिचडी पकी हुई हो, अगर मैं आपसे बोलू, 4 into 8 is equals to what, तो आप मुझे बिल्कुल correct answer ही दोगे, you will only say 32, clear, कभी भी आप मुझे यह नहीं बोलोगे, that is 30, that is 48, or that is 84, कभी नहीं बोलोगे, because you know 4, 8 is 32, clear, तो इन चीज़ों को लेके, क्योंकि semantic memory जो है, वो हमारी बहुत अच्छे से organized होती है, facts है, logic है, हजार बार इसी चीज़ को पढ़ोगे, 2 plus 2 हमेशा 4 होगा, कभी भी 22 नहीं होगा, that we all know, clear, so इसलिए semantic memory जो होती है, उसको recall करने में उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, for anyone who knows that birds fly, will not make a mistake in answering a question, कोई भी doubt नहीं है, क्या आपने कभी birds को swimming करते हुए देखा है, obviously not, क्योंकि birds क्या करती है, birds fly करती है, तो अगर आपसे कभी कोई बोले, कि भाई birds swimming करती है, तो आप उसको बिल्कुल जो है negate कर सकते हैं, आप बिल्कुल बोलोगे कि नहीं आप गलत बोल रहा हो, birds हमेशा fly करती है, clear, तो अगर आपसे कभी कोई question पूछे जाए, do birds fly, तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी, you will be always like, yes, birds fly, लेकिन अगर मैं अभी आपसे question पूछूँ, कि क्या birds animals होती है, तो यहाँ पर यही एक चीज़ कहीए, कि हमारे जो logic, हमारे facts, यह ideas, values-based जो questions होते हैं, उसको answer करने में हमें ज़्यादा time नहीं लगता, क्योंकि हमारी semantic memory strong है, लेकिन वहीं अगर कुछ ऐसे questions पूछ ले जाएं, कि क्या birds animals होती है, तो थोड़ा सा time आपको लगेगा, थोड़ा सा आप सोचोगे, उसके बाद ही आप answer करोगे, depending upon how much time people take in responding to questions such as these, the nature of organization in long term memory has been inferred, the most important unit of representation of knowledge in long term memory is a concept, यहाँ से आ रही है important topics, यहाँ से विल्कुल important concepts, मतलब क्या concepts ही बोलना जाए हैं, वो start होने वाले हैं, तो वो आपको ध्यान से सुने, तो अभी मैंने आपको organization का बताए कि organization करना क्यों important है, अब अगर आपकी memory organized है, ठीके अब इसे condition को मानते हैं, कि आपकी memory organized है या नहीं है, अगर organized है, तो कोई question आप से पूछा जाएगा, तो आपको ज़्यादा time नहीं लगेगा respond करने में, लेकिन अगर आपकी memory उतनी ज़्यादा strong नहीं है, उतनी ज़्यादा sharp नहीं है, तो आपको organized नहीं है, तो आपको time लगेगा किसी question को answer करने में, तो यहाँ पर हम किसी चीज़ पर depend करते हैं, कि कितना time आप ले रहे हो किसी question को answer करने में, और उस according हम जच करते हैं कि आपकी memory organized है या नहीं है, क्योंकि अगर separate बिल्कुल information है, जैसे मैंने भी आपको history जोगरफी वाला example दिया, कि अगर आपसे कोई question history का पूछा गया है, तो you are very concrete about that कि यह history का question है, आप उसमें बिल्कुल भी confused नहीं होगे, clear, लेकिन अगर आप उसमें confused होते हैं, आपको ऐसे लगता है कि या रहे इसमें तो थोड़ा सा political touch आएगा, या political science का कुछ आएगा, तो आपकी memory उतनी ज़ादा organized way में नहीं है, जैसे मैं अभी आपको psychology पढ़ा रही हूँ, मैं आपको psychology पढ़ाते पढ़ाते, history पढ़ाने लग जाओ, इसी बीच में, इसी एक lecture के अंदर, just assume कि मैं अभी आपको psychology पढ़ा रही हूँ, पढ़ाते पढ़ाते मैं history में चले जाओ, मैं आपको ancient India, medieval India पढ़ाने लग जाओ, और फिर पढ़ाते पढ़ाते मैं एकदम से geography पर आजाओ, कि इंडिया में किस तरह के mountains हैं, कैसी mountain ranges है, वहां से किस तरह के reverse flow होते हैं, हमारे आंका किस तरह का landscape है, मैं इस चीज़ पर आओ, और आते आते मैं जो है government पर आजाओ, कि इंडिया की जो government है, वो यह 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 policies लेकर आई, क्या हुआ, सब खिचडी पक दे, कहां थे psychology पे, कहां पहुँच गए political science पे, ठीक है, तो यहाँ पर अब इतना पढ़ाने के बाद, अगर मैं आपसे question पूचूँँगी, तो आप confused होगे, आपको यह नहीं समझ भाएगा, कि मैं answer कहां से करूँ, माम ने तो सारा सब कुछ पढ़ा दिया, हमको एक साथ में, लेकिन अगर मैं सिर्फ आपको psychology पढ़ा रही हूँ, और अभी मैं आपसे question पूचूँगी, long time memory क्या होती है, तो आप मुझे easily answer कर पाओगे, है ना, तो यहाँ पर यहीं एक चीज़ कहीं जारी, कि अगर organized way है, तो आपको answer करने में time नहीं लगेगा, और अगर आपको किसी question को answer करने में, जाधा time नहीं लगता है, that means आपकी memory organized way में है, लेकिन अगर आप थोड़े बहुत भी confused होते हो, मतलब यह एक चीज़ होती है, कि answer हमको पता है, बट still confused कि क्या बोला जाए, ठीक है, तो वहाँ पर क्या एक चीज़ हो जाती है, कि memory कहीं न कहीं organized way में नहीं है, clear, जैसे अभी मैं आपको बताई तीम कि बहुत बार हमको answer पता होता है, बट हमको यह नहीं पता कि हम उसको explain कैसे करें, वो इसी लिए होता है, क्योंकि memory जो है वो organized way में नहीं है, आपने data तो सारा store करके रखा है, लेकिन आप उसको express नहीं कर पाते, बहुत जारे students के साथ में ये एक दिक्कत होती है, कि हमने पढ़ा सब कुछ है, हमने सारा सब कुछ पढ़ा है, teacher ने जितना पढ़ा है, class में हमने पढ़ा है, हमने exam के लिए बहुत अच्छे से preparation करी है, but the moment question comes before us, we are not able to answer it, हम उसको answer नहीं कर पाते, क्योंकि हमें पता नहीं होता, कि हम क्या-क्या लिखें, और हम क्या-क्या नहीं लिखें, हैना ये एक चीज़ होती, ये confusion हमारे सामने होता है, क्यों, क्योंकि data है, data stored है, लेकिन data को use करना नहीं आरा, clear, आया समझ में, तो यहीं से एक बहुत important concept है, आपके long-term memory का, that is concept, ठीक है, मतलब जो आपकी most important unit है, representation of knowledge की, long-term memory के अंदर, वो है concept, clear, अब ये concept क्या होता है, इसके तुरू आप कैसे अपने knowledge को represent करते हो, वो हम समझेंगे, concepts are mental categories, for objects and events, which are similar to each other in one or in more than one way, concept मतलब क्या, mental categories for objects and events, किसी object या किसी event को लेके, कोई भी अगर mental category है, ठीक है, मतलब उसको आपने किसी तरह की category में रखा है, आपको याद होगा, chapter number 6 में भी, हमने concept learning पड़ी थी, याद होगा आपको, concept learning, this we have discussed in chapter number 6, within this topic, we have discussed what is a concept, और इसी एक topic के अंदर, हमने discuss किया थी, कि concept एक category होती है, concept क्या है, एक तरह की, category बनाना, किसी object को लेके, या किसी event को लेके, जब आप mental category बनाते हो, अपने mind के थू किसी चीज़ में, कोई category बनाते हो, तो उसे भी concept कहा जाता, उस concept को हम यहाँ पर, memory के अंदर पड़ते हैं, ये concept learning के अंदर था, जैसे for example, just suppose square is there, so square is something, that has four sides, all four sides are equal, each angle is at 90 degree, okay, these are the features of a square, हर एक object, जो इस तरह का होगा, जहाँ पर four sides equal होंगी, 90 degree angle होगा, वो हमेशा एक square कह लाएगा, you will never say, that this is a square, this is a rectangle, why this is a rectangle, opposite sides are equal, clear, और ये square का concept नहीं होता, तो जहाँ पर भी आप किसी तरह की, तो जितने भी ऐसे दिखने वाले object होंगे, वो सभी square की category के अंदर आएंगे, तो category क्या होता है, एक तरह का concept होता है, उसी को हम यहाँ पर आगे समझेंगे, बट यहाँ पर हम concept किसे बोल रहे हैं, mental categories को, which are similar to each other in one or in more than one way, तो जो भी हमारे concepts होते हैं, वो एक दूसरे से similar ही होते हैं, concepts once formed get organized in categories, a category itself is a concept, but it also functions to organize similarities among other concepts based on common features, like for example, the word mango is a category, because different varieties of mangoes can be subsumed within it, and it is also a concept within the category of fruit, देखो, जैसे एक mango है, तो mango एक तरह की category है, mango किसकी category में आ रहा है, fruits की category में, हम क्या बोल रहे हैं, कि concept category है, और category अपने आप में एक concept होते ही, यह आपको पता होगा, अगर आपने chapter number 6 में, concept बहुत अच्छे से पढ़ा था, हमने वहाँ पर देखा था, कि concepts क्या होते हैं, ठीक है, so we have discussed, कि concepts जो होते हैं, these are the categories, यह क्या होते हैं, यह categories होते हैं, जब आप किसी object को, किसी event को, किसी category में डाल देते हो, तो वो एक concept बन जाता है, और category भी concept होती है, मतलब दोनों, एक दूसरे से related हैं, like for example, fruits, fruits तो बहुत सारे होते हैं, apple भी fruit है, mango भी fruit है, grapes भी fruit है, अगर हम माने, कि fruits, of fruits के अंदर, एक category, that is mango, now mango is again a concept, क्योंकि mango के भी, अपने different, different types होते हैं, mango में भी आपने देखा होगा न, कि अलग-अलग types of, मतलब mango होते हैं, कोई बहुत बड़ा होता है, कोई थोड़ा सा, मतलब क्या बोलते हैं, मेरे को ऐसे नाम वगेरा नहीं पता है, ऐसे बहुत सारे, but mango के भी बहुत सारी categories होते हैं, like alphanso है, और भी बगेरा बगेरा, इतना ज़्यादा मुझे पता नहीं है, तो mango की अपने आप में सब categories होंगी, तो mango अपने आप में एक concept है, clear, तो इस तरीके से concept और categories जो होते हैं, वो एक दूसरे से related होते हैं, now, concepts may also get organized in schema, concept को हम schema में भी organized कर सकते, now what is this schema, so they are the mental frameworks, which represent our knowledge and assumptions about the world, जिस world में हम रहते हैं, उस world में हमारा जो knowledge है, उसको represent करना, और साथ साथ में assume करना, मतलब आपके पास में जो भी memory में आपका data है, उस data को आप अपनी real life में use करते हो, और साथ ही साथ में, आप different assumptions भी बनाते हो, world को लेके, world की एक understanding आपके अंदर होती है, तो जो ये एक mental framework है, जहां पर आप अपने knowledge को represent कर सकते हो, अपने assumptions को बना सकते हो, assumptions को भी represent कर सकते हो, इस world में, उसे schema कहा जाता है, इसे आप और detail में समझोगे, आप examples देखेंगे, जैसे for example, think of a schema of a drawing room, एक drawing room के schema को assume करो, जैसे मैंने आपसे क्या कहा कि mental framework, जहां आप अपने knowledge को represent करते हो, यानि जो knowledge आपके पास में हो, उसको use करते हो, assumptions बनाते हो, अगर मैं आपसे कहूँ, एक room imagine करो, एक drawing room imagine करो, तो आप क्या imagine करोगे, कि there is a room, वही example, जो मैंने आपको यहां पर दिया था, कि, यहां पर दिया था नहां, just this is an assumption of a drawing room, कि एक room कैसा होता है, या यह तो मतलब मेरे recording एक picture है, बट आपके मन में भी एक picture होगी, कि room कैसा होता है, तो room में जैसे आप enter करते हो, उसमें bed होता है, उसमें cupboard होता है, उसमें जो है आपके, मतलब अगर आपका study room आप imagine करो, या कोई भी room अगर आप imagine करो, तो sofa होगा उसमें, bed होगा उसमें, almira होगी आपकी उसके अंदर, और इसी के साथ-साथ में हो सकता है, उसमें dining table भी हो, center table हो, कुछ painting वगेरा जो है लगी हुई हूँ, तो जैसे ही मैंने बोला, drawing room, जो भी एक mental image आपके अंदर आई, that is a schema, schema क्या है, सबसे पहला, मतलब एक तरीके का, जो सबसे पहला instance आपके अंदर होता है, किसी भी चीज़ को लेके, that is a schema, mental framework, जहां आप अपने knowledge को use करते हो, अब ये जो room को लेके knowledge है, कि generally rooms ऐसे ही होते हैं, ये आपकी memory में fit है, कि अगर हम किसी drawing room की बात करें, तो वो room ऐसा होगा, कभी आपने देखा है, आपके साथ में ऐसा होता होगा, सबके साथ में होता है, कि for example, मान लो मैं आपको अपने कोई story सुना रही हूँ, तो automatically उसका एक image आपके mind में चलने लग जाती है, बहुत बार होता होगा ऐसा, कि जैसे for example, मैं आपको कोई चीज़ बता रही हूँ, कि जैसे जब मैं अपने school जाती थी, तो मेरे school में मेरी एक best friend थी, मैं उसी के साथ हमेशा class में बैठती थी, just suppose मैं ये एक story आपको सुना रही हूँ, तो automatically आपके mind में एक image generate हो जाती है, कि माम का school शायद ऐसा होगा, और उस school के अंदर शायद जो classes होगी, वो कुछ इस तरीके की होगी, और फिर उसके बाद में आप और आपकी friend कहां कैसे बैठते होगे, किस तरह का एक पूरा, ये आपके अंदर खुद अपने आप automatically चलने लग जाता है, अब यहाँ पर आपने तो मेरे school कभी देखा नहीं, तो आप कैसे imagine कर पाऊगे, तो आप क्या एक चीज़ करते हो, कि जो आपके पास knowledge होता है, आपका school जिस तरीके का है, आपके school में जिस तरह की classrooms हैं, आप उससे related कुछ imagine करना start कर देते हो, तो ये mental frameworks होते हैं, जहां हम अपने knowledge को use करते हैं, और साथी साथ में assumptions बनाते हैं, this is known as schema, clear, LTM है, LTM को हमको organize करना है, तो हम इसको organize कर सकते हैं, concepts की तरह, concepts क्या होते हैं, अच्छे से समझो, देखो यहां पर, so, just suppose, if this is your LTM, तो आपको इसको क्या करना है, आपको इसको organize करना है, क्योंकि जब आप इसको organize करोगे, तो ये क्या करेगा, ये आपके knowledge को represent करने में, आपकी help करेगा, अब आप इसको organize कर सकते हो, concepts के form में, कि जैसे concepts होते हैं, concepts में आप क्या करते हो, किसी object या किसी event की, कोई एक category बना देते हो, तो जैसे मान लो, आपको जितनी भी dates याद हैं, आप पहली बार जब स्कूल गहते हैं, आपको वो date याद है, आपके birth date याद है, आपके siblings की birth date याद है, आपके parents की birth date याद है, इंडिया कब independent हुआ था, आपको ये date याद है, या आपकी life में कोई major event हुआ था, उसकी date याद है, कि जैसे for example, हमेशा दूसरों की help करना चाहिए, या जो भी जितनी भी values आपके अंदर हैं, जो भी आपकी family से पास हुनी है, जो भी है, उसको हम एक category में कर दें, values की category में हम उसको कर दें, clear, आपकी life से related, जितने भी experiences हैं, उसका हम एक category बना लें, जिसको हम life experiences के category के अंदर रग दें, now again I am telling you कि ऐसा कुछ practically नहीं होता है, but this is something that we are doing, mind mapping जिसे बोलते हैं न, अपने दिमाग में सारी जीजों को बना लेना, ये हम करते हैं, हम अपने mind के अंदर ऐसा मान के चलते हैं कि हाँ हमारी memory एक बिलकुल organized way में है, अगर आप, अब देखो, इस organization को knowledge के साथ में कैसे represent करना है, ये अपनी life में कैसे कभी use करना है, flash bulb memories हमने पढ़ा न, तो जैसे मान लो, just for example, for example, ठीक है, 30 June, 2005 को, just for example, जब आप कितने साल के रहे होगे, maybe 5-6 साल के रहे होगे, या मान लेते हैं, आप 7 years old थे, clear, आप 7 years old थे, और just suppose, just imagine, ठीक है, जरूरी ने ये चीज़ सब के साथ हो, but just imagine, just suppose, कि जब आप 7 years old थे, आपकी एक छोटी बेहन, ठीक है, आपकी एक छोटी बेहन, या छोटा भाई, that means younger sibling, ठीक है, ये इसका जन्म होता है, मतलब ये बॉर्ण होता है, इस एक date को, just suppose, just imagine, ठीक है, तो जैस, आप अपने घर में होते हो, बट आपको पता चलता है, कि आपका कोई छोटा भाई, या बहन आया है, तो आप hospital जाते हो, आप उससे मिलते हो, आप अपनी मदर का भी ध्यान दखते हो, और साथ ही साथ में आपको, बहुत बहुत ही अच्छा आपका experience था, बहुत अच्छा feeling आपको हो रही थी, आप कही ना कही emotional भी थे, पर समझ नहीं बाते हैं, छोटने से बच्चों भी कहां, इतना जादा feelings को समझो गया है ना, बट आपका experience बहुत अच्छा था, जरूर आपके साथ में बहुत सारी यादे तो नहीं होंगी, बहुत सारी memories तो नहीं होंगी, बट कुछ ना कुछ आपको याद होगा, याद है ना, flesh bulb memory हमने पढ़ा हुआ है, ओके, तो एक तरीके से वो मान लो, अब आज, आज आप present में आ जाओ, और एकदम से ये memories flash out होती है, आपको एकदम से याद आता है, या मेभी जब आपकी जो भी sibling है, भाई है, बहन है, उसका जब birthday आता है, तो आप याद करते हैं, ये जब हुआ था, या हुई थी, तो किस तरह का सारा एक सिनारियो था, कैसी feelings थी, सारा सब कुछ, तो एकदम से वो flash करता है, so kind of date and kind of life experience, दोनों चीज़ को जोड के, आप कुछ memorize करने की कोशिश कर रहे हो, next, represent knowledge में हम ले ले, तो उससे आपका जितना भी knowledge है, वो किसी एक compartment में जाता है, तो जब भी exams होते हैं, आप इसको use करते हो, clear, तो उसको आप concepts में, categories में divide कर सकते हो, अब इसी के अंदर एक part हम discuss कर रहे हैं, that is schema, clear, इसी के अंदर, एक और concept की हमने बात करी, that is schema, इस schema मतलब क्या, mental framework, कि मैंने आपको कोई भी, एक scenario दिया, just suppose, मैंने आपको एक scenario दिया, कि जब आप college में first day जाते हो, आपका first day होता है college में, so just imagine what will be the scenario, think about that, clear, तो अब भी मैं आपको एक minute दे रहे हूँ, ठीके सोचो इस बारे में, सोचो, अभी ये सारा सब कुछ भूल जाओ, बस थोड़े कुछ seconds के लिए सोचो, कि आपका first day college में कैसा होगा, अभी हुआ तो नहीं, अभी तो परड़ने class 11th में, बट कैसा होगा, ठीके, just imagine, clear, so अब ज़्यादा सोच में नहीं जाना, गहरी सोच में नहीं, अब वापिस आजो, यहाँ पर आजो, ठीक है, तो ये एक, मतलब, एक सेनारियो आपके लिए, ठीक है, अब सब के मन में, कहीं ना कहीं कुछ चीज़े आई होगी, सब के माइंड में कुछ नो कुछ आया होगा, कि हमारा कॉलेज कुछ इस एक तरीके का होगा, कुछ बहुत ही, में भी कुछ लोगों के माइंड में ऐसी चीज़े आई होगी, कि बहुत बड़ा कैंपस होगा, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी किसी ने इमाजिन कर लिया होगा, में भी आप जाना चाहते हो, या में भी आपके मतलब ड्रीम्स हो अपने, जो भी सारी चीज़े चीज़े तो ये इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी होगी, और मैं फिर इस तरीके से जाऊंगा, और मैं सब को ऐसे देखूंगा, या देखूंगी, जो भी मेरे न्यू फ्रेंड्स होंगे, या आपके कोई अल्रेडी मेड फ्रेंड्स है, जो आपके साथ में विल्कुल डिसाइड़ है कि जाने वाले हो, ठीक है, तो वो एक सिनारियो जो आपके मन में आया, पहले जो mental framework आपके दिमाख में आये, that is schema, clear? तो यहाँ पर उस schema की भी बात की गई है, कि generally, schema's concept जो होते हैं, उनको हम schema के form में भी organize करके रखते हैं, तो schema का मैंने आपको एक example दिया, drawing room का, so, far we have examined the concept as the basic level of which knowledge is represented in the long term memory, and the notions of category and schema as the first level at which concepts are organized, तो अब जैसे कि हमने डिसक्स किया, कि concept जो है, वो basic level of knowledge है, कि अगर आप उसको long term memory को अच्छे से organize करके रखते हो, तो हम इस knowledge को represent कर सकते हैं, और अगर हम उसको categorize कर दे, हम उसको schema में divide कर दे, तो हम जो है, और ज्यादा अच्छे से अपने knowledge को अपनी real life में, practical life में implement कर सकते हैं, let us now look at a higher level of organization that concepts require in the long term memory, अब कुछ और अच्छा level, मतलब ये बिल्कुल basic level है, ये basic level है organization का, जहाँ पर आप schema, category, concepts के अंदर, अपना जो भी आपका content है, उसको organize करके रखते हो, अब इससे थोड़ा higher level of organization पर आते हैं, so in the year 1969, Alan Collis and Rose Cullion, 1969, Alan Collis and Rose Cullion, published a landmark research paper, in which they suggested that knowledge in long term memory is organized hierarchically, and assumes a network structure, इसको note down करो, ठीक है, इस एक point को, इस एक line को, आप note down करो, अपने notes में लिखो, ठीक है, देखो, आज मैं आपको notes बनवा देदियू, वापिस से, so what we are discussing, we are discussing, knowledge, representation, representation, and, organization, in memory, now what is knowledge representation and what is organization, this we have discussed so far, so ये आपको clear होगा, कि knowledge representation क्या होता है, और organization in memory क्या होता है, अब अगर हम first level of organization की बात करें, या initial level of organization of memory, so this we can do in the form of concepts, so this we can do in the form of concepts, आपके, ये देखो, Alan Collins and Ross Cullion, okay, so ये एक, मतलब एक तरीके का research papers publish करते हैं, और ये ऐसा बोलते हैं कि long term memory में, जो भी आप organize करते हो, वो hierarchically organized होता है, और उसमें एक network structure होता है, कैसा है वो, hierarchically organized content in long term memory, content in long term memory is hierarchically organized, hierarchically organized in a network, structure, ये note down करना है आपको, आपको भी ये चीज़ note करने, जिस तरीके से भी मैं note करवा रही हूँ, long term memory is organized hierarchically, and assumes a network structure, click and assumes a network structure, समझ में आ रहा है क्या एक चीज़ इस line के अंदर कही जा रही है, तो इसमें ये कहा जा रहा है कि मानलो, अगर आपका ये LTM है और इसमें आपके पास में कोई एक knowledge है, तो इस knowledge से दूसरा knowledge pass on होगा, just suppose knowledge B, इस knowledge से तीसरा knowledge pass होगा, just suppose knowledge C, और इसका एक पूरा structure होगा, इसकी एक पूरी hierarchy होगी, hierarchy समझते हो ना, कि एक से दूसरे को जब pass on होता है, for example, just for example, तो hierarchy में, जो है, इस तरीके से हमने content को organize करके रखते हैं, और उसका एक पूरा network structure होता है, ये hierarchy का just मैंने meaning बताया है, यहाँ पर इस hierarchy का क्या meaning है, और यहाँ पर इस network structure का क्या meaning है, वो हम समझेंगे, बस अभी इतनी चीज को note down करो, जो भी मैंने मदलब यहाँ पर आपसे note करवाया है, clear, इतना आपको note करके रखना है, now, what they mean by hierarchical organization of the content in the long term memory and a network structure, elements of this structure are called notes, इस structure में जितने भी elements होते हैं, उन्हें notes कहा जाता है, notes are concepts, while connections between notes are labeled relationships, which indicate category membership, और concept attributes, देखो, जो इस पूरे structure के elements हैं, वो कौन हैं, notes हैं, जैसे मैंने आपको कहा, कि यह जो हमारे Alan Collins हैं, और Rose हैं, वो क्या बोल रहे हैं, कि जो हमारा पूरा content है, long term memory का, वो organized है, hierarchy में और उसका एक network structure है, तो यह जो network का पूरा structure है, इसके जो elements हैं, वो notes की तरह काम करते हैं, clear, देखो, यहाँ पर समझो, just suppose this is your long term memory, okay, and you have different different categories, you have different categories, different concepts, different schema, यह आपका पूरा जो, मतलब long term memory का content है, यह organized है, अब यह organized है, एक hierarchy में, ठीके, इसकी जो है, एक पूरी hierarchy है, जिसकी वज़े से, एक network structure जो है, वो बन रहा है, clear, क्या बन रहा है, एक network structure बन रहा है, just suppose hierarchy कुछ इस तरह से है, just suppose, clear, तो यहाँ पर यह जो structure है, इसमें जितने भी elements हैं, वो उसके nodes की तरह काम कर रहे हैं, वो किसकी तरह काम कर रहे हैं, nodes की तरह, एक को दूसरे से connect कर रहे हैं, और इसी के साथ साथ में, जितने भी nodes हैं, वो concepts हैं, और जो connection है nodes के बीच में, वो एक relationship को दिखाता है, इसको आप बहुत अच्छे से समझोगे, अभी आगे हम एक flow chart देखने वाले हैं, कुछ इस तरीके से, तो आपको समझ मेंगा कि कैसे elements हैं, कैसे elements में structure है, hierarchy है और किस तरीके से सारे differentiated हैं, सबसे main चीज, basic concept आपका clear होना चाहिए, कि long term memory जो है, उसमें जितना भी element है, वो सभी एक organized form में होना चाहिए, बट जो 1969 में research हुई है, उस research में क्या कहा गया, यह जो Alan Collins वाली research हमने पड़ी, 1969 की है ना यह, 1969 की जो research है, उसमें क्या कहा जा रहा है, कि जो भी content है, वो hierarchy में है, और पूरे content के बीच में एक network है, just suppose कुछ इस एक तरीके का network है, कि सारा सब कुछ जो है, वो एक दूसरे से connected है, just suppose कुछ इस एक तरीके का structure है, या फिर just suppose कुछ ऐसा structure है, कि सारी चीज़े एक दूसरे से connected है, clear, now, हमने ये एक और चीज़ कही, कि जो organization है, वो concept के form में होगा, concept अपने आप में category होती है, category में schema भी आता है, तो अगर हम ये मान के चले, कि हमारी long term memory में जितना भी content है, उसको हमने category में बाढ़ दिया, कि just suppose हमने इसको एक category में बाढ़ दिया, इसको B में, C में, D में, E में, etc. कुछ इस तरीके से हमने उसको organize कर दिया, और ये सभी आपस में एक दूसरे से connected है, एक network है इन सभी के बीच में, networks के बीच में जो ये connection है, वो अपने आप में एक concept है, कैसे, देखो आप यहाँ पर, just इसे चीज को समझो, आपको सारी चीज क्लियर होगी, जैसे की, animals, now birds, ostrich, canary, fish, salmon, shark, इनके क्या characteristics होते हैं, तो जैसे birds हैं, तो birds के पास में wings होंगे, they can fly, they have feathers, ostrich, ostrich के thin legs होते हैं, tall होती है, can't fly, canary, sink कर सकती है, yellow color की होती है, but still, these all different categories, are a part of this whole concept, getting my point, these different categories, are part of a whole concept, animals कैसे होते हैं, जिनके पास में skin होती है, जो breathe कर सकते हैं, जो food eat कर सकते हैं, जो move कर सकते हैं, fishes कैसे होती है, इनके fins होते हैं, swims होते हैं, gills होते हैं, salmon, pink, edible, upstream में, मतलब जो upstream होती हैं, रिवर होगे रहा हैं, उसमें salmons होते हैं, shark, bite कर सकती है, dangerous होती, पानी में ये भी होती, shark भी पानी में होती, फिज भी पानी में होते हैं लेकिन ये सभी एजा होल एक कैटिगरी के अंदर कंसेप्ट के अंदर हमने इनको कैटिगराइज किया हुआ है तो बेसिक यहाँ पर कहना ये है कि आप इन सभी को देखो सभी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं animals की category में आप इनको डाल देते हो ठीके, आप इनको animals की category में डालते हो या animal एक अपने आप में concept है फिर आप उसकी अलग-अलग category बनाते हो कौन-कौन से animals हैं, जो पानी में रहते हैं कौन-कौन से जो terrestrial रहते हैं कौन से हैं, जो fly वगेरा कर सकते हैं फिर आपने उनके अंदर भी categories बना दी आपने उनके अंदर भी categories बना दी जैसे अगर मैं बात करूँ कि पानी में रहने वाले जानवर ठीके, पानी के अंदर जितने भी सारे जीव, जन्तु, animals सब रहते हैं clear? अब इनमें भी categories हैं इनमें जैस अगर आप एक तरफ फिश मान रहे हो तो फिश की भी अपनी अपनी categories होती हैं अलग-अलग fish होती ना पानी के अंदर फिर उसी के साथ में shark भी आप एक category में डाल देते हो तो different different categories हैं बट related कही ना कही सब एक दूसरे से हैं just suppose अगर मैं ऐसा बोलूँ कि मेरे जो memory है मेरी memory के अंदर मैंने बहुत सारा data store करके रखा है but there is a data जहां पर सारे dates को store मैंने किया हुआ जितने भी dates मुझे याद हैं वो logic को यहां मेरे अंदर जितनी values हैं वो यहां पर मेरे जितने life experiences हैं जब उनकी बात होती है तो वो वाली memory लेकिन सभी एक दूसरे से connected है just suppose अगर मैं बात करें मेरे किसी life experience की जो मेरे साथ में मतलब मेरा कोई ऐसा experience है when I feel so blessed clear? तो अब उस experience का कोई time period तो होगा कुछ ऐसा एक situation, कुछ एक scenario होगा कुछ एक इसाथ date, time, place होगा जब यह हुआ था तो मैं उसको किस से connect करूँगी? date से connect करूँगी उस event की मेरी life में क्या value है? उससे भी connect करूँगी तो मतलब यह है कि भले categories अलग-अलग हों बट network जो है वो सभी के बीच में है और एक network दूसरे network से connected है दोनों के बीच में relationship है यह यहाँ पर कहा जा रहा है यह 1969 के research के अंदर हम इस एक चीज़ को discuss कर रहे हैं ठीक है? उसी को आगे बढ़ाते हैं So in order to verify the proposed network structure of long term knowledge participants of experiments were asked to verify the truth of the statement such as canary is a bird or canary is an animal answer was in yes or no these were generally class inclusion statements in which the subject was word canary perhaps you know it is a bird and the predicate took the form is a मतलब यहाँ पर यह है कि इस एक network structure को समझने के लिए हमने हमारे मतलब long term memory या हमारी जो long term knowledge है उसमें network structure को समझने के लिए हमने एक experiment किया हमने उस experiment में पूछा कि canary एक bird है क्या? Canary is a bird या canary जो है वो एक animal है Canary एक bird है या canary एक animal है? हमने ये चीज़ पूछी और answer सरफ yes और no मैं आपको देना था तो यहाँ पर generally ये चीज़ कही गई कि these were generally class inclusion statements यहाँ पर हम किसी एक particular class की बात कर रहे हैं जिसमें जो subject है वो कौन है? Canary है और यहाँ पर जो predicate है वो क्या है? is a है मतलब in general इतना सारा कहानी समझने से better है कि जो एक चीज मैंने आपको explain करी यह और आपको detail और जादर describe किया गया है but the basic concept is this कि हमारे mind में जितना भी हमारी memory के अंदर जितना भी storage है हम उसको divide करके रखते हैं जैसे for example मान लो आपके phone में जो gallery है है न यह example में आपको पहले भी देती हूँ कि just suppose look at here this is your mobile phone okay now this is your mobile phone mobile phone के अंदर data होता है you can store you have a storage in every mobile phone there is a storage and in that storage what we do we preserve our data आपके mobile phone में एके storage होता है हना उसे storage में क्या होता है data होता है जैसे for example for example the data is divided as contacts your photos your documents okay and any kind of videos you have photos videos इसको combine form में भी ले सकते हो ठीके documents is a different path then there are some of the downloads that you have done in your mobile phone इस तरीके से यह हमने क्या किया यह हमने data को organize कर दिया जैसे मानला आप अपने gallery में photos देखते हो हना सबके phone में photos का एक section होता है हना app होता है तो आप photos देखते देखते आपको कोई document दिख जाए document दिखते देखते आपको कोई contact दिख जाए so that is not an organized way तो हम क्या करते हैं contacts के लिए एक पूरा separate column है downloads के लिए एक पूरा separate है मतलब क्या करते हैं हमारे phone में जो storage है हम उसको divide कर देते हैं छोटे छोटे parts में कि contacts हमारे यहाँ पर हैं जैसे मान लो कि आपको किसी का contact search करना है उसके लिए आपको photos में जाना पड़े और आपको पूरा देखना पड़े search करने से ना मिले so आपको वो चीज अच्छी नहीं लगेगी because simplest method क्या ऐसी दे phone में गए मतलब जहां से calling होगे रहा होती है वहाँ पर contacts में गए search किया and that's it clear लेकिन अगर ऐसा कुछ होता ही नहीं अगर इस तरीके से एक पूरा organized structure होता ही नहीं तो आपको किसी भी चीज को search करने में time लगता obvious है यानि कि आप जो है जो भी आपको यहां से चाहिए है वो आपको easily नहीं मिल पाता clear तो same चीज memory के साथ में होती है अगर आपके mind में आपने सब कुछ memorize करके रखा है memory के अंदर लेकिन अगर आपको data ही नहीं मिल रहा तो that doesn't make sense clear second चीज पर हम आते है कि data है हमने उसको different different columns में जो है मतलब bifurcate या divide करके रखा है बट यह सारी चीज़े एक दूसरे से connected है जैसे अगर हम बात करें photos, videos की तो they have a network, they are connected downloads, documents की हम बात करें तो यह आपस में एक दूसरे से connected होते है connected in the sense ऐसे कि आप कोई photo search कर रहे हो मान लो कि आप year 2020 में 15 December को अपनी family के साथ किसी trip पर गए थे this is a date, ओके, अब आप किसी मतलब इसमें आप जो है गए थे and that was a family trip that was a family trip, अब यह हम बात करेंगे सिर्फ इस photos की, चीके, बागी सारी चीज़ों को remove कर देंगे, चीके, अभी सिर्फ बात करेंगे photos की so just suppose की 15 December 2022 को 2020 को आप अपनी family के साथ में कहीं पर घूमने वगारा के लिए गये थे that was a trip, ओके और इस पर आपके सभी cousins वगरा सभी कोई थे so you have, you had a great time और बहुत सारी pictures वगरा आपने click करी, सब कुछ किया now you all made a WhatsApp group ठीके, आप सब ने क्या किया एक WhatsApp group बनाया और आपने कहा उस group पर सारी photos को send कर दो अब different, different आपकी जितने भी cousins वगरा families, जितने members में को सब उस photos को send कर देंगे कुछ photos आपके camera में भी थे okay, कुछ photos आपके camera में भी थे कुछ इसी के साथ में videos भी आपने बनाये थे अब videos जो थे वो थोड़ा सा file size ज्यादा था whatsapp पर send नहीं होता तो आपने उसको किसी और app से ले लिया आपने उसको क्या किया, किसी और app से ले लिया, वो कुछ आती है ना ऐसे google share में भी something है ना मुझे इतना नाम नहीं बदा, I am not that met high tech ठीक है, तो अब आपने उसको किसी sharing app से ले लिया, जैसे आपने उसको Bluetooth से ले लिया, Bluetooth से भी शायद इतनी बड़ी file नहीं आती होगी, but just for example मान लेते हैं कि आपने उसको Bluetooth से ले लिया तो अब आपका जो एक section था, आपका जो एक पूरा हम ये बुलें कि जो organization किया था उस organization में भी जो आपका एक पूरा section था, अब वो section again divided हो गया divided हो गया Bluetooth photos या videos में camera में और WhatsApp में, WhatsApp में images आएंगी clear, लेकिन कभी भी आपको अगर इन photos वगरा को देखना है या search करना है तो आप सीधे कि अगर होगे बहुत बार मतलब या option आते है phone में, मेरे phone में है, आपके में पता नहीं आता है कि नी you can just search date date search करते हैं ये सारे photos वगरा आपको देख जाएंगे या फिर आप WhatsApp में जाओगे WhatsApp में आप इस date में जाओगे तो आपको वो सारे photos मिल जाएंगे आप Bluetooth पे जाओगे आप इस date में जाओगे तो आपको वो सारे मिल जाएंगे मतलब photos के अंदर भी sub parts है photos का जो एक पूरा मतलब एक क्या बोलेंगे उसको file है, उसके अंदर भी different different files stored है और फिर ये date format में है कभी-कभी location के according भी आता है हमारे phone में automatically location ले लेता है न Google, एक तो ये date हो गया एक generally Google क्या करता है location भी ले लेता है और फिर वो location के हिसाब से save कर देता है just suppose जैसे आप गए थे मानलो आप भीम बेटका गए थे just suppose ठीक है आप कहां गए थे भीम बेटका भीम बेटका कहां पर है जल्दी बताओ मुझे comment section में भीम बेटका कहां पर है ठीक है so भीम बेटका is an MP अब आप लोग कहां गए थे भीम बेटका गए थे और भीम बेटका के इस तरीके से जो Google है वो automatically location को save कर देगा ठीक है आप कभी देखोगे मुझे नहीं पता आप ने देखा या नहीं देखा है बट कभी आप Google photos वगरा में जाओगे न तो वहाँ पर जो storage होता है वो location के हिसाब से भी होता है वो आपके places के हिसाब से भी होता है date के हिसाब से भी होता है और even different different तरीके से उसको जह हो लोग सेफ करके रखते है Google automatically यह चीज कर जेता that is technology clear so same चीज आपके memory के साथ में भी होती है कि वहाँ पर different different sections है फिर वो different different section के sub sections भी है but सब आपस में एक दूसरे से connected है सब जो है आपस में एक दूसरे से connected है now just suppose this is your memory just suppose this is human memory this human memory में एक कॉलम है dates का clear एक कॉलम है dates का that means कौन सी memory declarative memory एक आपका कॉलम है flash bulb memories का flash bulb memories you know कि कभी कोई पुराना एकाद कुछ ऐसा event याद आ जाए कोई picture एकदम से flash कर जाए और फिर आप उसको connect करते हो तो अब ये network connection इन दोनों के बीच में होगा या नहीं होगा obviously होगा है ना तो इसी तरहीके से memory होती है इसी तरहीके से organize होती है इसी तरहीके से knowledge represent होता है और इसी तरह से इसी तरह से आप क्या करते हो सारी चीजों को एक दूसरे से connect करते हो इसी तरहीके से आपकी memory organized way में होती है और अगर वो organized way में है that means कि आपकी memory बहुत शार्फ है, अगर नहीं है, that means आपकी memory उतनी ज़्यादा अच्छी, नहीं है, you need to improve it, you need to organize it, अगर सब खिचडी बना लोगे तो नहीं ढूट पाओगे, just suppose आपका phone है, और आपकी mobile phone में, आप gallery में जाते हो, और gallery में आपको आपको पहले तो 4-5 photos दिखनी है, ठीक है, पहले आपको photos दिखी, फिर एकदम से कोई contact आगया, फिर एक और contact आगया, फिर कोई video आगया, फिर कोई document file आगया, फिर photos आगया, फिर downloads आगया, फिर वापिस से contact आगया, तो आपको इसा लगेगा, you will be get frustrated, कि अरे ये क्या है, मैं अच्छी खास अपनी photo देख रहा हूँ, और ये एकदम से क्या ये सारा कुछ आने लगया, या मान लो आप contacts में जाओ, और आप contacts में search करो, मम्मी का phone number, आपने search पर डाला मम्मी, और मान लो, मम्मी की photo दिख जाए, ना कि contact मिले, बलकि मम्मी की photo दिखने लग जाए, तो कैसा लगेगा, obviously, मांगा कुछ, मिला कुछ, है ना, तो same चीज होती है, जब आपके organized memory नहीं होती है, आप मांगते कुछ हो, memory देती कुछ है, clear, तो इसलिए ये सारा सब कुछ करना बहुत जादा important है, memory का organized होना बहुत जादा important है, memory में जो knowledge है, वो represent हो सकेगा, तब ही होगा, जब आपकी memory कैसी होगी, organized way में होगी, तो उसके लिए बहुत सारे experiments किये गए, ऐसे notes, वगरा elements, ये सारे चीज़ा आपको बताए गई, but the most important thing जो आपको समझने है, मतला पूरे topic यंदर, that is, that part that I have explained you just, clear, now, a critical finding of such experiments was that, as the predicate became hierarchically more remote from the subject in a sentence, participants took longer time to verify that it is true or false, thus, people took ध्यान से सुनों, ठीके ये चीज़ कोई explain करने वाली नहीं, जो अभी मैंना आपको चाट explain करी उसी काई पाथ है, thus, people took longer to verify that canary is an animal compared to that which said canary is a bird, because bird is an immediate superordinate category in which canary is subsumed, while animal is a superordinate category which is more distant and remote from the concept canary, so according to this view, we can store all knowledge at a certain level that applies to all the members of a category without having to repeat that information at the lower levels in the hierarchy, मतलब in short, इनका कहना ये था कि हम क्या कर रहे हैं, हम information को एक hierarchy में बना के रखते हैं कि one है, then here will come two, then here will come three, and then here will come four, that's a kind of hierarchy, clear, कि मतलब पहले कोई एक बड़ी information, फिर उस से छोटी, फिर उस से छोटी, फिर उस से छोटी information, इसी तरही के से कुछ हम उसको create करके रख रहे हैं, ताकि जब हमको कोई information चाहिए, तो हम उसको पूरा उपर तक जो है connect कर पाएं, clear, मतलब जितनी भी category applies to all members of a category, without having to repeat that information at the lower level in the hierarchy, जहां जितनी information required है, उतनी information आपको मिल जा, और बार बार repetition of information ना हो, that is something they are trying to convey you, clear, now, next comes concept of cognitive economy, so this ensures a degree of cognitive economy, which means maximum and efficient use of the capacity of long term memory, with minimum redundancy, तो इससे क्या होगा, कि आपकी जो cognitive economy, बतलब इसे एक पूरे concept को cognitive economy कहा गया है, कि जिससे high degree of cognitive economy होगी, और आप अपनी capacity को जादा से जादा use कर पाऊगे, और minimum redundancy, यानि कि फाल्तों चीजों में आपका time जादा waste नहीं होगा, तो जैसे मैंने अभी आपको एक पूरा, बतलब यहां पर ऐसे graph समझाएता ना, कि जैसे for example, आपका phone है, phone के storage में आपका data है, now this data is divided, this is divided among photos और gallery, videos, documents, downloads, contacts और भी ऐसे बहुत सारा, ठीक है, तो इस तरीके से आपके पूरे phone का storage divided है, और यह फिर सब divided भी है, जैसे अगर हम photos की बात करें, तो photos जो आपके camera से लिए गए हैं, जो आपने Bluetooth से लिए हैं, जो आपकी WhatsApp images हैं, जो आपने maybe Instagram से save किये हुए हैं, clear, तो यह इनका भी subdivisions हैं, और यह सभी आपस में एक दूसरे से connected है, आप WhatsApp में कुछ images को अगर download करते हो, तो वो WhatsApp downloads के अंदर भी आजाता है, clear, WhatsApp documents के अंदर भी आजाता है, तो यह उसके subdivisions हैं, और सभी एक दूसरे से connected हैं, और यहाँ पर आप एक hierarchy भी देख पा रहे हो, कि एक चीज़ के बाद दूसरी चीज़ आ रही है, clear, तो यह क्या हो रहे है, एक hierarchy हो रही है, आप यहाँ पर अगर आपको कोई भी चीज़ चाहिए, आपको कोई photo chaser से मैंने आपको example दिया, तो आप directly उस एक चीज़ पर जाओगे, आपको वो चीज़ मिल जाएगी, बहुत बार, बट सारी चीज़ एक दूसरे से related है, और concept category है, category concept है, जो हमने पढ़ा था, तो उसको आप ऐसे समझो, कि जा suppose data is a concept, ओके, and photos, videos, documents, downloads, these are the categories, these are the categories, but now, when we see these sub-categories of photos, so photos again become a concept, मतलब data concept है, data की ये सभी categories है, लेकिन यहाँ पर हम photos की भी categories देख पा रहे हैं, तो जब अगर इसकी category है, तो photos अपने आप में concept बन गया, और ये फिर से उसकी categories बन गी, और इसमें, इस कैमा का मतलब क्या है, concept category मैंने आपको बताया, इसमें, इसकैमा का मतलब क्या है, कि जैसे मान लो, मैंने आप से कहा, कि जब आप भीम बेटका अपनी family के साथ, ट्रिपर गए थे घूमने के लिए, तो तब क्या हुआ था, तो एक सबसे पहले भीम बेटका का पूरा photo, और आपकी पूरी family का एक पूरा आप scene जो है, अपने mind में create कर लोगे, that is the mental framework, clear, तो वो आपका schema होता है, या मैं आप से बुलूँ कि जब आप first day अपने school में आये थे, तब आपने कैसा feel किया था, तो सबसे पहले school और आप अपना एक पूरा scenario, या अपने mind में create कर लोगे, that is also a schema, तो schema concept category हमने पढ़ा, इसके बाद में जो आपका hierarchical model है, जो hierarchy वाला model है, नाट्रो की structure है, वो कुछ इस तरीके से है, कि हम हमारी memory में अगर hierarchy बना के रखें, और उन सभी का एक structure हो, जो सभी एक दूसरे को एक दूसरे से connect करते हैं, तो confusions कम होंगे, time wastage कम होगा, और हम जो भी, मतलब important information है, उसको quickly हम, मतलब जो है receive कर पाएंगे, clear? So this is all about your, knowledge representation, organization of memories, में दो चीजों की हमने बात करी, एक मैंने concept आपको बताया, दूसरा cognitive economy की हमने बात करी, यहाँ पर cannery is an animal, cannery is a bird, that's just something, की बहुत बार आप question को सुनगे, confused हो जाते हो, और वो होता है, that's a normal thing, कि आप कभी भी confused हो जाओ, लेकिन अगर आपको time ज्यादा लग रहा है, question को answer करने में, then that's a problem with memory, लेकिन अगर आपको कुछ ही seconds लग रहा है, answer करने में, then your memory is perfect, clear, now next comes your concept of dual encoding, now what is this, so far we have discussed the concept as a unit of representation of knowledge in the long term memory, and looked at the various ways in which concepts gets organized, does this mean that knowledge is encoded only in a word like format, or can there be any other ways of encoding, अब देको question यह है, कि अभी तक हमने discuss किया, कि knowledge को कैसे represent करना है, long term memory में, concept क्या है, concept को कैसे organize करके रखना है, पर क्या इसका मतलब सरफ इतना ही है, कि knowledge को आप सरफ एक category, या एक concept में, divide या एक format में, जो है मतलब organize कर जाते हैं, and that's it, कि आप knowledge को किसी और तरीके से भी encode किया जा सकता है, तो वो अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे, dual encoding के अंदर, clear? So it has been shown that information can be uncoded, in a perceptual format, or in terms of images, अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है, कि देखो, अगर आप dates वगरा को याद कर रहा है होते हैं, इसका मतलब यह नहीं है, कि सिर्फ एक dates की ही category होगी, या फिर अगर आप कोई life experience को याद कर रहा है, तो सरफ उस से related कोई memory होगी, बहुत बार हमारे mind में, जो भी data या जो भी information होता है, हम उसको images के, या perception के form में भी encode करके रखते हैं, कैसे देखो, आपको समझ मैंगा, मैंना आपको पहले disclaimer दिया था न, जैसे जैसे पढ़ोगे सारी चीज़ क्लियर होगी, तो अभी पढ़ते चलो, एक image एक concrete form of representation, फिर से बोलू, ध्यान से सुनना, ठीक है, एक image क्या है, एक concrete form of representation, जो आपको उस object के attributes से perceive करवाता है, फर एक्जाम्पल, जैसे फर एक्जाम्पल, एफ आपके माइंड में एक दम से एक पूरा यूनिवर्स दिखने लगेगा, ठीक है, उस यूनिवर्स में आपको एक आर्थ भी दिखेगा, सब रोटेट करते हूँ, एक दम से यह चीज़ क्रिएटल, मतलब अगर मैं बोल रही हूँ, तो वो मेरे माइंड में सारा सब को चल रहा है, तो वो सेम चीज़ आपके साथ भी होती, कि जैसे ही मैंने किसी चीज़ के बारे में बोला, तो सीधे एक mental representation उसका आपका हो गया, और उसके attributes आप पता करने लगे, जैसे अगर अर्थ है, तो अर्थ is revolving around on its axis, clear? और इसी के साथ साथ में आर्थ rotate भी करता है, बाकी और भी धेर सारे planets हैं अपनी अपनी जगा पर, फिर एक center में आपको एक sun दिखाई देने लग जाएगा, sun is giving light, मतलब sun जो है, तो उनको light किसे मिल रही है, sun से मिल रही है, तो इस तरह से उनके attributes क्या है, वो भी आपको सारे पता लग जाते हैं, हम हमेशा जो है कुछ इस तरीके से एक imagine करते हैं, कि this is a kind of universe, तो यह यहाँ पर center में sun है, फिर यह इसके around मतलब ऐसे धेर सारे जो है, हमको planets दिख रहे हैं, clear, ऐसे मतलब एक just imagine, हाना, एक imagination में हम चले जाते हैं, और फिर इनके attributes जो भी हैं, वो सब हमको दिखना start हो जाते, kind of mental framework, clear, स्कैमा पढ़ा था ना, तो उसी से related हैं, if you were to come across the word school, an image of your own school will get generated, मानलो आपको बुला जाए, तो एकदम से school की image आपके सामने आजाएगी, चाहे आपका school हो, या जैसा school आप चाहते थे, अभी आप at present जिस भी school में हो, but the kind of school that you have imagined, कि इस तरीके का मेरा school रहे है, या इस तरीके का मेरा school होता, या जिस भी school में आप हो, तो एकदम से उसकी image आपके सामने आजाएगी, in fact, almost all concrete objects and concepts generate images, and the knowledge related to them is encoded both verbally as well as visually, तो generally हर एक object या हर एक concept से related images, उससे related knowledge है, उसको हम अपनी memory में encode करके रखते हैं, कुछ objects verbally होते हैं, कुछ visually होते हैं, बोथ, verbally और visually दोनों तरीके से, इसको dual coding hypothesis कहा जाता है, जिससे pavio ने दिया था, इस concept को किस ने दिया था, pavio ने दिया था, so that's a just basic concept, dual coding hypothesis, जिसका मतलब ये है, कि जैसे ही मैंने किसी object या किसी concept, मैंने mango बोला, इकदम से mango की image आपके mind में आ जाएगी, मैंने house बोला, एकदम से house की image आपके mind में आ जाएगी, मैंने indian flag बोला, तो आपको एकदम से indian flag की image आपको दिखने लग जाएगी, clear, तो इस एक तरीके से क्या होता है कि हम objects को लेके, concrete objects को लेके, हम क्या करते हैं, images, उस related knowledge को encode करके रखते हैं, verbally भी और visually भी, कि अगर मैं flag बोल रही हूँ, तो flag की image भी आगे, और फिर मैं बता भी पारे हूँ कि flag में, Indian flag में 3 colors होते हैं, saffron होगा, white होगा, एक जो है, मतलब center म मैं अपको explain भी कर सकते हूँ, verbally, एक image भी है, and at that I can say verbally also, clear, so इसको dual coding hypothesis कहा जा था, इसको payview ने propose किया था, ये third point है, आप अपने notes में लिख लेना, clear, payview लिखना सामने dual coding hypothesis, now according to this hypothesis, concrete nouns and information related to concrete objects are encoded and stored in the form of images, while information related to abstract concepts assume a verbal and a descriptive code, इसका hypothesis के according, जो आपकी concrete nouns या जो concrete informations होती है, किसी objects से related, उसको थो आप encode कर लेते हो, store कर लेते हो, images के form में, लेकिन कुछ ऐसे information होती है, abstract concept के बारे में, किसके बारे में, abstract concept के बारे में, जिसमें आप verbal और descriptive code को assume करते हो, इसको हम समझेंगे कुछ examples के साथ में, कि ये एक जीज़ कैसे होती, like for example, if you are asked to describe a bird, the first thing that happens is that an image of a bird is generated and based on this image you described a bird, but on the other hand, if the meaning of concept like truth or honesty will have not such accompanying images, मैं आपको बोलू, मैं आपको बोलू, मैंने अभी अपकी example ती है ना, flag, if I gave you a concept Indian flag, तो आपको flag की image भी अपने mind में दिखेगी और आप उसको describe भी कर सकते हो, but if I say truth, if I say honesty, तो आप उसको imagine नहीं कर सकते हो, उसकी कोई image आपके mind में नहीं बनेगे, but you can explain it, कि truth क्या होता है, honesty क्या होता है, courage क्या होता है, proud क्या होता है, for example, if I say, if I say, कि when you will become an I.S. officer, just for example, if I say, कि when you will become an I.S. officer, your parents will be so overwhelmed and they will feel so proud, clear? if I say this, or yeah, मैं आप से कहूं कि, जैसे ही, for example, for example, just take another example, ऐसी कोई की example ले लेते हैं, कि there was my friend, ठीके, there was my friend, मेरे कोई एक फ्रेंड है, और वो I.S. officer बन जाती है, clear? वो I.S. officer बन जाती है, तो उसके जो parents होते हैं, वो बहुत emotional हो जाते हैं, उनके आँखो में आसू आ जाते हैं, और वो बहुत ही खुशी और proud और emotions के साथ में अपनी बेटी को hug करते हैं, If I said this, आपके माइड में पूरी mental images चल रही होंगी, ठीक है? आपके माइड में पूरी mental images चल रही होंगी, even मेरे माइड में भी चल रही हैं, that's psychology, that's simple as it is, clear? But if I say, if I say, कि आपका IS clear हो गया, आपने UPSC exam clear कर लिया, आपका IS exam clear हो गया, यह जो भी आप बने चाहते हैं, आपका doctorate है, आपका law है, जो भी है clear, वो exam आपका clear हो गया, and I am feeling so proud of you, or you are feeling so proud, So आप उस एक चीज को imagine कर पा रहे हो, क्या कि जैसे आप imagine किसी flag को कर पा रहे थे, किसी bird को कर पा रहे थे, किसी parents को कर पा रहे थे, क्या आप proud को feel कर, मतब mind में अपने mental framework बना पा रहे हो, क्या मैं आप से कहूं कि मैं हमेशा truth, हमेशा सच बोलती हो, तो क्या आप उसकी कोई image अपने mind में बना पा रहे हो, no, so that's a kind of abstract concept, कि जैसे truth है, honesty है, meaning पता है, but you can't make images of that in your mind, तो ये होते हैं वो आपके abstract concept, अब हमारे mind में दोनो ही concept है, ये concrete भी है, abstract भी है, so any information which has been encoded verbally as well as in the form of images is recalled with greater ease, information which has been encoded and stored in the form of images leads to the development of mental models, there are many routine tasks which require mental models, clear हो रहा है, आरा समझ में क्या एक चीज, तो जहां पर, जहां पर आप किसी भी concept या किसी भी information को ले के image भी बना लेते हो और उसको verbally भी बता पाते हो, तो वो चीज बहुत easily आप recall कर पाते हो, if I say Indian flag, तो आप उसको mind में imagine भी कर पा रहे हो, आप उसको बता ही पा रहे हो, but if I say honesty, you can only describe it, but you can't make image of that in your mind, तो जहां पर आप images और verbal information दोनों साथ में कर पाते हो, that comes under the concept of mental models, यहां पर हम mental models की बात करते हैं, कि और ऐसे बहुत सारे टास्क होते हैं, जिसमें mental models require होते हैं, तो यहां पर जो हमने dual coding hypothesis पढ़ा, उसमें आपको दो चीज़े जिने encode भी कर सकते हो, जिने images के form में store भी कर सकते हो, लेकिन abstract concepts जो होते हैं, उसमें आप verbal ही बस कर सकते हो, बट आप उसको assume image को नहीं कर सकते हो, तो यह दो चीज़े आपको याद रखनी, dual coding hypothesis में, first is concrete object, second is abstract objects और abstract concepts, third I told you mental models, mental models का मतलब क्या, कि जहां पर आप information को imagine भी कर रहे हो, encode भी कर पा रहे हो, बतला verbally भी बता पा रहे हो, और यह mental models हमें बहुत सारी जगा, use भी होते हैं, like for example, following a road direction, assembling a bicycle, or even preparing to cook an exotic dish from instructions given in the cookery book, required that special mental models are created from verbal description, just suppose, now just suppose, here is your home, यह आपका घर है, और आप अपने घर से, just suppose, ऐसे ही, किसी reason से, या कुछ भी चीज से, आप यहां पर, कहीं पर घूमने आए हो, ठीक है, आप इस एक जगे पर हो, just suppose, this is lake, clear, आपको बता है, भोपाल में लोग लेक वियू बहुत जाते हैं, भोपाल में धेर सारे lakes हैं, कभी भी घूमना होता है, सब लेक वियू चले ज just suppose, just suppose, ऐसा हो जाता, घूमने फिर ने जाओ, तो कोई ना कोई relative मिल जाता है, आपको आपका कोई relative मिल गया, ठीक है, आप, just suppose, आप कौन हो, आप हो B person, और ये R person आपका relative है, ठीक है, और आप बड़े अच्छे से आप से मिले और इन्हों ने पुछा चलो, ठीक है, तो मुझे घर जाना है, मुझे घर के लिए रास्ता बता दो, ठीक है, तो अब आपके मन में आपके घर का एक mind map है, पूरा mind map है, कि just suppose, आपको यहां से ऐसे जाना है, then you have to take right, okay, then just go, here take the left, then again turn left and this way, straight, right, ठीक है, जैसे यहां पर जाओगे, तो आप मेरे घर पर पहुच जाओ तो एक mind map पहले ही आपके मन में बन जाएगा, ठीक है, जैसे for example, मान लो मैं हूँ, मुझे से भी कोई मेरे घर का address पूछे, तो मैं क्या बताओगे, कि पहले आपको इस area से बिलकुल straight जाना है, तो मैं पूरा नहीं बता सकती है, तो आप लोग को मेरा घर पता चल जाएगा तो आपको क्या करना है, जैसे for example, if I say, there is a square, ओके, इस square से आपको बिलकुल straight जाना है, around आपको 4-5 km जाना है, then you have to turn right, there is a store, there is a bus stop also, then from there you have to turn right and then you have to go left from a petrol pump, just for example, and behind that there is my home, clear, और यह मैंने जूट बताया है, ठीक है, तो just suppose ऐसे मैं आपको बोलूँ, तो आपका एक पूरा mind map जो है, वो मन में बन जाएगा, पहली चीज़ तो address को लेके, फिर उसके बाद में आप वहाँ पर क्या दोगे, instruction दोगे, तो यह mental models हमको बहुत बार use आते हैं, कभी खाना बनाया है आप लोगों ने, बताओ, कभी भी आपने खाना बनाया है, घर मे कोई भी चीज, कोई special dish आपने बनाई है, रो रो के नहीं, अच्छे से, अपने मन से आपको कभी मन हुआ, क्या मैं कुछ अच्छी चीज बनाता हूँ, या बनाती हूँ, तो क्या होता है, जैसी आप वो कुकरी बुक से, या YouTube से, आज कल कोई कुकरी बुक मुझे नहीं होती है, मुझे नहीं पता आपके साथ होती है, या नहीं, I am like thinking, everything, कि पहले मैं क्या गरूँगी, पहले कूकर रखूँगी, फिर उसमें बर्यानी बनाती हूँ, थिक है, उसको रखूँगी, फिर उसमें यह, यह, समान डाल दूँगी, उसके लिए मुझे इतने सारे जो ह काम को करने से पहले, एक mental model जो है, वो हमारा create हो जाता है, और उसके लिए mental models बहुत जादे important भी होते हैं, clear, mental models का होना भी उतना ही जादे important है, तो इस तरहीके से mental models जो हैं, वो हमको use होते हैं, now, mental models therefore refer to our belief about the manner in which our environment is structured and such beliefs are formed with the help of concrete images as well as verbal descriptions, तो जो mental models होते हैं, वो हमको एक मतला जिस environment में हम रहते हैं, या जो भी हमारी surrounding है, उसे एक structure के बारे में भी information देते हैं, और ये चीज़ कैसे होती है, images के through भी और verbal explanations के through भी, so that is all about your mental models, I hope so, ये सारी चीज़े clear हो गई होगी और इसमें आपको कोई भी doubt नहीं होगा, clear, so this is all about your knowledge, representation and organization, I hope so, सारी चीज़े clear हैं, अब just a quick review, पूरा, जो भी पढ़ा, एक बार फटा फट से सारी चीज़ों को recall करेंगे, और बहुत short में करेंगे, ठीके बिलकुल जादे details में ही, पढ़ाती ही बहुत details में हो लेकिन एक बार revision, quick revision, okay, so, just look at this, so we have discussed knowledge, representation and organization in human memory, बिलकुल short में, knowledge, representation and organization in human memory, और इसी के साथ में ह एक हमने concepts को discuss किया, इस concepts के अंदर हमने categories को पढ़ा, clear, we have discussed schema, ये हमने discuss किया, इसी concepts के अंदर हमने एक और model discuss किया, hierarchy वाला, okay, कि कैसे आप hierarchy में पूरी memory को organize करके रखते हो, और इन सभी के बीच में एक network structure होता है, clear, इसके बीच में क्या होता है, एक network structure होता है, next, we have discussed the dual coding hypothesis, lastly, we have discussed the mental models, so basic, basic क्या है, कि long term memory में इतना सारा data है, data को खिचडी नहीं बनाना है, data को अलग-अलग preserve करके रखना है, ताकि जब जो information चाहिए, वही information मिले, क्योंकि मांडो, आप mango चाहे, आपको मिल जाए, दूद, पीने को बॉन वीटा मिला के, तो खुशी नहीं मिलेगी, चाहे की बात अलग होती है, ठीक है, तो इसी लिए क्या एक चीज करना है, कि जो चीज की requirement है, वही मिले, उसके लिए organize करके रखना है, ओके, organization is must, organize होगी, तो knowledge को represent कर पाओगे, इसे अपनी daily life में use कर पाओगे, clear, तो इसी लिए memory को organize करना, represent करना is important, कैसे कर सकते हो, concepts में divide कर सकते हो, concept को categories में divide कर सकते हो, schema के form में use कर सकते हो, hierarchy और network रहेगा, तो connect करना easy हो जाएगा, connect करना easy होगा, labeled relationship होगी, तो आपका time waste नहीं होगा, आपको ज़्यादा time नहीं लगेगा, memorize करने में, dual coding hypothesis के अंदर दो चीजे पड़ी, एक concrete और एक abstract, अगर आपके पास में concrete object को लेके information है, तो आपके mental models भी बनेंगे, और आप उसको verbally explain भी कर पाओगे, यानि images भी आपके mind में बनेंगे, आप उसको verbally explain भी कर पाओगे, abstract जो concepts होते हैं, उसकी images नहीं बनती, बस आप verbally उसको explain कर पाते हो, example, trust, honesty, courage, proud, etc. Is it clear? I think everything is clear, clear, तो बस एक बार आप उसको अच्छे से read करो, और जहां मैंने बोला कि वो जादा unnecessary चीजों को विल्कुल नहीं पढ़ना, तो उसको मत पढ़ो, जो मैं बोल रहे हैं, उसको उतना उतना पढ़ो, concept को clear रखो, ये वाला concept नहीं, पूरे lecture का जो concept है, उसको clear रखो, और इस चीज़ में work करो, सबसे simple सी चीज़ है, आप कुछ psychology के student हो, तो आपके साथ में तो psychology बहुत अच्छी होनी चाहिए है, तो इसलिए अपनी memory को कैसे organize करना है, कैसे उसको sharp बना सकते हो, खिचडी मत बनाओ, लेको इसका एक और example देती हूँ, बहुत बार जनरली बच्चे क्या करते हैं, जैसे पढ़ाई करते हैं तो exam exam आने वाले हों, या stress में हों, या बहुत सारा ऐसे बच्चे होते हैं, जो बहुत confused होते हैं पढ़ाई को लेके, अभी तो आप मतलब school level पर हो, अभी आप graduation में जाओगे, तब आप और confused होगे, फिर आप graduation में और आगे पढ़ाई करोगे, तो आप और confused होगे, आप confused ही रहोगे, आप बहुत time तक confused रहोगे, जब तक आपका एक पूरा career set नहीं हो जाता है, तो उस confusion में, जनरेल मैंने देखा ऐसे, बहुत सारे students को देखा है, आप लोगों में भी बता रहे हूँ, कि क्या करते हैं, बहुत सारा कुछ पढ़ लेते हैं, जब exam exam आने वाला होता है, तो unnecessary भी पढ़ लेते हैं, और बहुत बहुत सारा कुछ चुचो है, पढ़ते रहते हैं, ये भी पढ़ लेते हैं, ये भी पढ़ लेते हैं, उससे क्या होता, दिमाग में बन जाती, खिचड़ी, आप किसी competitive exam के लिए अगर कभी prepare करो, या किसी भी exam के लिए prepare करो, not in school, school, school में तो क्या होता है, कि एक syllabus है, confined syllabus है, उतना हमको पढ़ना है, उस syllabus में जितना important है, हमको उतना पढ़ना है, बड़ जब आप जैसे किसी चीज़ की preparation करोगे, competitive वगेरा की, तो आप देखना कि market में बहुत सारे sources होते हैं, मैं आपको एक example दूँ, UPSC का, आप अगर UPSC की बढ़ाई कर रहे हो, करने वाले हो, सोच रहे हो करने का, नहीं भी कर रहे हो, या कोई और exam की preparation कर रहे हो, law की preparation कर रहे हो, या किसी भी चीज़ की, तो आप देखो market में बहुत सारे sources हैं, पढ़ने के लिए, धेर सारा material, धे हम सारा कुछ इतना सारा material इखटा कर लेते हैं, कि वो हमारे दिमाख में बन जाती खिचडी, आगे का पढ़ते जाते हैं, पीछे का सब भूलते जाते हैं, और मैंने आपको बताया कि memory strong करने के लिए एक formula है, क्या है, analyze, understand, meaning, किसी भी concept को बार बार समझो, analyze करो, उसको सारी इसो सा, examples वगिरा से relate करो, और उसके meaning को बहुत अच्छे से समझो, अगर आपने उसका meaning समझ लिया, आपने उसको बार बार revise किया, तो आपको वो चीज याद हो जाएगी, levels of processing में आपने पढ़ा, एक होता है shallow level of processing, एक होता है deeper level of processing, तो अगर आप deeper level of processing कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या है, कि आपका concept बहुत clear है, और अगर आपका concept बहुत clear है, और आप deeper level of processing कर लिये हो, तो आपकी memory से वो data कभी जाएगा ही नहीं, बस आपको उसको बार बार revise recall करना है, जैसे for example मान लो, आपने कोई घड़ी खरी दी, ठीक है, कोई watch आपने purchase करी, अब उस watch को अगर आप पहनो, ठीक है, अगर उस watch को, आप पहनो, तो तो उसका use है, अगर आप उसको किसी corner में अपनी cupboard के रख दो, और वो रखी रहे सालो साल, तो उसका कोई use है क्या, नहीं है use, तो same way में अगर आप कोई पढ़ाई कर रहे हो, या आप कोई कुछ भी काम कर रहे हो, तो deepest level of processing आपको करना है, उस deepest level of processing से क्या होगा, कि आपका जो data है, वो आपकी memory में long time तक रहेगा, long time तक data है, तो उसको organize रखो, जैसे मैं आपको example दे रही थी न, competitive exam का, कि अगर आप इतना सारा material से पढ़ रहे हो, तो वो organized way में होना चाहिए, उसका revision होना चाहिए, पर हम क्या क करते हैं, हम पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, और वो organized way में नहीं होता, और अगर वो organized way में नहीं है, तो जब आप question paper में, मतलब जब exam देने जाओगे, और question paper सामने आएगा, तो question पूछ कुछ रहा होगा, आप answer कुछ और दे दोगे, क्योंकि क्यों आपने memory के human memory का, आप इसको अगर अच्छे से पढ़ते हो, तो आप इससे अपनी memory को sharp कर सकते हो, आप इसके through, आप अपनी memory को improve कर सकते हो, clear and that will be so helpful for you, so I hope so, सारी चीजे clear हैं, और इतना सारा जो मैंने आपको आज ग्यान दिया है, वो भी आपको clear होगा, without any doubt, still कोई भी doubt है, तो तो फिर आप मुझसे comment section में पूछना, आपके सारे doubts को मैं वहाँ पर भी answer करूँगी, आपने eyewitness के बारे में सुना है, eyewitness समझते हो ना, आखो देखी कोई चीज, ठीक है, तो that is a kind of eyewitness, जैसे मानलो for example, कहीं पर कोई party हो रही थी, और आप भी उस party में थे, तो party में क्या क case वगेरा अगर चल रहा है, तो उसमें eyewitness को बहुत ज्यादा importance दी जाती है, कि किसी ने अगर आँखों से उसे, अपनी आँखों से उसे चीज को देखा है, किसी incident को witness किया है, तो उसकी जो testimony होगी, मतलब वो eyewitness जो बताएगा, उसको बहुत importance दी जाएगी, जैसे for example, मानल कोई accident हो जाता है, कोई car accident हो जाता है, just suppose, clear, आपके सामने कोई car accident होता है, और इस car accident में जो भी person होते हैं, उने बहुत ज्यादा चोट लग जाती है, मतलब विलकुल खदरनाक वाल accident हो जाता है आपके सामने, तो आप थे वहाँ, आपने देखा था, you are eyewitness, समझ रहे हो, that's a kind of eyewitness, अब मान लो अगर उस criminal proceeding में आपको बुलाया जाए कि भाई आपने देखा था, तो आप कोट में आओ और कोट को बताओ कि आपने क्या देखा था, तो आप जो भी बताओगे, उस एक चीज़ को भी importance दी जाती है, clear, आया समझ में, तो इसलिए eyewitness से मैं आपको कोट अब देखो, it is considered to be the most reliable evidence for or against the accused, मान लो आपके सामने कोई चोरी हो जाती है, या आपके सामने किसी भी तरह का कोई case हो जाता है, maybe किसी तरह का कोई murder कर दिया जाता है, मतलब देखो, खदना खदना चीज़े हैं, but थोड़ा समझने की कोशिश करो, है ना, कि अगर मान लो आप अपने school में हो, है ना, मान लो, सर्फ मानना ही है, ऐसा बिलकुल reality में नहीं जाना, आप लोग reality में चले जाते हो ना, ऐसा बिलकुल नहीं करना है, यहीं रहना है, यह कहीं नहीं जाना, बस imagine करना है, जो भी मैं बोल रहा हूं, उसको imagine करना है, जैस आप अपने school में हो और आपके school में एक criteria है कि जिस भी student के 60% के उपर marks होंगे 60% plus marks होंगे उसी student को admission मिलेगा आप किसी काम से principal office में बैठे हुए थे किसी काम से आपको principal ने बुलाया था में भी किसी भी reasons है ठीक है और आप देखते हो कि principal office के अंदर कोई parents आते हैं और मैं फिर से बोल रहे हुए सिर्फ imagine करना अपने principal को गुनेगार मत मान लेना सिर्फ imagine करना है आप principal office में आप देखते हो कि principal office में कुछ parents आते हैं वो principal से यहां पर बैठ के बाते करते हैं और उनके जो उनका बच्चा था उसके 45% ही marks थे तो वो उनको एक्स्ट्रा पैसे दे देते हैं मतलब मान लो वन लाक रुपीज दे देते हैं या 50,000 रुपीज दे देते हैं कि आप आपको principal ने पैसा लिया है और उसके बारो में पता जाता है पुलिस को छी को सा पता च गया us चोटे से बच्चे न्यों क्लास लेए था आप बड़े हो कहाँ बुलाया जाएगा आपको को इनने पैसा लिया था क्या बात हुई तब आप कौन हो गया आआप आई आईविटनेस होगे और आपकी बात को यहां पर बहुत इंपोर्टेंस दी जाएगी उसको रिलाइबल एविडेंस की तरहा माना जाएगा यहां पर हम बात करें उन आईविटनेस की जो अपने आखों के सामने किसी भी चीज को होते हुआ देखते है तो what is the impact on their memory? Just suppose आप a person हो, आपने किसी incident को देखा For example, आपने किसी incident को देखा, तो आपकी memory को समझ जा रहा है यहां पर आपकी memory को समझ जा रहा है And that is the eyewitness memory यहां आपकी memory की बात हो रही है आरहा समझ में आप eyewitness हो Now what happens? So some experiments had been carried out by Loftus and her colleagues during the mid 70s Showed that the eyewitness memory is susceptible to many flaws अब यहां पर यह एक चीज़ कही जा रही है कि हम generally क्या करते है हम eyewitnesses को बहुत जादे importance देते है कि eyewitness है, तो eyewitness अगर मतलब यहां पर है तो वो हमेशा सच ही बताएगा जो उसकी आँखों के सामने हुआ, वो उसी एक चीज़ को बताएगा तो इनको एक फिल्म दिखाई जाती है उस फिल्म के अंदर एक कार एकसिडेंट दिखाया जाता है क्या दिखाया जाता है? कि एक कार का एकसिडेंट हो गया मान लो आप हो eyewitness, आप लोग सभी, जितने भी सभी ये वीडियो दिख रहे हो आप सभी eyewitnesses हो और यहाँ पर आपको मैं एक मूवी दिखाती हूँ मैं हट जाती हूँ यहाँ से ठीक है? और उस मूवी में कार एकसिडेंट होता है clear? now, this was followed by some questions अब मूवी दिखाती है? अब मूवी के बाद में आप से कुछ कुछन पूछी जाएंगे दो तरह के question है पहला question है How fast were the cars going when they smashed into each other? दो कार है, एक इधर है, एक इधर है दो नों आपस में आ रहें थी और smash भिढ़ जाती है आपस में ठीक है? तो पहला question यह है कि कार कितनी तेज थी जब वो smash करती है जब वो क्या करती है? smash करती है इसी से related दूसरा question है बस smash को बदल के contact कर दिया जाता है ठीक है? smash को बदल के क्या कर दिया? contact कर दिया मतलब पहला question यह था कि जब कार भिढ़ती है तो उनकी speed कितनी है? दो यह भिढ़ना और smash होना यह मैं इसलिए गोल रहे हैं क्योंकि यह words का मतलब importance है यहाँ पर और दूसरा है कि जब कार आपस में एक दूसरे से टकराती है देखो कितना अच्छा words है टकराती है ठीक है? तो जैसे ही contact करती है टकराती है तो कार की speed क्या थी? एक मैं आपसे बोल रहे हूं कार जब आपस में smash करती है तो कार की speed कितनी थी? कार जब आपस में contact करती हैं तो speed कितनी थी हिंदी में बताओ कार जब आपस में भड़ती हैं तो speed कितनी थी और कार जब टकराती हैं तो speed कितनी थी clear अब ये दो तरह के question आप से पूछे गए now those who were asked the first question estimated the speed of the car as 40.8 mph जिन से पूछा गया था कि मतलब ये एक general question था इसमें कोई car speed का कुछ भी नहीं था बस film दिखाई गई कि car आ रहे हैं और आपस में टकरा गई accident हो गया clear मतलब accident हो जाता है car accident बस इतना ही दिखाया movie के अंदर speed वगरा नहीं दिखाई but in general जिन से ये पूछा गया कि car जब smash करती है तो speed कितनी थी so many of them said कि car की speed 40.8 mph के आसपस थी एक average सबने 40.8 नहीं बोला था बट जितना जितना बोला था उसका एक average निकालें तो 40.8 mph देखने को मिली जिन से second question पूछा था कि जब car टकराती है बहुत ऐसा नाजुक सा वर्ड हमने बोला कि जब car टक राती है contact करती है तब उनकी speed कितनी थी तो जादा तर बोले 31.8 थी किती थी 31.8 अभी picture तो सबको सेम ही दिखाई ऐसा तो है नहीं कि आधो को अलग picture दिखाई आधो को अलग picture दिखाई सबको सेम picture दिखाई है ना तो अब वो सब का जो viewpoint होगा वो अलग अलग होगा अब जैसे मान लो आप लोग मुझे देख रहे हो मैं आपको पढ़ा रही हूँ ठीक है पढ़ाते पढ़ाते कभी-कभी मेरा pitch बहुत हाई हो जाता है कभी-कभी बिल्कुल low pitch हो जाता है यह तो मैं आपको बता रही हूँ लेकिन मान लो आपसे पूछा जाए कि मैडम बहुत तेज आवाज में बोलती है या बहुत धीरे बोलती है तो आप में सहाँ आदे कहीं चलतती है हुआ तो कुछ किया बोलेंगे बहुत धीरे बिल्कुल फाइन कुछ शायद ये भी बोल सकते हैं कि धीरे बोलती है थोड़ा और तेज बोलना चाहिए ऐसे बहुत कम होंगे बर ठीक है तो आपके अपने अपने अलग अलग व्यूपाइंट्स हो सकते हैं देख तो सब रहे हो ना देख तो सब रहे हो सेम चीज देख रहे हो ऐसा त कर दिखाया गया बर पूछने का तरीका यूट वाज तो जवाब भी अलग हो गया मैं आप से पूछ हूँ मतलब यही पनी बात करूं कि मैं आपको पढ़ाती हूँ और आपसे मानलो कोई पूछे की मैडम कितना तेज चिलाती है और सेकड़् कितनी तेज आवाज में मैड मैं जब बोलती हैं तो और डिवल होती है यह नहीं होती तीनों की अंसेर देख लेना आप अलग हो जाएंगे शंज रहे हो तो बस यहां पर भी एक चीज गई गई है कि nature of question आपकी memory को change कर देता है clear nature of question आपकी memory को change कर देता मैं बोलो कितुनी तेज़ कारों में smash होती, कितनी तेज भिड़ती है, तो आप बड़ी तेज स्पीड में आ रही थी, तो एकदम से accident हो गया, clear, और मैं आप से बोलूँ कि एकदम टकराती है, तो आप बोलो कि ने आतो रही थी, average speed पर टकरागी, आप खुद सोचो, मैं दो बनेट कुछ नहीं बोल रही कि आप खुद सोचो, आप इस question का क्या answer दोगे, आपको, आप किसी road पर खड़े हो, आपके सामने accident हो गया, ठीक है, अब आप से पूछा जाए को आप क्या बोलोगे, ये दोनों question, पहला question ये है, कि जब कार, बहुत तेजी, बस मेरे पूछने का तरीका लग है, कि जब कार भिड़ती हैं, तो स्पीड कितनी थी, ताप बोलोगे, बड़ी तेजी स्पीड में आ रही थी, और अगर मैं आपसे बोलोगे, ये जब कार यहाँ पर टकरा ही, तो किस तरह की स्पीड थी, ताप बोलोगे, average ही चल रहा था, पर शायद कुछ तो भी, या में भी कोई एक क पार की स्पीड ज्यादा थी और दूसरे की कम थी, कुछ इस तरीके से, रिस्पॉन्स जाएंगे, सेम सिनेरियो, सेम सिचुएशन, बट दर नेचर आफ कोशन डिफर्स दी, मैमोरी, आरा समझ में, सेम चीज यहाँ पर कही जा रही है, कि जैसे हम आई विटनेस को बहुत ज्यादा इंपोर्टेंस देते हैं, कोट प्रोसीदिंग में, बट बहुत बार, जो आई विटनेस है, वो अलग तरीके से, कंसेप्ट को समझ सकता है, इन फैक्ट दा, एन कोडिंग अब दीवेंट वस ओवर रिटन बाय मिसलीदिंग कोशन, और इसी एक एक इवेंट कोई वाउसन वाइंगा शुशन, जैस में आप अप ऍसम्ट वाइयन सेख़ा हो जाएंगallahrat कोशन, Nejए कुछ अैसी इंसिदेंट्स हैं, जिसमें आप एमोशनu हो जाते हो जिसमें आप क्या हो जाते हो आप एमोशनल हो जाते हो आप वहाँ पर जो intensity है उस incident की आप उसको तो छोड़ देते हो एक तरफ आप हो जाते हो एमोशनल आप एक scenario को imagine करो again imagine ही करना है कोई reality में नहीं पहुंचेगा ठीक है मान लो आप normally बस इस टॉप पर खड़े हुए थे ब बहुत मोटा थगड़ा बड़ा सा और आके वो वोमिन को मारने लग जाता है ठीक है मारने लग जाता है वो वोमिन जानती है उसको ठीक है वो जो लेडी है वो जानती है उसको और वो बोदी आरे तो मुझे क्यों मार रहे हो उसका नाम वाम लेती तो आप समझ जाते हो कि ह इसंहें आप क्या करने संप्र दो कंडिशन होती है यहीं होता है या तो आप विल्कुल कूद पड़ो या तो फिर आप शांती से खड़े रहू नव अब गलत की बात नहीं करेंगे कि आपको क्या करना है आपको क्या नहीं ख़रना है we are just आदि शाइक लोगे पर हमारी psychology क्या होती है कि हमारा focus होता कि एक बहुत ही physically strong person एक lady को मार रहा है ठीक है तो अगर मार लो इसके बारे में आपसे पूचा जाए तो यूर लाइक कि अरे बड़ी बुरी तरीके से मारा उसने और वो बड़ा ही बेकार इंसान था और ये वो ये वो आपको नहीं पता कि background में क्या चीज हो रही थी तो आप जब emotional हो जाते हो न तो आप उस मतलब event के nature की वज़े से भी आप influence हो जाते हो और जब आप event के nature की वज़े से influence होते हो तो आपका जो reply आता है आपका जो response आता है वो भी बिलकुल अलग आता है आ रहा समझ में तो अगर आप eye witness memory की बात करो ठीक है अब वो court proceeding तो हो गई अपनी जगे की court में तो फिर ठीक है फिर court और बोलता है कि हमें सिर्फ इसके उपर बिलीव नहीं करते है और भी चीज़ों होना चाहिए एक सेक्टर एक सेक्टर एक सेक्टर वो डाट इफरेंट पास अब courtroom से बाहर आओ वापिस अमनी psychology class म तो जनरली psychology एक चीज़ बोलती है psychology यह बोलती है कि जो eye witness memory है वो nature of events से influence हो जाती है nature of events से influence हो जाती है clear और जब वो nature of events से influence होती है तो जो उसका response है वो भी influence हो जाता है clear अगर आपके सामने दो लड़कों की लड़ाई हो रही है और आपके सामने एक लड़के और एक लड़की की लड़ाई हो रही है तो आपका दोनों सिनारीयों में जो आपका response होगा वो बिलकुल डिफरेंट होगा अगर लड़कों की लड़ाई है तो आप जो है आप ऐसा सोचते हो लड़के-लड़के की अगर लड़ाई है तो अगर आप दूसरे सिनारियों के इमाजिन करों कि लड़का और लड़की की लड़ा ये दोने एक दूसरे के साथ में मारा पीटी कर रहे हैं तो या फिल लड़का सरफ लड़की को मार रहा है तो यू आ लड़का ही गलत है क्योंकि वो लड़की को मार रहा है मैं नहीं ल कुणन नेचर ऑफ मेमरी को भी चेंज कजेता है यह सेकिंड में इसको वी News करना की नेचर ऑफ करना कि नेचर ऑफ कोशन चेंज इस दा membोली क्लियर आइथ थिंग usual ईफन पじゃあ और या पर दोड़ा इंट्रेस्टिंग कैम КНन आफ प्रोह है जैसे ऐसे ऑमालेब यह होता है कि आपके साथ में जो कभी नहीं हुआ, हम आपको वो भी करवा देंगे Surprised, basically it is like कि आपके साथ कभी ऐसा event हुआ ही नहीं है बट हम आपको उसकी भी memory दिला देंगे For example, आप कभी college गए ही नहीं हो, पर मैं आपको college में पहुंचा दूँ और मैं आपकी college से related एकाज memory भी बना दूँ अब आप बोलो कि मैडम क्या फालतु बात करी हो, ऐसा कभी कुछ हो ही नहीं सकता है But this is the reality, ठीक है, this is the reality, ये एक चीज़ हो सकती False memory हम बना सकते हैं, जो कभी आपके साथ हुआ ही नहीं हम उसकी भी memory आपके अंदर सेट कर सकते हैं और ये सरफ मैं नहीं कर सकते हूँ, ये every psychologist can do this clear मैं psychologist नहीं हूँ, मैं teacher मैं आपको बताऊंगी concept क्या है So, let us look at one such study carried out by Gary, Manning and Loftus in 1996 and understand the features of false memory एक study conduct की गई, 1996 में Gary, Manning और Loftus ने conduct करी और इन्होंने यहाँ पर false memory क्या है, कैसी है, उसको explain करने की कोशिश करी Experiment थोड़ा सा tricky है, अच्छे से सुनोगे, अराम से सुनोगे तो समझ में नहीं आएगा नहीं आएगा समझ में तो भी कोई दिक्कत नहीं है, concept को समझना important है Okay, now look at it Initially, they presented before the participants of their experiments, a list of events that could have occurred in their lives मेरे पास में ये एक रूम है, इस रूम के अंदर मेरे पास 10 participants है कितने participants है, 10 participants है, मान लो भी Gary Manning और Loftus तीनों मैं ही हूँ मेरे अंदर ये तीनों आ चुके है, ठीक है, और अब हम experiment कंड़क्ट करेंगे और मेरे पास में ये 10 लोग है, इन 10 लोगों को मैंने एक list दी इस list में कुछ events लिखे हुए थे, जैसे for example, मान लो, कैसे events थे कि जब आपकी शादी हुई, या जब आपका पहला बच्चा हुआ, या जब आप पहली बार office में जाते हो, job करने के लिए या जब आपका पहली बार accident हो जाता है, कुछ इस तरीके के events, ऐसे events जो उनकी life में हुए होंगे जनरली ये events अभी की life में होते हैं, आप बोलोगे हमारी life में तो कभी नहीं हुई शादी अभी तक, लेकिन होगी तो नहीं काद दिन तो इस तरीके से कुछ ऐसे events हमने दिये, जो जनरली उनकी life में हुए होंगे अब 10 थे, 10 के 10 को हमने ये list दी, तो इन्होंने rate करना इस्टार्ट किया, जैसे फॉर एक्जामपल, मान लो ए परसन है तो यहाँ पर हमने कुछ events दे दिये उसकी life में, कि जैसे फॉर एक्जामपल, कौन सा वो ऐसा event था जब उसको बहुत ही proud feel हुआ, ठीक है कौन सा वो ऐसा event था जब उसने अपनी life में बहुत ही proud feel किया, कौन सा ऐसा event था जब उसने अपनी life में failure को, जो है, मतलब experience किया कौन सा वो event था जब उसने अपनी life में fear को experience किया, या ऐसे कुछ related जो भी events हर एक person की life में होते हैं, हमने कुछ ऐसी list बना के उसको दी अब उसने इसमें rating करना स्टार्ट करी, ठीक है, क्या करना स्टार्ट करी, rating करना स्टार्ट करी कि कौन सा event उसकी life में, मतलब जिससे वो सबसे ज़्यादा connect कर पा रहा है, जैसे मानलो, सबसे ज़्यादा connect वो proud को कर पा रहा है, second वो fear को कर पा रहा है, इस तरीके से उसने rate क को दी थी यह लिस्ट इंसे ले ली इनको बोला जाओ अपने घर ठीक है यह सब अपने अपने घर चले गए दो हफते बाद यानि कितने दिन बाद 14 डेस आफ्टर 14 डेस देवर अगें इन्वाइटे टू दे लेबरेटरी इन दस लोगों को फिर से बुलाया क्या वापिस से स्वागात है आपका इस लैब के अंदर और इनके साथ में क्या एक चीज होती है यहां पर इनको बोला जाता है कि आप वापिस से उन इवेंट्स के बारे में इमाजिन करो उनको विजुलाइज करो जो आपके साथ में हुए है एक वो जो लिस्ट इनको दी थी उस लिस्ट में से आप उन events को imagine करने स्टाट करो जैसे अगर आपने कभी कभी कोई proud moment आपके साथ में हुआ था तो इसको imagine करने स्टाट करो that is the mental models पता है न mental models पढ़ा है हमने हमारे previous lecture में तो आप जो है उसको imagine करना start करो जो भी events आपकी life में हुए है actually आपके साथ में हुए है In particular, events which were rated low in terms of their likelihood of occurrence were chosen for the task of visualizing and imagining तो अब यहाँ पर ये एक चीज़ होती है कि आपको एक पूरी list दी है इस list में जित्ते भी events थे वो हमने कर दिये इसमें आपने rating करी कि कौन सा event से आप ज़्यादा connect कर पा रहे हो या कौन सा event सबसे ज़्यादा था और ऐसे करके आपने rating कर दी 1,2,3,4,5 और फिर ये list विस्ट सब लेके आपको दो हफते बाद बुलाया गया और आपसे कहा गया कि आप वापस से उन events के बारे में visualize करने start करो mainly उन events के बारे में जो सबसे कम आपके साथ में हुए हो या जिनके साथ में आपकी memories उतनी ज़्यादा है नी बड़ थोड़ा सा याद करने की कोशिश करो flashbulb memories मालू मैं यह पड़ा हुआ है हमने यह second phase था experiment का पहले phase में list दी दूसरे phase में बोला visualize करो finally third phase में experimenters ने ऐसा pretend कि जो एक उन्होंने list दी थी न कि कौन सा event आपके साथ सबसे ज़्यादा हुआ कौन सा event को आप connect नहीं कर पा रहे हो तो इनना ऐसा pretend किया कि हमसे वो जो list है वो घूम गई है कहीं पर कि आपके साथ में कौन सा event के साथ आप सबसे ज़्यादा connect कर पा रहे हो वो list हमसे कहीं न कहीं miss place हो गई है in which they had obtained during the first phase and therefore requested the participants to respond to the list once again तो मतलब यह है basically कि जैसे मानलो आप हो तो जब आप first phase में आये थे तो आपको एक list दी थी ठीक है इस list में events थे और आपको बोला गया था कि आप इन events से सबसे ज़्यादा कहां connect कर पाते हो या सबसे ज़्यादा memories आपकी किसके साथ में है आप उसको rating करो तो आपने यहाँ पर rating करी थी 1,2,3,4,5 कुछ इस तरीके सा आपने rating करी थी ठीक है फिर यह list हमने आपसे ले ली हमने आपसे यह list ले ली second phase में हमने आपको फिर से बुलाया हमने आप से कहा imagine करो और हमने आप से कहा कि आप सबसे ज़्यादा उन चीजों को imagine करने की कोशिश करो जो आपके साथ least हुई है मतलब यह 5,4 यह वाले events third phase में हमने इसे यह कहा कि भाई यह जो list आपने हमको दी थी यह list हमसे खो गई है यह list हमसे खो गई है तो हम वापिस से आपको list दे रहे है और आप वापिस से रेटिंग कर देना आप काउंसे event के साथ में सबसे जादा connect कर पा रहे हो interestingly events which were rated low on likelihood in the first phase but were later visualized and imagined as real were now rated high the participants reported that those events actually took place in their lives these findings suggest that memory can be induced and implanted through imagination inflation a finding that provides useful insights into memory processes इसका मतलब यह है और लास्ट में हमने यह एक चीज़ देखी गई कि जब हमने आप से कहा कि हमसे list खो गई है तो हम वापिस आपको list दे रहे हैं आप वापिस उस पर marking कर दो तो यह देखा गया कि जहां पर आपने सबसे low rating दी थी उनकी rating सबसे जादा हो गई जैसे for example जब मैंने list दी थी उस list में कुछ fear से related event था कि कभी आप किसी भूत बंगले में चले गए थे आप कभी नहीं गए भूत बंगले में तो आपने उसको 5 rating दी थी लेकिन मैंने आपसे second phase में यह कहा कि imagine करो और imagine करो उन चीजों के साथ में जहां पर likelihood सबसे कम रहा तो आपने भूत बंगले के बारे में imagine करना start कर दिया आपने इतना जादे imagine कर लिया उसको कि जब मैंने आपको दुबारा से लिस्ट दी तो आपकी सबसे जादा memories जो थी वो भूत बंगले के ही साथ में थी तो जिसको आपने five rating दी थी उसको आपने फर्स्ट rating दे दी आया समझ में this is called false memory इसका मतलब यह है कि जनरली जो चीज़े आपके साथ में कभी नहीं हुई हम उसकी memories भी आपके अंदर implant कर सकते हैं and a finding that provides useful insights into memory processes आरहा समझ में तो जनरली memory क्या हो दी जो हमारे साथ में हुआ है जो events कभी हमने face किये कभी हमारे साथ में हुए that is a part of your memory लेकिन memory के अंदर उन चीज़ों को भी हम डाल सकते हैं जो कभी आपके साथ हुआ ही नहीं आपने कभी दे keeps on imagining them और धीरे-धीरे करके time ऐसा आता है कि यह memories यह false memory हमारी actual memory का part बन जाते हैं और हमको ऐसा लगता है कि यह events हमारी life में हुए हैं यह चीज़ आप भी experience करते होगे कभी आप भी अगर इस एक चीज़ पर focus करो तो आपने दिखा होगा कि हम भी false memories create कर लेते हैं हम भी ऐसी बहुत सारी चीज़े सोसने हैं दिन भर में कभी पढ़ते पढ़ते दिमाग यहां से कहीं और चला जाता है किताब से है और कुछ और यह सिनारियो हमारे दिमाग में चलने लगता है maybe future को लेके या maybe किसी ऐसे past event क लेके जो हमारी life से related है हम सोसते तो उसे time पर ऐसा होना चाहिए था और हम उसके बार में इतना सोसते हैं कि वो हमारी actual memory का part बन जाता है ठीक है और that is a part of false memory आपके साथ यह चीज़ होगी होती होगी अगर आप कभी ध्यान दोगे तो आपको समझ में आगा कि exactly false memories भी exist करती है मतलब जो आपने कभी किया ही नहीं वो आपके mind के अंदर आ जाता देखो मैंने आपको first point यहां पर यही बताया था कि false memory can be induced by powerful imagination of events that did not take place at all जो कभी हुआ ही नहीं आप उसके बार में सोचने लो जाते हो मैंने आपसे का भूत बंगले के बार में सोचने को भूत बंगले जै स्टोरी ऐसा ऐसा हुआ था जब आप वहां थे तो यह हुआ था वह था आप उसके बार में इतना सोचो कि वह आपकी memory का पार्ट बन जाएगा वह fleshable memory की तरह चमकेगा फिर कभी-कभी आप देखना ठीक है तो these are all the part of false memories clear आया यह यह भी यहां तक सब्सक्राइब सब्सक्र memory को बना रहे है nature of event जो है न वो हमारी nature of memory को change कर देता है false memory में मैं इतना बार आपको उस memory के बार में बता सकते हूं कि वह memory आपके अंदर आ जाएगी वह false memory actual memory में बन जाएगी so that is a part of memory making यह विलकुल एक short concept था छोटा सा concept था जो आपको explain करना था I hope so clear हुआ होगा और इसमें कोई doubt नहीं होगा still कोई डाउट है कोई भी चीज़े तो मुझे comment section में बताओ and work upon your memory चीग है अपनी memory को भी कि memory कैसे work करती है memory को कैसे retain और retrieve किया जा सकता है उसके धेर सारी functioning processes organization यह सारा सब कुछ in detail हमने discuss किया then we discussed a very unique concept that is memory making we have discussed कि memory making क्या होती आप अपनी memory को बना भी सकते हो so in that we discussed eyewitness memory and false memory आप उसी को थोड़ा सा और continue करें गया और यहाँ पर कुछ thinkers के साथ में हम समझेंगे memory as a constructive process यानि की आप memory को construct भी कर सकते हो clear अब आप कैसे memory को construct करोगे वो हमें आपर देखेंगे और कुछ thinkers के बारे में discuss करेंगे okay so let's begin now if you were to carefully examine the initial explorations about memory processes you will perhaps conclude that memory primarily consists of reproduction of the stored material अब तक अगर आपने जितना भी memory में पड़ा है उसको थोड़ा सा memorize करने की कोशिश करोगे तो आपको यह एक चीज़ पता चलेगी कि memory अब तक जितना पड़ा memory is kind of something जहां पर जो हमारा stored material है आप उसको reproduce कर सकते हो यानि for example just suppose this is memory तो इसके अंदर जितना भी डेटा है उसको वापिस से reproduce करना उसको यूज में लाना that we have discussed so far in our memory but this and this view was held by Evan Goss and his followers who emphasized the quantity of information that can be stored in the memory and judged its accuracy by matching the contents of storage and reproduction अब यह जो एक व्यूव है कि आपकी memory क्या है that is something की उसमें जितना भी material stored है आप उसको reproduce कर सको ओके यह व्यूव किस ने दिया था इस वास गिवन बाइबिन गॉस क्लियर इस एक व्यूव को किस ने दिया एबिन गॉस ने और एबिन गॉस और उनके followers उन्होंने इसी एक च समझ रहे हो क्या एक चीज़ मैं बोल रहे हूँ देखो यहां पर समझो अबिन गॉस और जो उनके followers हैं वो बात करते हैं अबिन गॉस सही spelling लिख रही हूँ ना मैं क्रॉस चेक करो आप लोग ठीक है येस वी आ राइट एबिन गॉस और इनके जो followers होते हैं वो यह बोलते हैं कि देखो memory is something जिसके अंदर बहुत सारी information को हम store करके रखते हैं हम बोलते हैं कि memory क्या है memory store house है लेकिन memory सिर्फ और सिर्फ store house नहीं है इसी के साथ साथ में जो भी information हमारे पास में है हम उसको retain कर सकें और साथ ही साथ में retrieve कर सकें समझ रहे हो क्या एक चीज़ बोल रही हूँ है कि जैसे for example if I have memorized the date of my friend's birthday मतलब जब मेरे friend का birthday आता है उस एक date को मैंने उसे पूछा उसने मुझे बता दिया तो मैंने अब उसको याद रखिया कि next time उसका birthday आएगा हम जनरली एक चीज़ करते हैं कि वर्थडेज वगेरा को लेके बहुत क्रेज होता है like मुझे तो है मुझे नहीं पता आप लोग को है या नहीं तो वर्थडेज को लेके जनरली क्रेज होता है So if, just suppose, my friend told me that उसका जो birthday है, वो कब आता है? वो आता है 12 अगस्ट, okay? मेरी फ्रेंड ने मुझे बताए कि उसका birthday 12 अगस्ट को आता है, clear? अब मैंने उसे एक चीज को याद कर लिया अब मैंने याद कर लिया, तो मतलब वो memory कहां? मेरे memory के अंदर ये information store हो गई अगस्ट को, next year 12 अगस्ट को याद आ, ये भी important है, तो retain करना भी important है और दूसरी बात, याद आ, तो मैं उसको retrieve भी कर पाऊंगी, use कर पाऊंगी उसे एक information को अपने friend को wish करने में, clear? तो store, retain, retrieve ये तीनों ही चीज उतनी जादा important है और हमारी memory कितनी ज़्यादा अच्छी है, ये तब हमको पता चलता है कि हमने जो भी information को store किया है हम उसको reproduce कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप reproduce कर पा रहे हैं, that means आपकी memory बहुत sharp है अगर आप नहीं कर पा रहे हैं, that means you need to work upon your memory ये पढ़ा है ना, ये देखो सारा सब कुछ पढ़ा है, मैं फिर से बोल रहे हूँ, कुछ भी अलग नहीं पढ़ा रहे हूँ जो already पढ़ा है ना previous lectures में, उसी को हम continue कर रहे हैं तो इसलिए मैं इस chapter में तो specifically बार बार ये चीज बोल रहे हूँ कि अगर आपको पिछला आता होगा, तो आपको आगे का हैगा, अगर आपको पिछला नहीं आता तो आप आगे का अच्छे से नहीं पढ़ाओगे, नहीं समझ पाओगे तो समझने के लिए important है कि पहले का सारा सब कुछ अच्छे से पढ़ के रखो, clear? तो आपन का उस इसी चीज को बोल रहे हैं कि हमारे memory के accuracy को हम judge करते हैं, हम match करते हैं कि जितना store किया है information उसको reproduce कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं तो उससे accuracy पतल चलती कि memory sharp है या memory sharp नहीं है, so if the reproduced version of the stored material showed any deviation, it was seen as an error and a case of memory failure, अब जैसे मान लो, for example, ठीक है, मैंने वही उसी example को continue करते हैं कि just suppose मेरी friend का birthday 12th अगस्त को आता है, okay, अब इसके बाद में क्या होगा, कि जब next year 12th अभी तो मैंने पता कर लिया, अभी मैंने को याद हो गया कि हाँ 12th अगस्त को आता है, मुझे याद भी रहेगा, okay, कुछ time तक मुझे याद र है नहीं कि रोज में revision करूंगी अपने friend के birthday का, कि 12th अगस्त को आएगा, 12th अगस्त को आएगा, अभी one year है, okay, so I am relaxed, अपना मैं busy रहूंगी, etc, etc, सारी चीजों में, next year, August मनत आता है, तो मुझे एक बार के लिए click तो जरूर होगा, कि भाई 12th अगस्त को मेरे friend का birthday है, clear, फ store किया, मैं उसको reproduce कर पाई, and there is no error, and there is no error in my memory, clear, but just suppose, कि 12th अगस्त जब next year आती है, तो मुझे बिलकुल भी याद नहीं रहता, and even 13th अगस्त को फिर मेरा friend मुझे फूलाग बिलता है, तो अब यहाँ पर मतलब क्या है, यहाँ मतलब है कि error आ गया, error आ गया, मतलब कैसा error आ कि जो memory है, वो fail हो गई, memory क्या हो गई, fail हो गई, जो store किया था, उसको reproduce नहीं कर पाई, तो यह उन्होंने कुछ ऐसे functions होगे बता है, देखो, मैं आपको basic एक चीज़ बताऊं, कि chapter मैं आपको पढ़ाती हूं, है ना, concept मैं आपको clear कर देती हूं, आपका concept clear होना बहुत ज़् अधिंश कर चुके है, हमने evan goss heading के अंदर नहीं किया, हमने memory as a constructive process heading के अंदर नहीं किया, but this we have discussed, यह सब हमने डिसक्स कर लिया कि कैसे retrieve करना है, कैसे return करना है, कैसे store करके रखना, कैसे उसको reproduce करना है, कैसे knowledge को represent करना है, कैसे organize करना है, यह साः सब कुछ अलरेड़ी हम डिस कुछ new points भी मिल सकते हैं clear समझ में आ रहा है मैं यह चीज क्यों बोल रही हूं क्योंकि बहुत बार students के साथ में यह एक चीज होती है कि जैसे आप लोग पढ़ जाओ है न आप पढ़ रहे हो कोई चीज आपने पहले डिसकस करें थे फिर वो चीज आपको सेम यहां पर भी मिल लिया था but there is something new here हम किसी theory की बात कर रहे हैं जो Evan Gauze ने थी किसको लेके human memory को लेके तो मान लोगर question में आप से पूछ ला कि Evan Gauze और उनके जो followers हैं उन्होंने किस तरहीके से memory को as a constructive process बताया तब आप confused हो जाओगे पता आपको सब कुछ है ठीक है अभी तो मैं आपको यह topic पढ़ा रही हूँ लेकिन आपको पता सब कुछ है कि कैसे memory retrieve restore करना है लेकिन अगर question में ऐसे आ गया कि Evan Gauze ने बताया कि memory constructive process है कैसे है उसको explain करो तो आप confused हो जाओगे clear और यह वही है memory वगरह सारा पढ़ चुके हो ना कि information है बढ़ जो question पूछ रहा है वो बतानी पा रहे तो वो सारी problems को नहीं आए वो सारी problems को remove करने के लिए आपको topic को अच्छे से सुनना है अच्छे से पढ़ना है Evan Gauze के points को हमको note करना है कि उन्होंने क्या क्या बताया तो पहला उन्होंने क्या बताया storage and reproduction clear store करो information को उसको reproduce अगर वो हो रही है that means that your memory is accurate clear second अगर नहीं हो रही जाता है clear that's a kind of human error now this is storage metaphor of memory implied that the memory was a passive occurrence of learned material that has been transported to its long term storehouse तो यह जो एक पूरा storage metaphor है ना यह एक passive process है कैसा process है? passive process है देखो यहाँ पर समझो देखो just suppose this is your short term memory this is your STM okay and this one is your long term memory LTM now you have asked your friend his birth date and he told you that on 12th August 12th August this is his birth date okay उसने आपको बताया कि 12 अगस्त को मेरा birthday आता है हर अब आपने क्या किया? आपने उस चीज़ को थोड़े टाइम के लिए तो मेमोराइज कर लिया अगर आपको next year भी याद रहता है 12th अगस्त को आपके फ्रेंड का बर्थ देख है तो that means आपकी वो short term memory से कहां चला गया? वो short term memory से आपकी long term memory में चला गया एक साल तक की duration का data आपको याद रहा तो वो passively होता है ये तो मतलब एक मैंने आपको सरफ example दिया है बार बार उसको produce कर रहे हो तो वो आपके LTM में automatically चला जाता है clear? बस इसी एक चीज़ को कौन बता रहे है? Abingos अब ये चीज़ भी पहले discuss कर चुके हो बट Abingos के points को याद रखना भूल मत जाना कि question में आजा Abingos ने क्या-क्या बोला तो आपको पता ही कौन Abingos हमने को कभी chapter के अंदर पड़ा ही नहीं तो अभी notes बनाएंगे उनके ठीक है? अभी इनके भी notes बनाएंगे कि इन्होंने क्या-क्या सारी बाते कहीं तो पहला इन्होंने बताया storage reproduction दूसरा इन्होंने क्या पताया? अगर deviation है तो memory failure तीसरा इनकी बात है कि passive occurrence of the learned material जो भी आप याद करते हो वो passively occur होता है क्योंकि वो दीरे-दीरे करके आपकी long term memory में transfer हो जाता है जब long term memory में transport हो जाएगा तो फिर आपको long duration तक कोई भी information जो है वो याद रहेगा आप उसको memorize कर सकते हो यह तीन basic चीज़े हैं जो Evan Gauz ने बताई है clear next comes Bartlett यह भी एक और thing करें ठीक है अब यह जो एक position है यह जो Evan Gauz ने बोला एक काम करते है Evan Gauz ने जो भी बोला उसको note down करते है ठीक है तो थोड़े से आपके notes भी बन जाएंगे और फिर comparison आप कर पाओगे ओके कमेर कमेर का मतलब यहां पर आओ और जो notes बन वारे हूं वो notes बनाओ ठीक है इसको I think मैं रब कर देती हूं है So number one, Evan Gauz ने क्या कहा कि storage, storage of information, storage of information plus reproduction of stored information plus reproduction of stored information यह फस्त, Second, accuracy और efficiency of memory is judged by reproduction समझ मैं आ रहा है जो भी हम लिख रहे हैं वो ऐसा नहीं हो कि सिरफ आप भी passively लिखते ही जा रहे हो और actively लिखी नहीं रहे हो, passively लिखने का मतलब समझते हो ना कि मैं जस्ट बोल रहे हूं और आप लिखते जा रहे हो समझ आपको नहीं आरा, अगर आपको समझ नहीं आरा तो आपके लिखने का कोई मतलब नहीं है नोट्स आप बना रहो ना मेरे साथ में, तो नोट्स बनाओ तो समझ के बनाओ, अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप नोट्स बनाओ, आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझसे doubt पूछो, clear, क्योंकि अगर बस ऐसी passively लिखते जाओगे तो कुछ समझ में नहीं कहा है, reproduction किसका, of stored information, by reproduction of stored information, third, third हमने क्या एक चीज़ पड़ी थी, if error found, if error found, then memory failure, अगर error हमको दिखता है, तो मतलब memory failure है, clear, fourth हमने इसी के अंदर discuss करा था, इस पॉइंट को हमने bifurcate कर दिया, यह एक ही पॉइंट था, इसको हमने bifurcate कर दिया, यह third point हो गया, and fourth point क्या था, passive occurrence of, passive occurrence of learnt material, transfer या transported to LTM, that is long term memory, transported to LTM, long term memory, धीरे धीरे जब learnt material को, आप बार बार उसको, मतलब occur होता है वो, तो वो आपकी long term memory में जाके store हो जाता है, and फिर long term memories में, जो भी stored है, मतलब आप long duration तक किसी भी material को reproduce भी कर सकते हो, store भी कर सकते हो, is that clear, okay, so बस यहाँ पर क्या लिखना है आपको, abingos, abingos model of memory construction, ठीक है, यह रखो कितने बढ़िया से हमने notes बना लिए, अब मान लो abingos से कोई question आभी जाएगा, तो आप easily उसको answer कर सकते हो, ऐसी answer करना है बस, जो यह लिखा है, उसे उठा के वहाँ लिखते हैं, पर हाँ, ऐसे नहीं, arrow arrow नहीं लगा देना, उसको पूरा explain करते हुए लिखना, यह मैंना आपको short notes form में note करवा दिया, is that clear, जल्दी बताओ comment section में, okay है, समझ में आया है, यहां तक जितना पढ़ा है, notes बने है, समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत परिशानी तो नहीं हो रही है, बताओ जल्दी, कोई दिक्कत परिशानी है, तो वो मुझे comment section में बताओ, ठीक है, और पढ़ाई से related दिक्कत परिशानी बताओ, okay, now next, this position was challenged by Bartlett in the early 30s, who contended that memory is an active process and all that we have stored undergoes continuous change and modification, अब देखो, यह एक बड़ी ही contemporary और एक बहुत ही important theory, again, अब यहां पर Bartlett जो है, वो Ebingos की theory को content करते हैं, मतलब उसको criticize करते हुए बोलते हैं, जैसे Ebingos बोलते हैं कि passive occurrence of learned material, कि मतलब already वो धीरे धीरे जब आप बार बार उसको recall करोगे, बार बार आप उसको reproduce करोगे, तो already जो material है, वो आपके STM से LTM में store हो जाएगा, but Bartlett बोलते हैं कि passive नहीं है, बलकि active है, active का मतलब ये कि आपको पता है, आपकी memory के अंदर आपने किस एक चीज़ को store करके रखा हुआ है, और time to time वो change होती है, time to time वो modify होती है, आरा समझ में, is that clear to you, देखो, जैसे मैंने आपको birth date का example दिया, अब birth date तो change नहीं होगी, time to time है ना, लेकिन कुछ ऐसी information भी होती है हमारे पास में, जैसे for example, आप psychology के बारे में जानते हो, ठीके, आप अभी psychology में memory को पढ़ रहे हो, अभी आप class 11th में memory को पढ़ रहे हो, तो memory से related जितना भी information है, वो अभी आप ने अपनी memory में store करके रख लिया, जब आप graduation में जाओगे, जब आप class 12th में जाओगे, तो यही memory के जो basics हैं, इसका और थोड़ा सा, मतलब updated version आपको मिलेगा, और आप memory के concepts को जानोगे, और आप psychology में अच्छी अच्छी और भी concepts जाएगा, clear, या और कोई example ले लो, मतलब ये एक example हो गया, और कोई example ले लो, कि आपकी memory में या किसी भी चीज़ को आप store, या आपके अपने experiences ले लो, experiences बहुत बाद change होते हैं, मतलब इस से related मैंना आपको बहुत सारे examples भी दिये हैं, कि जैसे पर example आपका कोई friend है, और अभ change हो जाता है, आप कुछ ऐसा experience करते हो, जिससे आप realize करते हो कि नहीं, मेरा friend बहुत ही brave है, और वो बहुत ही soft-hearted person है, और वो हमेशा सब की help करता है, he is not selfish, तो ये आपका उसको लेके एक जो conception था, वो change हो गया, clear, so यहाँ पर उस एक चीज़ को memory में बताए गया है, कि generally हमारे memory में जो data होता है, वो time to time modify होता रहता है, ऐसा नहीं कि आपने कोई एक चीज़ store करके रखी है, तो आप वो बस वैसे ही रहेगी, वो कभी change नहीं होगी, जैसे हम values की बात करें, हमारे mind में, या हमारी memory के अंदर बहुत सारी values भी होती है, आपको याद होगा ना, हमने semantic memory हो, तो एक दिन तो उसका updated version आता है, तो same way में अगर आपने किसी चीज़ को store किया है, तो उसका भी updated version आएगा, ये कौन बोल रहे हैं, ये बाटलेट बोल रहे हैं, कि memory एक active process है, और stored information में change modification होता है, what we memorize is influenced by the meaning we assign to the stimulus material, and once it is committed to our memory system, it cannot remain in isolation from other cognitive processes, तो जैसे आपको याद होगा तीन memory के types को हमने discuss किया था, एक आपका STM था, एक आपका LTM था, और एक थी आपकी sensory memory, sensory memory से STM में जाएगा, STM से LTM में जाएगा, कुछ इसे एक तरीके से हमने memory को discuss किया था, तो यहाँ पर जो sensory memory होती है, उसमें कोई भी information कहां से जाती है, stimulus से, stimulus आपके अपनी physical surroundings, internal, external, तो आप जब भी किसी तरह के stimulus को देखते हो, सुनते हो, या कोई भी material है, stimulus से कोई भी material है, एक बार वो आपकी memory में चला गया, तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो बिल्कुल isolation में कहीं पर है, आप उसको दूसरे cognitive processes के साथ में involve करते हो ना, जैसे for example, आप, आप किसी song को सुन रहे हो, ओके, आप music सुन रहे हो, तो आपका यहाँ पर ears, जो आपके senses हैं, वो यूज हो रहे हैं, वो आपके information process होगी, clear, वो जो आपने music सुना, उसके information process होगी, आप उसको perceive करोगे कि यह music कैसा है, यह side music है, या यह for example, क्या बोलेंगे, love kind of song है है ना, मतलब romantic music है, ऐसा कुछ भी, आप उसको perceive करोगे, जब आप perceive करते हो, फिर आपके अंदर learning होती है, आपके अंदर understanding होती है, फिर आप think भी करते हो, मानलो side music है, तो आप कुछ thinking करने लग गए, clear, so इस तरीके से जंदली क्या होता है, कि ऐसा नहीं है कि आपका कुछ भ ये एक important point कि जहाँ एब इन गॉस बोल रहे हैं कि memory क्या है, memory as a reproductive process, construction as a reproductive process, reproductive process, वहीं Bartlett का कहना है कि memory एक reproductive नहीं, बल्कि constructive process है, तो हम memory construction को पढ़ रहे हैं, and Ebingos is saying that, Ebingos model of memory as a reproductive process, वहीं जो Bartlett है, वो बोलता है कि memory is a constructive process, तो इसको आप memory constructive की जगा, ऐसा लिखो कि Ebingos model of memory as a reproductive process, clear, ये Ebingos model of memory लिखके, सामने लिख लो as a reproductive process, clear, and third, जो आपके Bartlett है, वो क्या बोल रहे हैं, Bartlett model of memory as a constructive process, अब वो इसको constructive process क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आप memory को construct कर रहे हो, आप जो भी memorize किये हो, वो एक किसी कोने में बस यूँ ही मतलब पड़ा हुआ नहीं है, बलकि आप उसको बाकी दूसरे cognitive processes के साथ में भी क्या कर रहे हो, mix-up कर रहे हो, clear, तो इसलिए Bartlett बोल रहे हैं कि memory एक constructive process है, is that clear to you? ठीक है, जितना भी points मैंने आपको बताया है, इसके अलावा, communication, memory as an active process, I hope आप लोग नोट कर रहे हैं है, एक बड़िया से register बनाया है, psychology के लिए, मतलब class register तो obvious से बनाया ही होगा, एक जैसे मुझ से भी पड़ते हो, या कुछ भी तो उसमें थोड़ा कुछ-कुछ points जो भी मैं लिखवाती हूँ, note किया करो, notes आपके लिए बहुत important है, I don't know आपको अभी उसके importance समझ में आई है या नहीं आई है, बट आगे जरूर आएगी, clear तो इसलिए notes अगर मैं यहाँ पर बनवा रही हूँ, मैं इतनी महनत क्यों करूंगी, है ना आप ही के लिए कर रहे हूँ, तो notes को आप भी बनाया करो, okay, so first we have discussed कि memory as an active process and second we have discussed that stored information, stored information is subjected to change and modification, change and modification, clear, so यह हमने इसमें second point दिखा, third what he said कि आप की जो memory का data है, that is not in isolation from other cognitive processes, तो मतलब इसका क्या हो गया, कि memorized data या memorized info, information is not in isolation, clear, इसमें bracket में लिख लो, mixing with other cognitive processes, इसको लिख लो, mixing with other cognitive processes, okay, यह हो गया आपके three points of the Bartlett model of memory as a constructive process, तो इसलिए Bartlett ने क्या कहा, कि memory constructive process है ना कि reproductive process है and using meaningful materials such as text, folk tales, fables, etc. Bartlett attempted to understand the manner in which content of any specific memory gets affected by a person's knowledge, goals, motivation, preferences and various other psychological processes. text और folk ways यह सारी चीज़ों को use करके, Bartlett यह समझना चाते थे कि कि किसी भी person की जो memory है, वो कैसे affect होती है, उसके अपने knowledge, उसके अपने goals, motivation, preferences or different psychological processes के through. Bartlett attempted to understand the manner in which content of any specific memory gets affected by a person's knowledge, goals, motivation, preferences and other psychological processes. अब इसको जानने और समझने के लिए वो क्या करते हैं, एक experiment conduct करते हैं, एक बिल्कुल सा experiment करते हैं, जिसमें वो क्या करते हैं, reading of such stimulus materials was followed by 15 minutes break and then the participants of this experiment recalled what they has read. मतलब जनरली वो क्या करते हैं, कुछ read करने के लिए material देते हैं, अपने participants को, आप देखों, यहाँ पर दिखाया है न, using meaningful material, जैसे text, folk tales, या किसी तरह का कोई fable material. तो जैसे for example, मानलो कोई एक book दी, okay, कोई एक book दी और बोला आपको read करो, और आप read करो, फिर आपको 15 minute का break दे दिया, कि अभी रुख जाओ, भी आप से book ले ली, आप कुछ भी कर सकते हो इस एक time में, and then उसके बाद में, 15 minute बाद, वापिस से बोला कि आपने जो भी पढ़ आप उसको recall करो, मतलब जो भी आपने book के अंदर पढ़ा था, आप उसको याद करने की कोशिश करो, so, Barlet ने इस method को use किया, serial reproduction के लिए, in which the participants of his experiments, recalled the memory materials repeatedly at varying time intervals, तो इसको उन्होंने serially reproduce करने की कोशिश करी, जिसमें उन्होंने क्या करा, जो भी experiment के participants थे, उनको repeatedly, मतलब अलग time interval में, जो भी उन्होंने memory में, जो भी मतलब material था, उनके पास में, उसको recall करने के लिए कहा, ठीके, जो भी आपने पढ़ा, ब्रेक दिया, recall करो, पढ़ा, ब्रेक दिया, recall करो, कुछ इस तिक तरीके से, so, while engaging in serial reproduction of learned material, his participants committed a wide variety of errors, which Bartlett considered useful in understanding the process of memory construction, तो इस एक process में वो देखते उसमें errors देखने को मिले, मतलब वो recall नहीं कर पाया, और इसलिए Bartlett ऐसा बोलते हैं कि ये बहुत जाधा important है memory construction में, उनके जो participants थे, they altered the text to make them more consistent with their knowledge, glossed over the unnecessary details, elaborated the main theme and transformed the material to look more coherent and rational, उन्होंने क्या किया, जैसे for example, मानलो ये 5 participants थे, अब इनको बुक दी, तो इन्होंने जनरली क् इसलिए कि मतलब जो भी unnecessary details वगेरा थी, उसको उन्होंने gloss कर लिया, और उन्होंने अपने knowledge के basis पर जो text थे, उसको alter कर लिया, अपने हिसाब से पढ़ने समझने की कोशिश करने लग गए, so basically ये है कि जैसे अभी Bartlett ने कहा, कि हम हमारे knowledge, हमारे experiences, जो भी हमारी understanding होती है, उस के basis पर हम memory को construct करते हैं, ऐसा नहीं कि कोई भी information थी, बस हमारी memory में गई and that's it, no, हमको जो information चाहिए, हम वही information को अपनी memory में रखेंगे, हम unnecessary चीजों को हटा देंगे, जैसे यहां भी unnecessary चीजों को हटा दिया गया, main main जो थी में उसको elaborate कर दिया और ज्यादा rational coherent material को transform कर दिया, now in order to explain such findings, Bartlett invoked the term schema, which according to him was an active organization of past reactions and past experiences, इस एक चीज को और explain करने के लिए, बातले एक term को invoke करते हैं, that is schema, आपको याद है आपने schema पड़ा है, बताओ आपको याद है या नहीं, schema हम already पढ़ चुके हैं, we have discussed schema in our types of long term classifications, long term memory या classifications of long term memory, even हमने जब अभी representation models वगेरा पढ़े थे, या representation of knowledge representation organization in memory, उसमें भी हमने schema पढ़ा था, mental models हमने पढ़े थे, तो यहाँ पर उसी एक चीज़ को और explain करने के लिए, वो क्या करते हैं, actively, मतलब schema की बात वो करते हैं, schema क्या है, एक active organization of past reactions and past experiences, जो भी आपने पहले experience किया है, जो भी आपकी reactions रहे हैं, उसका एक active organization, schema basically mental frameworks होते हैं, क्या है schema, mental framework, right? So, इस एक तरीके से वो इसके मा के बारे में बता थे, now, schema refers to an organization of past experiences and knowledge which ensures the way in which incoming information is interpreted, stored and later retrieved, तो इसका मतलब यह होता है, जैसे for example, कोई भी चीज है, पहला instance जो आपको किसी भी चीज को लेगे, किसी भी matter या, किसी भी content या, किसी भी object को लेकर आता है, पहला आपका जो एक mental model prepared होता है, that is basically schema, और इसके बाद में उसमें retrieval होता है, so memory therefore becomes an active process of construction, where information is encoded and stored in terms of a person's understanding and within his or her previous knowledge and expectations, तो इस तरीके से memory जो है, वो एक active process है, जहाँ पर आप उसको actively construct करते हो, उसमें आपकी understanding, आपको कितना knowledge है, आपकी क्या expectations है, आप उसके according ही memory को, मतलब, आप memory में information को रखोगे, for example, जैसे मैं आपको एक birthday का example दे रही थी, कि birthday जो date 12 अगस्त, birthday वीवर discussing ना, कि मान लो मेरे friend का birthday 12 अगस्त को है, तो मैंने उस एक चीज़ को याद कर लिया, ये कौन बोलता है, ये बोलता है, ये बोलता है, आपका एबिन कॉस वाला, जो reproductive process है, वो लेकिन जो Bartlett का constructive process है, वो ये बोलता है, कि आप वही information रखोगे, जो आप चाहते हो, जैसे आप समझना चाहते हो, जो आपकी expectations के according है, जैसे अगर मेरे friend के birth date है, तो वो तो मैं याद रखना चाहूंगी, लेकिन मान लो, अगर मेरे friend के साथ, उसके friend, उसके parents और उसके siblings की भ for me, समझ रहे हो, तो यहाँ पर हम unnecessary चीज़ों को हटा देते हैं, और जितना हमारा knowledge के according होता है, हम उतने ही चीज़ को लेते हैं, जैसे for example, just for example, मान लोग कि मैं आपको यहाँ पर कोई concept explain कर रही हो, तो जितना जादा आपकी expectation के according, या आपके previous past knowledge schema के according, जितना आप समझ होगे, so that is also very much important, तो इस तरीके से हम memory को construct करते हैं, आरा समझ में, इस ही एक तरीके से memory को construct किया जाता है, ऐसा नहीं है कि बस information आई, store किया और उसी को reproduce करें, information आई, so first of all, analyze it, understand it and then memorize it, is it clear to you, I hope so, memory as a constructive process आपको clear हुआ होगा, इसमें हमने क्या-क्या पढ़ा, so we have discussed about the Ebingos model of memory in which he says that memory is our reproductive process और ये हमने four points इसके अंदर note-down किये, next we have discussed Bartlett model of memory as a constructive process and these three processes we have discussed in Bartlett model, is it clear to you, is schema हमने discuss किया, schema का notes हम already पहले बना चुके हैं, so I don't think so कि आपको फिर से लिखनी की जरूरत है, फिर भी आपको लगता है, तो आप ये line लिख सकते हो, active organization of past reactions and past experiences, I hope so clear हो गया होगा, जो भी हमने पढ़ा है, without any law, वही उसी तरीके से कुछ यहाँ पर समझेंगे कि कैसे आप भूल जाते हो, आपने देगा, short term memory loss, यानि थोड़ी ज़र पहले कुछ याता है, फिर थोड़ी ज़र बाद भूल गये, और भी ऐसे धेर सारे concepts होते हैं, भूलन होगा आपके साथ में भी, सबके साथ होता है, ठीके मेरे साथ भी हुआ है यह चीज़े, कि आप किसी काम को सोच के करने के लिए उठे थे, थोड़ा आगे पड़े थे, फिर किसी और चीज़ को देखके distract हुए, और suddenly आप भूल जाते हो कि आप किस एक चीज के लिए उठे किसी के लिए उठे हुए थे काम करने को बट फिर भूल जाते हो कि क्या करना था, क्या नहीं करना था, मैं आपको इसा एक्जाम्पल्स दिये हैं कि बहुत बार ऐसा होता है कि आप अपने study room में बैठे हुए हो पढ़ाई लिखाई कर रहे हो अपना काम कर रहे हो और आपक करते हो गे तो ऐसा होता होगा कभी आपके साथ और सड़नली ऐसा हुआ कि नीचे तक गए किचिन तक गए बट एकदम से भूल गे कि यहा था उटके क्या काम था मैं क्यू आया था और जब आप आपर चानल जाओ तो कभी-कभी सड़नली याद भी आ जाते कि आप इसलिए आये थे आप यह चीज़ करना चाहरे थे बहुत बार ऐसा भी होता है हम बाते करते रहते हैं जैसे यह आपसे कोई बात बोलने हैं ऐसे हम लोगे कर रहे हैं और और मैं कुछ बोलने तो युद्य में क्या बोलने वाली थी यह बहुत बार यह बिलकोल जन्रल चीज है सब के साथ में होती है और बड़ी इंट्रेस्टिंग है कि अकसर ऐसा हो जाता है हमारे साथ में लेकिन हम उसको बहुत नॉर्मल लेते हैं कि भूल जाते हैं कभी आपने सोचा कि होता क्यों है पर ऐसा ऐसे क्या कारण है जिसकी सब को चुगा सब मैमोरी के अनदर हमने पढ़ा है तो अगर मेमोरी वर्क कर रही है तो फिर हम फॉर्गेटिंग नो zuzum कर नी के इस थी तमरी मैं को कि है mismo है क्या मेजिए चिश करेंग है इंधार सब कुछ इन हम डिसकश करेंगे इस लेक्श के अंदर हम भूल सबसे पहले चीज आपका ध्यान यहीं रहना चाहिए ध्यान आपका यहां वहां कहीं भी डिस्ट्राक्ट नहीं तो यह भूल जाओगे ठीक है और कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो ध्यान आपका यहां रहना चाहिए और दूसरी चीज मैं नोट्स बनवाती हूँ आपको तो आपको नोट्स मेरे साथ साथ में बनाने है एड दी एंड आप दी लेक्चर सारी चीज़े क्रिस्टल क्लियर होंगी विदाउट ए हम क्यों भूलते हैं जब इनफॉर्मेशन में हमारे मेमभी में है इस्लिए हम भूल जाते हैं कि कुछी seconds के लिए short-term memory में गई थी ए 30 seconds के लिए short-term memory में गई थी तो फिर भूल गए इसलिए हम भूल जाते हैं क्या ये उसका कारण होता है मुझे नहीं पता होता है या नहीं होता भी तो मैं स्टार्ट कर रहे हूं ठीक है आगे आगे देखो क्या क्या बढ़ा होंगी आप लोगों को so is it because we did not memorize it well enough or is it because we did not encode the information correctly or is it because during short storage it got distorted or misplaced ऐसा कुछ है कि आप कि आपने जो भी चीज आप memorize करना चाहा रहे थे अब आप उसको भूल गए तो भूल गए क्योंकि लॉंग टप memory में नहीं गई थी short time में रह गई थी या फिर अच्छे से आपने उसको memorize ही नहीं किया आपने उसको rehearse ही नहीं किया या फिर आपने information को encode ही नहीं किया समझने की कोशिश ही नहीं करी या फिर जब वो information आपके storage में गई तो वो कहीं पे धूल खाने लग गई ठीक है या फिर वो कहीं और की पढ़ा रहे हैं जो अब तक हमने पढ़ा हुआ है so क्या यह सारे रिजन्स हो सकते हैं forgetting के so basically many theories have been forwarded to explain forgetting and now you will read about those that seem plausible and have received considerable attention forgetting rule लेकर बहुत सारी theories है मतलब जैसे in general अभीता का आपने जितना memory पढ़ लिया है तो एक psychologist आप लोग भी हो है ना तो आपके according हम क्यों भूल जाते हैं एक जो मतलब वैसे तो मुझे comment section में बताओ कि हम क्यों भूल जाते हैं आपको क्या लगता है क्या कारण होते हैं भूलन section में कि ऐसा क्यों होता है क्यों हम बहुत बार चीजों को भूल जाते हैं memory आपने पढ़ा है ना तो उतने के हिसाब से मुझे बताओ कि हम क्यों भूल जाते हैं क्योंकि जिनने पढ़ लिया है तो वो अभी intelligent लोग हैं वो comments में बताएंगे तो आपने पढ़ लिया है that's okay ज generally देखो अगर अभी मैं ऐसे पूछों आपसे कि क्यों होती है तो कुछ जो मुझे ऐसा लग रहा है expected responses रहेंगे that is something पहला कि हमने अच्छे से रिहर्सल नहीं करी क्योंकि we have discussed कि अगर आप रिहर्सल करते हो बार बार किसी भी चीज को लेके so memory is strong होती है second यह एक चीज हो सकत है कि अच्छे से analyze or understand नहीं किया मतलब encode नहीं कर पाए meaning नहीं पढ़ पाए अच्छे से meaning को समझ नहीं पाए तो शायद इसले भी हो सकता है कि हम बहुत बार चीजों को भूल जाते हैं okay बहुत बार जैसे वो reels वाले example देती थी थी ना कि भूल गया एक दम से थोड़ी दे इंचन दिया जाता है जिनको पढ़ा जाता है उन्हें ही हम यहाँ पर पढ़ेंगे सो दफस्ट सिस्टेमाटिक अटेम्ट नेचर ऑफ और गेटिंग को समझने के लिए जिन्हों ने दिया वह हैं आपके हर्मन अब इन गॉस इनके बारे में आपने लास लेक्चर में पढ होती है मतलब कुछ ऐसे वर्ट जैसे नॉक, SEP, SAP ऐसे कुछ करके कुछ इस तरह के वर्ट्स होते हैं नॉंसेंस लेबस पता है ना आपको चाप्र नॉबर 6 लर्निंग में हमने पढ़े हुए हैं तो कुछ ऐसे नॉंसेंस लेबस की लिस्ट लेते हैं मतलब कुछ लिस्ट एक बार इस लिस्ट को रिकार्प नहीं की कुछिश ग fifa इस यह उनके अंदर फॉरगेटिंग होती है कितनी ठीय या नहीं होती यह आपके बुक में फिगर दिए है I think it's 7.2 तो आप अपनी बुक में इसको उपन करके रखो इसको हम समझेंगे, ओके? Next, so he observed that the course of forgetting follows a certain pattern and the rate of forgetting is maximum in the first 9 hours, particularly during the first hour तो मतलब देखो, बेसिकली उन्होंने किया क्या? जैसे उन्हें एक 10 words की list ले ले ली अभी मैं ही अगर आपको यहाँ पर 10 words लिखकर दे दूँ जैसे for example, मैं दे ही देती हूँ आपको, है ना? आप लोग भी देखना अपनी ममरी को चेक करना जैस अपोस, I'm giving you some of the words मतलब nonsense syllables दे रही हूँ, मैं आपको exact words नहीं दे रही हूँ यह एक दे देती हूँ आपको ठीक है, यह एक word मैं आपको दे देती हूँ and just suppose, यह चारी ले लो हना, इससे जादा मैं अभी फ्रेम नहीं कर पाऊंगी just take these four words, ओके, थोड़ी देर के लिए क्या करना? मेरे वीडियो को pause करना, अभी पहले मेरी बात सुन लो फिर pause करना यह चार words को learn करने की कोशिश करना फिर थोड़ा break लेना, पांच एक मिनिट, कुछ तो भी करने लगना, इधर उदर जा के अपना काम करने लगना फिर पांच मिनिट बात आना, फिर इसको याद करना, फिर जाना, फिर याद करना ऐसा करके कोशिश करने की और जब भी next time आओ, तो इसको recall करने की कोशिश करना मतलब थोड़ा break देना, फिर recall करना फिर learn, break, recall, learn, break, recall यह करना आप खुद इस एक चीज को अब्जर्व करोगे कि आप मतलब आपको अपने अंदर दिख जाएगा कि आप कितना जादा भूलते हो आपको पूरा प्रोसेस समझ माएगा उसको हम यहाँ पर अभी डिसकस भी करेंगे बढ़ आप एक चीज भाओगे कि पहली बार में आपको याद नहीं हुआ होगा मतलब पहली बार में हो सकता है कुछ-कुछ याद रहा होगा कुछ-कुछ आप भूल गयोगे सेकिन टाइम में थोड़े से एरर कम हुए होंगे third time में थोड़े और कम होए होंगे, four time में थोड़े और कम होए होंगे दीरे दीरे करके वो errors कम हो जाएंगे, learning जाद हो जाएगी क्योंकि आप बार बार rehearse कर रहे हो, तो पहले तो आप भूलोगे पहले तो आप भूलते हुए चले जाओगे, मतलब आप पढ़ोगे, कुछ काम करोगे फिर जब आप रीकॉल करोगे तो आप भूल जाओगे, फिर आप रीकॉल करोगे तो आप भूल जाओगे और उन्होंने भी ऐसे कुछ words वगरा थे उनको recall करने की कोशिश करी तो उन्होंने ये एक चीज देखी कि पहले 9 घंटे जब वो recall, revise ये सारा कुछ कर रहे थे तो rate of forgetting सबसे ज्यादा था, सबसे ज्यादा वो चीजों को भूल रहे थे, mainly पहले घंटे में सबसे ज्यादा, मतल लेकिन एक time तक वो सारे चीजों को भूल रहे थे, उतना जल्दी उनके अंदर learning नहीं हो रही थी, लेकिन एक time ऐसा आया, जब उनके अंदर forgetting नहीं हो रही थी, इसको आप समझोगे, यहाँ पर diagram से, देखो यह figure जो यहाँ पर दिया है, यह है आपका time since learning in days, मतलब कितने दिनों तक आपके अंदर learning चल रही है, ऐसा खरके, यह है amount retained, कितना आपको याद रहता है और यह है यहाँ पर amount forgotten, आप कितना ज़ादा भूल जाते हैं, तो आप देखो, कि जब पढ़ना start किया, तो retaining बिलकुल decline हो रहा है retaining जो है वो बिलकुल decline हो रहा है, steeply नीचे आता चला जा रहा है, क्योंकि आप बहुत ज़ादा recall नहीं कर पार हो लेगन आप देख रहे हो, यहाँ पर थोड़ा सा gap भी हमको दिख रहा है, और यह gap बढ़ता हुआ हमको दिख रहा है मतलब आप retain, मतलब जैसे for example, for example, अगर मैंने आपको five words दिये थे, तो पहली बार में तो आपको पांचो याद नहीं हुए दूसरी बार में एकाद word थोड़ा याद हुआ, तीसरी बार में एक पूरा याद हुआ, चौती बार में दो शायद याद हो गए, फिर उसके बाद में दो तीन याद हो गए, ऐसे करके, तो इसलिए यह gap बढ़ता चला जा रहा है और यह आपकी रिटेनिंग का जो पूरा ग्राफ है, वो नीचे आ रहा है, बट देर कम सा टाइम, कि अब यह जो आपका फॉर्गेटन वाली चीज है, यह बिल्कुल स्टेबल हो गई है पहले आपका जो अमाउंट फॉर्गेटन था, वो बहुत तेजी से नीचे किर रहा था, लेकिन यहाँ पर आकर रुख गया और आपका रिटेनिंग वाला जो अमाउंट था, वो धीरे धीरे करके बढ़ रहा है तो मतलब यह एक वो पॉइंट आ गया है, जब आप उतना जादा किसी भी चीज़ को नहीं भूलते हो समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, मुझे यह एक चीज़ बताओ मैं आपसे simple, सबसे simple अगर मैं आपको पताओ तो मैं यह चीज़ बोल रहे हूँ कि जब भी आप कोई नई चीज़ को याद करने की कोशिश करते हो, memorize करने की कोशिश करते हो तो पहले वो उतनी जल्दी आपको याद नहीं होती लेकिन अगर आप उसको बार बार revise, rehearse करते हो तो एक time ऐसा आता है कि वो आपको अच्छे से memorize हो जाती है और फिर आप उसे नहीं भूलते लेकिन जब आपने start किया किसी चीज़ को memorize करना तो धीरे धीरे करके आपको सारी चीज़े याद होंगी एकदम से आपको सब याद नहीं होगा जैसे मैं आपको एक example दूँ मानलो मैं आपके chapter number 7 का test ले रही हूँ मैं आपको बोल दूँ कि कल आपके या कल नहीं मानलो आज से 5 दिन बाद आपका chapter number 7 human memory का test में conduct करोंगी test होगा subjective ओके just suppose मैंने यह एक चीज़ आपसे कह दी अब आपके पास 5 days का time है आपने कहा या बहुत सारा content है जल्दी से पढ़ाई लिखारी मैं आपनी कर लेता हूँ तो just take care of these 5 days first day, second, three, four, five पहले दिन जब आपने chapter को याद करने start किया पहले आपने उसको याद करने start किया धीरे धीरे करके तो आप देखोगे कि second day तक आते आते आपको उसका शायद सरफ 10% ही याद होगा 90% आप भूल चुके होगे 90% आप forget कर जाओगे पर second day आपने का रहे यार मैं तो इतना पढ़ा था सब भूल गया फिर से start करता हूँ तो आपने फिर से सारी चीजों को पढ़ना ही start किया 10% छोड़के आप फिर से पढ़ोगे फिर से पढ़ोगे फिर से पढ़ोगे आप third day ये चीज़ देखोगे कि मुझे 30 to 40% याद हो गया इस तिल मैं 60% भूल रहा हूँ अब आपने उस 60% पर ज्यादा focus देने start किया fourth day तक आप देखोगे कि 50 to 70% याद है बट इस तिल 30% भूल रहा हूँ तो आप देखरो learning का जो rate है वो बढ़ रहा है forgetting का जो rate है वो कम हो रहा है तो मतलब simple Ebingos experiment से यही कहते है कि पहले आपके अंदर forgetting बहुत तेजे से होती है लेकिन धीरे धीरे अगर आप rehearsal कर रहे हो तो आप memorize कर सकते हो after that the rate slows down and not much is forgotten even after many days although Ebingos experiments constituted initial explorations and were not very sophisticated yet they have influenced memory research in many important ways अब यहाँ पर देखो थोड़ा Ebingos भीया को गलत गलत बोल दिया है मतलब गलत नहीं बोला है पर उनने basic यह चीज़ बोली है कि Ebingos जो बात बता रहे है वो बिल्कुल initial level है यह हम सब को पता है यह हम सारी चीज़े जानते है बट बहुत सारे ऐसे cases होते हैं जहाँ पर बिल्कुल अपर हम सारे थेखना होगा और जानना होगा फॉर्गेटिंग के बारे में तो उसको लेके फिर बहुत सारे थेखना होगा बता है इस ना अपहल्ड अल्मोस्ट यूनानिमस ली that there is always a sharp drop in memory and thereafter the decline is very gradual. So let us now examine the main theories which have been advanced to explain forgetting. तो यह कहा जाता है कि जैसे मानलो यह आपकी memory है, आपकी memory में बहुत सारा stuff है, बहुत सारा data है, तो आप पहली चीज़ तो आप store करके रख रहे हैं, आप retain करके रख रहे हैं, आप retrieve भी कर रहे हो, लेकन आप 100% usage कभी नहीं कर पाते, आप अपनी memory का 100% usage कभी नहीं कर पाते हो, वो बिल्कुल rare of the rarest case होंगे, जहाँ पर कोई 100% use अपनी memory का कर रहा है, otherwise we people can't do that, ओके? So ऐसे में क्या होता है कि forgetting होती है, जो चीज़े हमने memorize करी थी, वो forget होना start हो जाती है, हम भूलने start कर देते हैं, बट एक time ऐसा आता है, जब हमारे अंदर forgetting नहीं होती, और कोई concept हमको बिल्कुल कंठस्त हो जाता है, मेरे को नहीं समझ में आ रहा है, तो आपने शायद KG1 में पड़ी होगी, आपने KG2 में पड़ी होगी, even first class में आते आते तक हो सकता है, हो सकता है, एक example दे रही हूँ, ठीक है, कि first class तक आते आते तक आपको 2K table उतनी जाद अच्छे से नहीं आती थी, लाइक आपसे पूछ ले 2 9s कितना होता है, तो आप नहीं बता पाते थे, but there comes a time ना कि आज आपसे कोई 2K table पूछ ले, ठीक है, तो वो एक चीज होती ही, कि एक time ऐसा आता है, जब forgetting नहीं होती, और जब आप एक gradual level पर सारी चीज़े आप memorize करके रखते हो, तो इसी एक चीज़ को Evan Gauz ने भी बताया है, and that's it, इसके अलावा आप हम बात करेंगे कुछ main-main theories की, जो forgetting से related होती है, और जो forgetting की concept को भी explain करती है, बट उनके भी अपने drawbacks ने एक theory आती है, उस theory के drawbacks आते हैं, तो दूसरी theory आती है, आपको पता है नहीं, यह चीज़ मैंने आपको पढ़ाया है, कि जैसे for example, आज मैं कोई बात बोलू, तो कल उसको कोई interpret करेगा, फिर उसकी बात को कोई और interpret करेगा, तो वैसे ही theories होती है, किसी ने कोई एक theory दी, फिर हम उसके criticisms अगर निकलते हैं, तो फिर कोई नहीं theory आती, तो वैसे हम यहाँ पर तीन basic theories को पढ़ेंगे, और आपको उन theories को बहुत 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 अच्छे से समझना है, आपको doubt नहीं होना चाहिए, देखो मैं आपको पहली बता दूं, बिल्कुल simple है, बिल्कुल simple theories है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको समझ भी नहीं आएगा, इस वेरी simple, आप बस ध्यान यहाँ पर देना ठीक है, और आप notes बनाना, but the idea is forgetting, due to trace decay, now what is trace decay, trace decay जिसको disuse theory भी कहा जाता है, so this is the earliest theory of forgetting, ध्यान देंख रप्या ध्यान से सुने आव सभी ओके सब्सक्राइब करेंगे तो उससे आपके ब्रेन फिजिकल चेंजिस ब्रेन में भी आएंगे ही और इसको को अध्यान से सुनो अभी वेन दीज मेमोरी ट्रेसे अर नौट यूजट फर लॉंग टाइब बहुत बार ऐसे चीज़े होती है कि जैसे फर एक्जांपल मान लो आपका कोई क्लास फिफ्ट में फ्रेंड था जब आप क्लास फिफ्ट में थे तब आपका कोई फ्रेंड फ्रेंड हुआइब याद रहता था बट दीरे नर लो वो फ्रेंड किसी रीजन से से दूसरे आपरेल आईगी तो आपको याद आएगा कि मेरे फ्रेंड का बर्थडे था बट धीरे-धीरे करके ये डेट कहीं ना कहीं आपके माइंड के किसी कॉर्णर में पढ़ी रहेगी और फिर आप उसको बार-बार याद नहीं करोगे आप बड़े होते चाओगे और भी धेर सारी मेमोरी से चली जाती है इसके बहुत सारे इक्जामपल्स आप अपने घर में देखते होगे मानलो कोई ऐसी चीज है जो अब आपकी यूसमें नहीं आती तो वह कहीं घर में किसी कहीं कोने में पढ़ी रहती है धूल खारी होती है होता नहीं यह चीज और दिवाली की इसको use कर रहा हो ना, कोई ऐसी चीज है, जिसको आपने सालों से कभी use नहीं चिया, तो धीरे धीरे करके वह खतम हो जाएगी. धीरे धीरे करके वह क्या हो जाएगी? खतम हो जाएगी, तो आप उसको use करते रहो. यह trace decay की theory बोलती ही कि अगर आप उसको use करते रहोगे तो आपके अंदर forgetting नहीं होगी now when these memory traces are not used for long time they simply fade away and they become unavailable this theory has been proved inadequate on subtle grounds लेकिन इस theory के अपने criticisms हैं देखो basic जो trace decay theory है वो क्या है miss sorry disuse disuse का मतलब क्या कि आप उसको use नहीं कर रहे हो आप जिस चीज को use नहीं करोगे उसकी एक दिन value खतम हो जाएगी वो unavailable हो जाएगी जब वो unavailable हो जाएगी तो धीरे-धीरे करके fade away हो जाएगी मान लो आज आपके पास में वो हैं क्या बोलता है उसको bluetooth earphones या headphones शायद से यहीं बोलता है ना मेरे पास भी है ना में को नाम नहीं बता ठीक है तो bluetooth headphones आते हैं आज के टाइम में आप directly bluetooth से connect करो वायर वाले नहीं आते हैं वायर वाले नहीं आते हैं तो अब जैसे पहले का जो टाइम था तब हम क्या करते थे हम वायर वाले जो एयर फोन्स होते थे उसको यूज करते थे और अब जब से ये wireless वाला स्टार्ट हुआ है तो कहीं न कहीं हमने उसको यूज करना बंद कर दिया अब जब आप उसको यूज करना बंद कर दिया उसकी usage नहीं आप धीरे-धीरे करके उसको क्या करोगे या तो देखो अगर किस चीज को यूज नहीं करते, तो दीरे-दीरे करके वो फेड अवे हो जाएगा, ओके, ग्राजुवल तो देखो नहीं बोला है, तो में भी यहां पर इनका कहना ये है, कि gradual decay तो नहीं पर अगर आप कोई चीज को use नहीं करें तो वो कुछी time में fade away हो जाएगा बट इस theory के अपने कुछ ऐसे मिलब इस theory को कुछ grounds पर inadequate बताया गया है कि ये उतनी जादा useful theory नहीं है कारण बहुत सारे हैं आप कारण मज़दार हैं ठीक है So if forgetting takes place because memory traces decay due to disuse So then people why go to sleep after memorizing should forget more compared to those who remain awake So simply because there is no way in which memory traces can be put to use during sleep So memory traces decay हो जाते हैं अगर हम उसको use ना करें So then why do we need to sleep? We don't need to sleep for example, you are studying ठीक है, आप पढ़ाई करें राद भर आपने पढ़ाई करी फिर आपने डिनर किया और आप सो गए तो आप जितनी देर के लिए सोए हो मानलो आप 8 घंटे के लिए सोए हो 8 hours आप सोए हो तो 8 hours बाद आपने जो भी पढ़ा है वो सारक उस तो decay हो जाना चाहिए बड़ ऐसा तो नहीं होता और अगर decay हो जाता है तो फिर या तो हमको सोना ही नी चाहिए हमको सोने नी चाहिए हमको जागे रहना चाहिए तो फिर हमारी memory जाद अच्छी रहेगी तो ये उसका criticism है बट ऐसा आप खुद भी देखो ये एक चीज होती ना कि अगर आप बहुत देर तक पढ़ाई करते हो मानलो आप 8-10 गंटे पढ़ाई कर रहे हो कहा जाता है कि memory traces जो है वो तो फिर मतलब गायब हो जाने चाहिए अगर हम सो जाते हैं तो बट आप वो तो होता नहीं है ना results क्या दिखाते हैं कि बिलकुल opposite होता है जो आपने भी कभी ये चीज देखी होगी कि अगर आप कभी मानलो को 10th board के exam में आप लोग रात रात भर जागे हो और आपने बहुत पढ़ाई करी है मतलब होता है ये चीज जनरली कि हम बहुत गंटे पढ़ाई करते हैं हम सोचते हैं आज तो बिलकुल सोना नहीं है कल तो maths का exam है या science का exam है या social का exam है आज तो मैं रात भर पढ़ूँगा 2-3 बजे तक हम पढ़ते हैं फिर next day सुबाद 6 बजे सोट के वापिस से स्कूल भागो जनरली ये होता है ना 6-7 बजे स्कूल जाओ नींद नहीं होती पूरी आपने खुद देखा होगा आप बहुत बार कुछ चीजों को भूल गए होगे बहुत बार आपको चीजे याद नहीं रही होगी वो एक बात अलग होती कि हम दिन में सोलें और रात भर फिर जाग रहे हैं और इसी जगे कोई दूसरा परसन है जो बढ़ी हा राग भर से सो कर आया उसने जितना पढ़ा होगी वो उसने क्लास में भी अगर कोई चीज पढ़ी होगी तो वो उसको याद रहेगी आरा समझ में और यह चीज होती है सब के साथ में होती है आपके साथ में होगा ठीक है इसी लिए Because trace decay theory did not explain forgetting adequately so it was soon replaced by another theory of forgetting which suggested that new information that enters the long term memory interferes with the recall of the earlier memories and therefore interference is the main cause of forgetting. अब क्योंकि हम देख पा रहे हैं कि जो trace decay theory है वो इतने अच्छे से forgetting को explain नहीं कर पाई तो इस वजह से उसको replace किया दूसरी theory दे, दूसरी theory आती है जो ये बोलती है कि जो new information है वो आपकी long term memory में interference, interfere करती है कोई new information है और वो आपकी long term memory में inter कर दे है तो वहाँ पर क्या होता ह है जनरली जो आपकी पहले की memory होती है उसको recall करने में आपकी एक तरह से help हो रही होती है समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है उसको interference कहा जाता है तो basically जो second theory आती है वो है theory of interference ये कहा जा रहा है यहाँ पर कि जब new information that enters the long term memory interferes with the recall of earlier information therefore interference is the main cause of forgetting जैसे मान लो आपको याद है आपने transfer of learning पढ़ा है chapter number 6 में इतनी बार इस chapter में हमने chapter number 6 और chapter number 5 को याद किया है जितना हमने chapter 5 और chapter 6 में नहीं पढ़ा था तो basically जो आपने chapter number 6 में transfer of learning पढ़ा है ना transfer effect zero transfer positive transfer negative transfer तो देखो उसमें क्या कहा जाता है कि जैसे मान लो आपको कोई चीज already आती है आपकी कोई previous learning है और फिर आपकोई चीज नहीं सीख रहे हो तो उसमें आपको help मिल रही है difficulty हो रही है या कोई effect नहीं हो रहा यहीं पढ़ा ह जैसे मान लो आपको English language आती है और अब आप French सीखना चाहते हो तो यह French क्या है यह new information है यह new information है जो आप अपनी memory में डालने वाले हो और यह English क्या है यह previous है यह आपकी previous learning है जो आपने पहले से आपको आता था और ये कोई नई चीज जो आप सीखना चाहा रहे हो तो English आपको पहले आती थी तो French learning में अगर आपकी help हो रही है तो positive transfer होगा अगर आपको English पहले से आती है और आपको French सीखने में difficulty हो रही है तो negative transfer होगा अगर आपको English आती है और French सीखने में आपको कोई ना help मिल रही है ना difficulty हो रही है तो zero effect होगा यह transfer of learning में पढ़ा है हमने chapter number 6 में तो यहाँ पर यही एक चीज कही जारी है कि जैसे आपको new information आप gain करना चाह रहे हो आप new information को अपने long term memory में preserve करना चाहते हो और यहाँ पर जो previous learning है जो चीज आपको पहले से आती है वो interfere कर रही है वो interfere कर रही है तो भी forgetting होती है अब यह कैसे होता है यह हम पूरी theory के अंदर पढ़ते हैं जस्ट मैंने आपको इस एक statement का meaning बताया है कि क्योंकि अब जो trace decay theory है वो उतनी helpful नहीं रह पाई उतनी adequate नहीं हुई तो दूसरी theory आती है forgetting को लेके कि आप क्यों भूल जाते हो उसके कारणों को बताने के लिए that is the theory of interference और forgetting due to interference interference अमझते हो ना किसी काम के बीच में interfere करना कुछी से एक तरीके से ओके तो if forgetting is not due to trace decay then why does it take place अगर forgetting trace decay की वज़े से नहीं होती तो फिर क्या कारण है forgetting का so there is a theory of forgetting that has perhaps been the most influential one in the interference theory which suggests that forgetting is due to interference between various information that the memory store contains देखो मैंने आपको पढ़ाया यह चीज कि जो हमारी memory होती है न उसमें wide variety of information है अब जैसे अगर मैं LTM का example लूँ तो LTM के अंदर episodic memory भी है semantic memory भी है declarative memory भी है implicit memory भी है procedural memory भी है ऐसे करके different different बहुत सारी types of memory मेरे long term memory के अंदर है तो जब मुझे जिस तरह की information की requirement है अगर उसमें कोई दूसरी चीज इंटर फेयर कर दे तो भी मैं forget कर जाओंगी जैसे for example मान लो मुझे कोई date recall करनी है तो declarative memory यूज होईगी लेकिन उस declarative memory में मान लो किसी तरह की कोई episodic memory इंटर फेयर कर दे तो मैं भूल जाओंगी episodic memory generally क्या होती life experiences related मैं कोई date याद करनी की कोशिश करनी हूँ लेकिन उसके साथ साथ में कोई life experience है उसी dates related और वो दोनों चीज साथ में आपस में हो रही है तो मैं accurately किसी भी चीज को memorize नहीं कर पा रही हूँ even मेरे अंदर forgetting हो रही है मैं और ज्यादा चीजों को भूलती चली जा रही हूँ clear तो उसे क्या बोलते हैं उसे बोलते है forgetting due to interference आया समझ में clear हुआ और example देखने है इसका जैसे मान लो आपने ABCD याद करी EFG पूरा ABCD ओके साथ ही साथ में आप याद कर रहे हो 1,2,3,4,5,6,7 ऐसे A के साथ में 1 आएगा B के साथ में 2 अथका C के साथ में 3 आएगा यें ही होता है इसके साथ में आप याद कर रहे हो A,न,R का ठीक है ये कुछ तरीके से आप जो पूरी बारख़ई होती नवो आप याद कर रहे हो ठीक है तो यह आप क्या कर रहे हो, आप inferences बनाते हो, आप क्या बनाते हो, inferences बनाते हो, किसी एक चीज को दूसरी चीज से relate करते हो generally, यह एक चीज आपको आगे मिलेगी यहाँ पर, So, this theory assumes that learning and memorizing involve forming of association between items and once acquired these associations remain intact in the memory, हम generally क्या करते हैं, हम association बना लेते हैं, हम किसी भी चीज को याद करने के लिए, किसी तरह का कोई association बनाते हैं, आपको याद होगा, मतलब याद होगा, आपके साथ में एक चीज होती होगी, मेरे साथ में होती होगी, आपके साथ में भी होती हो तो उसको याद करने के लिए, आप कोई दूसरी चीज को भी याद कर लेते हो, जैसे क्या एक्जामपल दूँ में आपको, आपके साथ में कोई incident होता है, जैसे मान लो, आपको कोई सपना आया, ठीक है, आपको सपना आज आया है, आप सो रहते, आपने कोई सपना देखा, ठीक है, अब आपने कोई सपना देखा कि कुछ future से related कोई dream आपने देखा, ठीक है, तो आपने का यार, ये dream मतलब कुछ ऐसा आपको dream देखने के बाद आप तो ऐसा लगा, कि ये ना कुछ ऐसा related है जो मेरी future life में होने वाला है, मेरी future life से related कोई dream मुझे आया है, अब generally ये हम सबने सुना है कि dreams जो होते हैं, वो सच हो जाते हैं, तो आप भी बड़े ही spiritual person थे, आपने मान लिया कि dreams जो हैं, वो सच हो जाते हैं, ओके, और आपने कोई future में होने वाले dream को at present, मतलब future में कोई चीज होने वाली थी, उसको आपने dream के form में, सपने के form में आज देख लिया तो अब हम इस एक चीज को याद करने की कोशिश करते हैं इस एक चीज को हम reality मतलब जब भी कोई reality होने वाली होती है तो हम उसको relate करने की कोशिश करते हैं कि आज हमने ये dream देखा था आज इतनी तारीक को जब कोई special day है मानलो उस दिन मम्मी का birthday था तो आज इतनी तारीक को जब मम्मी का birthday था तब मैंने ये dream देखा था तो उस dream को आपने दो चार और चीजों से associate कर दिया या for example, दूसरा example लो कि जैसे मानलो कि आप कोई भी काम करते हो जनरली आप कोई काम कर रहे हो तो उस काम को आप associate कर देते हो किसी दूसरी चीज के साथ में कि जैसे आज मैं ये चीज कर रहा हूँ तो आज इतनी तारीक है, ये वाला month है जनरली हम dates के साथ में करते हैं इसलिए मैं आपको dates का example देनी हूँ आपकी कोई life experience है आपका कोई life experience है तो आप उस experience को relate करते हो मैं इस लास में था जब मेरी ये friend हुआ करते थे तब मेरे साथ में ये चीज हुई थी तो हमारी आदत होती है associate करने की जैसे अभी मैंने आपको यहाँ पर example दिया कि आप A को 1 से associate कर रहे हो आप B को 2 से associate कर रहे हो तो हमारी जनरली आदत होती है association बनाने की, एक चीज़ को दूसरी चीज़ से associate करना, clear तो यहां उसी association का कहा जा रहा है, कि जब भी हम किसी चीज़ को याद करते हैं, तो हम जन्रली क्या करते हैं, अपने mind में association बना लेते हैं एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ में रिलेट कर देते हैं ताकि वो हमको याद रहे और होता यह है फिर उसके बाद में इस मेमोराइजेशन के चकर में होता यह है कि हमको असोसियेशन भी याद हो जाते हैं आप जब फरस्ट टाइम आपने जब आप छोटे दर होगे आपने A, B, C, D सीखी होगी तो आपको यह प तो आपने A को 1 से असोसियेट कर दिया फिर आपने का 1 के बाद 2 आता और A के बाद भी आता तो आपने B को 2 से असोसियेट कर दिया तो हम जनरली ऐसे असोसियेशन बनाते हैं और फिर वो असोसियेशन भी हमको याद हो जाते हैं जो हम याद करने चारे हैं वो तो होता ही है साथ ही साथ में association भी हमको याद हो जाते हैं people keep acquiring numerous such associations and each of these rest independently without any mutual conflict however interference comes about at a time of retrieval when these various sets of association compete with each other for retrieval अब अभी हमारे mind में ये तोनों चीज बिलकुल proper है ABCD भी है 1,2,3,4 भी है ये सारे चीज़े बिलकुल intact है किसी तरह का कोई conflict नहीं हो रहा अपने स्फियर में दोनों है लेकि जब हम किसी चीज को retrieve करना जाते हैं अब जैसे मान लो associations आपने बना लिये थे फिर जब आप उसको याद करने की कोशिश करते हो जैसे मैंने भी आपको बताया नहीं कि आपने किसी कोई event था कोई भी event था आपने उसको connect कर दिया किसी date के साथ में या आपने उसको connect कर दिया अपनी मम्मी के birthday के साथ में clear या फिर आप उसको क्या कर दिया associate कर दिया कि जब आप class 6th में थे ठीक है तो ऐसे हम associations करते हैं अब वो association हमारे mind में बना हुआ है उस event को लेके लेकिन मान लो जब कभी आप उस event को वापिस से recall करने की कोशिश करोगे तब conflict शुरू हो जाता है तब conflict शुरू होता है और याद ऐसे आता है कि मम्मी का birthday था उस द interference होता है तब forgetting होती है यह बोलती है forgetting due to interference theory जैसे मैंने आपको यहां पर एक example दिया यहां पर दिया था कहां पर दिया था हां यहां पर दिया था कि जैसे आप किसी date को recall करने की कोशिश कर रहे हो और वो date आपके किसी episodic memory से related है तो आपकी life का episode आपको याद आने लग जाएगा date आपको याद नहीं आएगी यह date याद आएगी लेकिन उस related episode आपको याद नहीं आएगा clear तो यह जब interferences होते हैं जब दो चीज़ा आपस में interfere करने लग जाती हैं तब हम उस interference की वज़े से forgetting होने लग जाती फिर ना date याद रह जाती ना episode याद रह जाता ना life experiment और मतलब experience ना ही आएए ना ही 1 2 3 4 ना ही ABCD कुछ याद नहीं रह जाता सब भूल जाते हैं देखो मैं आपको एक चीज और बताऊं जैसे हम यहाँ पर जब पढ़ रहे हैं तो आपको पढ़के थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि मतलब ऐसे कैसी थेओरीज हैं क्या हो रहा है बट बिलीव मी इन reality हम यह सारी चीजों को experience करते हैं आपको wordt सकता है अभी आप उसको worelख ना कर पाओ हो सकता है बटा एब एंबीजिक्टिघ्श लोग इसची चीज को relate कर रहे हो तो आप बस concept को याद रुखा आपको धीरे धीरे यह चीज खुद में समझ में आएगी कि बहुत बार हम अभूम एसा करते हैं हम किसी कुछिछ को डूसरी छीज से रिलेट करने की कोशिच करते हैं किज़ बाद stud precautions चीज से आ सोशिएट कर देते हैं So, this interference process will become clearer with a simple exercise. Request your friend to learn two separate list of nonsense syllables, one after the other. And after a while, ask her or him to recall the nonsense syllables of list A. If while trying to recall the items of list A, she or he recalls some of the items of list B, it is because of the association formed while learning list B are interfering with the earlier association, which were formed while learning list A. So, these are list, these are at least two kinds of interferences that may result in forgetting. This is the best experiment that I have given here. So, if I recall, you say this to your friend, but here I will say this to you. So, this is list A and this is list B. This is one list and this is one list. You can also do this experiment with yourself. You can also do this. Here we go. Nonsense syllables we won't let you. Okay? Here we go. There we go. Now, you say nonsense syllables we won't let you go. But I can give you just some words. I am giving you a normal word. For example, tree, enlightenment, okay, lotus, bull, शार्क फ्रॉग एलिफेंट टी-शिट मैंगो इस्पार्क यह कुछ वर्ड्स हैं ठीक है आपके सामने लिस्ट ए है आपके सामने लिस्ट भी है आपको दोनों को याद करना है ठीक है दो मिनिट के लिए मेरा वीडियो पाउस करो और आप इस लिस्ट को याद करो ठीक है मैं ऐसी उमीद करती हूं कि जब मैं बолती हूं मेरा वीडियो पाउस करा हूँ आप लोग पाॉस करके lots करते हो फिर वापस से play करते हो अब आपको यह लिस्ट आपने इसको याद कर लिया होगा आपने इसको अच्छे से सारे words को देख लिया है अब आपके सामने यह words नहीं है अब मैं आप से पूछते हूं कि आप मुझे लिस्ट B में बताओ कौन-कौन से नाम थे ठीक है सुनाना है और अगर मैं आपसे बोलते हूं लिस्ट B के words को सुनाओ मुझे पर अगर बीच में आपको एकाद लिस्ट A का word भी याद आता है तो interference हो रहा है मैं आपसे बोलूं लिस्ट A के words सुना और लिस्ट B के words अगर आपको interfere कर रहे है और उस interference की वज़े से forgetting आपके अंदर हो रही है और आप clearly recall नहीं कर पा रहे हो clear आया समझ में तो basic यहीं है interference कि यह कुछ ऐसे interferences होते हैं जिसकी वज़े से forgetting हमारे अंदर हो जाती है interference can be proactive forward moving which means what you have learned earlier interferences with the recall of your subsequent learning or retroactive backward moving which refers to difficulty in recalling what you have learned earlier because of learning of a new material तो जैसे मैं आपको एक example दे रही थी ना कि मानलो आपको English आती है और आप French पढ़ रहे हो मानलो आपको English आती है और आप French लर्न करना चाहा रहे हो यह आपकी previous learning है और यह आपकी new learning है तो अगर ऐसा करने में जो आपको पहले आता था आपकी English learning आपको French learning में problem कर रही है यानि बार-बार interfere करती है आप पढ़ फ्रेंच रहो लेकिन बार-बार आपको English याद आ जाती है तो इसे proactive interference बोलता है Retroactive interference backward moving होता है मतलब आप जो भी recall करने की कोशिश कर रहे हो तो उसमें जो new material है वो आपको recall करने नहीं दे रहा है मतलब आपने French learn कर लिया है जिसकी वज़े से अब आप English बहुत हद तक भूल चुके हो इसे retroactive forgetting या retroactive interference कहा जाता है clear ये दो चीज़ याद रखना proactive and retroactive In other words proactive interference past learning interference interferes with the recall of later learning while in retroactive interference the later learning interferes with the recall of past learning Now let's suppose for example वही आपको English वाले example यहाँ पर दिया है English और French वाले जो मैंने आपको explain कर दिया है चीक है हाँ वही example आपको यहाँ पर भी दिया हुआ है Next comes our typical experiment design Our typical experiment design that is used to demonstrate proactive and retroactive interference has been presented तो ये जस्ट एक उसका example यहाँ पर आपको दिया हुआ है तो ये retroactive है और ये proactive है ये forward है और ये backward है Again ये chart भी आपके book में बना हुआ है तो I hope so कि आप वो book का page खोल के रखते हो ये करते हो सारा कुछ मेरे साथ में कि नहीं करते हो जितना भी मैं बोलती हूँ कि ऐसा करके रखना है ये करना है, notes बनाना है, इतना पढ़ना है जल्दी बताओ मैंसे comment section में मैं जो भी बोलती हूँ करने को वो सारा कुछ करते हो या नहीं करते हो या बस हाँ माडम सुन लिया और अब गए अब अपने हिसाब से पढ़ाई करोगे लेको मेरे हिसाब से पढ़ाई करोगे तो I assure कि आपके बहुत अच्छे marks भी आएंगे और concept भी आपको बहुत अच्छे से clear होगा तो जैसे जैसे मैं बोलती हूँ वैसे वैसे किया करो तो यहाँ पर यह दिया है कि जैसे यह phase 1 है, आपने A चीज को learn किया है, यहाँ पर आपने B चीज को वही बिल्कुल basic है, कि जैसे मान लो आपने A learn किया, आपने यहाँ पर B learn किया फिर control group ने A learn किया और second कोई learning नहीं करी तो जो testing phase में जो experimental group है वो यह A को recall कर पाया और यह वाला जो group है वो भी A को recall कर पाया मतलब कि आप इस एक चीज को भूल रहे हो forward में कहीं न कहीं यह हो रहा है कि आप new learning आपको याद है बट आप पिछली learning को भूल जा रहे हो कुछ इस एक तरीके का ही concept है तो उस एक चीज को आपको याद रखना है forward learning में यह है, आगे पाट, पीछे सा पाट और backward learning में यह है कि मतलब जो पहले आता था वो आता है लेकिन नहीं learning नहीं हो पा रही है clear? next और the third one is forgetting due to retrieval failure अब आप retrieve नहीं कर पाते हो, इसले भी बहुत बार failure हो जाता है, अब यह क्या है भाईया यह third और last है ठीक है, इसको और discuss करते हैं so forgetting can occur not only because the memory traces have decayed over time as suggested by the disuse theory or because independent sets of stored associations compete at the time of recall, but also because at the time of recall, either the retrieval cues are absent or they are inappropriate कभी आपके साथ में ऐसा होता था कि मैज़ा सब के साथ में होता था यह जीज़ अगें भाई चीज़ है कि मैं भाई एक्जामफल देरू हूं जब आपके साथ में होता है जैसे मान लो आपको कोई teacher ने answer वांसर याद करने को दिया हो या word वगिरा याद करने को दिया हो या coaching में दिया हो कुछ भी याद करने को तो आपने याद तो कर लिया लेकिन जब सुनाने का time आया तो आप भूल गए तो आपने का कि मुझे initial word बता दो आपने यह चीज हमारे साथ में that is the retrieval forgetting यहाँ पर यह चीज कही जा रही ही कि जैसे मैं आपको बोल रही हो ना वह एक वर्ड वह एक पहली चीज बता दो जिससे मैं सारा कुछ कर लूँगा वह एक वर्ड क्यू है वह तरह का हिंट है कि आपको बता जाए अच्छा पहला word यह था जैसे मैं आपको बोलूँ आपको proposal word याद करना है अब बहुत simple सा word है तो वैसे आपको याद हो जाएगा लेकिन किसी छोटे वच्चे को बोला जाए तो शायद उसको ते अच्छे से याद ना हो और फिर मैं उसके सामने से यह वर्ड रब कर दू और फिर मैं उसको दो मिनट बाद बोलूँ कि बताओ यहाँ पर क्या word लिखाता तो उसको याद नहीं आएगा लेकिन अगर मैं उसको बोलू पी तो फिर उसके आद अगे चाहाँ प्रपोजल लिखा हुआ था तो वह पी क्या है वह हिंट है उसी क्यूंकि यहाँ पर बात हो रही है यहाँ पर यह कहा जाता है इस थेहोरी को देखो किसने कहा है तूलविंग तुलविंग के बार में हमने पहले भी पड़ा है तो तुलविंग ने इस व्यू को दिया है और वो ये बोलते हैं कि जो forgetting हमारे अंदर हो रही है वो ना ही trace decay की वज़े से हो रही है वो ना ही interference की वज़े से हो रही है बलकि वो इसलिए हो रही है क्योंकि जब भी हम किसी कि मानलो कोई वर्ड लिखा है मैं आपको हिंटी ना दूं तो आप भूल जाओगे लेकिन अगर मैं आपको हिंट दे दूं तो वो कहीं न कहीं आपको याद आ जाएगा तो यहाँ पर उस एक चीज़ की बात हो रही है तो आपकी मैमोरी में इतनी सारी इंफरमेशन है तो अगर आपको हिंट मिलेगा तो सारा सब कुछ आपको याद आ जाएगा तो वो रिट्रीवल क्यूज एक तरह से हिंट ही होते हैं तोलविग ने इस मैथट को दिया है या इस तरह की व्यू को बताया है तो तुलविग और उनके जो कलीग जोते हैं वो इस पर एक्सपरिमेंट करते हैं और वो यह बोलते कि अगर किसी तरह का हिंट या क्यू नहीं होगा तो जनरली हम भूल जाते हैं जैसे मान लो इसको एक एक एक्जामपल से समझते हैं आपको एक लिस्ट दी है कुछ वर्ट्स की जैसे हर्ट, वास्प, कॉटेज, गोल्ड, ब्रोंज, एंड एक्सेक्टर जिसमें हमने six categories बनाई हैं एक हैं places of living तो places of living में आपका हर्ट आगया names of insects इसमें आपके ant आगये types of metal इसमें आपका gold, bronze ये सारे आ गए तो ऐसे करके हमने कुछ-कुछ categories बनाई हैं और उन categories के according आपको यहाँ पर एक list दी गई है if after a while you are asked to recall those, you may recall a couple of them but if during the second recall attempt, you are also provided with the category names then you may find that your recall is near total जैसे मान लो, यहाँ पर मैं आपको कुछ words की list दे दूँ ठीक है? मैं आपको कुछ words दे दूँ जैसे mango, aunt, school दे दूँ मैं आपको दे दूँ mango हो गया, aunt हो गया, school हो गया और क्या, यह इसी तरीके से हम मान के चाहते हैं तो mango एक तरीके का fruit है, aunt एक तरीके का insect है school को हम education की category में ले रहे हैं ओके, next come here, what? lady finger, lady finger किसकी category में आ जाएगी? vegetables की category में आ जाएगी ते इसको हमने vegetables की category दे दी तो जैसे मान लो अगर मैं आपको सबसे पहले सर्फ बोलूँ कि आपको सर्फ यह याद करना है तो एक आत बार तो आप अच्छे से याद कर लोगे लेकिन जागर मैं आपको बोलूँ दुबारा से फिर से सुनाओ मुझे तो शायद कुछ ना कुछ words आप भूल जाओगे लेकिन अगर मैं आपको साथ में यह category बता दूँ कि आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं अगर मैं आपको सेपरेटली याद करने को बोलूँ तो शायद उसमें आपको थोड़ा सा रीकॉल करने में दिक्कत आएगी तो हिंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आपको हिंट दे दिया जाता है किसी चीज़ को लेके तो आप बहुत इजी ली जो है रीकॉल कर पाते हो otherwise आपके अंदर क्या हो जाती है? forgetting हो जाती है So if after a while you are asked to recall those, you may attempt वही सारा कुछ लिखा है यहाँ पर category names in this example act as retrieval cues and besides category names the physical context in which you learn also provides effective retrieval cues तो कोई भी category का नाम उसका physical context भी आपको help कर देता है किसी चीज़ को recall करने में So retrieval cues simply यह बोलते हैं कि अगर आप उसको थोड़ा hint दे दोगे तो उसके अंदर उत्ती जल्दी forgetting नहीं होगी बलकि उसको learning हो जाएगी clear है? आए यहाँ तक संस में I hope so अब कोई doubt नहीं होगा तो मतलब जो मैंने starting में बोला था कि बस अराम से यहाँ ध्यान देना और notes बनाना तो last में सारी चीज़े crystal clear हो जाएगी I hope so वो clear है और कोई doubt नहीं होगा जितना हमने पढ़ा एक बार फटाक से recall करेंगे सारा सब कुछ जो भी हमने पढ़ा है एक बार अच्छे से देखते है सारा इतना कुछ पढ़ा है तो वो क्या क्या है ताकि भूलो नहीं चीक है? मतलब आपको भी forget नहीं करना है तो एक बार यहाँ पर हम क्या करेंगे? एक बार अच्छे से सारी concepts को समझेंगे, ठीक है, देखो, we have discussed nature and causes of forgetting, इसमें आपको एक concept याद रखना है, जो Ebingos ने दिया था, Ebingos ने बताया था ना कि एक time होता है, जब आप forget करते हो, लेकिन एक time ऐसा आता है, जब forgetting stable हो जाती, तो Ebingos के concept को नहीं भूलना है, ठीक है, उस concept of forgetting by Ebingos, ठीक है, ये एक आपको याद रखना है, जिसमें वो क्या बताते हैं, कि पहले forgetting बहुत तेजी से होती ही, लेकिन एक time आता है, जब forgetting stable हो जाती है, तो इससे side में एक ऐसा, आप क्या बना लो, वो arrow टाइप से बना लो, और इस पर F लिख लो, forgetting, ओके, नेजर and causes of forgetting में हमने तीन चीज़ों के बारे में डिस्कस किया, so firstly, we have discussed about the theories, क्या एक चीज़ डिस्कस करें हमने इसमें, तो सबसे पहले एक theory को हमने इसके अंदर डिस्कस किया, तो theories में तीन theories हैं, सबसे पहले, disuse, disuse theory, और trace decay theory, trace decay theory, ओके, इसमें हमने क्या याद किया, कि अगर आप कोई चीज़ को use नहीं करते हो, तो आप उसको भूल जाओगे, second theory was your interference theory, interference theory, कि जैसे मान लो आप जन्रली क्या करते हो, आप association करके किसी चीज़ को याद करने की कोशिश करते हो, जब आप associate कर ले तो आप recall करते हो, तो वो interferences आपस में interfere करते हैं, एक दूसरे से लड़ते हैं, conflict होता है, जिसकी वज़े से forgetting हो जाती है, तो अब क्या हम इसमें ऐसा बोलें कि हमको associations नहीं बनाना चाहिए, हमको associations बनाने चाहिए, लेकिन forgetting कैसे, मतलब आप ignore कर सकते हो, वो आपको ध्यान रखना है, कि आप बार-बार अगर किसी चीज को, किसी concept को recall कर रहे हो, analyze कर रहे हो, understand कर रहे हो, तो आप forget नहीं करोगे, चीक है, अभी और पढ़ना है forgetting में, इतना ही नहीं है, अभी बहुत कुछ हम discuss करेंगे आगे, पर अभी जित्ता पढ़ रहे हो, उसको ध्यान रखो, interference में हमने दो चीजों को discuss किया, एक आपका proactive forgetting, और एक retroactive forgetting, दूसरा retroactive forgetting, proactive है आपका forward, retroactive है backward, clear, यह एक चीज हमने इसके अंदर discuss करी, यह आपको ध्यान रखना है, third and the last we discussed is your, कौनसी theory, retrieval cues, retrieval cues, इसको bracket में लिख लो hint, कि अगर आपको hint मिलता है तो आप ज़्यादा अच्छे से recall करते हो, अगर आपको hint नहीं मिलेगा, तो आप recall नहीं कर पाऊगे, बस इतना ही पढ़ा हमने, बस एक और चीज़ आपको इसमें नोट करने हैं, जितने आप अपने answer को भी present कर सकते हो और अपने concept को भी अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है, this is all about your nature and causes of forgetting, I hope so, यहां तक सारी चीज़े clear हैं, examples को याद रखना, examples देना, जो हमने diagrams वगिरह इसके अंदर पढ़े हुए हैं, discuss करे हैं, वो भी एक बार अच्छे से देख लेना, clear और इस section में बताना और अगर कोई doubt नहीं आता है, तो अच्छी बात है, हम विलेंगे next lecture में, जब हमने psychology का first lecture लिया था, ठीक है, जब first lecture हमने start ही किया था, तब ही हमने बात करी थी कि psychology में आप यह सारी चीज़े, इतने सारे उसकी spheres होते हैं, scope होते हैं, सब कुछ पढ़ते हो, but there is something very important, जहां पर आप खुद को पढ़ते हो, psychology is also about knowing yourself, है ना, so आप इतना सारा कुछ पढ़ रहे हो, learning पढ़ा है, sciences पढ़ा है, perception पढ़ा है, memory पढ़ा है, तो आप relate कर पा रहे हो गया, I hope so, है ना, और चीज़े clear भी हो रही होंगी, तब हम बात करेंगे repressed memories की और ये भी एक ब repressed memories, clear, sorry, so some individuals undergo experiences that are traumatic, a traumatic experience emotionally hurts a person, so Sigmund Freud posited that such experiences are repressed into the unconscious and are not available for retrieval from the memory, देखो हम सभी के साथ में बहुत बार कुछ ऐसे traumatic incidences होते हैं, जो हम नहीं चाहते थे की हो, मतलब बहुत बार हमारी life में कुछ ऐसी tragedy हो जाती है, या हम कुछ ऐसी चीज़ का experience करते हैं, जो शायद हम कभी नहीं करना चाहते थे, but still क्योंकि वो life है जो भी आ है, चलती रहती है, ये सारी चीज़े तो आती ही है, तो वैसे ही life में ups and downs आते हैं, बहुत बार in ups and downs में कु उसका आपसे दूर चले जाना और बहुत बार ऐसा होता है कि आप अपने अपनों को खो देते हो या उनसे बहुत दूर चले जाते हो, या for example आप जितने भी लोगों के साथ में थे, सब ने आपको dump कर दिया है, तो ऐसी जो चीज़े होती है, ये बहुत बार मतलब ऐसा होत में कुछ traumatic experiences होते हैं, जब आप emotionally बहुत जादा hurt होते हो, ठीक है, अब आप सब के भी sentiments बाहर आ रहे होंगे हैं ना, पढ़ते पढ़ते, हाँ मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मेरे साथ भी एक ये incidence हुआ था, मेरा भी एक best friend था या best friend थी, और वो फिर बाद में दूर चली processes and mental processes also include emotions, so जब आप emotionally hurt हो, आपको किसी चीज को लेके बहुत बुरा लग रहा है, आप बहुत ही deeply hurt feel कर रहे हो, आपको बिलकुल ऐसा लग रहे है कि क्या ये दुनिया है, ये सारा संसार सब कुछ जूट है, और सब कुछ मतलब जो है, गलत है, मेरे साथ में कुछ अच्छा ही नहीं हुआ, जब हम बहुत बिलकुल बिलकुल लो फील करते हो जबाब, चीक है, सो सिग्में फ्रूट ने इसके बार में कहा है, and he posited कि ऐसे जो experiences होते हैं, these are repressed into the unconscious and are not available for retrieval from memory, so it is a kind of repression, painful, threatening, embarrassing memories are held out of consciousness, सिग्में फ्रूट ये बोलते हैं कि ऐसे जो experiences होते हैं, वो हमार unconscious mind में या unconsciousness में repress हो जाते हैं, और हम उनको बार बार याद नहीं करना चाहते हैं, मतलब, जैसे for example, आपने ऐसे लोगों को देखा होगा, कि जिनके family में किसी की death हो गई हो, ठीक है, हो सकता है आपके कोई friend हो, या maybe आपकी family में ऐसा कोई हो, या आपके साथ में कभी ऐसा कि आपका कोई बहुत ही close person था, जिसकी किसी reason से death हो जाती है, और अब वो आपके साथ में नहीं है, बहुत बार मतलब, ऐसे generally हम देखते हैं, ठीक है, that is really very very hurtful, बट बहुत बार ऐसा होता है कि कि किसी ना किसी के parents की कोई, मतलब, किसी reason से, accident से death हो जाती है, या किसी के घर मे किसी sibling की death हो जाती है, या फिर हमारे जो loved person होते हैं, वो हम से दूर चले जाते हैं, और हम इन सारी चीजों को सहन नहीं कर पाते, ठीक है, but this is life, life तो आगे चलेगी और हमको इसी तरीके से जीना भी है, उनके बिना जीना है, तो हम क्या करते हैं, हम life में आगे बढ़ते हैं, और हम उन memories के बारे में कभी नहीं सोचना चाते, क्योंकि अगर हम सोचेंगे तो वो चीज हमको hurt करेगी, just suppose this is x person और इसके father की death हो जाती है, early death, हम बात करें early death की, क्योंकि death तो एक दिन सभी की होनी है, लेकिन जब early death हो जाती है, तब हमको बहुत जादा बुरा लगता है, जैसे for example, मानलो यह जो x person है, यह सरफ 20 years old था, जब इसके father की death हो गई, अब इसको obvious है, बहुत ही जादा grief होगा, बहुत ही जादा pain होगा, बहुत ही threatening होगा इसके लिए, मतलब बिलकुल आप तो सोच भी नहीं सकते हो है ना, कि किस तरहीगी का इस person ने feel किया होगा, लेकिन अब देखो, कुछ time तक उसको बहुत जादा बुरा लगेगा, वो कुछ भी काम नहीं कर पाएगा, बहुत disturbed रहेगा, इस सारी चीज़े होगी, but there comes a time कि अब इसको life में आगे बढ़ना है, अब यह इस एक point पर आकर रुक तो नहीं सकता, क्योंकि life तो आगे बढ़ीगी, स इस एक point में बहुत ही बड़ी बड़ी दिक्कते होती है, किसी की life में छोटी छोटी होती ही, लेकिन सब के लिए अपनी problem बढ़ी होती है, यह पर लगे बढ़ना है, तो यह एक PRSON भी अपनी life में आगे बढ़ेंगा, और यह कभी भी नहीं चाहेगा कि इस तरह की चीज किस के साथ में कभी ऐसी कोई memory बार-बार हो या वो यादे बार-बार उसको आएं जिसकी वज़े से वो बहुत ही जादा मतलब emotionally hurt हो जाए मतलब देखो इसका मतलब यहां पर बिलकुल यह नहीं है कि अगर इस person के father की death हो गई है सो यह कभी नहीं चाहेगा कि उसके father के बारे में वो सोचे not this way लेकिन इस तरीके का जो incidence है उस एक time पर उसने क्या feel किया होगा किस तरह का मतलब उसको कितना जादा deeply affect होगा कितना जादा emotionally mentally hurt होगा वो कभी नहीं चाहेगा वो time पर उसने जो feel किया उसको वो कभी आगे भी feel करे clear आया समझ में जैसे मान लो for example आपके साथ में कोई कोई ऐसा accident वगरा हो जाता है या कोई भी ऐसी चीज हो जाती है जिसमें आपकी life में सारा सब कुछ मिलकुल जो है मतलब तहस नहीं सो जाता ह सब कुछ बरबाद हो गया ठीक है आप कभी नहीं चाहोगे ये चीज दुबारा आपके साथ में हो तो हम generally उन चीजों के बारे में नहीं सोचते हैं हम उसको memorize नहीं करना चाहते हैं clear तो देखो जैसे ये आपकी memory है तो आपकी memory में तो सारी चीजे हैं कुछ आपकी bad memories भी हो दुबारा हो it's not only about pain बट और कोई ऐसे situation जिसमें आप बहुत ही embarrassed हो गये थे कभी आप ये चीज देखते हो गये मतला देखो ये मेरे साथ में होता है मैं आपने एक्जाम पर आपको बहुत देती हो मैं आपको ये चीज दुबारा बता हूं कि ये चीज मेरे साथ में होती है कि for example मैं कभी किसी situation में थी and वहाँ पर मुझे किसी तरही किसे मेरे किसी act की वज़े से बहुत embarrassing situation होगी मुझे भी बहुत embarrassing लगा तो मैं उस चीज के बारे में अगर कभी वो मुझे memory जो है वापिस से flash होती है ना तो मैं उसको वहीं रोग देती हूं कि नहीं नहीं इसके ब दोबारा कभी ना हो and इसके साथ में वो चीज आपको affect भी कर रही है वो आपको किसी तरही के का trauma किसी तरही के का emotional hurt आप उस एक चीज की वज़े से feel कर रहे हो okay so आप क्या करते है आप उस चीज के बार में कभी नहीं सोर्चना चाहते है आप कभी नहीं चाहते कि इस तरह की memory जो है वो बार-बार flesh हो now in some persons traumatic experiences may give rise to psychological amnesia अब कुछ लोगों में ऐसा भी होता है कि जो traumatic experiences होते हैं maybe वो बहुत white होते हैं जिसकी वज़े से psychological amnesia उनको हो जाता है यह psychological amnesia होने लग जाता है क्या है यह इसको हम यहीं पर discuss करेंगे okay so some individuals experience crisis and are utterly incapable of coping with such events so they close their eyes, ears and mind to such harsh realities and life and take mental flight from them आपने कभी देखा है कि जैसे for example सबके साथ में यह चीज होती है आपके साथ में हो सकता है इस stage पर हो या ना हो बट लेटर यह चीज सबके साथ में होती है सबके हम बहुत बार हम बहुत frustrated भी होते हैं बहुत बार हम बहुत ही hurt भी feel कर रहे होते हैं बहुत ही ज़्यादे emotional हो जाते हैं देखो एक चीज हो दी ना कि एक आप बहुती खुश रहते हो आज अगर आपका दिन बहुत बुरा है, आज मेरे साथ पूरी दुनिया का बुरा हो रहा है, तो हमेशा ही गलत होता है, और मेरे साथ कभी कुछ अच्छा नहीं होता है, आज अगर आप डाउन हो तो कला वापिस से आप पर जाओगे, अपन डाउन ये तो बिल्कुल किसी चीज़ को लेके कभी आप बहुत ही डाउन फील करोगे कभी आप highly motivated फील करोगे यह लाइफ है ना मतलब यह सारी चीज़े लाइफ के अंदर होती है अब जैसे आप लोग का एक example ले लेते हैं बहुत बार आप लोग ऐसे हो जाते हो कि जैसे मान लो result आया okay result में expectation के according marks नहीं आये अभी आपको पता है ना कि result वगरा 10th के भी आपके आये होंगे 12th के भी results आये थे और magnet brain पर हम लोगी सारी चीज़े discuss भी करते हैं तो बहुत सारे students को हमने देखा जिनके 99% 100% marks extremely happy मतलब और बहुत ही यह मतलब एक तरह का proud moment भी है रहना कि आपके इतने अच्छे marks आ रहें आपने इतनी महनत करी even मतलब मैंने तो expect भी नहीं करा था कि मैं जब 10th में थी तो मेरे कभी इतने आ भी सकते होंगे I was like 95 यह मेरा target है बस okay डेकिन मैंने students को देखा इतने इतने marks आते हैं but there are some of these students बहुत अच्छी बात है आपके इत students के आते हैं जैसे अगर उनका target है 90 उनका target है 80 तो वो कहीं ना कहीं 70-60 पे आके अटक जाते हैं एक average तक उनके marks आते हैं कुछ ऐसे भी होते हैं जो शायद fail हो गया हो यह किसी तरह का supplementary आ गया हो यह सारी चीज़े भी होती तो जनरली हम लोग क्या करते हैं कि हम बड़े पर हमारी बेसिक चीज़े सबके साथ में होती है यह चीज़े मतलब मैं कब जब में 12th क्लास में थी मैं जब 12th क्लास में थी तो हमारे यहां पर एक बहुत ही अच्छा college है मुझे वो college चाहिए था और मुझे ऐसा था कि after 12th मुझे सिर्फ और सिर्फ उसी college से पढ़ाई करनी है मुझे और कहीं नहीं जाना है ओके लेकिन उस college में जो cut-off list होती थी ना percentage की वो बहुत ही ज्यादा होती थी ओके तो अब मेरा एक target था कि और उपर से वहां पर जो है reservation वगेरा भी होता था यह सारी चीज़े भी रहती थी तो और मैं general category से तो मुझे ऐसा था कि याग मुझे मुझे बहुत सारे marks चाहिए मतलब मुझे percentage तो चाहिए ही चाहिए है ताकि मेरा admission हो जाए क्योंकि अगर वहां पर मुझे admission नहीं मिला तो मुझे यसा लगता था कि वही मेरे लिए best college है मुझे और कहीं नहीं जाना है तो और मुझे ये भी पता था कि अगर मुझे वहां admission मिला और उसके बाद में भी मैं try करती हूँ तो फिर वहां पर एक criteria होता है like payment seat वाला तो फिर आपको जो fees है उसका पांच गुना ज्यादा देना पड़ता है तो मेरे माइड में यह जीज पहले से सेट थी कि मुझे उसी college में जाना है and I was doing all my efforts उसके लिए चीक है तो मेरा ऐसा 12 में target था कि मुझे 95% तो लाना ही लाना है एवन 95 प्लस है तो तो बहुत अची बात है मतलब 95 तो लाना ही लाना है so मेरा मतलब मेरे सारे subjects में बहुत अच्छे marks है सब में 90 प्लस है okay but सिर्फ एक subject सिर्फ एक subject English English में मेरे बहुत कम marks है मतलब I think 65 something मेरे marks है थे सब में 90 प्लस और English में मेरे 65 something marks है थे ऐसा नहीं है मैंने नहीं करी थी क्योंकि English का first exam था और मैंने बहुत lightly ले लिया कि हाँ हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा और time हो गया मेरे एक्जाम नहीं हुआ ठीक है तो मेरे marks वहाँ पर थोड़े कड़वट गये थे अब इसके बाद में मेरे percentage कम हो गए क्योंकि अगर सब में 90 plus and that means मेरे 90 अब परसेंटेज होने चाहिए थे लेकिन एक में 65 संथिंग आ गए तो मेरे percentage कम हो गए कितने हो गया मेरे परसेंटेज अब मैं एक्जेक्ट बता दू ना अप लोगों को हाँ ठीक है तो मेरे हो गए 87% ओके अब मुझे बड़ा बुरा लगे ठीक है मैं भी गया था उतना कट अफ उस स्टीम का नहीं गया था and finally मुझे वो college मिल गया था और बहुत अच्छा college है ठीक है अभी नाम दी लेते हैं अब यह एक चीज होई कि भाई मुझे बड़ा बुरा लगा कि मेरी expectation के according नयात में बहुत रही बहुत रही बहुत रही और यह सब के साथ में होता है ठीक है हम लोग क्या होते हैं हम थोड़े से hurt हो जाते हैं क्योंकि हमारी expectation meet out नहीं करी ठीक है यह same चीज आपके साथ भी ह होता होगा देखो यह एक normal जो सभी general students के साथ में यह एक चीज होती है अब सबकी life में situations अलग-अलग होती है आपके घर में कुछ अलग situation होगी किसी और के घर में कुछ अलग situation होगी किसी के घर में कुछ और अलग situation होगी तो हमको थोड़ा हम लोग सब बिलकुल अपनी family करियर प्लानिंग करने बैठे हो आप आपकी एज की जितने भी students हैं फो ठीक है 11-12 वाले कभी करियर प्लानिंग करने बैठे हो आप आपने देखा होगा जब भी आपका यह decision बना होगा ना कि 10th के बाद मुझे 11th में क्या subject लेना है बहुत easy होता है यह 10th के बाद 11th में क्य पाक्या जो है school में available है सारी चीजों को देखना पड़ता है सारा गणित करना पड़ता है math करना है calculation करना है finally हम एक conclusion पर पहुंच पाते हैं और उस conclusion के बाद भी मलब subject लेने के बाद भी हम थोड़े से confused रहते हैं हमारे decision सही था या हमारे decision wrong था तो उस एक time पर आपने कभी feel क क्या होगा जब आप career planning करने के बारे में सोच रहे होगे इतने सारे thoughts आते हैं ना इतने सारे thoughts कि आपको ऐसा लगीगा छोड़ो चाड़ो देखेंगे जो होगा वो आगे हम कर लेंगे कोई बोलेगा आपको CA बन जाओ कोई बोलेगा IAS की preparation करो कोई बोलेगा law करने लग जाओ कोई बोलेगा teaching line में जाओ कोई बोलेगा engineer बन जाओ कोई बोलेगा banking exam क्लियर करो इतनी सारे choices ठीक है और उतनी ही सारे choices maybe फिर sub choices त्विर उसके बाद में subject लेना, फिर आपका अपना interest, फिर पढोस की अंटी कुछ बोल रही है, घर में मम्मी कुछ बोल रही है, चाची कुछ बोल रही है, बुआ कुछ बोल रही है, फूपाजी कुछ बोल रही है और ऐसे करके इतने सारे opinions कि आपका एक time आता है, आप कान बंद करते हैं और चिलाते हुआ जोर से आरे बास इस तरीके से होता है यह चीज की नहीं होता बताओ लगता है नहीं चिला नहीं पाते होगे घर में रहते होगे बढ़ आप कान सब बंद करो बलू बस बिल्कुल चुप हो जाओ सब के सब बहुत तेज हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं तो यह चीज़े सब के साथ में होती हैं आप शायद करियर को लेकर हो रहे हो कोई और परसन शायद अपनी परसनल लाइफ को लेकर हो रहा होगा कोई और परसन अपने गोल्स की वज़े से हो रहा होगा तो यह एक फेस सब के साथ में होता है हर एक इंडिविजिय कि का कोई भी रीजन हो, but this is the fact कि ये चीज सब के साथ में होती है, हम सब की कुछ ऐसी memories होती है, हमारे कुछ ऐसे traumatic experiences होते हैं, जिनने हम कभी नहीं चाहते कि वो हमारी life में दुबारा से आएं, ठीक है, आपके भी अपने होंगे, it results in highly generalized amnesia, one of the result of such flights is the emergence of disorder known as Fugue State, ये लो, ये आगे आपके लिए एक बड़िया सा नया सा concept, that is Fugue State, I think मैं सही प्रणाउंस कर रही हूं, it's Fugue, या it's Fugue, या it's Fugue, ठीक है, मतलब इस एक तरीके से मैं आपको बता दिया, बिर pronunciation इसका कुछ ऐसे ही है, Fugue State, इसको हम बोलेंगे FS, अब ये जो एक तरीके का आपके साथ में दिक्कत हो रही है, कि इतने सारे मलब चीजें हैं, दिमाग में आ रही हैं, इतना कुछ परिशान कर रहा है, ये कहीं ना कहीं हमको amnesia की तरफ ले जाता है, और ये amnesia धीरे- करके, इस FS यानि Fugue State of Disorder में रिजल्ट करने लग जाता है, persons who become victims of such a state, assume a new identity, name, address, etc. मतलब ये है, कि देखो, हर एक परसन परिशान होता है, हर एक परसन अपनी अपनी लाइफ में परिशान होता है, just suppose, हमारे पास में ये थ्री परसन है, इन सबकी लाइफ में अपनी अपन बट एक सौंग है न, कि वो दुनिया में कितना गम है, और मेरा गम कितना कम है, कुछ इसे एक तरीके से, तो देखो, हम सबको ऐसा लगता है, कि हमारी problems बहुत ज़्यादा है, हम सबको ऐसा लगता है, कि मेरी problem से बड़ी इस दुनिया में और कोई problem होगी ही नहीं, मेरे सात में जो हो रहा है वो इस पूरी दुनिया का सबसे बुरी चीज हो रही है बड़ दर थेंगे इसकी सब के लिए अपनी अपनी प्रॉब्लम बड़ी होती है आपकी प्रॉब्लम ये है कि आप 12th के बाद कौन सा कॉलेज लो ठीक है और आप उसे की चीज में बहुत कंफियूज हो या आप करियर को लेके बहुत कंफियूज हो ये आपकी प्रॉब्लम है There is someone जसको ये भी नहीं पता कि मुझे शाम का खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा तो उसकी problem बड़ी हुई या आपकी problem बड़ी हुई obviously आप बोलोगे उसकी problem बड़ी हुई clear ऐसे सब की life में अपनी-अपनी problems है हम सब को ऐसा लगते हैं मैं यह नहीं बोल रही कि आप गलत हो आपकी अपनी problem है तो सब की life में problems होती है सब किसी ना किसी चीज को experience कर रहे होते हैं, किसी ना किसी trauma को experience कर रहे होते हैं, अगर मैं इन तीन लोगों की बात करूँ, जा suppose this is A, this is B and this is C, इन तीनों की life में अपनी अपनी problems हैं, ठीक है, तीनों की life में अपनी अपनी problems हैं, छोटी-छोटी problems हैं, कुछ ना कुछ किसी ना किसी, हो सकता है, सरी, हो सकता है, इनके बच्चों की शादी होने वाली है, तो वो इनको इस एक चीज को लेकर टैंशन हो रहा है, इनके घर में जो है, मतलब बहुत ही पूर फैंबली है, तो बच्चों को कैसे बढ़ा करेंगे, कैसे खाएंगे, पिएंगे, क्या करेंगे, ये problem है, ये business man है, इसको problem है कि भाई मेरे business में profit नहीं हो रहा, तो ये छोटी-मोटी problems है, सबकी life में होती है, कभी-कभी ये छोटी-छोटी problems, एक हमारे लिए traumatic conditions बन जाती है, ठीके, क्या बन जाती है, traumatic conditions, यानि उनको अब जेल पाना हमारे लिए easy नहीं हो पाता, मानलो जासी ये एक poor person है, ये बहुत ही ज्यादा poverty को face कर रहा है, इसके बच्चे है, बच्चों को कैसे खाना खिलाएंगे, कैसे घर को पालेंगे, पोसेंगे, कैसे घर का भरन पोशन करेंगे, इन सारी चीज़ों को लेके ये बहुत ही परिशान इंसान है, किसी रीजन से इसको जॉब नहीं मिल पा रहा है, मतलब मानलो इसको जॉब मिल ही नहीं पा रहा है, ये बहुत कोशिश कर रहा है बट इसको कहीं भी कोई जॉब नहीं मिली, इवन लेबर की भी जॉब नहीं मिली, जॉब नहीं है तो पैसा नहीं है, तो किसी रीजन से इसके, for example, मानलो तीन बच्चे थे, तीन में से एक की out of hunger death हो जाती है, दो बच्चे बच्चते हैं, अब ये बहुत, मतलब बहुत एक तरीक का, ये ट्राउमा ही है ना, कि एक बच्चे की death होगी out of hunger, अब इस बच्चे के दुख में, मानलो इसकी जो wife है, उसकी भी death हो जाती है, अब बच्चे, दो बच्चे, ठीक है, तो ये सोचता है कि यार, मेरे बच्चे हैं, मैं इन दो बच्चो को कैसे पालूँगा, कैसे क्या करूँगा, तो ये बहुत जगी कोशिश करता है, बहुत काम करने की कोशिश करता है, लेकिन वहां से इतना प पादर उनके दो बच्चे और ये लोग थोड़ा अपनी लाइफ वगएरा को जी रहे थे जैसे तैसे करके इस ट्रॉमा से बाहर आने की कोशिश कर रहे थे जहां पर उनने अपने एक बच्चे और बच्चों ने अपनी मां को खो दिया था ठीक है अब ये लोग कोशिश कर बच्च आया थे मीन्वाइल ये काम से बाहर जाता है और इसके जो दो बच्चे हैं वो बाहरी घूम रहे थे और कोई कार आती है स्पीड में और दोनों बच्चों को क्या कर देती इस मतलब बिलकुल उनको उड़ा देती है ठीक है अब दोनों बच्चों की ओंडी spot death हो जाती है, आप लोग सोचों के मैटम कितनी बुरी कहानी आप हमको सुना रही हो, but this is something ना, हमको अभी ये amnesia, fusion की state इन सारी चीजों पर आना है, इसलिए इतनी बुरी कहानी में आपको सुना रही हो है ना, हम नहीं सुनना चाहते हैं ना, इनसान है, suicide भी नहीं कर सकता, ठीक है, मतलब वो ऐसा परसन नहीं है ना, कि वो suicide कर ले, बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, सब कुछ थी, उसने बहुत फेस किया, सालों तक मतलब अपने इस दुख से वो बिलकुल उबर नहीं पाया, ठीक है, अब यह परसन क्या करता है, यह इतना ज़ादा परेशान हो जाता है, इसे कुछ समझ में आता, काम पर ध्यान नहीं है, कुछ नहीं है, तो यह चला जाता है, यहां से, फर एक्जामपल मान लो, यह X जगा पर रहता था, इस जगा को ही छोड़ता है, और किसी दूसरे स्टेट में, किसी दूसरी जगा पर जाकर सैटल हो जाता है, वहां जाकर सैटल हो जाता है, और वहां पर जाकर जो है, अपनी लाइफ स्पेंट करने लग जाता है, अपना नाम बदल लेता है, अपनी identity को बदल लेता है अपने address को बदल लेता है और सारे चीज़ों को बदल के एक नई life start करता है ताकि जो उसकी ये repressed memories हैं वो कभी भी उसके पास वापिस ना आएं ये just एक example है clear तो इस एक चीज को आए आपको समझ में कि ऐसे करके क्या होता है कि आप एक फ्यूजू के स्टेट में पहुंच जाते हो जहां पर आप इन सारी मतलब वो उसको hold कर पाना इतना जादा heavy हो गया है इन feelings को कि वो एक बिलकुल अलग ही state में पहुंच जाता है सारे चीज को बद आप इस परसन की दो personality हो गई है एक personality जो वो यहां पर जी रहा था यहां पर जो life जी रहा था और second जो उसने यहां एक new place पर आके अपनी start कर दी है तो यहां पर क्या एक चीज हो रही है कि अब यह जो second personality बन चुकी है एक ही person की वो इस पुरानी personality को बिलकुल भी नहीं पहु तो जब भी आप बहुत ज़्यादा इस्ट्रेस में होते हो तो भूलना या लॉस ओफ मेमोरी इस वेरी कॉमन आप देखो जैसे मान लो आपको कहा जाता है ना एक चीज यह एक्जामपल आए होपस आपको क्लियर होगा बिल्कुल बेसिक बिल्कुल सिंपल सा था आप देखो आप ने यह चीज कभी देखी है आप जैसे मान लो आपके एक्जामस है और आप एक्जामस को लेके बहुत इस्ट्रेस ले लो अरे भाई कैसे पढ़ाई होईगी क्या होगा क्या नहीं हो पाएगा मेरा तो कुछ हुआ ही नहीं मेरे तो कुछ कम्प्लीट ही नहीं इतना सा अपढ़ने बैट जाती है और फिर आपको जो भी आपने याद किया है वो धीरे तीरे करके forget करने लग जाते हो भूलने लग जाते हो एक और एक्जांपल दो मेरा personal life का मेरी life बड़ी adventurous रही है मतलब रही क्या अभी तो है मेरी बहुत लाइफ है अभी तो मैं मतलब थोड़ बहुत जितना भी है वो आपके साथ शेयर करते हूँ मेरे college में मेरे साथ में एक मेरी friend थी okay so वो बहुत मतलब उसकी height बहुत चोटी सी थी तो बड़ी बिलकुल चोटी सी दिखती थी और वो पढ़ाई को लेकर ना बहुत stress लेती थी जब हम लोग college में आये थे हमारा college normal college नहीं था like a lavish life और मतलब बिलकुल मजे कर रहे हो बंक कर यह वो बिलकुल ऐसा नहीं फिलकुल school जैसे पढ़ाई हमारे college के अंदर हुआ करती थी तो अब हम बहाँ पर जाते थे पढ़ाई लेगाई करते थे तो धीरे धीरे करके सारी चीज समझ में आती ना आप सोचो एकदम से आपको सब समझ में आ जाए तो नहीं होगा तो बोड़ा बहुत तो आता ही होगा कुछ ना कुछ तो आपको पता ही होगा तो उससे related आपसे questions पूछे जाते थे और पूरे college का होता था सब का test होता था ओके सो वो ना इस छोटी-छोटी चीजों का बहुत stress लेती थी जैसे मानलो कल class test है अब generally 25 marks का class test होता था और आपको time भी दिया जाता था बता दिया जाता था कि आपको कितना पढ़ना है but still उसको बहुत stress होता था वो हर चीज मैं ऐसे सोचते थी अरे यार मैं क्या करूंगे मुझसे क्या हो पाएगा मैं कैसे कर पाऊंगी मुझसे पढ़ाई नहीं होगी class के बाद सीधे library में जाना library में हर ए एक तरह की एक तो हम competition में आ रहे हैं पहली चीज यह दूसरी चीज हम बार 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 जो है उन चीजों मतलब हम क्या कर रहे हैं stress ले रहे कि मुझसे यह नहीं हो पा रहा है मुझसे यह भी करना है और मुझसे कोई भी चीज नहीं हो रही अगर आप 10 चीजों के उपर focus करो एक साथ में और आप बोलो कि मुझसे नहीं हो पा रहा है तो वो तो आप से नहीं हो पाएगा एक time पर एक चीज को करो दूसरे time पर दूसरी चीज को करो आपको improvement दिखेगा आप सोचो में सब कुछ एक साथ में करों तो वो नहीं हो सकता थि कि test है तो test का stress है जी के test हो रहा है तो जी के test में कितने marks हैंगे उसके marks को इतना जादा weightage नहीं होता था बहुत मतलब माक्स का बेटेज होता था but still वो ऐसा इतना जादा उसको वो नहीं किया जाता था ऐसे बहुत बड़ा नहीं बनाया जाता था that was basic a test आपको जाना आपको देना है उसके लिए कोई syllabus नहीं है that's just your general knowledge test okay अब वो उस एक test को लेकर बड़ी परिशान होती थी उस टेस्ट के लिए भी वो पढ़ा ही करती थी बल्कि पता हमको होता ही नहीं था कि कहां से कोशन आएगा इतना सारा कुछ पढ़ा रहे हैं दुनिया के अंदर कहीं से कुछ भी उठा के दे देते थे अब वो उसको लेके भी stress करना तो मैं मतलब उसके साथ में थी तो मैं उसको बहुत समझाती थी कि देखो आप अराम अराम से करो एके करके करो अगर तुम सारी चीजों को साथ में करने की कोशिश करोगी तो वो नहीं हो पाएगा जैसे आपको समझा रहे हूं ना वैसे उस सेकंड यर हो गया सेकंड यर में वो बहुत कम आना उसने स्टार्ट कर दिया बिलकुल आना मतलब ना के बराबर कर दिया कभी आती थी कभी नहीं आती थी बहुत बहुत दिन हो जाते थे आए दिन वाटिमें प्रफेसर थी उनके साथ में मैं बात करें थी किसी काम को लेकर सदेनली आई सो की वो लड़की और उनके पारेंट्स दे के और वो आते हैं बटते हैं बातशीत करते हैं I was also there क्योंकि माम ने बता दिया था कि ये इसकी friend है तो वो आते हैं और वो बताते हैं कि हमारी बैच्ची पढ़ती तो बहुत है लेकिन वो depressed हो चुकी है वो बिल्कुल depression वाले state में जा चुकी थी उसको depression हो गया था literally पता है उसको depression हो गया था इतना जादा उसने stress ले लिया था ना कि उसको depression हो गया था exam देने आती थी उसको पता होता था लेकिन लिखनी पाती थी भूल जाती थी वो सारी चीजों को ये चीज बिल्कुल common है और पता है फिर मतलब बाद में वो teachers ना help out किया वो सारा खुस तो हो गया sorted बट अब वापिस यहाँ पर class में आओ तो मैं आपको यह चीज आज़िए कि अगर आप stress लेके कोई काम करोगे आप anxiety में कोई चीज करोगे तो भूलोगे सारी चीजों को ये बिल्कुल common है forgetting is common अगर आप stress ले रहो अगर आप anxiety में हो तो forgetting होगी लेकिन यहाँ पर एक चीज है जो बिल्कुल अलग है वो क्या है कि इतना stress और इतनी anxiety कि आप अपनी identity को ही भूल चुके हो आरा है समझ में तो बहुत बार ये चीज़े होती हैं ठीके कि जैसे for example आपकी life में कोई ऐसी चीज होगे जिसको आप कभी नहीं चाहते हैं हमको बुरा लगेगा आप लोग पॉलिटिकल साइन्स अगर पढ़ते हो या आगे पढ़ो गे ठीक है तो पॉलिटिकल साइन्स में एक थeory है थeory दी है जरमी बेंथं ने जरमी बेंथं बात करते हैं utility की तो मतलब बेसिक जो उनकी थेओरी अभी मैं आपको इतना पॉलिटिकल साइंस नहीं पढ़ाऊंगी, बेसिक उनकी थेओरी है प्लेजर और पेन, वो बात करते हैं कि आपको किन काम को करने से खुशी मिलती है और किन चीजों को करने से आपको दुख होता है, तो ये दो कि जाके जो है, मतलब गाड़ी का एकसिडेंट कर दो और मुझे लग जाए तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, कोई ऐसा है, जिसको ऐसा अच्छा लगता है, कि मुझे लग जाए, मुझे चोट लग जाएगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, या मतलब किसी त तरह का पेन कोई भी चीज अगर वो आपको पेन देती है वो आपको किसी दरह से हर्ट करती है तो हम कभी नहीं चाहेंगे उस काम को करना हमेशा क्या चाहते हैं हमेशा प्लेजर वाले काम को करना चाहते हैं हमेशा वो चीज करना चाहते हैं जिससे हमको खुशी मिले जैसे मा यहां रही है कि भोग लगी है तों और दो दिन तक खाना ने खाता हूं आपने पेट का टेस्ट लेता हूं अज ऐसा कोई करता है क्या साइकोपाथ हो अब अगर आइसा रहे हो फिल्कों इस चीज़ को ना बंद कर दो तो यहां पर यही एक चीज बोली हम कभी नहीं चाहते कि ऐसी repressed memories हम याद करें हम उसको कहीं किसी अपने unconscious कोने में फिक देते हैं memories के जहां से वो कभी भी दुबारा वापिस उठके ना आ सके तो यहां पर आपको एक repressed memory का concept समझना है एक आपको amnesia समझना है and third is the future state इस एक चीज़ को आपको समझना है many hard working and ambitious students aspire for highest course and final exam देखो, देखो NCRT वही example दे रही है जो मैंने अभी तुम को दिया कि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो exam में अपने according marks पाने के लिए जैसे मेरे को 95% चाहिए थे तो मैं बहुत पढ़ाई करती थी तो आपको चाहिए तो आप भी बहुत पढ़ाई करते हो आप बिलकुल hard work करते हो ambitions के साथ में और ऐसा की मतलब घंटों तक पढ़ाई करना लेकिन expectation से कम marks मिल गए तो बहुत nervous हो जाते हैं और बहुत सारी चीज़ों को and forget everything they had prepared will या फिर इतना जादा stress ले लेते हैं अपनी preparation के time पे कि exam hall में जाके जो पढ़ा था वही भूल जाते हैं समझ रहे हो तो ये चीज़े नहीं होनी चाहिए आया समझ में अब देखो अब आप बोलो माम कैसे नहीं होगा तो ये चीज़ तो विलकुल मतलब in general है basic है कि सब के साथ में traumatic experiences होते है सब को life में कोई ना कोई ऐसा experience होता है जो हम चाहते हैं ये चीज़ कभी हमारे साथ में ना हो तो वो traumatic experiences होते हैं उसको हम पटक देता है हमारी memory के किसी एक कोने में ताकि वो दुबारा कभी उठके ना आए और हम even उसको memory में रखना ही नहीं चाहते है वो unconscious mind में चली जाती है हम उसको कभी memorize करना ही नहीं जाते है लेकिन अगर आप उसके बार में बार बार सोचोगे आप बार बार stress लोगे आप बार बार anxiety में रहोगे तो आपको हो जाएगा amnesia आपको क्या हो जाएगा amnesia हो जाएगा और उसकी वजह से आप आगे कुछ नहीं कर पाओगे आप बहुत जल्दी चीज़ों को भूलने लग जाओगे समझ रहे हो और देखो ये सरफ रेप्रेस्ट memories के साथ में नहीं है किसी भी चीज़ के बारे में अगर आप जरूरत से ज्यादा सोचते हो तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आपकी memory पर फरक डालती है समझ रहो जैसे मान लो ये आपकी पूरी memory है ये आपकी पूरी memory है आप इस memory में से सिर्फ इस एक चीज़ के बारे में बहुत सोचते हो दिन रात सोचते हो सुबह सोचते हो दुफेर में सोचते हो खाना खाते हुए सोचते हो वाश्रूम में जाते हो नहाते हुए भी सोचते हो सो गए तो नीन में चले गए नहीं तो आपको इतना जादा इस एक चीज़ को लेके आप बिल्कुल obsessed हो कि आपको सपने में भी इसी चीज के बारे में याद आता है तो मतलब आप किसी एक चीज के बारे में इतना सोच रहे हो कि आपकी बागी चीजें कहीं ना कहीं गायब होने लग जाएंगी और इससे आपकी memory पर फरक पड़ेगा आपकी memory पर फरक पड़ेगा आप सारी चीजों को recall analyze नहीं कर पाओगे आप memorize नहीं कर पाओगे तो कोई भी वो गोलते ना कि किसी भी चीज की अती अच्छी नहीं होती है तो वैसे यहाँ पर अगर आप किसी भी चीज को उसकी जरूरत से ज्यादा कर रहे हो तो that will ultimately affect your memory Is it okay to you? Is it clear? I hope so clear हो गया होगा कोई doubt नहीं होगा यहाँ तक हमने जो भी पड़ा है उसमें कोई doubt है तो कहाँ बताओगे obviously comment section में बताओगे मुझे और क्या करोगे? साथ-साथ में इस topic को read very good तो जो भी अभी तक बड़ा है उसको read करना है कोई doubt है तो मुझे से comment section में पूछना है कोई doubt नहीं है तो क्या बोलोगे? No ma'am we don't have any doubt everything is clear और कोई doubt है तो यह नहीं बोलोगे Yes ma'am doubt सीधा doubt लिखोगे What is mean by this or what do you understand जो भी आपका doubt है इस तरीके से Is it clear to you? कोई doubt नहीं है ना मतलब मैंने जो बोला उसमें तो कोई doubt नहीं है So I hope so यह topic भी clear है So we will किसी की memory बहुत sharp होती है किसी की memory थोड़ी सी weak होती है हम बोलते हैं ना कि जैसे कोई ऐसा person होता है जिसने किसी चीज को अगर learn किया तो वो उस चीज को बहुत time तक नहीं भूल पाता और हम वहीं उस चीज को जरा में भूल जाते हैं हमारे साथ में हमारे ऐसे कुछ friends होते हैं जो किसी भी concepts को एक बार में memorize कर लेते हैं और हम होते हैं जो नहीं कर पाते हैं तो कहीं न कहीं इसमें गलती आपकी नहीं बल्कि किसकी है? Memory की है ओके? तो हमको उस memory को करना है enhance यानि कैसे आप अपनी memory को बढ़ा सकते हो ये हम जानेंगे हमारे इस particular lecture के अंदर अब तक हमने ये तो देखा मतलब basics हमने memory के पढ़े कि जैसे for example आपके पास में जो भी information है जो भी data आपके पास में है अगर आप उसको अच्छे से analyze करते हो अगर आप उसको अच्छे से retrieve करते हो अगर आप उसको अच्छे से represent करते हो अगर आपकी memory एक organized format में होती है तो आपकी memory में जितना भी information है आप उसको recall कर सकते हो बहुत बार नहीं होता, बहुत बार forgetting हो जाती ही, वो सारा सब कुछ हमने in detail discuss किया, अब बात करेंगे, इसी एक चीज को आगे बढ़ाएंगे, कि अब आप और कैसे memory को enhance कर सकते हो, और कुछ important concepts को हम यहाँ पर discuss करेंगे, कुछ theories को हम यहाँ पर discuss करेंगे, I hope so, यहाँ तक मैं मेंसे कोई भी ऐसा है, मुझे comment में बताना, अगर कोई ऐसा है तो, कि आप चाहते हो कि मेरी memory weak ही रहे, मुझे किसी चीज को memorize नहीं करना, मैं नहीं चाहता या मैं नहीं चाहती हूँ, कि मेरी memory बढ़े, मैं तो बिलकुल ऐसे weak ही ठीक हूँ, और यह सरफ ऐसे हासी मजाग मे हा या ना मत बलना, reality बताओ, क्या हम में से कोई भी ऐसा है, I would say no one, कोई ऐसा शायद नहीं होगा, जो नहीं चाहे कि हमारी memory excellent हो, अगर कोई है ऐसा तो मुझे reason के साथ बताने कि आप ऐसा क्यों चाहते हो, okay, so हम सब चाहते हैं, हमारी memory excellent हो, robust हो, बिलकुल dependable हो, and who after all likes to face situations of memory failures that lead to so much of anxiety and embarrassment, और उसके बाद में कुछ हम में से ऐसे भी होते हैं, जिनकी memory fail हो जाती है, जैसे मैंना आपको बताया ना, शायद ये चीज कि मेरे साथ में ये हमेशा एक चीज होती है, मैं नाम भूल जाती हो, और मतलब ये चीज बड़ी embarrassing होती है, मेरे लिए और सामने वाल क्याने के लिए भी, मैं बहुत बार नाम भूल जाती हो, मैं movies देखती हूँ, movies के नाम भूल जाती हो, मैं किसी person से मिली थी, मतलब देखो, अगर दो चार बार मिली हूँ, तो फिर तो मुझे नाम याद हो जाता है, वन्या मैं उस person का नाम भूल जाती हूँ, कोई quotation मुझे से याद आ रहा है मैंने अच्छे से पड़ा था लेकिन उसको किस ने दिया था मैं इसका नाम भूल जाती हूं मेरे साथ में नाम भूलने वाली दिक्कत बहुत है और सिर्फ नाम ही नहीं किसी परसन का ही नाम नहीं कोई भी चीज़ है कोई वर्ड मुझे याद नहीं आता फ यह प्रॉबलम मेरे साथ में है लेकिन आप लोग के साथ में अलग-अलग होती होंगी या हो सकता है ऐसा भी होता होगा कि कुछ भी situation में हमारी memory fail कर जाए कुछ याद करना है यादी ना है एक्जाम हॉल में बैठ है आंसर लिखना है आंसर ही याद नहीं आ रहा पड़ा त अब तक आपने जितना भी कुछ लर्न किया है memory से रिलेटेड उसके बाद में आप बहुत ही ज्यादा कीन हो गए यह जानने में कि memory को enhance कैसे करना है like what is memory we have discussed what is the nature of memory we have discussed what are the types of memory we have discussed stage model long term memory short term memory memory making eyewitness memory false memory repressed memories और knowledge representation organization in memory ना जाने कितने concepts हमने discuss कर लिये सब कुछ हमने जान लिया forgetting भी हमने discuss किया इतना सब पढ़ने के बाद में एक चीज इंपॉर्टेंट है आप बलोगे माम चैप्टर जो पूरा पढ़ा चैप्टर में सारी चीज़े पढ़ी बट memory को जान लिया समझ लिया लेकिन memory को बढ़ा कैसे सकते है तो वो उस एक question का answer आपको यहाँ पर मिलेगा जहां आप य number of strategies for improving memory called mnemonics to help you improve your memory बहुत सारी ऐसी strategies होती है जिसके through आप अपनी memory को ठीक कर सकते हो इंप्रूफ कर सकते हो और उसे कहा जाता है mnemonics m is silent है and it's mnemonics इसको pronunciation भी बताया है कि कैसे बोलते हैं so it is basically mnemonics और mnemonics के through आप अपनी memory को improve कर सकते हो तो इसे अपने notes में कहीं पर side में लिख लो यह objective में आप से पूछा जा सकता है कि mnemonics क्या होता है या mnemonics किसके लिए होता है okay so mnemonics is basically help to improve or enhance what memory is it okay clear इसको क्या करना है इसको no down करना है और इसका pronunciation अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप इसको bracket में यहाँ पर लिख लो ऐसे लिख लो mnemonics के बारे में हम यहाँ पर discuss करेंगे देखो mnemonics दो तरह क्यों होते हैं एक होते हैं images images को use करके हम किसी की memory को enhance कर सकते हैं whereas others emphasize self induced organization of learned information तो दो तरीके हो गए यहाँ पर देखो mnemonics is a strategy write it down here in the bracket that mnemonics is a strategy कौन सी strategy है जिससे आप क्या कर पा रहे हो आप अपनी memory को enhance कर सकते हो अब इस strategy के दो तरीके होते हैं इस strategy के दो तरीके होते हैं जिसके through आप अपनी memory को enhance कर सकते हो so number one here is what use of images आप images को use करके अपनी memory को enhance कर सकते हो या फिर आपके पास में जो भी information है learned information ठीक है? learned information organization learned information organization जो भी information आपके पास में है आप उसको अगर अच्छे से organize करते हो आपने पढ़ा है na organization of memory तो जो भी learned information है अगर आप उसको अच्छे से organize करते हो तो आपकी memory enhance हो सकती है और अगर आप images को use करते हो तो भी आपकी memory enhance हो सकती है इसमें दो-दो types और होंगे जिनने हमें discuss करना है तो इसका एक बार और अच्छे से हम मतलब पूरा flow chart बनाएंगे उस flow chart को आपको copy करना है आप चाहो अगर आपके space है notebook में तो आप वहीं पर ही उसको mark कर देना बट मैं आपको एक बार और अच्छे से explain कर दोंगे okay so this is basically mnemonics mnemonics दो तरीके से आप अपनी memory को enhance कर सकते हों एक organization करके दूसरा use of images के थूँ आप कुछ mnemonics कुछ suggestions वगेरा को यहां पर memory improvement के लिए read out करते है so सबसे पहला है memory mnemonics using images now mnemonics using images require that you create vivid and interacting images of and around the material you wish to remember the two prominent mnemonic devices which make interesting use of images are the keyboard method and the method of loci अब यहां पर देखो दो चीज़े हैं आप किसी भी चीज़ को याद करने के लिए उसकी image अगर बना सकते हो उससे मतलब related अगर आप कुछ image बना के उसको याद रख लेते हो तो आप बहुत जल्दी learning कर पाते हो जैसे मैं आपको याद है मैंने आपको एक concept पढ़ाया था कौन सा concept मैंने आपको पढ़ाया था कि जब हम क्या एक चीज़ करते हैं हमारे mind में mental models पता है ना आपको mental models हमने discuss किया था mental models क्या होता है कि आप जो भी बोल रहे हो सुन रहे हो समझ रहे हो उस से related images आपके mind में बनने लग जाती हैं जैसे मैं बोलू एक school था उस school की जो principal का room था उस room में आप बैठे हुए थे तो ये जैसे जैसे मैंने बोला एक school था तो एक school आपके दिमाग में आया मैंने बोला principal का room तो आपने रिलेट कर लिया कहीं पर एक principal का room या आपने अपना school ही रिलेट कर लिया उस office में आप बैठे हुए थे आपने आपको भी देख लिया mind में ये चीज चल रही है that is a mental framework और मैं आपसे verbally बोल भी रही हूँ तो ये क्या होता है हम जब images के through relate करते है mental model is different from mnemonics ये थोड़ा सा different है इसमें basically क्या एक चीज होती है कि जैसे यहाँ पर तो आप mental images बना रहे हो यहाँ पर ये कहा जाता है कि आप exact images बनाओ अगर आप images के through किसी चीज को समझने की कोशिश करते हो तो वो आपकी ज़ादा memory में रहता है जैसे मैं आपको examples देती हूँ मैं आपको बोलती हूँ कि जैसे मान लो कोई एक person है तो मैं यहाँ पर person बनाती हूँ तो आप ज़ादा relate कर पाते हो अगर मैं बोलूँ कि कोई a person है तो शायद मतब समझ तो पाते हो लेकिन कही न कही अगर आप कुछ न कुछ किसी तरीका का कोई image बना पाते हो तो आप चीजों को ज़ादा relate कर लेते हो जैसे for example just for example आप लोग history पढ़ते हो बताओ history पढ़ते हो आप लोग या नहीं पढ़ते हो comment section बताओ मुझे अगर आपने history पढ़ी है तो भी okay है अगर आपने history नहीं भी पढ़ी है तो भी मैं आपको just take example दूँ इंडस वैली civilization के बारे में आपने सुना है just take example है इंडस वैली civilization के बारे में आपने सुना होगा कि इंडिया में एक बहुत ही oldest civilization थी ठीक है इंडस वैली civilization इंडस वैली civilization कहां से कहां तक थी कितना area cover करती थी तो अगर मैं आपसे कहाँ कि at present at present जो जमू कश्मीर है उसमें मांडा जो आपका UP है उत्तर प्रदेश उसमें आलमगिरपूर, महराष्ट में और अफगानिस्तान का सुतका गेंडोर ये चार मतलब East, West, North, South अगर हम बोले तो ये वो पूरे एक places को बताता है ये पूरा diagram बनता है या फिर ये एक पूरा extent है कि इतने extent तक इंडस वैली civilization फैला हुआ था इतना बड़ा था इंडस वैली civilization अब मैंने बोल दिया तो आपने सुना तो पर आपको याद नहीं हुआ होगा अब मैं क्या करती हूँ मैं बस एक ऐसे ही rough diagram बना रही हूँ मैं सिर्फ एक rough diagram बना रही हूँ नेको मैं कोशिश कर रही हूँ आप लोगों को पता होगा यहां पर उपर क्या है अफगानिस्तान है यहां पर मैं जम्मू कश्मीर बना देती हूँ ठीक है पर हमारा जम्मू कश्मीर है जैसे जम्मु कश्मीर में मांडा यहाँ पर है अफगानिस्तान में सुत्का गेंडोर यहाँ पर है महराश्र का दाइमाबाद मान लो आप यहाँ पर और यहाँ पर आप यूपी का आलमगिरपुर मान लो तो यह जो एक पूरा एरिया है यह हो गया North, South, East, West क्योंकि जब मैंने नाम बोला था सुद्गा गेंडोर है, आलमगिरपुर है, दाइमाबाद है, मांडा है तो आपको याद हुआ था, आपको इतना अच्छे से क्लियर हुआ था, आप बोलोगे नहीं हुआ था नाम भी भूल गए होगे, मेरे बोलने के बाद मैं पता भी नहीं हो, क्या बोला माम ने, क्या क्या नाम बोले, ऐसे होता है ठीक है, यहाँ पर अभी मैंने create कर दिया तो आपको इतना तो पता है कि हाँ यार, इतना इतना एरिया जो है, वो पूरा इंडस वेली सिविलाइजेशन कवर करती थी यह एक इमेज बन गी उस एक चीज़ की यह क्या बन गी? उस एक चीज़ की इमेज बन गी, आप जोग्रफी पड़े होगे जोग्रफी में आपको बूला चाहता था मैप पे दिखाओ, मैप पे जब आप बनाते थे तो आपको ज्यादा अच्छे से याद होता था जब आप किसी चीज़ को मैप पे बनाते थे तो आपको ज्यादा अच्छे से याद होता था तो सेम चीज़ मैं आपको यहाँ पर करने की कोशिश कर रही हूं कि जब हम किसी चीज की इमेजिस बना के फिर उसको समझने की कोशिश करते हैं तो हमको ज्यादा अच्छे से याद हुता है मैं आपसे कहूं कि इंडिया जो है वो यहां से यहां तक यहां से लेकर यहां तक है मैं आपको पूरे बता दूँ तो आपको नहीं समझ में आएगा मैं आपको इंडिया का एक पूरा मैप यहाँ पर बना के देदू, मैं ऐसे करूँ कि आपको एक पूरा सा ऐसे करके मैप बना के देदू, कि यह जो है, देखो मैं बता दे रही हूं मेरी इतना ड्राइंग बहुत जादा अच्छी नहीं है, but I am trying my best कि मैं आपको समझा पाऊं मुझे नहीं आती अच्छे से ड्राइंग, I hope so मैंने map अच्छा बनाया हो, but मैंने आपको बहुझे यह पूरा इंडिया है, इंडिया के साईड में यहाँ पर पाकिस्टान है, यहाँ पर अफगानिस्तान है, यहाँ पर पूरा चाईना है, यहाँ नेपाल है, यहाँ रही जाएगा, रिहर्सल आपको करना है, that is important, रिहर्सल करोगे, रिवाइस करोगे, बार बार पड़ोगे, तब जाके और अच्छे से clear होगा, लेकिन अगर मैं आपको उसी चीज़ की इमेज बना के बता दूं, तो आपको ज्यादा अच्छे से clear होता है, मैं आपको काटिल लिये जो थे, वो एक बहुत ही महान पुरुष्ट थे, और काटिल लिये जो है, कुछ इस, मतलब आपको एक्स्प्लेन करूँ कि वो चोटी रखते थे, और वो सरफ हमेशा ऐसे शॉल और धोती वगेरा पहने रहते थे, तो आप थोड़ा-थोड़ा आप रिलेट कर पाऊगे, लेकिन मैं यहाँ आपको कौट्रील लेकी इमेज दिखा दूँ तो आप ज़ादा रिलेट कर पाऊगे, तो जब आप इमेजिस को यूज करते हो तो आपका इंटराक्शन बढ़ जाता है, इंटराक्शन आपका बढ़ जाता है, तो जो भी keyword method और एक होता है method of lossy उन दोनों को हम यहाँ पर एक एक करके discuss करेंगे keyword का क्या मतलब है वो भी अभी मैं आपको समझाऊंगे examples भी दूँगी चीके और सारे subjects को यहाँ पर relate कर दूँगे सब कुछ जित्ता आज तक पड़ा है so number one is the keyword method so suppose you want to learn words of any foreign language चैसे मान लो कि आप किसी foreign language को सीखना चाते हो आप सीखना चाते हो French को और in keyword method an English word that sounds similar to the word of a foreign language is identified अब यहाँ पर ऐसा एक assumption मान के चलते हैं कि आपको English आती है ठीके? Assumption यह है कि English language आपको आती है बहुत अच्छे से आती है और अब आप जो है French सीखना चाह रहे हो तो यहाँ पर हम कुछ ऐसे words ढूंडेंगे जो English और French में same हो similar words जैसे मान लो for example कि क्या बोलेंगे greet करने को जैसे आप किसी को मिलते हो तो मान लो ठीके? मुझे French नहीं आती है मैं फिर से बता दूँ मान लो English में greet जब हम करते हैं तो हम बोलते हैं hello okay and just suppose कि French में भी hello ही बोलते है just suppose hello नहीं बोलते है यह मुझे पता है hello नहीं बोलते है बन क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता है okay so English में hello बोलते हैं French में भी hello बोलते हैं मान लो greet करने को तो यह hello क्या हो गया, similar word हो गया तो यह जो word है, यह कहलाएगा keyword The English word will function as the keyword और यहाँ पर यह जो English word है, यह keyword की तरह काम करेगा आरहा समझ में कि English word that sounds similar to the word of a foreign language is identified ऐसा word हम ढूणेंगे, जो foreign language का किसी word की तरह similar हो और English word को हम फिर क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? keyword अब इसको एक example से समझते हैं, यहाँ पर example दिया है Spanish word का example दिया है तो if you want to remember the Spanish word for duck which is pato you will choose pot as the keyword and then evoke images of keywords and the target word and imagine them as interacting बहुत अच्छा सा बड़ा interesting सा है कि Spanish में जो duck होती है उसको pato कहा जाता है तो आपने यहाँ पर क्या किया? आपने इसको relate कर लिया pot से या आपने इसको relate कर लिया potato से जिससे भी आपको better लगता है सब के लिए words अलग होंगे, किसी के लिए pot होगा, किसी के लिए potato होगा तो आपने इसको relate कर लिया potato से या pot से और जब भी मानलो ऐसा कभी आपसे पूछा जाता है या आपको इस एक word को याद रखना है कि duck को Spanish में pato बोलते हैं तो आप उसके लिए pot याद रखोगे कि कभी मुझे पूचा जाएगा तो मैं बता सकूँगा pot से pato या potato से pato ओके और यहाँ पर यह pot या potato word जो English word है यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा आपका keyword is it okay this is keyword method और फिर हम क्या करेंगे हम duck और pot को उन दोनों की images को ध्यान में रखेंगे उन दोनों को imagine करेंगे कि वो दोनों जो हैं interact कर रहे हैं एक तरफ आपकी duck है और एक तरफ है आपका pot ठीक है ऐसी होता ना pot शायद pot is like this देखो मेरी drawing किती अच्छी है तो अब यहाँ पर यह क्या हो गया यह हो गया आपका pot तो अब आपने pot और duck को imagine कर लिए अपने mind में mental model ओके और जब भी आपसे पूछा जाएगा इस पाइनिश में duck को क्या बोले जाता तो यह भी लाई कि हाँ pot याद आया तो पैटो या पोटेटो को आपने याद कर लिए duck के साथ में कुछ ना कुछ हम mental images बना लेते हैं हम अपने according बनाते हैं उन चीज़ों को second is the method of lossy इसमें कुछ रह तो नहीं गया the method of learning words of foreign languages much superior compared to any kind of road memorization तो अगर आप इस तरीके से learning करते हो तो ratification से ज़्यादा बेटर है क्योंकि understanding हो रही है रटने से ज़्यादा बेटर क्या होता है understanding अगर आप concept को समझ गए तो आप कभी भी आपसे पूछेंगे तो नहीं भूलोगे लेकिन अगर आप ratification कर रहे हो road memorization कर रहे हो तो आप थोड़ी देर के लिए तो आपको याद रहेगा लेकिन बाद में आप उसको forget कर जाओगे अबजेक्ट के अंदर हम उनको physical space में वो करने लग जाते हैं अरेंज करने लग जाते हैं ताकि वो visual images की तरह हमको दिखने लग जाएं कैसे this method is particularly helpful in remembering items in the serial order it requires that you first visualize objects places that you know well in a specific sequence imagine the objects you want to remember and associate them one by one to the physical locations इसको एक example संजो example से अच्छे से clear होगा तो जैसे for example you want to remember bread, eggs, tomatoes and soap on your way to the market, you may visualize a loaf of bread and eggs placed in your kitchen, tomatoes kept on the table and soap in the bathroom, mammy ने बोला market जाना, market से tomato लेकर आना, bread लेकर आना, soap लेकर आना और अंडे लेकर आना, चीके अब आपने कहा कि यार देखो, मैं बताओ, यहाँ पर मेरे बाइन में आपके भी यह चीज़ आ रही है, हो सकता, आपके में भी आ रही होगी, you be like कि यार, हम जो है, अपने phone निकालेंगे, अपने phone में list को लिखेंगे, या एक list परची पर मम्मी से लिखवा लेंगे, क्या क्या लाना है, और जाएंगे market में, ले आएंगे, ठीके, जनरली हम यह करते हैं, बट इससे हमारी memory sharp नहीं होती, इससे हमारी memory sharp नहीं होती, यह जनरली क्या एक चीज़ होती, कि आपने लिख लिया, फिर आपने जाके वहाँ पर देख लिया, तो आपको याद आ गया, otherwise आपको याद नहीं आएगा, जब mobile नहीं होता था, मान लो mobile हाई नहीं, existing करता है, तो फिर आप क्या करोगे, तो फिर आप कैसे memorize करोगे, फिर क्या वापिस से घर आओगे, पूछने के लिए कि मम्मी क्या क्या बोला था, तो हम जनरली क्या करते हैं, कि जैसे tomatoes है, tomatoes fridge में ड्रॉर में रखे हुए हैं, तो उसको imagine कर लिया, और eggs जो है, और bread जो है, व आपने दो-चार बर rehearse किया, तो वो एक चीज आपके mind में एंटर कर जाएगी, और जब आप मार्केट में एंटर करोगे, तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ mental walk करना है, सबसे पहले आपने देखा, कि यहाँ फ्रिज दिख रही है, आपने टोमेटों देदो आपको अपने दिमाग को चलाना है, along the route from your kitchen to the bathroom, recalling all the items of your shopping list in a sequence, इस तरीके से यहाँ पर इस से वापिस से पड़ो, इस तरीके से हम क्या करते हैं, जो भी items को हम याद रखना चाहते हैं, are placed as objects arranged in a physical space in the form of visual images, हम उनको उनकी physical space से याद कर लेते हैं, जैसे for example, यह stylus है, अब म और मतलब daily office आती हूँ, daily यहाँ पर आपको पढ़ाती हूँ, तो यह जो stylus है, stylus गोलते हैं इसको, ठीके, pen जो है यह, यह मुझे daily चाहिए, पर अब मैं रोज इसको ढूनूगी तो यह कहाँ पर रखा हुआ है, तो इसकी एक place है, इसकी एक place है, जहाँ पर इसको रखते ह इसको जो है, ऐसे हम लोग रख देते हैं, तो अब जब भी मैं आती हूँ, और मुझे देखना है कि भाई, stylus का है, तो मुझे यहाँ पार ढूणने की जरुवत नहीं पड़ती, मेरा सीधा ध्यान जाता है, इस एक जगे की तरफ, और मैं को याद आद आज है, यहाँ पर रखती हूँ, या कभी कुछ important चीज़े, वैसे मैं सारी चीज़े perfect रखती हूँ, ठीक है, मैं बहुत perfect सारी चीज़ों को रखती हूँ, मुझे सारी चीज़े बिल्कुल ऐसे proper रहनी चाहिए, ऐसा ना हो कि मुझे कभी कोई चीज ढूणनी चाहिए है, तो मुझे पहले उस इसको place करना है, लेकिन जहां पर मेरे सारे documents होना चाहिए, at present में वहां पर नहीं हूँ, तो मैंने जैसे for example मान लो उसको bed sheet के नीचे रख दिया, या for example मान लो मैंने उसको जो dressing table वगरा होता है, या जो dining वगरा होता है, वहां पर कहीं नीचे वीचे रख दिया उसको, कि पूचा कि वह वाली चीज कहां पर है, वह चाहिए है वापिस है या उसकी requirement है, तो मुझे कहीं ना कहीं मैं उसको place से याद कर लेती हूँ, कि मैंने उसको dining पर रखा था, तो अब मैं डाइनिंग पूरी जो है, मतलब ढूण नहीं है, आप कहां dining पर आप document रखने कहीं ती, वह हमारे या ना dining में से थोड़ा नीचे भी space दिया गया है, तो वहाँ पर मैं समान तक देती हूँ, मतलब मैं ऐसा करती हूँ, करना नहीं चाहिए, बट मैं कर देती हूँ, जल्दी जल्दी में होता है, तो वहाँ पर समान रख देते हैं हम लोग, तो इस तरीके से आप क एक ड्रॉर बनाया, इस ड्रॉर में आपने ऐसे लालाल टोमेटो बनाया और फिर आप जा रहे हो वह पर्ची को ले के कहां, मार्केट में, यह एक चीज हमको नहीं करनी है, हमको mental framework बनाने है, तो इमेजिस के अगर आप बात करी तो आपके mind में सारी चीजे होनी चाहिए, अगर आप पैटो को याद कर रहे हो, तो आप एक pot बना के रखोगे, वो pot आपके mind में बनना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कहीं book पर बना लो और फिर आपको वो चीज याद रहेगी, नहीं, clear? So this is the method of lossy, इसको हम generally serial order में कोई चीजे होती है, तब हम करते हैं, इसमें पहले आपको object को visualize करना है, उसकी place को visualize करना है, फिर उसको एक sequence में रखना है, और फिर सारे objects को imagine करना है, उनको एक दूसरे से associate करना है, basic यहीं है, जो भी मैंने आपको बताया, कि आपको सारी चीजों को visualize करके उसको एक format में रखना है, is it clear to you, mnemonics using images, so अब क्या बनाएंगे, मैंना आपको कहा था कि हम एक flow chart बनाएंगे, so let's make that flow chart, okay, so here we have is mnemonics, okay, mnemonics, mnemonics helps you in, why mnemonics help you, mnemonics helps you in improving your memory, okay, I think line मेरी सीधी है, है न, हाँ, अब यह आपकी क्या है, mnemonics, अब दो तरह के mnemonics होते हैं, एक कौन से होते हैं, using images, और एक होते हैं, organization, note it down all, using images, fine, second one is organization, organization, organization of learned material हम एक बार लिख चुके हैं, तो दुबारा से उसको नहीं लिखेंगे, ठीक है, यह हो गया using images, यह हो गया आपका organization, organization, now comes the second, okay, essay, सीधी बना रही हुना मैं लाइन से बगेरा, नहीं, यह वाली मेरी लाइन जहे गलत हो गई है, इसको मुझे फिर से बनाना पड़ेगा, यह भी हो गलत, चलो इसको बाद में बनाएंगे, पहले यहाँ पर आते हैं, so using images, we have two, number one is keyword, okay, and इसमें हमने example देखा, language का, उसको याद रखना, note कर लो, यहाँ पर ऐसे लिख लो, example, language, second हमने क्या पड़ा, lossy method, lossy method, और यह है keyword method, lossy method में क्या होता है, क्या करते हैं आप, visualize the material, visualize करके उसको रखते हो, जैसे एक और चीज होती है, इसमें आपने देखा होगा, कि कभी कुछ ऐसे बहुत सारी words बगिरा होते हैं, और हमको उन words को memorize करना है, मतलब बहुत जादा words हैं, हमको उसको memorize करना है, तो अब हम road memorization अकेला करने से हमको याद नहीं होता, आपने देखा है tricks वगरा यूज करते हैं हम किसी चीज को याद करने के लिए tricks होती हैं, जैसे मैंने एक trick यूज करी थी, मैं आपको बताती हूँ, ओके, कहां बताओ, यहां पर बता देती हूँ, तो क्या होता है, बुद्धिजम, बुद्धिजम आप जानते होंगे, बुद्धिजम is a religion, बुद्धिजम हम लोग पढ़ते थे, तो बुद्धिजम में क्या होता था, जो गौतम बुद्ध है, वो एट फोल्ड पाथ बताते हैं, ठीक है, वो बताते हैं, एट फोल्ड पाथ कि आपको लाइफ में क्या-क्या करना चाहिए, तो उनके एट फोल्ड पाथ में एट व उसके लिए मैंने क्या ट्रिक लगाई कि जो पूरे 8 words थे ना जो पूरे 8 words थे मैंने उसके 1st 1st words को लिया और उन 1st words words terms को सॉरी लेकर, alphabets को सॉरी लेकर मैंने एक word बनाया जैसे for example मानलो लिखा हुआ है right vision, right speech तो मुझे ये तो पता था कि सारे 8 fold path के आगे right रहेगा terms थे, ये जो first alphabets थे, इनको लिया और इनको लेकर मैंने एक word बनाने की कोशिश करी, that's not easy, अगर आप सोचो कि बहुत easily ऐसा हो जाएगा तो वो चीज़ नहीं हो पाती, तो मैंने कोशिश करी, ओके, तो मैंने कोशिश करी और मैं एक word बना पाई marvels, चीक है, और m square रहेगा, ये मैंने एक word बनाया, चीक है, अब इससे मुझे पूरे 8 fold path याद है, मैं आपको बता हूँ, देखो, right memory, m से memory, right meditation, m से meditation और memory, दो term से इसलिए m square है, a से action है, r से resolution है, v से vision है, e से efforts है, l से livelihood है, और s से speech है clear, मेरे को याद हो गया ना, सारा सब कुछ, अब देखो, मैंने कब Buddhism पड़ा था, लेकिन मुझे अभी तक यादे, क्योंकि मैंने उसे trick को अपना लिया, तो generally ये चीज़े भी हम करते हैं, है ना, हम कभी tricks वगरा use करते हैं, कोई words वगरा बना लेते हैं, कोई keywords वगरा बना लेते हैं, या कोई image बना लेते हैं, अब जैसे, मैंने आपको यहाँ पर map बना कर दिखाया, ये, ये मैंने आपको दिखाया, ये मुझे भी याद नहीं था, जब मैंने मेरी class में पड़ा था, तो मुझे भी याद नहीं था कि सुत्का गेंडोर यहाँ है, दाइमवाद, लेकिन मैंने उसको बनाया, मैंने उसकी images बनाया, ये तो मैंने map पर बनाया, मैंने handwork किया, लेकिन यहाँ psychology में आपको क्या करना, आपको mental work करना है, आपको mind में सारी चीजों को करना है, कैसे में क्या क्या सारी चीजों को कर सकता हूँ, कैसे में memorize करके रखूँ, कैसे में क् इनी टेकनीक होगी, मैंना आपको बताया ना कि पैटो वर्ड कोई परसन पॉटेटो के साथ में रिलेट करेगा, तो कोई परसन पॉट के साथ में रिलेट करेगा, बट रिलेट आपको करना है, आपको images बनानी अपने mind में, जब आप ये चीज़ कर लेते हो, तो आपको concept बह imposing certain order on the material you want to remember, देखो, organization क्या होता है, हमने पहले भी पढ़ा था, कि आपकी memory में जितना भी data है, उसको एक order में impose करना, जैसे for example, ये आपकी memory है, अब इसके अंदर semantic data भी है, मतलब semantic memory भी है, इसके अंदर episodic memory भी है, declarative memory भी है, procedural memory भी है, implicit memory भी है, हर एक तरीके क्या data इसके पास में है, पर अगर आप इन सारे चीज़ों को डाल के विलकुल खिचड़ी बना दोगे, तो आपको याद नहीं देगा, तो आपको उसको क्या करना है, एक order में उसको preserve करके रखना है, कि कहीं पर सिर्फर सिमेंट data ही हो, कहीं पर procedural हो, कहीं पर implicit हो, कहीं पर episodic हो, तो कहीं पर declarative हो, मतलब एक proper order में सारी चीज़े हो नहीं चाहिए, जैसे मान लो, जब आप class 6th में थे, तब आपको class 12th की psychology पढ़ा दी जाती, तो क्या आपको समझ में आता, नहीं आता, क्योंकि 5th तक आपका उतना base clear ही न neighbors का, वो भी enhance होता है, तो एक तरीके का order है, कि पहले आप ये करोगे, फिर आप ये करोगे, फिर आप ये करोगे, तो organization का मतलब ये है, कि जो भी आपका पूरा memory है, उसमें सारा data organized way में रहे, निमोनिक्स of this kind are helpful because of the framework you create while organizing, makes the retrieval task fairly easy, इसे क्या होता है, कि आपने जो भी data आप पाते हो, अगर आपको किसी data को recall करना है, तो आप easily कर पाते हो, आपको याद होगा, मैंने ये आपको पहले भी पढ़ाया है, जब हमने representation of knowledge and organization in memory पढ़ा था, तब हमने इस एक चीज को discuss किया था, कि organization करना कितना जादा important है, जैसे इसमें एक example मैंने आपको दिया था, कि मान लो, ये आपकी memory है, अब इसमें semantic declarative सभी तरीके का data है, मान लो इसमें data है dates से related, ओके और इसमें data है आपके life experiences से related, तो जैसे for example, आप किसी date को recall करना चाहते हो, और आपके life experiences भी है, और इसी के साथ साथ में logic भी है, अभी तो ये विलकुल organized way में है, तो अगर आपको date चाहि लेकिन मान लो, कि आप पूछ रहे हो, अपने mind से कि यार ये चीज़ कब हुई थी, ये चीज़ कब हुई थी, या आप किसी चीज़ को recall करने की कोशिश कर रहे हो, आप किसी date को recall करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन उसमें आपको किसी तरीके का life experience याद आने लग जाए, त इस रूम के अंदर मैं बेड को बिल्कुल ऐसे सेंटर में रख दूँ यहां पर आपकी अलमीरा रख दो ठीक है यहां पर आपका सोफा सेट रख दू यहां पर आपकी सेंटर टेबल रख दो आपकी सारी बुक्स यहां बेड पर पड़ी हुई है कुछ कबट के अंदर हैं कुछ यहां नीचे पड़ी हुई है और यहां पर आपकी जितने कपड़े हैं वो सारे बाहर पड़े हैं बिल्कुल हुश-पोश-room कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है यहाँ पर अगर आपको कोई चीज़ चाहिए होगी तो उसके पहले आपको 10 चीज़े मिल जाएंगी मानलो आपको यहाँ पर अपनी साइकलोजी की बुख ढूडनी है तो पहले कहीं कोई कपड़ा हाथ में आ जाएगा कोई बेडशीट हाथ में आ जाएगी कहीं से कुछ और चीज़ समान हाथ में आ जाएगा लेकिन वो बुक बहुत बाद में आएगी क्यों क्योंकि प्रॉपर और्गिनाइजिशन नहीं है अब सेम यहीं पर देखते कि अगर आपकी मेमोरी और्गिनाइज़ है या आपका रूम अगर और्गिनाइज़ है जैसे मान लो यहाँ पर आपका बेड है यहाँ पर आपकी अलमीरा है यहाँ पर आपकी सेंटर टेबल है यहाँ पर आपका सोफा है यहाँ पर आपकर study table है जिस पर सारी books रखी हुई है और यह entrance है तो obvious है आप जैसी अंदर आओगे आपको psychology की book चाहिए आप यहाँ से उठाओगे and that's it clear तो organization करना इसलिए important होता है ताकि हमको जो information चाहिए वही मिले हम retrieve कर पाएं हमें जो recall करना है हम उसको recall easily कर पाएं अब इसको दो तरीके से किया जाता है पहला है chunking what is chunking? so while describing the features of short term memory we noted how chunking can increase the capacity of short term memory in chunking several smaller units are combined to form large chunks like for creating chunks it is important to discover some organization principles which can link smaller units so therefore apart from being a control mechanism to increase the capacity of short term memory chunking can be used to improve memory as well आपको याद होगा short term memory में हमने concept पढ़ा था chunking का की chunking कैसे की जाती है या chunking क्या होती है तो इसमें हम basically क्या करते है हम छोटी-छोटी units को लेते है जैसे कोई बड़ा data है तो हम उसको छोटी-छोटी units में divide कर देते है हम उसको क्या करते है छोटी-छोटी units में divide कर देते है और ये छोटी-छोटी units मिलके एक whole create करती है तो ये जो छोटे-छोटे smaller chunks है न ये हमको किसी भी चीज को किसी भी information को recall करने में हमारी help करते है जिससे जिसको हम link करते है जैसे इसमें एक और example आप ले सकते हैं जैसे मैंने भी आपको दिया कि आपकी memory organized है आप किसी date को याद करना चाह रहे हो तो उस date को याद रखने के लिए आपने छोटे-छोटे chunks बना लिए कि उस दिन for example आप याद करना चाह रहे हो कि कोई important date है जिस दिन आपका 10th result आया था आपका result बहुत अच्छा था तो that's a kind of memorable date for you तो आप उसको कैसे याद करने की कोशिश करते हो मान लो उस दिन आपकी ममी का birthday था तो आपने याद करने की कोशिश तो आपने इस चीज़ को समझ लिया कि उस दिन ममी का birthday था उस दिन कोई आपके दूर के रिष्टेदार मान लो वो दिल्ली विल्ली कहीं पर रहते थे या मान लो वो कहीं foreign में रहते थे वो भी उसी दिन आपकी घर आयते तो आपने remember कलिया कि वो भी उसी दिन मेरे घर आयते तो इस तरीके से ये दो chunks बन गए और आप इन सारी चीजों को combine करके आपको एक चीज याद हो रही है वो date कि वो date कब थी तो जिस दिन मम्मी का birthday आता है वो एक date होगी और उसी दिन relatives भी आयते तो वो भी एक चीज होगी तो मतलब आप क्या करते हैं आप छोटी छोटी units में उसको divide करके as a whole learn करने की कोशिश करते हो basic अगर इसको memory के साथ मैं आप समझो तो जब आप data को organize कर देते हो तो आप छोटी छोटी units से से एक बड़ी चीज को समझ सकते हो और short term से ही जो data है वो long term memory में pass on होता है तो अगर आपको short term memory आपकी बहुत अच्छी है करके रख सकते हो retain और retrieve करके रख सकते हो तो पहली चीज हो गई chunking second is first letter technique जो अभी मैंने आपको example दिया था marvels का ये उसी की बात कर रहे हैं अभी जो मैंने आपको marvels का example दिया था नहीं कि मैंने first letter को कुछ ऐसे trick वगेरा बना ली तो in order to employ the first letter technique you need to pick up the first letter of each word you want to remember and arrange them to form another word और a sentence जैसे for example rainbow के colors कितने होते हैं आप बोलोगे seven colors है मैं बोलोगे सुनाओ तो थोड़ा सा second slogan आप सुनाने में कि ये सारे होते हैं लेकिन हमने उसको कैसे याद कर दिया विब ग्योर ठीक है ये एक acronym हम यूज़ करते हैं इसके लिए विब गया मतलब V से क्या हो गया violet I से indigo B से blue G से green Y से yellow O से orange R से red यही होते हैं violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red अगर आपको याद नहीं होती है कोई चीज तो हम जंदली क्या करते हैं हम first letter technique अपनाते हैं हम उसके first letter को लेते हैं और हम कोई word बनाने की कोशिश करते हैं जैसे इसको हमने लिया तो विब गया बन गया जैसे मैंने आपको यहाँ पर marvels बताया था ठीक है यहाँ पर मैंने आपको explain किया था marvels यह कहीं नहीं था word यह मैंने बनाया खुझ से ना मुझे पता था कि कैसे जो है मैं इसको करूँगी लेकिन मैं बहुत कंफ्यूस थी मुझे यादी नहीं हो रहा था 8-fold path मैंने का मैं अभी याद करूँगी थोड़े टाइम बद भूल जाओँगी तो मैं कैसे करूँ ताकि मेरी मेमोरी जादा अच्छी रहे तो यह मैंने ट्रिक अपना ली यह ट्रिक मैंने किसी को नहीं बताई चीक है किसी को भी नहीं बताई मैंने अभी तक मैंने किसी को भी नहीं बताई दी ऐसे परपसली नहीं बताई थी बट कुछ ऐसा मौका ही नहीं मिला कि मैं किसी के साथ में शेयर कर पाऊं आज आपके साथ में शेयर कर दी है तो अब आप ये चीज़ समझ लो कि ये एट फोल्ड पाथ मैं अपनी लाइफ में कभी नहीं भूलूँगी क्यों कि एक बार तो मैंने मेमोराइज करने की कोशिश करते हैं तो अब इसके जो second मदब दोनों पार्ट्स थे organization के इसको भी हम करेंगे note ठीक है fine so number one is chunking इसको लिख लो small units okay and second है first letter technique इसको ब्रैकेट में लिख लो विब ग्यॉर is it clear तो यह है आपका basically पूरा निमोनिक्स और sorry ऐसे करके आप अपनी मेमोरी को enhance कर सकते हो expand कर सकते हो अब इसका अगर एक जिस्ट निकालें तो सबसे अची चीज़ मताब सबसे simplest thing मैं आपको बताऊं क्या है कि पहले तो किसी चीज से कोई भी चीज आपको याद करने है कोई भी concept कोई भी बात आपको किसी भी चीज को याद रखना है तो पहले तो उसको समझो अच्छे से यह मैं आपको basic बताते हूँ कि अभी तक जितना बड़ा उसको अगर मैं summarize करूँ यह तो हो गया है I hope so आपने note भी कर लिया होगा इसको ठीक है तो अब मैं आपको बताऊं कोई भी concept है किसी भी चीज को आप जानना चाहते हो memorize करके रखना चाहते हो आप अपनी memory को enhance करना चाहते हो सबसे पहली चीज be clear with its meaning कोई भी चीज है उसका meaning आपको बहुत अच्छे से clear होना चाहते है अगर आपको उसका meaning ही नहीं पता तो आप उसको भूल जाओगे अगर आपको उसका meaning नहीं पता तो आप उसको भूल जाओगे Memory को लेकि मैंने आपको एक और बाद बताई थी, कि देखो, Memory में ऐसा कहा जाता है, कि जब आप पहली बार किसी चीज़ को पढ़ते हो, और आप उसके meaning को समझते हो, तो वो आपको 20-30% याद होता है, तो वो आपको किता याद होता है? 20-30% आपने भी कभी देखा होगा, मानलो कोई टेस्ट है, आप किसी आंसर को याद करना चाहरे हो, आपने पूरा एक बार याद कर लिया, फिर थोड़ी देर बार आपने उसको recall करने की कोशिश करी, तो थोड़ा कुछ कुछ आपको याद आएगा, थोड़ा आपको देखना पड़ेगा, फिर्स्ट टाइम, फिर्स्ट टाइम, आप उसको rehearsal करते हो, बार बार करते हो, तो आपको अच्छे से याद हो जाता है, याद में 20-30% आपको हमेशा के लिए याद रह पाता है, अब अगर आप इस concept को लिख लेते हो, जैसे जो भी आपने learn किया, ये अभी आपने औरली किया था, अब आपने इसको लिख भी लिया, ठीक है, आपने सोचे यार एक बार लिख लिख के देख लेता हूँ, सारे answers वगिरा, अभी question answers की हम बात करें, आपने उसको लिख लिया, तो लिखने से और ज़्यादा याद होता है, लिखने से आप समझ लो, कि around 50% concept आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा, फिर आप उसे नहीं भूलोगे, क्योंकि क्या होता है न, जैसे जब हम लिखते हैं, तो हमको पता होता है, हमने कौन सी चीज कहाँ पर लिखी थी, और लिखो भी ऐसे, मैंने एक और चीज आपको प्रिवेस लिक्टर में को लिखी थी, कभी भी आप notes बनाते हो, तो don't make notes की, मैं यहाँ पर लिखा रही हूँ और आप बस लिख रहे हो, समझ के लिखो, अगर मैं आपको बोल रही हूँ, कि आप इस एक flow chart को अपने notes में बना के रखो, लेकिन अगर आपको यह concept सी नहीं पता है, तो आप अपना एक page बरवात कर रहे हो, ठीक है, आप अपनी notebook का एक page बरवात कर रहे हो, क्योंकि आपको समझ में नहीं आया और आपने बस लिख लिख लिया, समझ भी नहीं आया तो आपको वो याद होगा ही नहीं, clear, तो इसी लिए समझना बहुत important है, और जब भी आप लिखो, तो उसको समझते हुए लिखो, आप देखो, जैसे हम जनरली क्या एक चीज़ करते हैं, जैसे मान लो, यह हमारी notebook का page है, यह हमारी notebook का page है, तो हम क्या करते हैं, कि जैसे for example, mnemonics ही आपको लिखना है, तो आप heading डालते हो, mnemonics, ठीक है, अभी writing पर मैं जाना, अभी मैं जस्ट आपको बतारी हूँ कि आप कैसे लिखते हैं, आप mnemonics heading डालते हो, आप ऐसे करते हो, और कभी कभी ऐसे भी नहीं करते हो, और आप लिखना शुरू कर देते हो, कि mnemonics helps us in improving the memory, it is a kind of strategy, और इसके दो parts होते है, एक होता है using images, यह आप पूरी कहानी लिख देते हो, ठीक है, लिख लिया, अच्छी बात है, उससे ज़्यादा याद नहीं होगा, आप एक rough copy होती है न, जैसे जो आप daily, बन्लाव नी classes वगरा में यूज नी करते हैं, जैसे मान लोग यह same आपकी copy है, just do a simple thing, याद करो, अभी तो मैंने आपके notes बनवा दिये, that is okay, बट अब इसको कैसे याद करो, कि mnemonics होता है, okay, mnemonics क्या करता है, help करता है, help किस चीज के लिए करता है, हमारी जो memory है, उसको enhance करने के लिए, तो उपर का arrow बना दिया, मतलब enhance हो रहा है, इसके दो parts होते है, एक होता है images, एक होता है organization, ठीक है, फिर इसके भी दो-दो parts होते हैं, दो ये होते हैं, दो ये होते हैं, फिर उसको समझो, और side में example लिखते चलो, side में example भी लिखते चलो, तो ये क्या हो रहा है, यह आपने एक format बनाया है, जब आप अपना format बनाते हो तो आपको और ज्यादा अच्छे से याद होता है, जैसे यहाँ पर हम ने पढ़ा, यहाँ पर हम देख रहे हैं यह format आपको किसी book में नहीं दिया यह format आपको आपके teacher ने पता नहीं बनवाया या नहीं बनवाया यह format शायद आपको अगर आप कहीं कुछ और भी पढ़ते हो, किसी से पढ़ते हो आपको यह कहीं नहीं देखेगा ये मैंने आपको दिया, ये मेरा एक format है, आप अपना इस एक्वेट करो, आप अपना model लेकर आओ, आप अपना format लेकर आओ, कि मैं ऐसे पढ़ूँगा, मैं ऐसे समझूँगा, कुछ लोग होते हैं जिनको paragraph में लिखने से याद हो जाता है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन मैंने बनवाया, तो उसको छोड़ दिया और फिर खुद का भी नहीं बनाया, ऐसा हमत करो, अपने notes बनाओ, मैं आपको बस तरीका बता सकती हूँ, कि आपको किस तरीके से notes बनाने हैं, बट exactly क्या कैसा क्या pattern होगा वो आप पर है, तो जब आप लिख लेते हो और अपने हि दिखते हो, तो आपको 50% याद हो जाता है, अब अगर आप इसी एक सेम चीज को किसी को बोल के बता देते हो, जैसे for example, आपने निमोनिक्स आज पढ़ लिया, ठीक है, आज आप इसके notes बनाना, पढ़ने के बाद में अभी ये जब lecture खतम हो जाएगा, आप इसके notes बनाना, rough notes बनाना आप इसके, और dinner वगेरा करने के बाद में, या lunch dinner, जो भी आप करो, उसके बाद में आप memorize करने की कोशिश करना, कि क्या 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 मैंने पढ़ा हुआ था, जब आप memorize कर रहे होगे, तो किसी को भी लेना, आपने sibling वगेरा को पगड़ लेना, आपने मम्मी ब बाब में से किसी को पगड़ लेना, या मैं आपको बता हूँ, आप हजोगे, बट सची में, आपके घर में कोई pet है, ठीक है, कोई भी pet हो, आप उसको पगड़ लो, उसको बिठागे रखो, और उसको बताओ, कि ऐसा ऐसा होता है, क्या होता है, निमोनिक्स, निमोनिक्स के कभी नहीं भूलते कभी भी नहीं भूलते क्योंकि देखो आप 100% किसी चीज को याद कभी हमेशा नहीं रख सकते हो कुछ ना कुछ तो फॉर्गेटिंग होती है लेकिन उतनी ज्यादा नहीं होगी अगर आप इस एक पैटर्न को फॉलू करते हो दूसरी चीज यह तो मैंने किसी भी कंसेप्ट को पढ़ते हो तो पहले तो उसके मीनिंग को समझो आपको उसका मीनिंग समझ में आ जाए ना तब आप उसके मेंटल मॉडल बनाओ तब आप क्या करो उसके मेंटल मॉडल बनाओ हमेशा आप जो भी चीज आपके माइंड में है उसको रिहर्स करते रहो ऐसा ना हो कि आपके memory में जितनी भी information है वो कहीं किसी कोने में पड़ी रहे उसको बार-बार recall करते रहा करो recall करते रहा करोगे तो आपके पास में जो भी information है वो जाधा time तक रहेगी especially हम इसको studying में देखने है memory सबसे जाधा important है जब आप पढ़ाई लिखाई की चीजे कर रहे हो उन चीजों में और वैसे भी in general भी है तो अगर आप पढ़ाई लिखाई की चीजों की बात करो तो कोई भी concept है बार-बार revise करोगे तो वो आपकी memory में रहेगा क्योंकि memory को पता है हाँ यह चीज है मेरे पास में memory दस दिन सोगी फिर उसको दस दिन बात जगवा दिया अरे मेरे पास में यह information है clear तो mental models बनाओ बार-बार rehearse करो क्या करो rehearsal करो ओके इसके बाद में इसके बाद में यहाँ पर जैसे हमने चीजे पढ़ी images हमेशा उसे किसी ना किसी चीज के साथ में associate करने की कोशिश करो जो भी आपने पढ़ा है हमेशा उसको किसी चीज के साथ में associate करो उसे समझने के लिए कुछ तो भी टेखनीक, अपनी टेखनीक निकालो जोर दो अपने दिमाग के उपर, आपके दिमाग को सब पता है, ठीक है, उसको सब आता है आपको अपने mind को वो करना है, explore, ठीक है, आप ऐसे सोचो, मुझे अपने आपको explore करना है हम लोग पूरे world के exploration में लगे रहते हैं, खुद को explore नहीं करते हैं psychology is all about exploring yourself, आप अपने आपको explore करो, आप अपने अंदर देखो कि क्या क्या चीज में कर सकता हूँ मेरे साथ में ऐसा बहुत बार होता है, मेरे ऐसे कुछ friends हैं, again मैं अपना एक personal आपको वो बताती हूँ मेरे साथ में deal करने का, but बहुत सार मेरे ऐसे friends होते हैं, कुछ नहीं हो रहा है life में, जो करना चाहरा है, वो चीज हो नहीं पा रही है, बहुत time waste हो रहा है और बहुत ही जादा हमको time नहीं मिल रहा है अपने लिए या अपने कामों के लिए या अपने goals को achieve करने के लिए कि आप जो focus कर रहे हो ना, वो बाकी चीजों पर है, आपका focus दूसरी चीजों पर है, कि office मतलब जो भी उसके साथ में जितनी भी सारी चीजे थी, तो मैंने का, you are like, you are so much with your friends, कि अपने friends के साथ में रहना है, friends को time देना है, अपने जो भी जैसे कहीं पर जा रहे है, तो घू जोनना है, फिर ना है, ये सारी चीजे, if you have a goal, then work for it, इस चीज को बैठ के सोचने से अच्छा है कि काम करना, start कर दो, जैसे students होते है, students के साथ में क्या दिक्कत होती, अरे यार पढ़ाई नहीं हो रहे है, अरे यार, exam आने वाला है, लेकिन कुछ पढ़ा ही नहीं है, ऐसा ह हो रहा है, वैसा हो रहा है, material नहीं मिल रहा है, जो है वो तो पढ़ने बैठो, at least start, आप जब तक start नहीं करोगे, तब तक automatically कोई चीज होगी ही नहीं, है ना, और हम क्या करते हैं, हम ध्यान इदर उदर भटकाते हैं, ये नहीं हो रहा था, इसका कारण था, ये चीज हो मेरी मम्मी नानी के घर चली गए थी, इसलिए मेरा एक्जाम खराब चला गया, ठीक है, मेरे घर पर काम वाली बाई नहीं आई थी, मुझे काम करना पड़ा, इसलिए मेरा एक्जाम खराब हो गया, मेरा एक्जाम खराब हो गया, कुछ खराब नहीं हुआ है, all you need to work upon yourself, आप अपने काम को start करो और खुद ही अपने questions का answer ढूलो, explore yourself, जब आप अपने आपको explore करोगे आपको खुद सारे answers मिलना start हो जाएंगे, तो same way में आपको कैसे association बनाना है, आपको कैसे mental model बनाना है, यह सब आपके mind को पता है, explore करना start करो, कोशिश करो, at least try करो, आप try करते हो वही बहुत जादा important है, हम सबने एक वो खरगोश और turtle वाली कहानी सुनिये ना, कच्छुए वाली, एक होता है, tortoise होता है, मतलब turtle होता है, और एक rabbit होता है, दोनों की बीच में race लगती है, okay, सुनिये, सबने सुनिये, बट मैं फिर भी एक बार भोल देती हूँ, कि race लगत rabbit के नीज लग जाती है, turtle धिरे धीरे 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 जिरे चलता ही रहता, वो एक second नहीं रूर्पकीण रूपता? चलता मन रहता है तो चलना important है, अब चाहे आप भाग के चलो, आप चाहे बहुत तेजी में अपनी गाड़ी लेके चलो, चाहे आप धीरे धीरे चलो, but at least work, आप जब तक work नहीं करोगे, तब तक आपको results नहीं मिलेंगे, तो अगर आप चाहते हो, आपको अपनी memory को strong बनाना है, आप लंबे समय तक किसी जीज को recall कर पाओ, आप memorize कर पाओ, तो उसके लिए आपको अपनी memory के उपर काम करना पड़ेगा, काम काम करोगे, जब explore कर करोगे, इस तरीके से करना स्टार्ट करो, associations बनाना स्टार्ट करो, clear, अब आप associations बनाते हो, अब associate करने के बहुत सारी तरीके हैं, images को use कर सकते हो, clear, आप कोई keyword ले सकते हो, जैसे हमनी keywords को यहाँ पर पड़ा, आप keyword ले सकते हो, आप chunking कर सकते हो, आपके पास में ज़्याद से टेकनीक को भूंदो, और फिर आप उसके उपर काम करना स्टार्ट करो, अगर आप इतना भी करते हो, यह basic है, अगर आप इतना भी कर लेते हो, you will see the difference, आप अपनी memory को enhance खुद ही कर सकते हो, और किसी भी चीज़ की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, apart from that, stop taking stress, this is the most important, वो एक आपने सुना एक dialogue है, load मत लो, ठीक है, तो आप लोग भी load मत लो, जब आप ज़्यादा load लोगे, आप ज़्यादा चीज़ों से परेशान रहोगे, चाहे exam को लेकर हो, चाहे career को लेकर हो, चाहे अपनी पढ़ाई को लेकर हो, चाहे family को लेकर हो, जहां आपने load अप से काम करना बंद किया, उसने का भाई तुम मुझे load देरो, मैं ये नहीं कर सकता हूँ, चीक है, तो load मत लो, just be easy, मैंने आपको बताया ना, problem सब के साथ में आती है, problem सब को होती है, लेकिन ये हमने discuss किया repressed memories के अंदर, कि problem सब के साथ होती है, problem सब को आती है, लेकिन अगर आप उस problem का बार बार stress लोगे, तो कौन से state में चले जाओगे, फ्यूजू state में, चीक है, और amnesia हो जाएगा आपको, तो इसलिए वह सारी चीज़े नहीं करना है, stress नहीं लेना है, अगर आप बार बार stress लेते हो, आप बार बार load लेते हो, तो आपना जो भी memorize किया है, वो irritation करो, शांत रहो, ये सारी चीज़े, ये सारी चीज़े आपको ultimately help करेंगे, किन चीज़ों में? अपनी memory को strong रखने में, अपनी memory को enhance करने में, अपने mind को sharp रखने में, आप वाकी चीज़ों में जाधा अपना mind लगाओगे, जाधा ध्यान दोगे, तो ये सारी चीज़े according work करेंगे, clear? तो इतना सारा जो मैंने आपको जीवन का ग्यान दिया है, I hope so, वो सारा कुछ आपको clear हो गया होगा, कि exactly ये सारा काम करना कैसे है, ठीक है? and in the lecture we have discussed all this, like mnemonics, using images, organization, keyword, method, lossy method, chunking and first letter technique, ठीक है? ये सारा सब कुछ अच्छे से याद रखना है, और अब इसके बाद में क्या काम करना है? इसके बाद में बस एक ही काम करना है, कि आपको जो book में ये topic दिया है, उसको अच्छे से read करना है, topic को अच्छे से read करोगे, तो कोई doubt होगा, तो वो आप मुझसे पूछ सकते हो, और सारी चीज़े अच्छे से clear है या नहीं है, वो पूछ सकते हो, और अब memory को कैसे enhance करना है, वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है? तो उसके उपर work करना, start करो, even आज ही से start करो, और सिर्फ दो दिन मत करना, rehearsal नहीं करो कि जैसे हमने हमारे last lecture में निमोनिक्स के बारे में discuss किया था, कि जो आपके निमोनिक्स होते हैं, उसमें कुछ processes होते हैं, जिसके थुरू आप अपनी memory को इंप्रूफ कर सकते हो, so we have discussed some two types of mnemonics and then further two to again their distinguishes, so इस तरीके से हमने हमारा chapter number 7 में जो है धेर सारी topics को discuss किया, आप क करते हो, this we will discuss and then your chapter number 7 that is human memory is totally complete with each and every topic detailed discussion, so mnemonics strategy for memory enhancement are too simplistic and perhaps underestimate complexities of memory task and difficulties people experience while memorizing, देको mnemonics strategy बहुत ही सिंपल होती है, जैसे mnemonics में हमने क्या चीज़े इसकर सकरी, एक पहला we have discussed the images, कि आप images के थुरू चीजों को याद रख सकते हो, आप कोई भी चीज को, for example, क्या बोलते हो, उसको, recall करने की कोशिश कर रहे हो, तो उसको आप पहले क्या कर सकते हो, किसी image के साथ में relate कर सकते हो, for example, if you are studying, suppose, some of the language you are learning, you are learning, for example, Spanish language and in Spanish there is a word peto, so you can relate it with your English word pot or potato and then can remember it, यह हमने डिसक्स किया था निमोनिक्स क अंदर, secondly, we have discussed about the organization, कि आप memory को organize करके भी उसको improve कर सकते हो, तो जैसे मैंने आपको कुछ examples दिये थे, कि आप जो है, first letter technique अपना हो, for example, मैंने आपको एक यह marvels वाला example दिया था, जिसमें हमने दिखा था कि आप गौतम बुद्ध के 8-fold path जो है, उसको किस तरीके से remember कर सकते हो, उसको कैसे recall करोगे, कैसे वो आपको आपकी long term memory में चले जा, यह सारा कुछ हमने डिसक्स किया, so basically जो आपके निमोनिक strategy होती है, वो बहुत बार, मतलब उसको आप easily जो है, अपनी memory को enhance करने के लिए यूज कर सकते हो, but perhaps, कभी-कभी, शायद, underestimate complexities of memory task and difficulties people experience while memorizing, लेकिन इस्टिल कभी-कभी कुछ ऐसी complex memory वगरा होती है, तो जिसमें आपको उसको जादा time तक recall करने में, या जादा time तक memorize करने में, कुछ problems आती ह है, so in place of mnemonics, a more comprehensive approach to memory improvement has been suggested by many psychologists, तो फिर psychologists में कुछ और भी approaches बताए, कि mnemonics के अलावा, आप कैसे memory को improve कर सकते हैं, जैसे जब हमने mnemonics पढ़ा होगा, तो आपके मन में बहुत सारे ऐसे questions आए होंगे, या बहुत सारी ऐसे चीज़ आई होंगी, कि for example, मुझे ये चीज या नहीं हो रही है, या mnemonics के बाद भी बहुत सारी चीज़े हैं, जो आपको memorize नहीं हो रही है, तो उसमें आप क्या कर सकते हो, so उसके लिए psychologist ने कुछ और भी comprehensive approach लेकर आए, memory improvement के लिए, so in such an approach, emphasis is laid on applying knowledge about memory processes to the task of memory improvement, let us examine some of these suggestions, it is suggested that one must, अब देखो, यहाँ पर को suggestions दिये हैं, क कि आप जो भी memory processes होते हैं, उसमें कैसे knowledge को apply कर सकते हो, ताकि आप अपनी memory को improve कर सको, और आप अपनी memory को enhance भी कर सको, तो कुछ processes उसमें बताएगे, सबसे पहला है, engage in deep level processing, आपको यादे हैं, हमने deep level processing discuss किया है, we have discussed the levels of processing, okay, हमने levels of processing view, यह already discuss किया है, इसी chapter के अंदर, जिसमें एक हमने पढ़ा था shallow level of processing, second, we have discussed the intermediate level of processing, and third, we have discussed the deepest level of processing, आपको याद होगा, अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा, तो आपको याद होगा, so we have discussed one of the example of cat, कि for example, if I have written here this, क्या ये cat लिखा है, आप लोगे नहीं वाम, ये cat की spelling नहीं है, ये गलत cat की spelling है, okay, a cat, बिल्ली वाला cat, जो है, मैं आप से बोलोगे नहीं, ये भी cat ही है, वो वाला cat नहीं, जो हम बिल्ली को बोलते है, cat English में, तो क्या यहाँ पर cat लिखा है, नहीं लिखा है, if I will write this, तो क्या ये cat लिखा है, आप बोलोगे नहीं, ये भी cat लिखा है, तो क्या होती है cat की spelling, cat, this is cat, अगर मैं आप से बोलोगे नहीं, c ऐसे ही बनता है, a ऐसे ही बनता है, और ये ही cat लिखा हुआ है, तो आप बिल्कुल डिनाए करो, आप मानोगे नहीं उस बात को, कि नहीं, ये गलत है, क्योंकि हमने इस एक चीज को याद किया, हमने इस एक चीज को पढ़ा हुआ है, कि c हमेशा ऐसा ही बनेगा, a हमेशा ऐसा ही बनेगा, और t हमेशा ऐसा ही बनेगा, तो जब आप इन words को, इन alphabets को देख कर समझ रहे हो, कि यहाँ पर cat लिखा हुआ है, that is the shallow level of processing, cat का example हमने डिसक्स किया था, अब cat, मतलब अभी तो आपको सिर्फ ये पता चला है, कि c a, और t, ये तीन अलग-अलग words है, इन तीनों से cat word बनता है, that is shallow level of processing, अब मैं इन तीनों को साथ में लिख दूँ, तो यू भी लाइक कि हाँ, ये cat लिखा हुआ है, then you will related with a cat, okay, अब ये होगे intermediate level of processing, जहाँ पर आपने इस पूरे word को देखा, यहाँ पर आप alphabets को देख यहाँ आपने इस पूरे term को देखा, and फिर आपने इस cat को relate किया, जो exact, मतलब इस word को आपने relate किया cat के साथ में, कि वो कैसी होती है, तो इसके four legs होते है, fur body होती है, tail होती है, उसके two ears होते है, choti सी nose होती, cute सी दिखती है, very different colors की होती, तो आपने ऐसे imagine किया, औ फिर आपने क इनस्टेंस या कोई ऐसा आपके साथ का experience, cat के साथ में, तो आपने उस एक चीज को recall किया, जैसे मैं अपना experience बताती हूँ, हम लोग ऐसे ही just बाहर बैठे हुए थे, obviously cat मेरे घर में तो है नहीं, बट घर के बाहर बहुत सारी cat होती है, ठीक है, तो एक बाहर यू ही हम लोग तो मतलब बहुत ऐसे ठंड का मौसम था और बाहर घर के बैठे हुए थे धूप में, तो एक छोटी सी cat मेरे पास में आती है, पहले तो वो बहुत बेर रही थी आने में, बट वो पता नहीं कैसे तो भी आ जाती है, और बैट जाती मेरे पास में, और मैंने उसको कुछ प्रोसेसिंग क्योंकि वहाँ पर आपने रिलेट करके किसी चीज को समझ लिया, तो यह हमने इस चाप्टर के अंदर पढ़ा है, कि अगर आप किसी चीज को long term memory में अपने प्लांट करना चाहते हो, आप चाहते हो कि वो चीज आपको long term तक ध्यान में रहे, तो उसको आप क किसी चीज से रिलेट कर लो, जैसे हमने निमोनिक में images का example समझा था, तो यहाँ पर बात हो रही है, उसी deep level processing के साथ में, कि अगर आप किसी भी concept को, किसी भी चीज को deepest level of processing के साथ में engage कर लेते हो, तो वो चीज आपको long term समय तक याद रहती है, आप उसको ज्यादा time तक memorize कर सकते हो, like if you want to memorize any information, well engage in deep level processing, so Craig and Lockhart, इन के बार में पहले भी पढ़ाया हमने, okay, Craig and Lockhart, we have discussed them earlier as well, so they have demonstrated that processing information in terms of meaning that they convey leads to better memory as compared to attending to their surface features, so deep processing would involve asking as many questions related to the information as possible, like considering its meaning, examining its meaning, examining its relationship to the facts you already know, तो जब भी आप किसी भी कोई भी information है, जब भी भी वो information process हो रही है, तो आप क्या करते हो, उसको उसके meaning में तो समझते हो, कि उसका meaning क्या है, but अगर आप उसको साथ ही साथ में, उसके features के साथ में relate कर देते हो, या फिर आप उसके meaning को समझते हुए, आप देखते ह हो, कि भाई इसमें और क्या क्या चीज़े include हो सकती है, आप उसकी relationship और ऐसे facts के साथ में बनाते हो, जिससे आप already जानते हो, clear, जैसे मैं आपको एक और example दूँ, शायद वो example आपके लिए पतानी उतना accurate हो या ना हो, बट अगर आप history पढ़ते होंगे, तो शायद आपको सम पढ़ोगे, तो आप उसमें देखोगे कि दोनों का जो time period है, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत related रहता है, लेक बुद्धा का जन्म पहले होता है, जो जन्म में जो founder है महावीर, उनका जन्म थोड़ा सा बाद में होता है, और उसको लेकर है controversy भी है, तो ऐसे करके, तो में एक topic है, अगर आपने history पढ़ी होगी, तो आपको ये चीज़ पता होगी, आप relate कर पा रहे होगी, नहीं पढ़ा है तो समझ लो, आप समझ सकती हो ना, so Buddhism में symbols के through represent किया जाता है, symbols के through बहुत सारी चीज़ों को represent किया जाता है, if you have heard about Buddhism तो आपको ये चीज़ पता होगी कि जब जो गौतम बुद्ध हैं, जब अपने घर को छोडते हैं, तो उसे चीज़ को एक symbol से denote किया जाता है, जब उनका enlightenment होता है, तो उसको एक symbol से denote किया जाता है, जैसे people tree, same चीज़ जैनिजम में भी होती है, जैनिजम में भी कुछ कुछ चीज़ों को three main symbols हैं, हम उसके सा सकते हो, relate करके समझने के लिए, just for your better understanding, okay, तो अगर आप किसी concept को बहुत अच्छे से समझते हो, आप उसको 5-6 चीज़ों से relate कर लेते हो, तो वो चीज़ आपके deepest level of processing में चला जाता है, यह यहाँ पर crack and lock heart बोल रहे हैं, in this way, the new information will become a part of your existing knowledge framework and the chances that it will be remembered are increased, तो इस तरही के से आपके जो information है, वो अभी जो भी आपने new knowledge acquire किया है, उसका तो पार्ट रहे गा ही, साथ ही साथ में वो आपके long term memory में भी जाएगा, जहां पर आपके जो memorizing की ability है, वो ज़ादा increase हो जाएगी, तो deepest level of processing सबसे अची चीज़ है, उसमें आप क्या समझ सकते हो, मतलब कैसे इसक short notes बना सकते हो, तो आप यहां पर लिखो deepest level of processing, तो इसमें हम क्या क्या कर सकते हैं, सबसे पहली चीज, meaning को समझो, किसी भी information, कोई भी नई चीज आप जानना चाह रहे हो, या कोई भी नई चीज आप study कर रहे हो, कोई नई information आपके सामने आ रहे हो, तो सबसे पहले उसके meaning क बहुत अच्छे से समझो, फिर उसके बाद में, उसके meaning को relate करना start करो, new relationships build up करो, ओके, new relationship का मतलब क्या, देखो, जैसे for example, आपके पास में कोई already known fact है, कोई किसी चीज को आप पहले से जानते हो, तो मैं इसको old लिख रहे हो, प्लस जो new information आपके साथ में आई है, इन दोनों को relate करने की कोशिश करो, दोनों को relate करने की कोशिश करो, तो आप चीजों को और जाधा अच्छे से समझ पाओगे, ठीक है, आप चीजों को और जाधा अच्छे से समझ पाओगे, just for example, यह सरफ example में आपको जोनी हूँ, इसके examples हम आगे पढ़ेंगे 12th class में जबापाओगे तो और higher level आपको समझ पाओगे की चीज़े, बट जैसे for example मान लो, अगर आप इंडिया, बांगलादेश पढ़ रहे हो, तो पाकिस्तान पढ़ना भी important है, क्योंकि पाकिस्तान का ही पाट था, पहले बांगलादेश, इस्ट पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान बुला जाता था, बाद में जो बांगलादेश है, उसको इंडिया ने free कर वा लिया, तो अगर आप उसके relation पढ़ रहे हो, right from the independence, तो थोड़ा बहुत आपको तीनों को ही include करना पढ़ेगा, आपका prior knowledge पाकिस्तान को लेके, आपका new knowledge बांगलादेश को लेके, मतलब मैं आपको सिंपल सी किती चीज़ कह रहे हूं कि कोई भी चीज़ आपको पहले से facts पता हैं, और कोई new information आप पढ़ेगा, तो relate करने की कोशिश करो, images के साथ भी आप relate कर सकते हो, जैसे हमने निमोनिक्स के अंदर पढ़ा था, आप उसकी, images के साथ भी relate कर सकते हैं, example मैंने आपको दिया cat का, okay, example मैंने आपको किसका दिया, cat का, तो जैसे जब आप cat समझते हो, अब तो देखो cat बिल्कुल सा concept है, तो उसको लेके इतना जादा वो नहीं है, लेकिन cat को आप relate कर पाते हो, ना, कि बाई cat वो है, जिसके four legs है, जिसके fur body है, okay, जिसकी tail होती है, okay, और फिर आप उसकी क्या-क् qualities होती है, बड़ी clever होती है cat, होती है या नहीं होती है, बताओ, ठीक है, तो उनकी क्या-क्या qualities होती है, उसके साथ में अगर आप relate कर लेते हो, तो आप बहुत जल्दी concept समझाते हो cat का, ठीक है, same way में अगर आप कोई new information gain कर रहे हो, तो अगर आप उसको और उसकी features के साथ मे relate कर लेते हो, तो आपको वो concept बहुत ज्यादा अच्छे से समझ में आता है, और वो आपकी deepest level of processing में चला जाता है, तो ये आपकी deepest level of processing का first concept है, मतलब आपकी memory improvement का first concept है, that is deepest levels of processing, engage in deeper level of processing, is it okay to you, ठीक है, अब आजाओ second पे, second is minimize interference, interference भी हमने पढ़ा हुआ है, okay, मतलब उनी चीजों को और निलेट करें कि कैसे आप और ज्यादा memory को enhance कर सकते हो, so like interference as we have read is a major cause of forgetting and therefore you should try to avoid it as much as possible, you know that maximum interference is caused when very similar materials are learned in a sequence, like avoid this, so arrange your study in such a way that you do not learn similar subjects one after the another, जैसे मैंने आपको एक example दिया था ना, कि मान लो आपका exam है, for example, किसी भी मन्थ में 1, 2, 3, 4 जो dates है, उसमें आपका exam है, जैस सपोज आपका इस दिन political science का example है, जैस सपोज आपका second को history, sorry, history का exam है, example ने ठीक है, exam है, third को आपका psychology का exam है, and fourth आपका geographic example है, just for example, मान लो ऐसा, ठीक है, कि मान लो जो next month आएगा, तो उसमें एक तारिक को आपका polity का है, दो को history का है, इस तरीकी से आपकी exam है, और prior to this आपको 10 to 20 days time दिया गया है preparation के लिए, ठीक है, preparation leave आपको दी गई है, कि आप 20 दिन में अच्छे से prepare कर लो, फिर आपको ये exams देने हैं, और ये final exams है, just suppose 12th के exam है, मान लो, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप एक proper time table बनाओगे, कि पहले जो है, मैं दो दिन ये पढ़ लोगा, फिर मैं दो दिन ये पढ़ूँगा, फिर मैं दो दिन कोई दूसरा subject पढ़ूँगा, तो ऐसे करके 8 days हो गया, फिर मैं इन सभी को दो दिन में, दो दिन और लोगा, और मैं इन सभी को revise करूँगा, चीक है, इन सभी को revise करूँगा, एक दिन में 2 chapter, एक दिन में 2 chapter, फिर जो मेरे पास again 10 days बच रहे हैं उनमें मैं दो दिन में political और history अच्छे से revise करूँगा और 5 दिन में psychology और geography मतलब एक तरीके साथ एक रफ आपने time table बना लिया अगर आप ऐसे पढ़ाई करते हो तो obvious है कि आप political separate पढ़ रहे हो आप history separate पढ़ रहे हो अच्छे से exam दे पाऊं ना आपने revise किया ना आपने कुछ किया तो obvious है कि first वाली टेखनीक जादा अच्छी है second वाली में आपके भूलने के chances जादा है और मान लो आप political लिखने बैट रहे हो तो आपको history याद आने लग जाएगी clear तो वो क्या हो रहा है interference हो रहा है क्यों हो र differences होते है कि चाहिए कुछ आता कुछ है memory में से तो उस एक चीज को आपको minimize करने की कोशिश करना चाहिए अगर आप interferences को minimize कर सकते हो तो आप जो है आपकी memory को improve कर सकते हो लेकिन अगर आपने नहीं किया जैसे हम देखते हैं कि जो आपकी long term memory होती है तो long term memory में बहुत सारी information है semantic memory भी है declarative memory भी है procedural memory भी है implicit memory भी है इसके अलावा और भी धेर सारे हमने discuss किये थे like episodic memory भी है बहुत सारी memory है अगर यह सब आपस में एक दूसरे से मिल जाती है तो क्या होगा क्या आप अच्छे से सारे concept को समझ पाओगे क्या आपको सारे जैसे आपको memory से कोई information चाहिए तो क्या वैसी ही information आपको मिलेगी नहीं सारे चीज़े विलकुल जगलप ह हो जाएंगी सब एक दूसरे के साथ में मिल जाएगा तो उस एक चीज़ को avoid करने के लिए आपको एक serial आपको एक पूरे sequence में information को memorize करना है अगर आप खिचडी पकाद होगे तो आपके दिमाग में खिचडी हो जाएगी और आपको सही information नहीं मिलेगी ओके सो उसके लिए हम को interferences को avoid करना है instead you pick up some other subject unrelated to the previous one and if that is not possible distribute your learning or practice this means giving yourself intermittent rest periods while studying to minimize interferences अब यहाँ पर क्या एक चीज़ कहीं जा रही है कि अगर आपके साथ में possible नहीं है कि आप distribute कर रहे हो learning को या practice को अगर आप distribute नहीं करते हो तो मतलब आप intermittent rest periods while studying to minimize interferences आप अपने आपको बहुत ज़ादा जो है मतलब time नहीं दे पार और सारी चीज़ों को आप बिलकुल वही कर दोगे तो वहाँ वही subject वाले example दिया है आपको जो मैंने अभी आपको explain किया ओके तो आपको interferences को avoid करना है third is give yourself enough retrieval cues आपने एक बहुत अच्छा quotation है और बहुत simple सा quotation है आपने हमेशे ही सुना होगा revision is the key to success सुना है हम सभी ने सुना है ना बचपन से ही सुनते हुए आ रह success अब यहां पर success का मतलब क्या है कि अगर आप किसी भी अपने goal को achieve करना चाहते हो ठीक है या किसी तरह की success आप चाहते हो तो revision करो अब यहां पर ऐसा नहीं है कि आप revision करोगे तो आप अंबानी बन जाओगे लेकिन आप exam अपने बहुत अच्छे से पास कर सकते हो यही पढ आया है उसके बार-बार test लिये जाते होंगे बार-बार आपसे बोला जाता होगा कि इतनी चीज़ को आप पढ़के रखो क्यों क्योंकि बार-बार revise करने को बोल रहे हैं और आपने भी यह चीज़ देखी होगी अगर आप किसी भी subject में या किसी भी concept में अच्छे से revision करते यह है कि अगर आपने जितना भी material को store करके रखा है, retain करके रखा है ना अपने काई में memory में उसको बार-बार retrieve करो उसको क्या करो बार-बार retrieve करो और यहाँ पर बात हो रही है retrieval cues की, cues का मतलब क्या होता है hint, clear हमने पढ़ा था ना retrieval cues के बारे में कि आपको एक hint मिल जाता है जिस hint के through आप चीजों को बता पाते हो, यहाँ पर बोला जा रहा है कि अपने आपको जादा से जादा retrieval cues का मतलब यह कि किसी भी चीज को याद करने के लिए एक trick एक strategy आपके पास में होनी चीए, वो आपको खुद बनानी है, अपनी strategy हम खुद बनाते हैं, हैना कोई और ह आप memorize करना start करो, clear, देखो, while you learn something, think of retrieval cues inherent in your study material, identify them, link parts of the study material to these cues, cues will be easier to remember compared to the entire content and the links you have created between cues and the content will facilitate the retrieval process, जैसे बहुत बार हम कुछ concepts बगरा को पढ़ते हैं, बहुत सारी चीजों को पढ़ते हैं, तो क्या होता है कि हम भूल जाते हैं, जैसे आपने बहुत सारा पढ़ा पर आप भूल गए, याद नहीं हो पारा, बहुत बार आपने देखे होंगे कुछ names वगरा होते हैं, जैसे मानलो मैं आपसे बोलूँ, पूरे psychologist के नाम याद करके आजाओ, तो आप बोलो कि मैदम कैसे, बड़ा मुश्किल सा गाव में, कैसे हम याद करके हैं, या मैं आपको बना हैं, तो वो चीजे में बहुत बार हम confused होते हैं, तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है, कि जब भी आप किसी material को पढ़ रहे हो, तो उसको लिंक करने की कोशिश करो, उसको आपस में relate करने की कोशिश करो, जैसे हम एक उसका पूरा serial order बना लो, उसका पूरा sequence बना लो, जब आप उसको sequence wise पढ़ने की कोशिश करते हो, तो वो चीज आपको और जादा अच्छे से समझ में आ जाती है, और जादा अच्छे से आपकी memory में रह जाती है, अगर आप किसी भी चीज को, जो है, मतलब उसको ले के आप कोई cue बना लो, कोई एक hint अपने साथ में रख लो, कि जब भी इस तरह का और कोई topic आएगा, तो मुझे उसको इस एक चीज से relate करके रखना है, ताकि मैं उसको answer कर पाऊं, तो hint जो cues होते हैं, वो हमारे लिए easy होते हैं, और जब हम उसको link कर लेते हैं, तो हमको retrieve करने में और जादा easy हो जाता है, किसी भी information को recall करने में, Thomas and Robinson have developed another strategy to help students in remembering more which they are, which they called the method of PQRST, अब देखो, यहाँ पर Thomas and Robinson है, उन्होंने students के लिए एक method बनाई है, जिसको वो बोलते हैं PQRST method, और इसमें वो एक strategy बताते हैं कि कैसे आप remember कर सकते हो concepts को, बहुत बार होता है न, हम पढ़ते हैं लेकिन भूल जाते हैं, So this acronym stands for preview, question, read, self recitation and test, इसका मतलब क्या है कि आप preview, preview करना, question करना, read करना, self recitate करना और फिर उसके बाद में test करना जो भी हमसे बोला गया है, कैसे करोगे, यह PQRST क्या है देखो, PQRST, प्री में उन्होंने क्या बताया, preview करना, Preview refers to giving a cursory look at the chapter and familiarizing oneself with its content, जैसे इसी chapter का हम example है, आप chapter number 7 पढ़ रो, memory, अब memory तो समझ में आ गया, basic basic क्या है, concept तो clear हो गया, लेकिन chapter के अंदर इतनी सारी चीज़े दी गई है, सारा सब कुछ कैसे याद रखें, वो एक चीज है, तो सबसे पहले, आप एक बार अच्छे से chapter क को देख लो, अच्छे से एक बार chapter को समझ लो, कि भाई, दिया क्या क्या है chapter के अंदर, जैसे जब मैं आपको पढ़ाती हूँ, chapter स्टार्ट करते हो, तो हमें एक overview देखते है, एक overview देखते है, पहले कि भाई, chapter के अंदर पूरा दिया क्या क्या है, ओके, question means raising questions and seeking answers from the lesson, now start reading and look for answers of questions you hold raised, जैसे अब आपने एक देख तो लिया, कि chapter के अंदर क्या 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 सारी चीजे बताई गई है, आपने पूरा question का, sorry, chapter का एक पूरा preview कर लिया, now question yourself, कि ये chapter आपको क्या क्या चीजे बताना चाता है, आप अपने से question बना, अपने से, कि human memory को लेके question है, तो प memorize नहीं कर सकते हैं, क्योंकि everything is scientific, तो उसे question को भी मैं इसी chapter के अंदर answer करने की कोशिश करूँगा, ये आप अपने से question बनाओ, अपने से question बनाओ, और उन questions के basis पर, ना start reading, अब read करना शुरू करो, chapter को, ठीक है, अब अच्छे से पूरे chapter को read करो, try to rewrite what you have read and at one end test how much you have been able to understand, द chapter के अंदर जो भी पढ़ रहे हो, ठीक है, उसको कहीं पर छोटा छोटा छोटा, rewrite करना, start करो, छोटे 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 notes type उसके बनाओ, ठीक है, जैसे for example, आपने पढ़ा कि निमोनिक्स, तो निमोनिक्स के अंदर क्या-क्या बताया गया, तो उसका एक छोटा सा side में, आपने अपने बुक देखिये न, यहाँ पर पूरा content होता है, यहाँ पर आपको थोड़ी space खाली दी रहती है, तो छोटे-छोटे यहाँ पर notes बना लो, बिल्कुल छोटे-छोटे, आपके अपने, जैसे आपको अच्छा लगे, उस हिसाब से, read करो, side में छोटे-छोटे-छोटे related to retention and bring about an overnight memory improvement, तो अब आप क्या करोगे, आप उसको retain करने की कोशिश करोगे, आपने जो भी पढ़ा है, पहले तो आपको अपने questions के answer यहाँ पर मिल जाने चाहिए, जब आप read कर रहे हो तो, still नहीं मिले हैं, तो और अच्छे से उसको पढ़ने की कोशिश करो, अब ऐसा त नहीं होगा न, एक ही राद में सारा सब कुछ नहीं हो सकता, टाइम लगेगा, तो अभी आपने पढ़ा है, तो आपने जो भी पढ़ा है, वो आपको याद रहना चाहिए, इस एक चीज के आप कोशिश करो, तो एक बार क्या करा था, जो साइड में नोट्स बनाये थे, उ subject and matter, so on, in addition, you must learn to use strategies for memory improvement, depending upon the nature of memory task, you are required to accomplish, आप देखो, इसमें उन्होंने क्या कहा, उन्हें आप से कहा, पहले तो प्रिव्यू कर लो, question करो, read कर लो, self recitation, जो पढ़ा है, उसको revise करना, then test yourself, आपको याद होता है या नहीं, test करने को लेके कुछ क्राइटेरिया होते हैं, ये प्रिव्यू, question, याद रखना, ये PQRST method क्या है, मानलो, पूछ ले जाए आपसे तो, तो preview करना है, फिर उसके बाद में question करना है आपने आपसे, फिर read करना है, start करना है, फिर जो पढ़ा है, उसको recite भी करना है, वापिस recall करने की कोशिश करो, book बंद करो, देखो, आपने पढ़ लिया, chapter आपने पढ़ लिया, chapter पढ़ने के बाद में question बना लिये, question, याद रखो, side में लिख लो कहीं पर मेरे क्या-क्या question है, read करना, start करो, read के side में notes बनाए, questions देखो, answer मिल रहे हैं, या नहीं मिल रहे हैं, और जो side में notes बनाए थे, उसको एक बार वापिस से read करो book बंद करतो, book बंद करतो, और फिर याद करने की कोशिश करो कि मैंने इस chapter के अंदर क्या-क्या पढ़ा है, ठीके, recite करो, वापिस से recite करो, test करो अपने आपको, कि आपकी memory कितनी जादा enhance हो रही है, आप कितना जादा recite कर पा रहे हो, एक रात में नहीं होगी, लेकिन practice करोग आप उस subject से कितना जादा familiar हो, ये भी बहुत जादा important होता है, देखो, अगर आप healthy हो, अगर आप बहुत जादा nutrition वगरे लेते हो, ये तो obvious है ना कि memory अच्छी रहती है, वो बहुत जादा बदाम खाओ, अच्छी अकल रहेगी, तो इसी तरीके से आपकी memory अच्छी रहेग हो, बहुत जादा बहुत जादा बहुत जादा बहुत हो, तो आपकी health बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपका अपना interest, आपको interest है psychology में, पर आप पढ़ रहे हो, political science, मजा आएगा क्या, obviously नहीं आएगा, ठीके, तो इसी लिए interest आपका होना चाहिए, ठीके, अगर आपका interest ह आप उस एक चीज को समझ रहे हो, तो obvious है कि वह आपकी memory में रहेगा, आप interested नहीं हो, जैसे मान लो, सुबह सुबह बड़ी अवड़ीया चाहिए पी रहे थे, ठीके, सुबह अच्छे उठे उठे थे, बहुत अच्छा दिन था, और उठते से ही भीया, गरम गरम चाहिए, तो आप चाहे पी रहे हैं, जो भी आपकी अपनी फेवरिट चीज, आप देखो, जैसे मुझे चाहे पसंद है, तो मैं आपको चाहे के बारे में बता रहे हो, okay, तो आप सुबह सुबह उठ गया, ठेंड का मौसम था, अच्छी अद्रक वाली चाहे पी रहे थे, बैठे आप बोलोगे, अरे सुबह सुबह मेरी चाय थी, अच्छा घासा में पी रहा था, क्या, ये सारी चीज़े आप बिलकुल इग्नोर करने की कोशिश करोगे, तो इसी तरीके से, वैसे करना नहीं चाहिए, सुनना चाहिए, ठीक है, लेकिन मान लो, अगर आप बिलकुल अच क्लास में, या फिर मान लो, कॉमर्स अकाउंट्स की क्लास में आपको बिठा दें, तो आपका ऐसा रहा है, भगवान, ये मैं कौन सी दुनिया में आ गया हूँ, तो इसी लिए, हमको वही चीज़, जो इंट्रस्टेड होती है, हम उसी एक चीज़ को सुनना समझना चाहते हैं, और वही चीज हमारी मेमरी में आती है, अगर हम किसी चीज़ में इंट्रस्टेड ही नहीं है, तो ओविसली वो हमारे माइंड में नहीं आएगी, हम जिसमें इंट्रस्टेड है वही चीज़े हमारे माइंड में आती है, और फिर हमको हमारे इंट्रस्ट को भी करना है next motivation की बाद यहां पर कि जारी motivation जानते हो ना chapter 6 में पढ़ा था जो आपको किसी काम को करने के लिए आपको मजबूर करती है that is motivation तो अगर आप motivated हो तो आप किसी chapter को पढ़ोगे अगर आपके अंदर motivation ही नहीं है डांट डांट के ममी ने बुला ता आज यह chapter complete होना चाहिए तो फिर उसके बाद में आपके अंदर से motivation नहीं है क्योंकि तो obvious है कि वो chapter आपको समझ में नहीं आएगा लेकिन अगर आप खुद स से उठे हो कि आज यह वाला chapter complete कर लेता हूँ आज इसको अच्छे से पढ़ लेता हूँ तो obvious है कि आप उसी चीज को जादा अच्छे से memorize कर पाऊगे otherwise वो नहीं होगा पेट को वान लो भू कि नहीं है और आप खाना खिलाय जा रहे हो तो वो लेगा कि अंदर नहीं लेगा तो आप अगर interested नहीं हो आपके अंदर motivation नहीं है तो आपकी memory भी कुछ नहीं लेगी वो बोलेगी हाँ हाँ चलो वो बोलता है यहां से सुना यहां से निकल गया वो है exactly years के लिए बड़ आपकी memory भी बोलेगी हाँ ठीक है सुन लिया और sensory memory में जाके निकाल देगी उसको ठी से कितना जादा familiar हो जैसे आप तो पढ़ते हो psychology वाले सीधे साथे बच्चे और आपको पढ़ाने लग जाते हैं accounts ठीक है या फिर आपको पढ़ाने लग जाते है science या फिर आपको कोई ऐसा subject जो बिलकुल पसंद ही नहीं है या जानते ही नहीं हो उसके बारे में कोई ऐसा new subject आपको पढ़ाने लग जाते हैं अगर आप जानते हो आप यह जानते हो कि वह साइकलोजी से बहुत जादा रिलेटेड है और अगर आप नहीं जानते हो तो यह लाए कि ethics यह क्या होता है यह कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं आपको कित्ते ही ethics बढ़ा दूंग अगर आप इन चीजों का ध्यान रखते हो तो अव्यस है कि आपकी memory जादा अच्छे से इंप्रूव होगी अगर आप इन चीजों का ध्यान नहीं रखते हो तो आपकी memory उतनी जादा इंप्रूव नहीं हो पाईगी लाइक फर एक्जांपल बिस्तर पर पढ़ें हैं 100 degree fever आ मैं आपको कोई trick नहीं बता सकती मैं आपको बता सकती हूँ बट आप मेरी trick को follow नहीं कर सकते हैं मैं आपसे बोलूँ कि for example class 11 को पास करने के लिए आपको 10 psychology की books पढ़नी पढ़ेगी और वो 10 books मैं आपको दे दूँ इतनी मोटी-मोटी books और मैं आपसे बोलूँ कि मैंने इन book class 11 की बस इसे ही पढ़ना है अच्छे से और समझना है उसको अच्छे से अगर आप उसको समझ ले तो अच्छे से तो आपका एक्जाम पास होगा है ना तो वह आपकी अपनी strategy होगा आप बोलो कि मेरे को पूरी बुक ही नहीं पढ़नी मैंने जो नोट्स बनाए मैं उसी नोट्स को बार-बार पढ़ूँगा और फिर मेरा एक्जाम निकल जाओ और आपका निकल भी जाए ताट मींस आपकी ट्रिक अच्छी थी तो आप अपनी strategy बनाओ आप अपनी ट्रिक्स बनाओ चीजों को लेके और जब तक आपकी अपनी ट्रिक्स आपकी अपनी strategy नहीं बनती आप कैसे अपनी memory को improve करोगे मैंने आपको बताया आप हर एक चीज याद नहीं कर सकते हम दिन भर में ना जाने कितनी सारी चीजों को ना जाने कितनी सारी चीजों को देखते हैं सुनते हैं समझते हैं जानने की कोशिश करते हैं आपको पता एक normal person एक अपने दिन के अंदर 30,000 decisions लेता है आपको पता इस बारे में या आप बोलेंगे मैडम कैसे मैंने तो अभी तक एक नहीं लिया सुबह से बट ऐसा नहीं है आप अपने दिन में 30,000 decisions लेते हो एक दिन के अंदर जैसे फर एक्जामपल जब आप इस class को देखने के लिए आ रहे थे या आप आपने इक decision लिया मैं इसको play करूँ मैं इसको play ना करूँ मैं आपको notes बनवाते हूं तो notes आपको बनाने हैं या आपको नहीं बनाने ये भी तह आपका एक decision होता है आपको सुब़े 6 बज़ उठवु आपको सुब़े 8 बज़े उठवे या आप अपने alarm की bell सो decide करते हो तो तो इतना सारा data है, इतनी सारी information है, सब कुछ इतनी छोटी से memory के अंदर कैसे रखोगे, तो उसके लिए क्या एक चीज करना है, जो important है बस वो रखना है, दूसरी चीज, important भी बहुत जादा है, तो उतने को भी नहीं रख सकते हैं, हमें तो लगता सारी चीज़ें important हैं, तो उ ऐसा करते हो, तो आप अपनी memory को जादा improve कर सकते हैं, अगर आप ऐसा नहीं कर सकते, तो आपको अपनी memory में बहुत जादा data होगा, खिचडी पक जाएगी, जो मांगोगे वो नहीं मिलेगा, तो उसके drawbacks भी हैं, तो इसलिए ये चीज़ें बहुत important है, आपकी memory improve होगी अग अगर आप अपने सही interest area को देखते हो, तो बहुत बार ऐसा भी होता है कि हम पढ़ते सब कुछ हैं, लेकिन exam time में याद कुछ और ही आजाते हैं, गाने माने याद आने लग जाते हैं, तो आपका ध्यान शायद गानों के तरफ जादा है, पढ़ाही के तरफ कम है, तो वो चीजों को खुद से define करना है, मैंने आपको बोला ना, कि psychology is all about self exploration, जब तक आप खुद को explore नहीं करोगे, जब तक आप खुद को नहीं जानोगे, जब तक आप अपने आपके अंदर से सारी चीजों को समझने की कोशिश नहीं करोगे, आप अपने interest areas को नहीं जानोगे, तो आप एक अच्छे psychology student कैसे बनोगे, तो ये सारी चीज़े आपको करनी है, और इसी के साथ में हमारा chapter number 7, that is human memory होता है, पूरी तरह से complete, जिसमें हमने धेर सारे topics को discuss किया, हर एक topic को in detail हमने discuss किया है, examples के साथ में, और हर एक आपके doubt को solve करते हुए, I hope so आपको पूरा chapter मतलब जो पूरा chapter दिया ना, उसको एक बार अच्छे से read करना, और क्या करना है, recitate करने की कोशिश करना, जो पड़ा है, उसको recall करने की कोशिश करना, और फिर कोई doubt आए, तो मुझे से comment section में पूछना, और कोई doubt नहीं आए, तो भी मुझे बताना कि मुझे कोई doubt नहीं आ तो revision करने के लिए, पहले concepts clear होने चाहिए है, तो पहले concepts को अच्छे से clear कर लेना, अच्छे से सारे lectures देख लेना, अच्छे से chapter को read कर लेना, then we will do the revision of this chapter, I hope so, and then हम उनको answer करेंगे, is it okay to you, सारा सब कुछ clear है, I hope so, इतने में, मतलब यह चीज एक समझ में आई, कि questions को कैसे हम को, मतलब हम कैसे deal करने वाले हैं questions को, okay, so आपके chapter के last में, around 9 questions आप से पूछ गया है, वो 9 questions को हम करेंगे यहाँ पर answer, NCRT solutions हम जिसको वोलते हैं, so start करते हैं, question number 1 से, और मैं ऐसा मान रही हूँ कि chapter आप सभी ने अच्छे से पढ़ा है, अच्छे से समझा है, तभी questions को answer कर पाओगे, okay, so question number 1 is, what is the meaning of the terms, encoding, storage and retrieval, अब यह तीन terms है, इसका meaning आपको बताना है, okay, क्या बताना है, simple सा question है, बड़ा, मतलब, छोटा सा question, छोटा सा answer, बस meaning पूछे, आम सा मीनिंग बता देंगे, तो यहाँ पर आपको ज्यादा महनत मशक्कत नहीं करनी, ना कोई introduction, ना कि क्या है, but, एक चीज़ आप इसमें ध्यान तखेंगे, एक काम करते हैं, पहले answer को देखते हैं, फिर देखते हैं, क्या क्या चीज़ आपको ध्यान तखने है, okay, so number 1 is, encoding, encoding, encoding का मतलब क्या होता है, तो एक ऐसा process, जहाँ पर आप information को क्या करते हो, record and register for the very first time, so that it becomes usable by our memory system, जैस for example, मैं आपको बता रहे हूँ, human memory क्या होता है, मैं आपको समझा रहे हूँ, तो आप उसे एक चीज़ को सुन रहे हो, और आप उसे एक चीज़ को register करना, जान रहे हो कि human memory क्या होता है, तो जो first instance में किसी भी information को जब आप record करते हो, register करते हो, जानते हो, सुनते हो, that is encoding, किस किसी भी चीज को एंड को करना information को पहली बार जब आप record करते हो उसको encoding का जाता है और ये हमारे memory system में एक तरीके से fit हो जाता है fixation समझे इसको के कैसे समझो fit होना किसी चीज का या fix हो जाना okay तो जब कोई information आपके memory system में fit या fix हो जाती है पहली बार जब होती है तो हम उसको बोलते हैं encoding then whenever an external stimulus impacts on our sensory organs it generates neural impulse that is the way nerve cells communicate with one another and these are received in different areas of our brain for further processing in this stage incoming information is received and some meaning is derived then it is represented in a way so that it can be processed further तो जैसे मैं आपको एक example देती थी chapter number six के अंदर I don't think so कि मुझे आपको इसे बहुत explain करने की जरूरत है क्योंकि explanation मैं आपको chapter के अंदर दिया but basically हम encoding के अंदर क्या करते थे एक basic idea मैं आपको बताते हुए चलूंगी जैसे आपके senses हैं chapter number five में भी हमने यह सेम चीज़ पढ़ी थी आपके senses हैं आपके senses किसी तरह की information को register करते हैं या किसी तरह की information को collect करते हैं उस information को collect करके कहां ले जाते हैं brain में जैसे हमने पढ़ा था कि आपकी eyes हैं तो आपकी eyes में at the end there is an optic nerve और ये optic nerve हमारे eyes को connect करती है हमारे brain के साथ में और फिर हमारे brain में हम जो भी चीज़े देखते हैं वो brain तक पहुंचता है फिर brain में वह information process होती कि वो क्या एक चीज़ है और फिर हमको पते चलते हैं कि this is something like this तो जब पहली बार आप किसी information को register करते हो और जब आपकी brain में जाती processing होने लग जाती है रिकॉर्ड होती है जब information पहली बार आपकी memory में पहली बार information record होगी आपकी memory में तो उसको हम encoding बोलते हैं is it clear to you यह होता है basic encoding अब second जो है second is storage storage तो हम सब जानते हैं भी या किसी information को store करके रखना है retain रिटेन करके रखना over a period of time तो जैसे मानलो यह आपकी memory है just suppose this is your memory okay तो अब यह आपकी memory में आपके मानलो census के through कोई information register हो गई कोई भी information register हो गई आपने उसको record कर लिया अपनी memory के अंदर तो यह record और register को साथ में ही समझो okay record कर लिया आपने उसको register कर लिया secondly अब जो information record करी है उसको थोड़े time के लिए store करके रखोगे ना थोड़े time तक तो रखोगे ही भले जाधा तक रखो या ना रखो पर थोड़े time तक तो रखोगे ही that is storage and then comes retrieval retrieval का मतलब क्या है कि जो information store करके रखी है उसको लेके aware हो ताके उसको use कर सको various cognitive tasks जैसे problem solving decision making को लेके जैसे मैं आपको बताऊं एक example कि एक छोटा सा बच्चा है छोटे से बच्चे को नहीं पता कि कोई hot pan उसके पास में रखा हुआ है वो जस्ट उसको ऐसे उसकी memory में गया कि हैं यह चीज है मतलब किसी तरह का क्पी खिलोना है कोई है को आपा क्वाइक तो वो उसके सामने जाता है और उसको 1का जिएक छोटा बच्चन बहुत चोटा बहुत क्रूटा नहीं है कि मान लो 3-4 साल का बच्च बच्चा तो थे उसक bersusy सब को अब next time अगर वो कभी ऐसा कोई उटेंसल अपने आस पास में देखेगा तो वो उसको टच करने में डरेगा क्यों क्योंकि उसको ये बात पता चल गई है कि ये इस तरह की दिखने वाली चीज़े जो होती है वो गरम होती है उनको नहीं टच करना चाहिए ओके तो ये क्या हो गया कि आप किसी टास्कों को परफॉर्म करने के लिए आपने अपने मेमरी में जो एक experience fit है ना उसको यूस किया कि भाई अगर मैं इसे टच करूँगा तो हो सकता है मुझे दुबारा गरम लग सकता है तो जो भी आपने स्टोर करके रखा है आप उसको यूस कर सको retrieval और use तो उसके लिए हम retrieval करते है ठीक उसके लिए हम क्या करते है जो भी information हमने store करके रखी है उसको लेके बिलकुल aware होते है और उसको अपने task वगेर हमें use करते है जैसे problem solving decision making एक सिकता है एक सिकता this all we have discussed in our chapter okay so this is something storage and coding and retrieval अब आपको answer कैसे लिखना है यह important चीज है points तो आपको भी पता होंगी कि भाई क्या क्या लिखना है but something that is very important सबसे पहली चीज़ just suppose if this is your page okay यह आपकी notebook का page है और इसके उपर आपको answer लिखना है हमारी notebook में ऐसी page होता है ना ऐसे lining वाला ओके तो यह आपका page है इस पे आपको answer लिखना है आप question आप से पूचा answer आप लिखना है start करो के so you have written here a or a and c answer करके है ऐसे मैं विलकु शॉट में लिखने हूं मेरे पास page नहीं है ना मैं आपको ऐसी उदा लिखना है तो अब आपने answer लिखना start किया so एक तो तरीका यह है कि encoding storage retrieval क्या होता है उसका पूरा लिख दो encoding refers to this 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 and there is a process known as storage of the information and we need to retrieve our information समझ में आएगा नहीं समझ में आएगा अब मैं यहां पर क्या करूं इसी एक लिखे हुए में just suppose I have violated this is encoding this is storage and this is retrieval तो यह थोड़ा सा समझ में आ रहा है कि encoding कहां लिखा है storage कहां लिखा है retrieval कहां समझ पारो ना कि चीज में आप से बोल रही हूं कि जैसे आपने लिखा कि चलो थोड़ा सा यहां पर लिखा था and coding refers to a process where you store the information इस तरीके से लिखा हुआ था पूरा encoding और वेर्यू क्या करते हुए encoding में information register and record so where register and record of information ऐसे लिखा था और फिर यहां पर लिखा था storage storage means where you store whole the information that has been given to you and then retrieval मतलब मैं यह जस ऐसी बोल रही हूं कि मैं बस आपको बता रही हूं इतनी सारी copies में से कहां वो आपका answer read करने के लिए बठेंगे तो ऐसा नहीं है कि teachers read नहीं करते question के answer को they read but generally क्या चीज़ होती अगर आप उसको और जादा अच्छे से present कर दो तो उनको read करने में easy होता है अगर आप इसमें ऐसे कर दो कि आपने highlight कर दिया कि यह यहां पर encoding लिखा है यहां पर storage लिखा है यहां पर retrieval लिखा है तो थोड़ा सा समझ में आ रहा है but the best best तरीका क्या है मैं आपको बताऊं सबसे अच्छा काम जो आप कर सकते हो आप क्या करो जैसे आपकी notebook का page है just write down encoding encoding आपने लिखा underline it और इससे related जितने भी points आपको पता है like it refers to and registering and recording of the information यह ऐसे करके आपने लिखा यह first point हो गया second point आपने इसमें कोई example दिया वो लिख दिया third point जो आपको लिखना आपने वो लिख दिया next change the paragraph write down next heading that is storage इसको underline किया first point इसका लिखा second point इसका लिखा that's it third retrieval लिखा first point लिखा second point लिखा third point that's it और बिल्कुल छोटा सा basic meaning आपसे पूछा गया है तो उसी तरीके से आप उसको लिखो ठीक है repeat मत करो बार बार एक चीज़ जो जहां लिख दी उसको दूसरे में लिख रहे है don't do that जो एक बार लिखा तो that's clear ठीक है points में answer लिखो सबसे important चीज़ जो आपको दिहान रखनी है और दूसरी चीज़ हमेशा highlight और headings का यूज करो लिख लो कहीं पर ठीक है लिख लो कहीं पर UPSC में आ जाए तो इस तरीके से आपको ये चीज़े तो करनी ही करनी है ठीक है सबसे पहली चीज़ points में लिखने है questions के answers को और दूसरी चीज़ highlight हमेशा करना है हमेशा highlight और headings ये एक चीज़ हमेशा use करो कि अगर answer को लिख लो heading लिखो highlight करते हुए चलो points में answer को लिखो ये पहले question के answer को मैंने आपको explain किया है अब आ जाते second question पर second question is how is information processed through sensory short term and long term memory system question ये बोल रहा है कि आपके sensory short term or long term memory में information कैसे process होती है क्या पूछा जा रहा है कि information कैसे process होती है short term long term or sensory memory में sensory memory हमने पढ़ा है STM भी हमने पढ़ा है that is short term memory और LTM that is long term memory भी हमने पढ़ा हुआ है इन तीनों में information कैसे process हो रही है ये आपसे पूछा गया है आपसे ये नहीं पूछा sensory memory क्या होती है आपसे यह नहीं पूछा STM क्या होता है आपसे यह नहीं पूछा LTM क्या होता है आपसे direct पूछा है कि information कैसे process होती है अब आपको अगर याद हो तो एक diagram आपकी book में दिया गया है एक diagram है जो आपकी book में दिया गया है अगर आप यहाँ पर वो diagram बना देते हो तो आप अपने full marks से समझो मतलब full marks का मतलब ऐसा कि यह नहीं सर्फ diagram बना कर छोड़ कर आगया अगर उसको थोड़ा explain कर देते हो then you will get full marks ठीक है अगर आप यहाँ पर बताने लग जाओ sensory memory क्या होती है यहाँ पर आप बताने लग जाओ short term memory क्या होती है यहाँ पर आप बताने लग जाओ long term memory क्या होती है doesn't make sense पूछा क्या है information कैसे process होती है और बहुत simple सा process है बहुत simple सा procedure है ओके आप यहाँ पर उस diagram को use करो that is much better मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि diagram किस तरीके से था तो उसमें हमने कुछ इस तरीके से समझा था कि just suppose hair is your sensory memory यह आपकी sensory memory है ओके और इसमें जो duration होती है वो कितनी होती है one second less than one second ऐसे करके पूरा diagram बनाया गया था ओके यह हो गया first second आता है आपका short term memory STM पूरा short term memory और इसकी duration कितनी होती है तो less than 30 seconds ऐसे था एक पूरा diagram आप अगर देखोगे अपने book में तो आपको दिखेगा then comes LTM long term memory duration unlimited ओके for unlimited time अगर आप अपनी sensory memory पर attention pay करते हो तो वो आपकी short term memory में जाती है और अगर आप अपनी short term memory को rehearsal करते हो तो वो आपकी long term memory में जाती है is it clear बस यही एक diagram आपको बनाना है इसमें अभी हम और थोड़ा edit करेंगे ठीक है और इसमें थोड़ी कुछ चीजों को add on करेंगे और फिर उसके बाद में हमारा answer complete हो जाएगा ठीक है अब पहले points को देखें फिर उसके बाद में इसके उपर आते हैं so sensory memory क्या होती है जिसमें बहुत ही large capacity है लेकिन यहाँ पर बहुत ही short duration के लिए information को store किया जाता है तो इसमें आप यहाँ पर लिखो large capacity large capacity लेकिन duration जो है वो बिलकुल less than one second होती है यह register करती है information को जो census से मिली है यह system को हम sensory memories यह sensory register भी बोलते हैं क्योंकि information सभी senses में से जित्ती भी register हो रही है वो exactly sensory memory के अंदर आती है जैसे अगर आप कोई visual after images को देख रहे हो अगर आप बहुत जादा light के exposure में हो और फिर एकदम से light को off कर दिया जाता है तो कुछ reverberations जो है वो रहती है और of a sound after the sound has stopped जैसे मानलो आप एकदम से बहुत light में थे और एकदम से light बंद हो गई तो एक थोड़ा सा वो क्या बोलते है ना light type की चीज हमको दिखती रहती है ठीके वो पढ़ाया है मैंने आपको chapter number five six के अंदर next ऐसा होता है जैसे आप किसी sound को सुन रहे हो मानलो आप डीजे पर sound को सुन रहे हो और एक दन से डीजे बंद हो जाता है तो एसे फिल्कुल धीमा सा ऐसा कुछ sound हमको सुना ही देता है थोड़ी देर तक कुछ seconds के लिए तो वो एक आपका sensory memory का example हो सकता है तो sensory memory आपने बना के दिखा दिया यह होती है sensory memory जो मैंने यहाँ आपको लिखके दिखा है वो आपको बना के दिखाना है that is much preferable लेकिन देखो एक और चीज मैं आपको बता हूँ कि जैसे जब हम question देखते हैं तो उसमें कुछ चीजे होती ही जो हमको ध्यान देने होती है ए अगर उसमें बहुत ज्यादा word limit है तो आप sensory memory को explain करो, आप STM को explain करो, आप LTM को explain करो फिर उसके बाद में आप उसका diagram बना दो मतलब अगर आपसे यह वाला question मान लो long या ऐसे type में पूछा जाता है तो इसके बाद में अगर जैसे question short बनाया में पूछा गया है तो simply बहुत explain करो, एक दो लाइन, diagram बनाया और थोड़ा बहुत मतलब हो गया, very short में पूछा है, तो सिर्फ और सिर्फ डाइग्राम बनाया and that's it, clear, diagram अभी जैसे मैं आपको दिखा ना, जिस तरीके से एक पूरा flow chart हम बनाते हैं, वैसी flow chart आपको भी बनाना है, तो यह आपका sensory memory के अंदर हो जाएगा, next आपकी STM, तो STM को आपको explain करना है, और एक चीज़ देख रहे होगे, कि मैं यहाँ पर आपको explain करती हूँ, तो हमेशा उसमें highlights होते हैं, जैसे यह आपको यहाँ पर yellow color से दिख रहा होगा, कभी green color से होते हैं, कभी orange color से होते होते हो, तो हमेशा heading क highlight करो, जो मैंने आपको बोलाना, headings लिखना है, highlights करना है, अच्छे से charts, diagrams वगेरा बनाना है, answer effective लगता है, again and again, I am saying, बहुत simple सी चीज़ है, आप सभी यह चीज़ जानते हो, कि अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको यह पूरा chapter as it is, learn करके आना है, तो आपको वो थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, लेकिन मैं उसमें से कुछ-कुछ parts आपको दे दूँ कि आपको इतना पढ़ना है, आप flow charts वगेरा के through पढ़ सकते हो, आप इस example के through पढ़ सकते हो, तो आपको जादे easy लगेगा, है ना, बिलको simple सा funda है, यह, same चीज होती है, जब teachers बहुत सारी copies चेक करना है, वो मतलब ऐसे चेक करते हैं कि फटा-फट उनको दिख जाए, आपने क्या-क्या सारी चीज़े include करी है, answer के अंदर, या नहीं करी है, आपने कितनी गलतियां करी है, आपने कितनी सही चीज़े करी हुई है, यह सारा को चेक किया जाता है, और सबसे important है, जो question की demand है, कि आप वो चीज़ लिखो, question आप से पूछ रहा है, sources आप लिखने लग जाओ, criticism, okay, so वो चीज़ सही नहीं है, तो उन चीज़ों को समझते हुए, अभी से practice करो कि कैसे हमको answer writing करना है, and again and again I am saying कि ये चीज़ आपको आगे बहुत बार काम आएगी, okay, so here comes your short term memory and long term memory, अब short term memory में क्या बता दोगे, कि यहाँ पर जो attention है, अगर आप किसी sensory memory के उपर attention pay करते हो, मैंने आपको बताया है, कि अगर sensory memory पर attention pay किया जाता है, तो वो चली जाती है आपके STM में, okay, तो इसी लिए अगर आप किसी sensory memory पर attention pay कर रहे हो, तो वो आपके short term memory में चली जाएगी, not more than 30 seconds, duration इसका रहता है, और इसकी storing capacity भी उतनी जादा नहीं रहती, sensory memory से बड़ी होती है, लेकिन उतनी जादा नहीं होती, इसको आप ऐसे समझ सकते हो, कि, if this is your sensory memory, then this is your short term memory, okay, this is your short term memory, and this much larger is your LTM, that is long term memory, शोट term memory पर जब आप attention pay करते हो, तो वो चली जाती आपके LTM में, और sensory memory पर जब आप attention पर करते हो, तो वो चली जाती आपके short term memory में, और जब आप अपनी short term memory पर rehearsal करते हो तो वो चली जाती आपकी long term memory में short term memory छोटी सी है इसके अंदर 30 seconds रहेगी कोई भी sorry 1 second रहेगी कोई भी information कितना रहेगी 1 second short term memory में not more than 30 seconds and in long term memory unlimited इस तरीके से भी आप चाहो तो एक diagram बना के अपने short term memory, long term memory, sensory memory को explain कर सकते हो is it clear to you? तो ऐसे आपको समझना इस एक चीज़ को, अब ये हो गई आपकी short term memory इसको Atkinson और Shiffrin ने बताया है कि STM में जो मतलब information होती है वो जादा तर sound के through होती है तो उसको मतलब जादा तर जो information and code हो रही है वो sound के through होती है अगर आपने कोई चीज़ सुनी और एकदम से आपको वो धिहान मतलब आपने उसको पर attention पही किया तो वो आपको थोड़ी देर कुछ seconds तक याद रहती फिर आप भूल जाते हैं इसमें मैंने आपको Reels के example दिया था, Shots के example दिया था है permanent store house है पूरी information का और इसी के साथ साथ में आपको वो चीज़े भी धियान में रहती है जो 10 साल पहले आपके साथ में हुई हो और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि LTM में अगर कोई information है तो वो बहुत जल्दी आप उसको नहीं भूलते हो वो आपको जादा लबे समय तक याद रहती है reason इसके लिए क्या है कि यहाँ पर जो information है वो logic और meaning के साथ में आती है तो यहाँ पर आप ऐसे note down कर सकते हो कि sensory memory है तो information senses के थूँ आ रही है STM में जो information है वो sound के थूँ आ रही है LTM में जो information है वो logic और meaning हम लगा रहे है मतलब उसके meaning को हम अच्छे से समझ रहे है इसलिए जो long term memory में information है वो जादा लंबे समय तक रह रही है और साथी साथ में storage capacity भी बहुत ज्यादा है clear आ रहा है समझ में मतलब बहुत simple बिलकुल simple जो है करना है कि ऐसे information process होती है clear यह भी आया समझ में अब कैसे answer लिखोगे तो वो आपने अभी यहाँ पर देखी लिया कि पहले sensory memory लिखी और बता दिया कि information sensory memory में कैसे process होती है अगर long में answer पूछा गया है तो short में पूछा है तो इतना जादा explain मत करना ठीक है फिर short term memory को explain किया फिर long term memory को explain किया आप खुद देख रहे हों कि यहाँ पर जो point मतलब answer लिखे है फो points में लिखे है answer हम िसा वह पॉइंट्स में लिखे यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है कि हम बिलकुल paragraph form में लिख रहे है paragraph format में लिख रहे है तो आपको भी उस एक चीज को avoid करना है है ना points में ही answer को लिखना है highlights करना है, headings आपको use करना है This is all about your question number 2 आरहे समझ में कि कैसे हमको questions को answer करना है ऐसी questions है सारे simple से questions है, simple सा answers है बहुत जादा confused नहीं होना जो पूछा है बस वही answer में लिखना है अगर आप unnecessary लिखोगे तो आप अपना time waste कर रहे हो ओके, then comes your question number 3 How are maintenance rehearsals different from elaborative rehearsals अब यह देखो यहाँ पर है maintenance rehearsals और यहाँ पर concept है आपका elaborative rehearsal का आपको बताने इन दोनों में क्या differences है या यह दोनों इक दूसरे से कैसे different है तो पहले आप बताओगे maintenance rehearsal क्या होता है अब यह चीज मैंने आपको बहुत बार बताईए आप चाहो तो ऐसे भी differentiate कर सकते हो कि एक side आपने maintenance rehearsal लिखा एक side आपने elaborative rehearsal लिखा and then just make this ऐसे जो हम लिखते हैं 1, 2, 3, 4 जिते भी points होते हैं वो भी कर सकते हो चाहो तो इस तरीके से भी लिख सकते हो तो सबसे पहले heading डाली maintenance rehearsal then these are the part of short term memory control process for retaining information for as much time as required and these kinds of rehearsal simply maintain information through repetition and when such repetitions discontinue the information is lost maintenance rehearsal का मतलब यहाँ पर यह है कि जो आपकी short term memory जो control process है उसमें आपकी जितनी भी information होती है उसको हम maintenance rehearsal का part मानते हैं क्योंकि अगर आप उस information को जब तक retain करने की कोशिश करते रहोगे जब तक आप उसको recall करते रहोगे तब तक वो आपको याद रहेगी लेकिन एक बार आपने recall करना छोड़ा तो वो information भी जो है आपके mind से आपकी memory से lost हो जाएगी clear वो होते हैं आपके maintenance rehearsal then comes elaborative rehearsal इसमें क्या होता है from the short term memory information enters long term memory through elaborative rehearsal अब आप किसी चीज़ को बार बार बहुत ज्यादा practice करते हो बार बार उसकी rehearsal करते हो तो वो short term memory से long term memory में आजाता है वो आपकी memory में fix हो जाता है उसको हम elaborative rehearsals बोलते हैं इसमें क्या होता है it connects the to be written information to the already existing information in long term memory and in elaborative rehearsals one tries to analyze the information in terms of various associations it arouses it involves arrangement to the incoming information is as many ways as possible यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जैसे मान लो यह आपका STM है just suppose यह आपका STM है और यह आपका LTM है तो अब जैसे यहाँ पर अगर कोई information है यहाँ पर कोई information है आप उसको जितना recall करोगे उतनी वो आपको याद रहेगी एक बार आप recall करना छोड़ दोगे तो वो भी lost हो जाएगी लेकिन अगर आप उसको बहुत ज़ादा recall करते हो बहुत ज़ादा आप उसकी rehearsal करते हो तो वो यहाँ से कहाँ चली जाएगी वो LTM में आ जाएगी that means आप क्या कर रहे हो आप elaborative rehearsal कर रहे हो okay आप क्या कर रहे हो elaborative rehearsal कर रहे हो बहुत ज़ादा आप उसको practice करोगे तो वो आपकी long term memory में चली जाएगी short term memory में जैसे मैंने आपको examples दिये थे कोई song है यह examples जो मैंने दिये थे यह सब आपको answers में include करने हैं okay इसलिए मैं आपको बार बार बताते रहते हूं कि मैंने वह वाले example दिया था तो उस example को आपको note करना है तो जैसे STM है short term memory है for example मानलो आपने कोई अच्छा सा song सुना और music song कुछ भी आप सुन रहे थे और उसके बाद में आपको जो है वह song सुनना मितलब वह song आपको बहुत अच्छा लगा तो आपने काया इसको Google करता हूं यह इसको YouTube पर देखता हूं और आपने इसको सुनना स्टार्ट कर दिया स्टार्ट आपको आप उसको बार बार पर तो वह зॉनो अच्छा नहीं लगेगा तो आप उसको जब तक सुनना चाहते हो तबदें गाते हों उसको जुरीएक, यह सब्सक्रास नहीं लगेगा रहोगे गुंगुनाति रहोगे आपके माइंड में वो चलता रहे process if अपकी चलता रहेगा एक बार आपने उसको गवनाना छोड़ा एक बार आप एक असको गाना प्रहाई होगे कर साज्त होदाने दोपर और उसको लूधगा ये ज़ताए थो हो सकता है, होता भी होगा कुछ-कुछ cases में, तो वो आपके फिर LTM में चले जाता है, इसको बोलते है, Elaborative Rehearsal. Is it clear to you? ठीक है, तो ये हो गया हमारा question number 3, और उसका छोट असा answer, कि Maintenance Rehearsal क्या होता है, और Elaborative Rehearsal क्या होता है, ठीक है? ये ही करना है आपको, पहले आपको heading लिखना है, आपको उसको underline करना है, देन उसका जो भी content है, वो आपको लिखना है, देन second heading आपने लिखी, Elaborative Rehearsal, देन उसके content को आपने लिखा, and must include examples. Examples जरूर include करना, ओके? और जब भी example को लिखो, तो ऐसे उसको या तो underline कर दो, या उसको highlight कर दो, या उसको different, दूसरे color के pencil लिख दो, ठीक है? तो वो दिखता है कि आपने example लिखा है, उटके आता है कि हाँ, देखो, इसको पता था, इसने example भी include करा है, अच्छा example देना, ओके? So, this is all about your question number 3. Now comes question number 4, differentiate between declarative and procedural memory, आपका सबसे favorite topic, तो मदब मुझे ये पढ़के बड़ा मज़ा आया था, कि declarative memory, procedural memory, आपको पढ़ा के बड़ा मज़ा आया था, तो क्या होती है, declarative और procedural memory, बताओ, LTM के ये types हैं, LTM हमने पढ़ा हुआ है, उसी LTM की बात यहाँ पर हो रही है, कि जो हमारी long term memory होती है, उसके अंदर बहुत सारी information होती है, तो mainly हम उसको दो में classify करते हैं, एक, declarative memory, और एक होती है procedural memory, declarative के अंदर आप क्या याद रखते हो, आप याद रखते हो जो भी dates है, जितने भी facts हैं, जितने भी एक सेक्टर एक सेक्टर, यह चीजों को आप याद रखते हो, declarative memory के अंदर, procedural memory में आप क्या याद रखते हो, life experiences, किसी task को perform करने का, क्या procedure होता है, किसी task को, या किसी skill को acquire करने का, क्या एक procedure होता है, आप इस declarative memory को, further two parts में divide किया है, ठीक है, तो एक हो जाती है, semantic memory, और एक हो जाती है, episodic memory, semantic में आप क्या क्या याद रखते हो, तो semantic के अंदर, जैसे logic है, values हैं, यह आप याद रखते हो, episodic में आप क्या क्या याद रखते हो, तो आपके जितने भी life experiences वगिरा रखते हैं, या आपकी life से related कोई episode, कुछ भी ऐसी चीज, तो वो आपकी episodic memory के अंदर रहती है, देखो सारा सब कुछ याद आया की नहीं आया, बताओ, याद आना चाहिए आपको, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, तो ये सारा सब कुछ आपको याद आयेगा, बस आपको इसमें ये पूरा explain नहीं करना है, आपको इसमें main focus आपका जो होना चाहिए, that should be only on this DM and PM, चीक है, इन दो को आपको याद रखना है, DM और PM को और इसी को आपको explain करना है, बहुत सारे examples देते हुए, उस topic को explain किया, फिर हमने second heading लिखी, फिर हमने उस topic को explain किया, मैंने आपको बताया था, दूसरे तरीका क्या होता है, आप एक topic को यहाँ लिखते हो, दूसरे topic को यहाँ लिखते हो, और ऐसे करके differentiate कर देते हो, दोनों के बीच में, तो यहाँ question number 4 में, हम इस तरह का differentiation देखेंगे, आप चाहो तो question number 4 में, यह वाली technique को भी use कर सकते हो, that all depends on you, ठीक है, जैसे भी आपको करना है, जिस भी तरीके से आप explain करना चाहते हो, वैसे आप कर सकते हो, तो अब देखते हैं, कौन कौन से points आप add कर सकते हो, अपने question number 4 के answer में, so this is declarative memory and this is procedural memory, जितनी भी information है, चाहे facts से related हो, चाहे names से related हो, चाहे dates से related हो, वो सब जाती हैं हमारी declarative memory के अंदर, और जो भी procedures होते हैं, किसी skill को achieve करने के लिए, किसी task को perform करने के लिए, वो जाते हैं हमारी procedural memory में, ये first points होंगे, ये first points होंगे, तो सबसे पहले आप क्या बताओगे, meaning बताओगे, आप देखो, मैं आपको एक और तरीका बताते हूँ, आप इसको कैसे लिख सकते हो, जैसे, just suppose, ये आपकी notebook है, ओके, और आप यहाँ पर differentiation कर रहे हो, wait, ये यहाँ पर इस तरीके से, बैसे पता है ये तरीका आप लोगों को, ये भी पहले हमने बहुत बार डिसकेस किया है, बट यहाँ पर कुछ न्यू चीज़े आपको जानने को मिलेंगे, ओके, तो वो हम करेंगे यहाँ पर डिसकेस, कर दिसकेस, फिर्स्ट आश रिट राइबं, बेसे ओफ दिफरेंस, बेसे ओफ दिफरेंस, ओके, ना रहाँ खम स्यर्ट्ट्र रैटेव मेमुरी, बेकले रैटिटिव मेमुरी, चीखे, मैने शहाँ में लिखा, आप पूरा लिखना, ले चूम्री, procedural memory procedural memory ठीक है अब basis of difference में सबसे पहला basis हमने क्या लिखा meaning तो सबसे पहले आप बताओगे कि declarative memory और procedural memory का meaning क्या होता है तो meaning अभी हमने discuss किया भही आपको first बताना है second basis आपने लिया examples second basis क्या लिया examples इसका example दे दो यहाँ पर और इसका example दे दो यहाँ पर declarative की क्या क्या होगे तो जैसे हमने discuss किया था कि 15 अगस्ट 1947 को इंडिया independent होता है अब मैं अगर आप से बोलूँ कि इंडिया independent हुआ था 28 अगस्ट 1948 को तो क्या आप मानोगे आप बिलकुल deny कर दोगे नहीं मादम हमने बच्पन से बढ़ा हुआ है हमने यही चीज़ सीखी है fact है यह date है जो हम बच्पन से याद करते हुए आ रहे है तो आप बिलकुल बोलोगे कि यही जो है correct होगा क्यूं क्यूंकि आपकी declarative memory का यह part है और long term memory में है है आपका वी नहीं भूल सकते इसको ओके सो यह आपका एक example हो जाएगा इसके अलावा sun है तो वो sun हमेशा east say he raiz करेगा okay sun हमेशा east say he raiz करेगा तभी वेस्ट से rise कर सकता है क्या कभी नॉर्थ से राइस कर सकता है क्या नहीं कर सकता so this is again a fact और इसके अलावा जैसे आपका कोई फेवरेट क्रिकेट प्लेयर है, विराट कोली है, महिंदर सिंग दोनी है, रोही शर्मा है, तो आपको मतलब उसका नाम हमेशा याद रहता है, आपको अपने फ्रेंड का नाम हमेशा याद रहता है, बढ़ आपको उसकी फैमली मेंबर्स तो यह first आपने example दे दिया 15th August 1947 वाला यह date का example हो गया second example आपने दिया sun rises in the east यह क्या है यह fact का example हो गया आपका favorite player कौन है तो आपने लिखा Virat Kohli is my favorite cricket player तो यह यहां पर name हो गया ठीक है जादतर लोगों के होता है ना क्रिकेट मेरे नहीं है मतलब मैं क्रिकेट में इतना ज्यादे इंटरस्टे नहीं है तो इसलिए मेरे नहीं है मुझा ऐसा कोई उनसे बुराई नहीं है ठीक है so next comes here a procedural का example तो एक bicycle को कैसे चला जाता है football का match कैसे खेल जाता है चाही कैसे बनाई जाती है यह सारे procedure स्विमिंग कैसे की जाती है उसको लेकर एक procedure है तो तीन चार एक्जामपल यहां पर देतो ठीक है और इसमें और चीज कर सकते हो कि जैसे तरीके से आपको present करना है okay then आप यहां पर क्या लिखोगे third point लिखोगे जो हम अभी discuss करेंगे फिर उसका basis of difference लिखा और दोने के बीच में differences बता दिये clear यह बहुत अच्छा दिखता है जब आप इसको अच्छे से लिखते हो in the declarative memory can described using verbal descriptions आपकी declarative memory में कोई fact है तो आप उसको verbally describe कर सकते हो आप उसको बोल के बता सकते हो ना कि like India got independent on 15th August 1947 यह आप बोल के बता सकते हो मेरे best friend का नाम अंकिता है आप यह बोल के बता सकते हो but procedures के साथ में क्या एक चीज होती है कि जो content होता है ना procedure का वो बहुत easily describe नहीं किया जा सकता like मैं आप से बोलू कि swimming कैसे की जाती है यह मैं आप से बोलू dance कैसे किया जाता है तो आपको अपनी हाथ की कल्हाई को मोड के और उंगली को ऐसे उठाना है आप उसको describe नहीं कर सकते है ठीक है आप उसको बहुत easily describe नहीं कर सकते है क्योंकि content ऐसा होता है बहुत बार procedures का dancing is also a skill na so we can describe how a game of cricket is played but if someone asks do you ride a bicycle it is difficult to describe ठीक है तो procedure जो है उसमें दिक्कत यह आती है कि बहुत बार content तो पता होता है लेकिन describe करना उत्ता जादा easy नहीं होता ठीक है तो यह point आप उसमें differentiate कर सकते हो clear बोलो यहां तक समझ में आया की नहीं four questions हमने answer किये सब में सारे points देखे charts वगेरा देखी आपको मैंने process बताया कि आपको कैसे answer करना है क्या pattern होना चाहिए I hope so clear हुआ होगा और चीज़े समझ में आ भी रही है ठीक है अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो मुझे comment section में बताओ ठीक है और समझ में आ रही है तो भी मुझे बताओ कि मुझे सारा कुछ समझ में आ रहा है कोई दिक्कत नहीं हो रही okay so this is all about your question number four next comes question number five describe the hierarchical organization in long term memory आपको पता है ना hierarchical organization in long term memory हमने पढ़ा हुआ है यह के chapter में ही दिया है सब वही पूछा है जो chapter में दिया है chapter के बाहर कुछ नहीं out of syllabus नहीं पूछते हैं हम पर okay so और अगर पूछ भी लिया तो आप answer कर सकते हो आपके concepts इतने जादा clear हो गए हो so यह पूछा है कि long term memory में जो hierarchical organization होता है उसको आपको describe करना है उसके बार में आपको बताना है so इसमें हम बताएंगे 1969 में Alan Collins और Ross Quillian इन्होंने एक research करी थी जिसमें इन्होंने यह बताया था कि जो knowledge है long term memory में वो hierarchical है और वो एक network structure की तरहा लगता है तो same इसको लेके आप आपकी book में एक figure आपको दिख जाएगा ठीके एक figure भी जो है आपकी book में इसको लेके दिया गया है हम उसको यहां देखेंगे सारा सब कुछ discuss भी करेंगे और जैसे हमने topic में discuss किया था बहुत detail में नहीं जाएंगे बट उसको आपको use करना है यह मना आपको पहली बता दिय अब देखो यहां पर आप देख रहे हो कि simply बस लिखा हुआ है भले points में भी लिखा हुआ है तो समझ में तो आ रहा है कि क्या-क्या points यूज करें हैं थोड़ा clear clear दिख रहा है बट थोड़ा से इसको और clear करते हैं कैसे देखो ऐसे clear करते हैं 1969 Alan Collins and Rose Killian in their research suggested that knowledge and long-term memory is arranged hierarchically and looks like a network structure आप समझ में आ रहा है कि Alan Collins कहा है, Rose Killian कहां लिखा है, research कप कंडक्ट की गईती हम किसके बारे में यहां पर बताने जा रहे हैं so this is a kind of introduction of your answer आपको ये मैंने बताया है ना कि आपको answer को किस तरीके से start करना है हमेशा आपका एक pattern क्या होना चाहिए answer का बताया मैंने ठीके मतलब बताया है मैंने पूछ नहीं हूँ आपसे बताया मैंने आपको बहुत बार देखो एक बार और देखते हैं जब भी आप answer लिखें तो आपका एक pattern होना चाहिए सबसे पहले introduction okay then comes the main body and then comes conclusion अब तीन चीजों को answer आपको हर एक question के अंदर करना ही करना है जैसे यहां पर पूछा है hierarchical organization long term memory में और यह pattern हम तब follow करते हैं जब question हमसे long में पूछा जाता है या short में पूछा जाता है या ऐसे type में भी पूछा जाता है very short में आपको इतना ज्यादा लिखनी की जरूरत नहीं होती जब आप very short question answers को कर रहे होते हैं तो simply जो पूछा गया है उसको बस आपको answer करना है ज्यादा उसमें pattern वगेरा नहीं होता लेकिन जब short या long type questions करते हो या ऐसे type questions करते हो तो क्या होता है word limit भी जादा होती है weightage भी जादा होता है marks का तो जादा marks यह तो थोड़ा presentation हमारा effective होना चाहिए as compared to other students तो यहां पर हम basically क्या एक चीज़ करते हैं कि सबसे पहले एक introduction लिखते हैं कि आप जो भी चीज़ बताने चाहरें उसका चोटा सा introduction जैसे कभी आप speech देते हो कभी दिया होगा आपने तो हमेशा उसमें एक introduction होता है ना या कभी आप किसी को message करते हो या कभी किसी से होता है तो जब भी ऐसे short long ऐसे type questions होंगे तो एक बिल्कुल छोटा सा introduction हमको देना है two or three lines में और introduction में हमको लिखना क्या है basically क्या एक चीज़ हमको बतानी है कि जो भी question में पूछा गया है उसका एक छोटा सा introduction जैसे यहां पर क्या पूछा गया है hierarchical organization in long term memory तो hierarchical organization in long term memory का concept कहां से आया तो वो concept दिया 1969 में Alan Collins Ross Cullian ने दिया और उनने बताया कि जो knowledge होता है long term memory के अंदर वो hierarchy में है और एक network like structure के अंदर होता है यही आपका introduction है यही बस आपका introduction है यही आपको दो या तीन line में लिखना होता है Then comes the main body, main body मतलब जो एक चीज़ पूछी गई अब आपको इसको explain करना है इसको आपको describe करना है कि क्या hierarchical structure है कैसे network create होता है तो वो आप main body के अंदर बताओ के बहुत बार questions में ऐसा भी होता है कि question parts में पूछा जाता है question के अंदर क्या होते है parts होते है दो या तीन parts होते हैं like for example what is the meaning of long term memory and how the hierarchical organization happening in long term memory और what are the classifications of long term memory अब इसमें हमने कितनी चीज़े पूछी तीन चीज़े पूछी एक तो ये कि long term memory का meaning क्या होता है दूसरा long term memory में hierarchical organization कैसे हो रहा है तीसरा long term memory का classification क्या क्या है तो तीन parts में अगर question है तो तीनो parts को answer करना है आप खाने में बोलो कि आज मुझे जो है noodles, manchurian और fried rice खाने का मन है ठीक है अगर आप एक ही part को बहुत जादा explain कर दोगे तो वहाँ पर आपके दो parts के marks जो है वो cut जाएंगे तो इसलिए जितने parts पूछे गया है उतने parts का answer करना and finally conclusion conclusion generally अभी के time पर आप एक आधी line में लिखो, एक या दो line में कि हमने जो भी इतना कुछ discuss किया हमारे answer के अंदर उसका final conclusion क्या है बस वो एक चीज़ आप जैसे-जैसे question answers को देखो कि आपको समझ में आएगा और अगर आप पहले से follow कर रहे हो तो आपको बहुत अच्छे से आता होगा कि कैसे introduction करना है कैसे conclusion देना है, कैसे main body को लिखना है, कैसे parts को identify करना है कैसे मुझे highlights करने है, अपने question answers के अंदर कैसे मुझे headings को use करना है, examples include करने है flow charts बनाने है, diagrams बनाने, यह सब कुछ आपको एक या answer के अंदर नहीं करना लेकिन जहां required है, वहाँ जरूर करना है, अगर कहीं पर requirement है flow chart का तो बनाओ, कहीं पर requirement है example का, तो example दो, जरूरी नहीं है कि आप एक ही answer में इतना सारा सब कुछ लिखने लग जाओ और बागे आपको answer करने का time ही ना मिले, तो जहां जितने की requirement है उतना आपको करना ही करना है, और ये note कर लो, ये कहीं पर ऐसी जगा लिख लो कि ये चीज़ आपको बार बार दिखे, कि जब भी आप questions को answer करो, तो आपको ये points उसमें ध्यान रखने ही रखने हैं, clear, यही pattern को हमको follow करना है तो आप स्टाइट करेंगे कौन से question number 5 के साथ में, ये आपने पहले देख लिया कि introduction क्या है then comes next, अब हम main body पर आएंगे, so the most important unit of representation of knowledge in LTM is a concept देखो अब सबसे ज़ादा important unit क्या होती है LTM की, वो होती है concept अब इसको आपको, मतलब इसके अंतर आपको क्या-क्या सारी चीज़े include करनी है, concept क्या होता है ये सारा कुछ मैं, एक बार आपको shot मैं वापिस से पूरा recall करवा दे रही हूं, जो आपने chapter में पढ़ा था वही सारा कुछ आपको यहाँ पर note down करना है, ठीक है अच्छे से एक बार देख लेना, अच्छे से एक बार समझ लेना, और फिर points यहाँ पर आप देखी लोगे कि क्या-क्या include करना है So, just suppose, this is your LTM, ओके ये आपका क्या है LTM अब आपको पता है कि LTM जो होता है, वो बहुत ही, मतलब अपने size में बड़ा होता है Large size होता है और इसमें duration information की unlimited होती है यानि कि एक तरह का very large and permanent storehouse of information LTM आपका है ठीक है, LTM क्या है आपका Large and permanent storehouse of information लेकिन सिर्फ information store तो नहीं होती, क्या-क्या होती है information Retain होती है, आप information को recall करने की कोशिश करते हो उसको वैसा ही बना के रखने की कोशिश करते हो उसको reform करते हो, analyze करते हो, understand करते हो, ये सारा सब कुछ होता है अब इतनी wide variety of information अगर आप अपनी memory में रखोगे तो सबसे जादे important चीज़ क्या है, सबसे जादे important है उसको organize करना जब तक आपके LTM को आप organize नहीं करोगे, तब तक आपको जैसी information required है वैसी information आपको नहीं मिलेगी, ये सबसे बड़ा drawback है, हाना तो क्या चीज़ जरूरी है, कि इसको हमको अच्छे से क्या करके रखना है, organize करके रखना है अब organization भी हमने पूरा पढ़ा है, मैंने आपको example दिया था कि जैसे for example आपका room है, अगर आपका room बहुत जादा बिखरा हुआ है कपड़े कहीं पढ़े हैं, books कहीं पढ़ी हुई है, समान कहीं पढ़ा हुआ है तो आपको मानलो उसमें से psychology की book ढूरना है तो आपको नहीं मिलेगी बट अगर organized way में आपका room बहुत अच्छे से, बिल्कुल neat and clean है कि जहां पर clothes होने चाहिए, वो सारे wardrobe में रखे हुए है, आपकी books आपकी bookshelf उपर रखी हुई है आपकी जो table, कुर्सी, जितनी भी चीज़ है आपके room के अंदर, वो सब कुछ बिल्कुल proper अपनी places पर है तो आप सीधे जाओगे, साइकलोजिक की book उठाओगे और आप अपना काम करने लग जाओगे तो यह सबसे important चीज़ होती, organization को लेके तो जैसे अगर हमारा LTM है, तो LTM organized होना चाहिए नहीं तो आप जो information मांगोगे, वो नहीं मिलेगी, बलकि कुछ और मिल जाएगी मांगोगे जले भी मिल जाएगा समोसा, ठीक है, तो वो नहीं करना है खाने के example बहुत देती न मैं आपको, ठीक है, तो यह आपको क्या करना है इसको आपको organize करके रखना है, अब organize करोगे, तो कैसे organize करोगे जितना भी knowledge है, आपके LTM के अंदर, ठीक है जितना भी knowledge है, आपके LTM के अंदर, आपको उसको organize करके रखना है जैसे for example, declarative memory है, procedural memory है, semantic memory है, episodic memory है, implicit memory है इसके हलावा false memory है, और भी बहुत सारी memories होती है, बहुत सारी classification हमने पढ़े है LTM के तो यह सब होने चाहिए, properly organized होना चाहिए, ऐसा ना हो कि सब एक दूसरे के साथ में मिल जाए जैसे जब हम semantic पढ़ें, तो semantic के अंदर क्या होता है, इसमें भी तो कुछ facts, logic, values, ऐसी वाली चीज़ होती है अगर आप उसको मिलादो episodic के साथ में, तो यहाँ पर तो मतलब कुछ का कुछ ही हो जाएगा, तो हमको क्या करके रखना है false memory को आप मिलादो किसी episodic memory के साथ में, तो वो नहीं चलेगा इसका मतलब आपकी memory होगी corrupt, memory होगी corrupt मतलब से information नहीं देरी, जैसे file corrupt हो जाती न कभी कभी तो वैसे ही यहाँ पर आपकी memory corrupt हो गई, तो वो एक चीज़ हमको नहीं करना है यह मैंना आपको example mobile phones के भी दिये थे, बहुत सारे जितने examples मैंना आपको दीता, आप कुछ-कुछ include कर सकते हो तो अब main हम hierarchical concept पर आते हैं, तो जो हमारे Collins है, Alan Collins और Ross Quillian यह बोलते हैं कि जो knowledge है न, वो hierarchy में है, वो एक तरीके से hierarchy में organize होता है तो उसमें एक हम important चीज़ पढ़ते हैं, concept के बारे में, ठीक है, concept मतलब क्या होता है, categories जब आप किसी को categories में divide कर देते हो, तो वो एक concept बन जाता है और फिर यह further concept को लेकर आती है, और उसमें फिर और categories होती है जैसे हमने इसमें example पढ़ा था mango का, mango है, mango fruits की category में आ रहा है mango fruit की category में आ रहा है, तो mango अपने आप में एक concept है फिर mango के अंदर और भी बहुत सारे types होते हैं, mango के भी अलग-अलग types होते हैं कोई बिल्कुल छोटा सा होता है, किसी के अंदर जो seed होती है, वो बहुत छोटी होती ही बड़ी होती, तो ऐसे उसके अपनी अपनी varieties है तो यानि concept अब यह जो category थी, यह बन गई concept और इसकी further sub categories आ जाएंगी जहां पर आप mental frameworks बनाते हो, ठीक है, जहां पर आप mental frameworks बनाते हो, आपको कोई भी चीज़ का जो एक first instance होता है, वो आपका scamma होता है यह भी अमने discuss किया था, तो आपको इस hierarchy के अंदर concept categories, scamma इसको explain करना है, सबसे पहली चीज़, यह तो मैंने आपको understanding के लिए बता है but main जो आपको इसके अंदर लिखना है, वो है आपको बताना है, concept क्या होते हैं, आपको बताना है, categories को थोड़ा सा, मतलब concept ही categories होते हैं, वही आपको further explain करना है इसी में आपको scamma बताना है, इसमें हमने एक canary वाला example पढ़ा था, वो आपको बताना है, कि bird is an animal, यह bird जो है, वो एक animal है, तो canary भी क्या एक animal होता है, यह आपको बताना, और इसमें हमने एक पूरा flow chart आपके chapter के अंदर देखा था, कि जैसे animal है, तो हमने इसमें ले लिए फिश को, फिर फिश के भी further subdivisions में हमने देखा कि shark भी है, ओके फिर हमने इसके साथ में देखा swim fish भी है, ऐसे आपको याद है, हमने यह चीज डिसकस करिए chapter के अंदर, तो इस एक chart को आपको यहाँ पर include करना है, कि there is a concept, concept के अंदर category, category बन जाएगा concept, फिर concept की further subcategories, और उ यहाँ तक समझ में, अब हम इसमें network structure को भी बताएंगी, यह तो हमने hierarchy के साथ में सब एक दूसरे से connected है, जैसे, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले यहाँ पर explain किया था, किसके बारे में, short term, semantic memory, declarative memory, etc, etc, ठीक है, तो हमने उसके अंदर क्या एक चीज देखी थी, अगर आपकी यह पूरी long term memory है, तो इसके अंदर यह semantic memory, declarative memory, episodic memory, implicit memory, procedural memory, और साथी साथ में false memory, और भी date सारी memory types होती है, तो इन सब के बीच में network structure होना चाहिए, जैसे पर example, आप किसी date को याद कर रहे हो, आपने association हमने पढ़ाने कि आप memory में associate करते हैं, ताकि हमको link करने मे जादा easy हो जाता है, जैसे पर example, आपने किसी date को remember किया, उस date की आपकी कोई memory थी, episodic memory से related, और आपको सरिफ date याद आ रही है, उस से related कोई episode याद ही नहीं आ रहा, कोई life experience याद ही नहीं आ रहा, that means network नहीं है, ओके, सब अपने अपने आसपास में, एक जो है, मतलब अपने आसपास में boundaries बनाए हुए है, किसी तरह का कोई network नहीं है, तो network होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जब network होगा, तभी वो knowledge को हम use कर पाएंगे, तभी उस knowledge को हम represent कर पाएंगे, ये आपको explain करना है, अपने answer में, ठीक है, देखते हैं हम यहाँ पर क्या-क्या points है, और क्या क्या आप note down कर सकते हैं, तो introduction मैंने आपको बताया, then write down की सबसे important unit है, concept, concept mental categories होते हैं, objects या events को लेके, जो की एक दूसरे जैसे होते हैं, concepts एक बार form हो जाते हैं, तो फिर वही categories बन जाते हैं, मैंने आपको बताया कि concept से category बन जाता है, concept क्या है, किसी object या event को लेके, जो आप एक mental category बना लेते हो, वो आपके concepts होते हैं, category फिर से concept बन जाती है, ये भी मैंने आपको explain कि concept है, category है, फिर वो category अपने आप में concept बन गी, फिर उसके और subcategories आ गई, ठीक है, तो category जो है, वो भी एक concept है, but it also functions to organize or arrange similarities अमंग other concepts based on common features, तो जो भी common features होते हैं, जैसे for example, this is a concept, ठी कि ये एक तरह का concept है, और इस concept की एक कोई category है, अब ये category फिर से क्या बन गई, एक concept बन गई, और फिर हम इसमें देखेंगे और subcategories क्या क्या बन सकती है, जैसे मैं आपको mango का example दिया, fish वगेरा का example दिया, तो अब यहाँ पर जो और subcategories बनेंगी, हम उनमें similarities ढूनेंगी कि किन में क्या क्या similarities होती है, जैसे हमने fish के example लिया, हमने shark का example लिया, हमने swim fish का लिया, और भी ऐसे ठीक है, bird में लिया, तो canary का लिया, तो अब आप उसमें क्या करो, आप उसमें relationship बनाओ, कि कि किसमें कौन कौन सी चीज़े common है, कौन कौन से features common है, जैसमें common features होंगे, हम उ आता है, world को आप समझते हो, तो आप schema के थू समझते हो, concept, basic knowledge है, basic level है knowledge का, LTM में, and the ideas of category and schema is the first level at which concepts are organized, तो जब भी आप LTM में knowledge को organize करोगे, तो सबसे बहले आप उसको concept में बनाओगे, concept से category बनेंगी, categories, schemas के थू भी बनेंगी, हाना, तो यह सारे चीज़े उसमें useful होंगी और जो भी elements होंगे, इस hierarchy के, वो सभी एक network structure में होंगे, यह मैंना आपको बताए कि सबके बीच में एक structure होगा, एक network structure होगा, जो किस से connected होंगे, nodes से, तो सभी के आस पास में nodes होंगे, और वो nodes जो है, इनको एक दूसरे से connect कर रहे हैं, जिससे एक network पूरा जो है, वो create हो रह देंगे, which indicate, category, membership और concept, attributes, मैंने इसमें आपको एक example दिया था, पूरा solar system वाला, ठीक है, आपको याद हो अगर, तो मैंने आपको इसके अंदर एक solar system का भी example दिया था, कि जैसे यह sun है, just suppose this is sun, इसके आस पास में, और बहुत सारे planets revolve करते हैं, Mercury है, Earth है, Neptune है, Saturn है, बहुत सार है, ठीक है, तो यह सब आपस में एक दूसरे के revolve करते हैं, तो sun concept हो गया, बाकि उसके categories हो गए, अब अगर हम बात करें, Earth की, Earth जो है, वो भी revolve करता है, फिर moon भी है, stars भी है, तो ऐसे करके सब सब concepts बनते चले जा रहे हैं, इसका इमाज बनते चले जा रहे हैं, आपस में एक दूसरे से connected हैं, सब के बीच में relationships हैं, तो इस तरीके से एक hierarchy बनी है, hierarchy में सब एक दूसरे से network structure में connected हैं, यही बात वो बोलते हैं, जो Alan Collins और Ross Quillian है, कि हमारे जो memory है ना, उसमें बहुत सारा data है, उसको हम organize करते हैं, concept में, category में, schema में, notes के थ्रूस में, एक network बनाते हैं, ताकि जब जो information के requirement हो, वही information हमको मिले, as per this view, we can store all knowledge at a certain level that applies to all the members of a category, without storing the same information at the lower levels in the hierarchy, तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हम हमारे knowledge को store करके रखते हैं, और जब भी, जिस भी information की जरूरत होती है, वो हमको मिल जाती है, जैसे मान लो, अभी अगर आप यहां पर किसी तरह का क किसी तरह का कोई structure ना हो, और यह सब आपस में एक दूसरे से बिलकुल mix रहें, सब आपस में एक दूसरे से बिलकुल mix हैं, तो आपको समझ में नहीं आएगा कौन सी आपकी false memory है, कौन सी आपकी episodic memory है, कौन सी आपकी declarative memory है, और मान लो, आपको चाहिए कोई date आप remember करना च आ रहे हो, और आपको याद क्या आने लग जाए, कि ये person काम क्या करता है, आप उसका name remember करो, पर आपको याद आने ले जाए कि ये person काम क्या करता है, तो does it matter, चाहिए क्या नाम चाहिए, पर याद कुछ और आ रहा है, that means कि memory organized नहीं है, सब खिचडी पकरी ये दिमाग के अ important होता है, जैसे मान लो, आपका school है, आपका school एक concept है, ठीक है, इसके अंदर बहुत सारी classes है, अगर मैं एक approximate मान के चलूँ, तो आपके school के अंदर 15 classes है, nursery, kg1, kg2 और first से लेके 12 तक, सभी classes separate लगती है, ठीक है, सभी classes separate लगती है, first class के बच्चों को first class का content पढ़ाया जाता है, 10th class के बच्चे को 10th का पढ़ाया जाता है, 11th का 11th को पढ़ाया जाता है, syllabus है, एक उनका, एक उनका पूरा pattern है, जिसको follow किया जाता है, सबकी अलग-अलग classes है, तो सबको identify करना easy है, अगर आपको बुलाना है, तो सीधे कोई भी जो भी होगा, प्यून होगा, या जो भी teacher ह होगी, आपका friend होगा, वो सीधे आपके पास आएगा 11th क्लास, जैसे मानलो यहाँ पर 11th क्लास है, और यहाँ पर प्यून है, और यह मानलो रास्ता है, ठीक है, रास्ता मतलब walk करने के लिए, ठीक है, अब यहाँ से जाएगा सीधे क्लास 11th में, आपको बुलाएगा कि चैसे पूटा यहाँ पर चूफे ने राास्ता आप शाना, पर घरमास ऑपासं, और यहाँ आपका फिर Noelू प्रेंड को बुला ब सारा गुन ले, तो इतने पूरे में अमन धूंत ने के पाल पड़ेगा, यह मतले मैं शोटा सवचना मं तो आपको पूरे में धूब कि इस कोई और चले जाएंगे तो वो एक चीज हमको नहीं चाहिए ना हमको organization चाहिए हमको hierarchy चाहिए और network भी चाहिए connection भी चाहिए सबके साथ में clear है समझ में आया है example समझ में आया है अभी तक ऐसा होता होगा शायद कि बुक से आपने देखा यह answer है और बस लिखना इस्टार्ट कर दिया मैंने आपको पहली बोला है psychology is all about self exploration खुद को explore करना है अपने बारे में जाना है सबसे पहले खुद को जानोगे तभी तो आप psychology में बाकी चीजों को समझ पाओगे तो बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो आपको खुद से start करनी चाहिए आपको अपने words में answer लिखना चाहिए आप अपने words में answer लिखोगे तो आप जैसे concept अगर आपको clear है तो जरूरी नहीं है कि आपको book में जो पूरा चीज दिया है आपको उसको wrote memorization करना और फिर उसको ज लिखवा रही हूँ हना मतला बोलोगे तो लिखवा भी दोंगी मुझे कोई दिक्खत नहीं है लेकिन आप कोशिश करो कि मैं कैसे answer को frame कर सकता हूँ या कर सकती हूँ मैं कैसे examples को लिखूँ मैंना आपको example तो बता दिया पर अब मेरे जैसे तो नहीं लिखोगे न ऐसे बना के तो नहीं होगे कि madam देखो यह एक mango है mango की और बहुत सारी categories होती है तो यह concept है यह category है ऐसा तो नहीं करोगे न यह तो नहीं कर सकते explain करना है explain करो अपने words में करो is it clear so यह आपको यहां पर इसमें notes के बारे में लिखना है concept, category, notes, schema यह अभी तक यहां पर हो गया आपका and this makes sure that there is high degree of cognitive economy which means maximum and efficient use of the capacity of LTM with minimum redundancy तो इसका मतलब यह है कि आपको जो information चाहिए वही information आपको मिलेगी that is cognitive economy ओके और redundancy नहीं होगे redundancy का मतलब क्या है कि फाल्तु में आपका time based नहीं होगा जैसे मैंने आपको कहा ना कि school में आपको principal ने बुलवाया है तो जो प्यून होगे वो सीधे आपकी class में जाएंगे सीधे आपका नाम बुलाएंगे आपको बुलाएंगे और principal office में ले जाएंगे मतलब ऐसा नहीं ह आपको ढूंडेंगे आपको ले जाएंगे principal office के पास में तो time waste नहीं हुआ ना लेकिन अगर आप मिलो ही नहीं पूरे school के अंदर कहीं तो ढूंते रहेंगे बिचारे time waste होगा तो time waste नहीं करना है ना अगर जैसे मान लो आपसे मैंने अभी कोई question पूछा तो वो answer और मैंने आपसे student पहली बार NCRT solutions देख रहे हैं मेरे साथ में मैं solve गरवा रहे हूँ तो आपको यहां पर answer मिलेंगे pattern भी मिलेगा और concept भी solve होते चले जाएंगे ठीक है कोई भी problem होगी कोई भी doubt होगी तो वो भी आपको पता चलते चले जाएगा ऐसा नहीं है कि एक बार chapter में पढ़ाया तो आपको दुबारा नहीं मिलेगा अच्छे से समझो हर एक चीज़ को समझो ठीक है अब आजा question number 7 पे और इसको समझो so question number 7 देखो कितना चोटा सा question है बड़ा प्यारा सा बिल्कुल इतना सा question है पर इसका answer इतना सा नहीं है इसका answer अच्छा खासा है so why does forgetting takes place यह इतना सा लिखके ना बहुत सारा answer मांगा है आपसे इन लोगों ने ठीक है इतना आपसे बोला है कि यह forgetting क्यों होती है यह आपको बताना है अब आपसे जोगे इतना सा इतना चोटा सा question है बस मैं तो फटाक से लिख देता हम forgetting इसकारेंट से होती है क्योंकि हम rehearsal नहीं करते हम बार बार अच्छे से नहीं पढ़ते इसलिए forgetting हो जाती है नहीं सर्फ इतना सा नहीं लिखना है पूरे process बताना है पड़ा है ना nature and causes of forgetting ब हम देखेंगे और इसमें हम एक बड़ी ऐसा flow chart बनाएंगे okay so why does forgetting takes place now forgetting is a common problem all of us which we experience very frequently it was observed that forgetting takes place due to a sharp drop in the memory clear to forgetting जो है वो बड़ा ही common सा problem है सभी के अंदर होता है सभी इसको experience करते है और forgetting जो है वो बहुत बार मतलब उसका जो कारण होता है obviously memory loss होता है या memory failure होता है हमारी memory response नहीं कर पाती उस कारण होता है देखो दो लाइन में लिखा ना बस that's it ठीक है आपको भी छोटा से introduction देना है फिर आप आओगे main body पे अब बताओ कारण की forgetting होती क्यों है तो तीन कारण है ठीक है मतलब तीन रीजन होते हैं जिसकी वज़े से forgetting होती ही पहला क्या है forgetting due to trace decay second क्या है forgetting due to interference and third is forgetting due to retrieval failure तो पहले सबसे पहले एक चार्ट बना देना उसके बाद में इसको explain कर देना कैसे बनाओगे देखो पहले तो मैं आपको answer पर लेया हूँ और अब हम यहां पर बनाएंगे एक flow chart बढ़िया सी सुन्दर सी जो आप सब बनाएंगे मेरे साथ में so forgetting and bracket में लिखेंगे reasons ओके और अब क्या करेंगे देखो इसको थोड़ा सा ऐसे बनाओ इसमें क्या करो थोड़ी सी कलाकारी करो और एक बनाओ triangle ठीक है एक क्या बनाओ एक triangle बनाओ और यहां पर लिखो forgetting और bracket में क्या लिखोगे reasons मतलब forgetting की क्या reasons है वो हम लिख रहे हैं यह reasons और forgetting भी आप लिख सकते हो अब सरिफ three reasons हैं तो हम क्या करेंगे हम लिखेंगे यहां पर forgetting द्यू टू ट्रेस डिके ओके यह हमारा फर्स्ट हो गया सेकेंड हो गया हमारा फर्गेटिंग ड्यू टू रिट्रीवल फेलर एंड फर्गेटिंग अब आपको समझ में आ रहा होगा ना कि हमने ट्रेंगल क्यों बनाया यह थोड़ी सी स्पेस को भी बचा लेगा forgetting due to interference यह तीन वो reasons होते हैं जिसकी वजह से हमारे अंदर forgetting होती है इसको आप और short कर सकते हो आप यहां पर स्रिफ retrieval failure लिखो यहां पर trace decay लिखो और यहां पर interference लिखो बस तीन चीज लिखके भी आपका यह complete हो सकता है चाहो तो पूरा लिख सकते हो चाहो तो सरफ retrieval failure interference और trace decay भी लिख सकते हो और इसको अच्छा बना देते हैं थोड़ा सा और colorful दिखा देते हैं इसको A कर देते हैं इसको B कर देते हैं और इसको C कर देते हैं लग रहा है ना सुंदर सा अब यह सेम आपकी copy में होगा तो और कितना सुंदर लगेगा तो बस आपको यही करना है और फिर इसके बाद में करके इनको explain कर दो कि trace decay है तो trace decay क्यों होता है retrieval failure क्यों होता है is it clear अब मुझे बताओ कि क्यों होता है मैंने तो पढ़ाया नहीं इतना सारा मैं पूछ नहीं कोशन आप लोग मुझे answer दो comment section में मुझे बताओ सबसे पहले बताओ trace decay क्यों होता है क्या कारण होता है trace decay होने का यह trace decay का meaning क्या होता है बताओ जल्दी-जल्दी comment section में फटा-फट अपने answers देना start करो ताकि मैं फिर आगे बढ़ूँ इसमें और बाकी चीजों को भी हम discuss करें so trace decay is basically your disuse theory जिनको आता है वो तो मुझे comment section में बताएंगे ही और उनको मैं reply करूंगी ही जिनको नहीं आता है वो अच्छे से समझ लो और इसको याद रखना okay तो disuse theory का मतलब यह होता है कि जहां पर आप किसी चीज को use नहीं कर रहे हो use नहीं करने का मतलब यह होता है कि जैसे for example आपके पास में कोई information थी लेकिन आप उसको बार-बार recall नहीं कर रहे या उस information को आप use में नहीं ले रहे अगर आप उस information को use में नहीं लोगे तो धीरे-धीरे करके आप उसको भूल जाओगे अगर जैसे आपको बोला जाता नहीं कि revision करो बार-बार revision करो तो आपको वो चीज याद रहेगी लेकिन अगर आप revision करना छोड़ दोगे तो एक दना भूल जाओगे 10th class में science के जो formulas थे वो आपको बहुत अच्छे से आते थे बार-बार आप उसको revise करते थे याद रहते थे लेकिन आज अगर मैं आपसे वो same formulas पूछूँगी तो आपको याद नहीं होगे क्योंकि आप class 11th में आगे अब आप class 11th का पढ़ते और आपने class 10th का पढ़ना छोड़ दिया है तो जो आप class 10th की चीज़ों को भूल चुके हो ना because of disuse that is trace decay तो बहुत बार हमारे साथ में भी यह चीज़े होती है कि हम किसी चीज़ को use में नहीं लेते और फिर वो धीरे-धीरे हमारी memory में पड़ी-पड़ी धूल खा जाती है और हम उसको use करना बंद करते हैं clear यह होती है trace decay theory यह points लिखे हैं आपको इनी points को लिखना है book में से भी आप points को देख सकते हो यहां भी देख सकते हो ठीक है तो यह होती है आपकी trace decay theory और यहां पर assumption यह है कि memory से क्या होता है कि हमारे central nervous system में कुछ modifications होते हैं कुछ physical changes होते हैं हमारे brain वगेरा में और जिसकी वज़े से memory traces होते हैं तो जब memory traces को आप जादा time तक use नहीं करते हो तो ultimately वो fade out हो जाते हैं और इस theory के कुछ criticism भी हैं criticism सबसे पहला तो यह है कि अगर trace decay होता है disuse की वज़े से तो हमको कभी भी कोई नई information gain करने के बाद में सोना नहीं चाहिए क्योंकि अगर हम सो जाएंगे तो तो हम सारा कुछ भूल जाएंगे क्योंकि मान लो 7-8 घंटे का आप लोग के case में 12 घंटे का 12-12 घंटे सोते हो न आप लोग तो इस तरीके से क्या होगा कि हम सभी के case में अगर हम सो जाते हैं तो वो information क्या हो जाएगी हमारे पास से हम उसको use नहीं कर रहे हैं साथ-8 घंटे सोता है बिलकुल अच्छे से daily अपनी sleep को पूरा करता है तो उसको उसकी जो memory होती है वो जादा strong होती है वो जादा चीजों को याद रख सकता है irrespective of those जो नहीं सोते हैं जैसे आपने कुछ लोगों को देखा होगा मेरी अपनी एक ऐसी friend है चार चार बजे तक जागती थी वो बिलकुल चार चार बजे तक और वो बहुत दूर रहती थी मतलब हमारे college से 50-60 km दूर उसका घर था तो वो daily up-down करती थी तो चार बजे तक वो पढ़ती थी 3-4 बजे तक एक दो घंटा सोती थी वो या तीन घंटा सोती थी मानलो और उसके बाद में जाकती थी और वापिस जो है college आती थी और फिर अपने पढ़ाई बढ़ाई करती थी तो मतलब इतना घंटा सोती थी वो एक्जाम निकल गया उसका वो बात अलग है लेकिन थीक है वो तो सारी किसारी आप भूल जाओगे है ना trace decay हो जाएगा लेकिन पाया क्या जाता है कि जो लोग अच्छे से सोते हैं उनकी memory जादा शार्प रहती है as compared to दोस जो नहीं सोते हैं अब आप बोलो कि madam आपकी friend का तो एक्जाम निकल गया मैं उसको बहुत डाटती थी कि सोया कर थीक है तो वो उसने थोड़ा थोड़ा स्टार्ट भी किया था चार-पांच-छै घंटा सोना तो इसलिए मैं आप लोग को भी बोल रहे हूं कि प्रॉपर नींद लोग है तो memory शार्प रहेगी नहीं तो आपके साथ भी ये trace decay हो जाएगा तो इसलिए in basis पर इस एक theory को या इस एक reason को deny किया जाता है कि trace decay main reason नहीं हो सकता क्योंकि अगर disuse की बात है disuse की वज़े से forgetting हो रही है तो हम लोग सो जाते है या जैसे for example आप पढ़ रहे थे पढ़ने के बाद में आपको किसी party में जाना था बढ़िया से तयार VR होके चले गया हो तो क्या सब कुछ भूल जाते है ऐसा थोड़ी होता है उसको आके एक बार recall करोगे revise करोगे तो सारह सब कुछ याद आ जाएगा तो इसलिए ये इसके criticism कि किये जाते है आप ये जो points वगरा लिखे हुए है इसको पढ़ते हो कि क्या क्या लिखना है क्योंकि ये important होते हैं इसलिए यहाँ पर लिखे हुए है अगर explain करना होता तो मैं सरफ question लिखके लाती और आपको explain कर देती लेकिन यहाँ पर सारी चीज़े हैं इसलिए ताकि आप इनको read करो ये ही answers में आपको include करने है points सारे नहीं adequately next is forgetting due to interferences अब interference हो जाता है तो इसलिए भी forgetting हो जाती है अब कैसे होता है interference so our theory of forgetting that has perhaps been the most influential one is interference theory जहाँ पर ये कहा जाता है कि interferences की वज़े से भी हम चीज़ों को भूल जाते है जैसे हमारी आदत होती है जैसे ये sorry LTM है तो LTM में जब भी हम किसी चीज़ को जादा time तक information को retain retrieve करने की कोशिश करते हैं तो हम उसके meaning को समझ लेते हैं हम उसके meaning को समझते हैं associations बनाते हैं और इन associations के through हमारी memory जो होती है वो intact रहती है लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि ये इतनी सारी associations बनाने से associations के बीच में mutual conflict हो जाता है है ना और फिर हम याद कुछ और करना चारहे हैं retrieve कुछ और करना चारहे हैं बट हो कुछ और जाता है जैसे इसमें एक example दिया था कि for example आपको English language आप पढ़ रहे हो और साथ में French language भी पढ़ रहे हो ये English language आपको आती है और आप French language पढ़ना स्टार्ड कर देते हो तो कहीं ना कहीं French पढ़ते पढ़ते बो जो English language है वो आपको क्या करती है इंट्रफेर करने लग जाती है यह इसमें एक और example था कि जैसे Spanish language है तो आपने उसमें associations बना लिये हैं यह सारे example हमने पढ़े थे ना class के अंदर तो वो है मैंने इसमें आपको A, B, C, D, 1, 2, 3, 4 इसका भी example दिया था इसमें एक example यह भी दिया है कि जैसे मान लो यह list A है और यह list B है इसमें कुछ words लिखे हुए हैं इसमें कुछ words लिखे हुए हैं मैं आपको इसमें 5 words दे दूँ याद करने को और इसमें 5 words दे दूँ याद करने को और मैं आपको दोनों list दे दूँ कि आपको ये दोनों लिस्ट को अच्छे से याद करना है फिर आपको मुझे सुनाना है पांच मिनिट बाद मैं वो लिस्ट आपसे ले लूँ वापिस और मैं आपसे बोलू कि बताओ क्या-क्या वर्ड्स थे मैं आपसे बोलू लिस्ट B के वर्ड्स मुझे आप बताओ तो ह सकता है कि list A के words आपको याद आने लग जाए list B के भी याद आए बट list A के भी याद आ रहे हैं तो यह क्यों हो रहा है क्योंकि हमने कुछ information को जो है अपने LTM में collect करने की कोशिश करी है और जिसकी वजह से interference हो रहे हैं तो interference की वज़ेसे हमको बहुत बार forgetting होती है उसका solution ये है कि आपको बार-ार rehearsal करना चाहिए बट ये आपको लिखना है ये भी एक point होता है कि interference की वज़ेसे बहुत बार जो learning है उसमें हमको problem आती है इसमें दो तरह कожд के recall of your subsequent learning तो जैसे मानलो आपने ये चीज पहले याद करी थी और फिर आप इस एक चीज को याद करने की कोशिश कर रहे हो तो ये वाली चीज आपको interrupt करी है बार बार तो ये होता है proactive, retroactive which refers to difficulty in recalling what you have learnt earlier because of learning a new material क्योंकि अब आपने ये एक चीज learn कर ली है अब ये वाला earlier है ये वाला जो है आपने बाद में learn किया है तो जैसे ये वाली चीज आपने learn कर ली है इस वाली list का item आपने सारा learn कर लिया है और इसको learn करने की वज़े से जो A का material है आप उसको recall नहीं कर पा रहे हो ठीक है आप उसको क्या कर पा रहे हो recall नहीं कर पा रहे हो तो ये भी एक reason होता है कि इसको बोला जाता है retroactive forgetting तो एक proactive है एक retroactive है ये आपको दोनों इसके अंदर याद रखनी है clear है ये interferences में दोनों चीज़ों को याद रखना उसी को आगे explain किया गया है आप एक बाद इसको भी अच्छे से देख लो और इसमें आप example दे सकते हो जैसे ये आपका English और French वाले example हमने पढ़ा था तो इसको भी यहाँ पे discuss कर सकते हैं ये हो गया आपका interferences की वज़े से then next comes retrieval failure अब आप retrieve नहीं कर पा रहा है information तो store करिये लेकिन याद ही नहीं आ रहा कुछ तो भी तो forgetting होगी ही ना तो इसको भी मतलब हम forgetting ही बोलते हैं so forgetting can occur not only because the memory traces have decayed over time or because of the interferences that have been taken place sorry it can also be because of the time of recall either the retrieval cues are absent or they are inappropriate हमने cues के बारे में पढ़ा है आपने retrieval cues जिसको हम बोलते हिंट तो अगर आपको किसी दरा का कोई hint नहीं मिल रहा है अगर आप उस hint को या फिर समझ नहीं पा रहे हो या hint आपकी कहीं नहीं गलत है तो भी forgetting हो जाती है आप retrieve नहीं कर पाते हो जो information आपने याद करी है जो information आपने store करी है आप उसको retrieve नहीं कर पा रहे आप उसको recover नहीं कर पा रहे store तो है वो memory में लेकिन वो याद नहीं आ रहे इसे concept को tool wing ने और जाद एक्स्पेरिमेंट किया है और वो ऐसे बहुत सारे experiments वगेरा करते हैं जहां पर वो बोलते हैं कि अगर retrieval cues नहीं होंगे अच्छे से तो हम जो भी हमारी memory में content है हम उसको वो नहीं कर पाएंगे क्या नहीं कर पाएंगे recall नहीं कर पाएंगे तो जैसे मैंने आपको बताया था ना कि किस तरीके से classifications वगेरा में हमने यह पढ़ा हुआ था long term के कि जैसे for example कोई भी कोई भी information है तो इसको आप चीजों से associate करो ठीके जादा से जादा अगर आप इसके associations बनाते हो, retrieval cues बनाते हो तो आपको याद रहेगा concept, data इतना सारा है सब कुस तो store नहीं कर सकते हैं तो hints के through चीजों को अपने mind में store retrieve करने की कोशिश करो ओके, so this is all about your question number 6 and its answer की कैसे जो है forgetting होती है तो पहला कारण trace decay हो रहा है explain किया trace decay को example बताया, criticism बताया next, interferences interferences कैसे होते हैं, examples के through explain करो next, retrieval failure आप retrieve नहीं कर पाए इसमें भी आप example दो और tool wing जो हैं, उनके बारे में बता दो is it clear? अब आ जाता है question number 7 question number 7 देखो थोड़ा सा इसमें जो है, मतलब क्या पूछा गया उसी को, question number 6 को ही continue किया है but question अलग से पूछ लिया है तो question पूछा है how is retrieval related forgetting different from forgetting due to interferences interferences और retrieval failure इन दोनों के बीच में जो है किस तरीके से differences होते हैं यह आपको बताना, अभी हमने तीन चीजों को पढ़ा एक trace decay हमने discuss करा, हमने retrieval failure discuss करा, interferences discuss करा अब trace decay को छोड़के जो आपको बताना है, दोने एक दूसरे से कैसे different है तो आप ऐसे आप वही सारे points में भी note down कर देना कि जैसे forgetting यहां पर कैसे हो रही है कि आप retrieve नहीं कर पार है आपने जो information को store किया था जैसे मान लो यह आपके LTM है यह LTM 1 यह LTM 2 LTM 1 और 2 मैं क्यों बोल रही है क्योंकि इसके अंदर हम समझेंगे interference को और इसके अंदर हम समझेंगे retrieval failure को retrieval failure का वोता है कि आपने information रखी हुई है यह information store है आपके LTM के अंदर लेकिन जब आपको याद करना था तो यह आपको याद करने के कुशिश कर रहे तो याद ही नहीं मिल रहा है कुछ Q कोई hint ही नहीं मिल रहा है जैसे मैंने आपको यह वर्ड होता है Autonomy उसको याद करो आपने याद कर लिया मैं आपको 5-10-15 मिनिट के लिए कुछ और काम दे दूँ और मैं आपसे बलूँ बताओ मैंने क्या word बताया था तो आपको उसको recall करने में मान लो दिक्कत हो तो मैं आपको बलूँ A पहला word था तो आपको एकदम से याद अजे का अचा हाँ autonomy word था ओके तो A यहाँ पर क्या है वो एक तरह का Q है एक तरह का hint है तो हम भी बहुत बार चीजों को याद करने के लिए कुछ Qs कुछ hints अपने आज पास में रखते हैं जब वो hints काम नहीं करते तब forgetting होती है जब हम recall नहीं कर पाते तब forgetting होती है तो टुलविंग ने इसको बताया है association की बात इसके अंदर होती वही आपको इसके अंदर explain करना है next interferences में आप ये बताओगे कि इसके अंदर क्या होता है कि जैसे आपने information को store किया ये भी information है ये भी information है ये भी information है ये भी information है अब ये सारी information एक दूसरे के साथ में interfere करेंगी यह क्या करेंगी सब आपस में एक दूसरे के साथ में interfere करने लग जाएगी जब इतना जादा interferences हो जाएगा तो जो information चाहिए वो नहीं मिलेगी ब्लॉकेज हो जाएगा जो information हमको चाहिए वो information हमको नहीं मिलेगी तो interferences की वज़े से भी forgetting होती है इस तरीके से दोनों एक दूस की वज़े से इसमें forgetting होरी retrieval failure की वज़े से एक्जाम्पल्स दे दो ज्यादा से ज्यादा क्लियर यह आपको बताना है कोशन नमबर सेवन के अंदर is it okay यह भी clear है अब last two questions वज़े है question number 8 और question number 9 उनको हम देखते है so question number 8 says मैं ऐसा मान देन हूँ कि question number 7 तक सारी चीज़े clear है कोई doubt तो नहीं है कोई doubt है तो मुझे बताया करो comment section में और मैं जितना भी note करवाती हूँ तो आपको याद रहेंगी यह memory ही enhance हो रही आपकी इस तरीके से okay so question number 8 what evidence do we have to say that memory is a constructive process यह बड़ा अच्छा question पूचा है आपसे यह पूचा है कि memory a constructive process है हम मानते हैं कि memory constructive process है लेकिन हम क्यों मानें कि memory constructive process है क्या आपके पास कोई सबूत है आपके पास कोई evidences है यह कहने के लिए कि memory जो है वो एक constructive process है अब इसको क्या करोगे इसको करोगे explain memory as a constructive process कैसे है यह आपको बताना है अब यह पढ़ा हुआ है ना बताओ किस किस ने नहीं पढ़ा है तो आज मैं सब की आपको क्या चीज करनी है कि हमने इसमें डिसकेश किया एक होता है memory एक तरह का reproductive process है ठीक है इसमें हम दो अलग-अलग theorist या philosophers को पढ़ेंगे जो एक बोलते हैं कि memory जो है वो एक reproductive process है जहां पर आप information को reproduce करते हो जो भी information आपने store करके रखी है आप उसको reproduce करते हो वापस से जैसे मैंने कोई चीज याद करी थी तो हम मैं वापस से उसको याद कर रही हूँ तो that is a kind of reproduction दोसरे theorist होते हैं जो बोलते हैं कि memory जो है वो एक constructive process है क्योंकि memory सिर्फ और सिर्फ एक store house नहीं है memory का मतलब यह नहीं कि सिर्फ information को store करके रखा है अब यह जो information है हम इसको analyze भी कर सकते हैं हम इसको interpret भी कर सकते हैं जैसे मान लो मेरे पास में कोई information थी मेरे पास में information थी intelligence की नहीं CID की कोई information नहीं थी मेरे पास में मुझे ऐसा data पता था कि 2 प्लस 4 प्लस 6 is equals to 14 ठीक है मुझे ऐसा पता था लेकिन फिर उसके बाद में यह मेरी memory में data store था कि 2 प्लस 6 प्लस 2 प्लस 4 प्लस 6 is equals to 14 लेकिन फिर बाद में जब मैंने उसको analyze किया और मैंने और भी लोगों से समसा मुझे मेरी teacher ने बताया मतला पहले मैं थोड़ी सी dumb student थी लेकिन फिर बाद में तो मुझे पता चला कि यह तो भीया 12 होता है तो यह एक तरीके का क्या है आपने construct किया न उसको ऐसा नहीं है कि जो चीज आपके mind में थी बस उसी को use कर रहे हो उसमें कुछ नया add करो उसमें कोई चीज गलत है तो उसको हटा उसमें क्या चीज और अच्छा कर सकते हो वो कर तो हम यहां पर देखेंगे कि initial exploration अगर हमने पढ़े थे तो हमने यह देखा कि memory सिर्फ और सिर्फ एक reproduction process है ठीक है पहले हमने यहीं पढ़ा था ना कि यह memory है और memory के storehouse होता है इसमें information आती है उस information को हम store करके रखते हैं और जब भी requirement होता है तो उस information को हम use कर देते हैं यहीं हम जानते थे अभी तक यह व्यों किसने दिया था एविंगॉस में याद रखना यह चीज़े ठीक है एविंगॉस ने इसके बारे में बताया था तो वो यह बोलते थे कि information आपकी store रहती है और आपकी information कितनी ज्यादा मतलब सुरी आपकी memory कितनी ज्यादा अच्छी है यह ह हम तब पता कर पाती है कि आपके जो memory है वो कितनी ज्यादा information को reproduce कर रही है अगर वो ज्यादा information को reproduce करती है मतलब आपकी memory जो है वो बिलकुल accurate है और बहुत sharp memory है आपकी और इसी के साथ साथ में अगर हमको ऐसा लगता है कि हमने जो भी store किया था हम उसको कहीं न कहीं reproduce नहीं कर पा रहे हैं ठीक है हम उसको reproduce नहीं कर पा रहे हैं मतलब किसी तरह का एक memory failure error हमारी memory के अंदर है जिसको हमको correct करने की जरूरत है और वो यह बोलते है इनका कहना यह है जो reproduction की बात करते हैं वो यह बोलते हैं कि यहाँ पर जो memory है वो एक तरह का passively occur हो रही है पैसिव occur होने का मतलब यह है कि जो आपने store किया था वही यहाँ से वापिस reproduce हो रहा है इसमें कुछ नया नहीं हो रहा है जो आया वही चीज हमने आगे pass on कर दी ठीक है तो इसलिए य यहाँ पर जो memory है वो passive occurrence पर based होती है या उसका occurrence जो है वो passively होता है but then comes the constructive view और constructive view किसने दिया बाटलेट ने बाटलेट ने इसके बारे में बताया कि memory जो है वो एक active process है वो ऐसा कोई passive process नहीं है जहाँ पर information आई और वही information को हमने bounce back कर दिया अगर information है तो ये information को हम अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे इसके meaning को हम समझेंगे obviously हमने meaning समझा इसलिए वो information हमारी memory में आई है बट हम उसको analyze भी तो करेंगे हम उसको जो भी stimulus material होगा हम अपने cognition के साथ में उसको जोड़ के देखेंगे हम हमारी learning के साथ में उसको समझेंगे हमारे अंदर जो perception हम उसके थूँ इस information को समझने की कोशिश करेंगे फिर हम इस information को use करेंगे फिर हम इस knowledge को use करेंगे ऐसा नहीं है कि information आई isolation में है और यहीं से bounce back होगी it is an active process क्या बोलते हैं बाटलेट कि यह क्या है यह active process है इसलिए था हम बोल रहे है कि memory a constructive process है देखो प्रोसेस आप पूरा बताओगे लेकिन question को मत भूलना question क्या बोल रहा है evidences दो कि memory a constructive process क्यों है तो आपको बताना है कि abingos ने इतना बताय था देखो अगर जैसे मान लो यह आपका पूरा page है जिसमें आप answer लिखने वाले हो तो start writing down और आप सबसे पहले reproduction वाला process बताना आप abingos इतना बताना abingos आपका सिर्फ इतना होना चाहिए और इतना आपका बाटलेट होना चाहिए समझ रहे हो क्योंकि main चीज़ किस पर focus है constructive process पर अगर आप abingos को ही पूरा explain करने लग जाओगे तो आप constructive process पर कब आओगे आप अपने time को यहाँ पर waste कर रहे हो सिर्फ और सिर्फ abingos को explain करके बलकि पूछा constructive है तो abingos हमको थोड़ा सा बताना है और compare करते हुए हमको constructive पराना है और हमको proof करना है कि memory एक constructive process है आया समझ में जो मैंने बोला यह पर तो introduction आपका कैसे होगा कुछ इस तरीके से कि अगर आप carefully examine करो अभी तक जो हमने memory में discuss किया तो उससे यह पता चलता है कि memory एक तरीके का storehouse है जहां से information reproduce होती है इस concept को abingos ने दिया था वो यह बोलते थे कि memory के accuracy को आप judge कर सकते हो अगर आपने उसमें जो भी store किया है व पैसिबली ओकर होती है पांच लाइन जादा से जादा बहुत जादा से जादा पांच लाइन ठीक है इससे जादा नहीं लिखना फिर आजाओ सीधे constructive प्रॉसेस पर constructive process में बताو कि उन्होंने कहा कि memory जो है वो एक active process है active कैसे है तो वो आप explain करो कि ऐसा नहीं हो रहा है कि memory सरफ isolation में है हम उसको हमारे cognitive процесс के साथ में relate करते हैं ऐसे हमारे learning process के साथ में, अमारे perception के साथ में, हमारी understanding के साथ में, हमारी thinking के साथ में, इन सारी चीजों के साथ में जब हम relate करते हैं तो जो भी store material हमारे पास में है, हम उसको actively use कर सकते हैं, हम उसको actively use कर सकते हैं, इसी लिए memory एक constructive process है, यह आपका पहला point होगा, आप चाहो तो इसको points में लिखना बहुत अच्छा answer प्रेजन्ट होगा आपका second आप ये बता सकते हो कि memory एक constructive process है क्योंकि यहाँ पर हम meaningful material को use करते हैं जैसे text हो गए, folk tales हो गए, fables हो गए इन सारी चीजों को use करके हम memory को construct करते हैं ऐसा नहीं कि जो लिखा है वही पढ़ा और बस उसी को आगे forward कर दिया मैं आपको एक example दो, आपके chapter में जितना भी पूरा content आपको दिया रहता है आप उसको पढ़ते हो, पर इसका मतलब यह नहीं है ना कि आप पूरा पढ़ते हो Bartlett is tempted to understand the manner in which content of any specific memory gets affected by a person's knowledge, goals, motivation, preferences, various other psychological processes यह तीसरा point होगा इसमें कि Bartlett यह बोलते हैं कि आपकी memory है तो जैसे for example कोई information मेरी memory में है और कोई information आपकी memory में है जा सपोज यह S मैं हूँ और यह M आप हो ठीक है तो मेरी memory में कोई information है तो मेरे जो experiences रहे होंगे मेरा जो knowledge रहेगा, मेरा जो interest area रहेगा मेरे जो अपना सारा dimensions रहेंगे उसके according मैं इस information को, इस knowledge को interpret करूँगी उसके according मैं इसको समझूँगी और फिर जहां मुझे useful रगेगा वहां इसको apply कर दूँगी यहां पर आपके experiences मेरे जैसे same तो नहीं रहे होंगे आपका interest मेरे जैसा तो नहीं रहेगा आपकी choices मेरी choices तो नहीं होंगी है ना, तो आप उसको अलग तरीके से समझोगे तो इसलिए एक constructive process है हम इसको नहीं बोल सकते कि यह passive process है यह third evidence है आपको proof करना, अपने हर एक point के साथ में आपको proof करना है कि therefore memory is a constructive process this is why memory is a constructive process this proves memory is a constructive process so last में आप यहीं लिखोगे conclusion में भी कि all these arguments that we have discussed support that memory is a constructive process यह आपका conclusion होगा clear? और भी points है अभी conclude नहीं करना है, यह भी समझ लो तो यहाँ पर वो कुछ experiments वगेरा बताते हैं कि कैसे उन्होंने experiments कंड़क्ट करें और मतलब उन्होंने participants को कुछ material दिया learn करने को और 15 minutes का break दिया जो मैंने आपको पूरे explain किया था यहाँ पर कि फिर उनको बोला कि आप memory को recall करो तो देखा गया कि सब के अलग-अलग dimensions रहे हैं सबने अलग-अलग तरीके से उसको explain किया है जहाँ पर कुछ ऐसे भी थे जहाँ पर errors भी देखे गए तो यह experiment है experiment को इतना जादा focus नहीं करना है में हमको किस एक चीज़ पर ध्यान देना है कि किस तरीके से उन्होंने प्रूफ किया यहाँ पर schema की भी बात की गई है तो schema जो है schema भी active organization है past reactions का past experiences का schema क्या होता है organization of past experiences and knowledge जो हमारे stored information को कही ना कही interpret करता है schema पढ़ा है ना उसी schema का यहाँ पर आप example दे सकते हो तो इस तरीके से जितने भी सारे points में आपको explain करे हैं वो सारा सब कुछ आपको अपने answer के अंदर include करना है clear है और उसको last में लिखना है कि यह सारे points support करते हैं इस argument को कि memory एक constructive process है समझ में आया clear है यहाँ तक इतने में तो कोई doubt नहीं है तो इसको आपको अच्छे से जो है note करना है clear अच्छे से लिखना सारे answer को मतलब आपको 20-30% सिर्फर से फेविन गॉस के बारे में बताना है बाकी का पूरा 70-80% आप लिखोगे किसके बारे में बाटलेट के बारे में ठीक है और conclusion that's it clear है now the last question of your chapter number 7 और बड़ा interesting question mnemonics mnemonics क्या होते हैं suggest करो कि कैसे आप अपनी memory को improve कर सकते हो ये है parts में question ठीक है जो मैं आपको बूल रही थी ना starting में की question बहुत बार parts में पूछा जाता है पहला part है define mnemonics mnemonics क्या होते हैं वो आपको define करना है दूसरा ये पूछा है कि आप कैसे अपनी memory को improve कर सकते हो तो ये mnemonics के अंदर ही पूछा है तो उसी से relate करके आपको बताना है लेकिन question दो parts में है सबसे पहले mnemonics क्या होते हैं वो बताओगे secondly mnemonics कैसे help करते हैं memory organization में वो आप बताओगे तो कैसे help करते हैं एक images, एक organization फिर उसके अंदर भी फर्दर दो-दो divisions होते हैं उसका भी हम एक chart बना लेंगे और chart के थूपर समझेंगे ठीक है clear है तो आपको ऐसे इसको question को answer करना है सबसे पहले बताएंगे कि mnemonics क्या होते हैं तो mnemonics एक तरह का strategies है हम ये बोलें एक तरह की methods है जिसके through हम हमारी memory को improve करते हैं और इन में से जो mnemonics होते हैं वो mainly two types के होते हैं कौन-कौन से यहाँ पर समझें देखो अब अपन थोड़ा से drawing करेंगे यहाँ पर मतलब drawing नहीं करेंगे chart बनाएंगे तो mnemonics यह chart मैंने आपको जब इस topic को explain किया था तब भी बनवाया था और मैं ऐसा आशा करती हूँ आप सभी से कि आपने ताब इसको note किया होगा अगर आपने नहीं किया था तो अभी भी golden chance है कर दो इसको चीक है और ऐसे ही हमको mnemonics को explain करना है अगर question आजाता है किसमें exam में तो so mnemonics दो तरह क्यों होते हैं एक mnemonics होते हैं जहां पर आप images को use करके अपनी memory को improve कर सकते हो और दूसरे mnemonics होते हैं जहां पर organize जो भी content जो भी information आपके पास है आप उसको organize करके using organization नहीं इसमें स्रिफ organization लिखो ठीके information को organize करके आप अपनी memory को improve कर सकते हो अब इनके भी further दो-दो types होते हैं जिसको हम अभी यही पर ही discuss करेंगे ठीके तो मैं अभी बस ऐसे ही बना दे रही हूँ यहाँ पर but explain में आपको उसको थोड़ी देर में करूंगी ठीके यहीं पर यहीं पर यहीं हम डिसकस करेंगे चार्ट आपको बनानी है तो इसलिए वह मैं आपको पहले बनवा दे रही हूँ तो यह दो टरीकेसे से निमोनिक्स जो होते हैं वहाँ मेमरी को एम पर इंप्रूविंग मेमरी नोट कर ले इसको यहांपर लिख लो इन इंप्रूविंग और इन्हेंसिंग improving or enhancing memory चीक है वो होते हैं कौन निमोनिक्स clear है यह आपको इतना note करना है यहां पर now coming back to our images कि images कि थूँ आप कैसे कह सकते हो तो जबी भी आप किसी चीज़ को remember, recall, information को अपनी memory में retain करने की कोशिश कर रहे हो तो कोशिश करो कि आप उसमें कुछ images वगरा को use कर दो और images के through क्या होता है कि हम ज़ादा interact कर पाते हैं जैसे for example मैं आपको कोई story सुना रही हूँ और अगर मैं आपको सरफ stories सुना रही हूँ तो आपको उतना interest नहीं आएगा लेकिन मैं आपको उसके साथ साथ में यहां पर video भी दिखाने लग जाओं उस story से related तो आप जादा relate कर पाओगे आप जादा connect कर पाओगे आपको stories जादा समय तक याद भी रहेगी तो इसलिए बोला जाता है कि images जो होते हैं वो बड़े ही powerful होते हैं bring out powerful feelings and clarity in mind इससे कोई भी information है तो उसको लेके clarity आपके mind में आजाती है आप उसको अच्छे से समझ जाते हो अच्छे से वह आपको connect कर पाती है तो इसलिए हम images के through भी अपनी memory को improve कर सकते हैं अब इसमें दो devices होते हैं एक होती है keyword method एक होती है lossy method तो यही आपको यहाँ पर लिखना है यहाँ पर आपको लिखना है keyword method चीक है keyword method and here write it down lossy method एक होती है keyword method एक होती है lossy method keyword method के अंदर हम क्या करते हैं हम जो भी information है उसको कुछ keywords के साथ में relate कर लेते हैं जैसे for example अगर we want to learn words of any foreign language जैसे मैंने आपको उता है कि Spanish में जो एक word है जिसको बोला जाता है peto Spanish में एक word है peto तो उसको हमने relate कर लिया pot के साथ में English हमको आती थी तो हमने उसको relate कर लिया pot के साथ में तो pot एक तरीके का keyword हो गया यहां पर कि जब भी वो peto word को याद करना है तो आप pot word को याद कर सकते हो ठीक है इसका example मैंने आपको दिया था वह यह example यहां पर भी लिख देना ओके यह होती है keyword method lossy method के अंदर क्या होता है कि अगर आप किसी object वगेरा को remember करना चाह रहे हो तो उसको उसकी physical space के साथ में remember कर दो जैसे आपको ममी ने बोला था कि बजार जाना बजार से tomatoes tomatoes लेकर आना और साथ साथ में bread लेकर आना और जो है क्या लेकर आना for example ममी ने बोला था शैजवान लेकर आना तो आपने क्या कर लिया आपने उसकी location देख लिया आपने शैजवान होता है डाइनिंग टेबल पर रखा होता है bread जो है वो kitchen में रहती है तो उसका bread कैसी दिखती वो याद कर लिया और tomatoes fridge में रहते तो fridge का drawer याद कर लिया और जब आप market में कहें तो आपने थोड़ा से recall करने की कोशिश करी तो आपको fridge दिखी, dining table दिखी, आपको kitchen दिखी, आपको तीनों चीज़ी यादा कही है कि मुझे यह समान बजार से लेना था यह example यहाँ पर दिया गया था, तो वो हो जाती है आपकी lossy method, उसमें आपको यह सारा कुछ explain करना है, जो यहाँ पर लिखा है, जो मैंने आपको बोल के बताया है, वो आपको लिखना है, clear, then comes, next, that is mnemonics using organization, अब आप organization करके किस तरीके से अपनी memory को improve कर सकते हो, तो इसमें दो method होती है, एक होती ही chunking method, एक होती है first letter technique, okay, एक क्या होती है, chunking and the other one is first letter technique, ठीक है, यह दो methods के थ्रू हम organization करते है, chunking समझते हो, क्या करते है हम, कि parts में कि कोई बड़ी unit है, तो उसको चोटी चोटी units में divide किया, और फिर उसको हम याद करने की कोशिश करते हैं, जैसे, for example, अब मैंने आप से कहा कि ये number को आपको याद करना है, ठीक है, तो आपको इतना बड़ा number याद करने में तो बहुत मतलब time भी लगेगा और एकदम से याद भी नहीं होगा, तो क्या किया, इसको कुछ चंक्स में divide कर लिया, कैसे चंक्स में, 1947, इंडिया गॉट इंडिपेंडेंट, 1991, इंडिया ने economic reforms, LPG policy adopt कर, economic reforms किये, 2004, इंडिया में एक सुनामी आती है, clear, तो ऐसे करके हमने याद कर लिया, अब मैं आप से पूछू, बताओ, क्या नंबर दिखा है, तो आप बोलोगे, 1947, 1991, 2004, क्यों, क्योंकि ये हमने chunks में divide करके, इसको याद कर लिया, clear, तो ये एक चीज होगी, आपकी chunking, इसमें हम क्या करते हैं, group में कर लेते हैं, concept, जो भी क्या होता है, first letter technique के अंदर, हम जैसे हमको कोई बहुत long sentence याद करना है, या for example, कोई ऐसी चीजे हमको याद करने हैं, जिसके अंदर बहुत जादा content है, तो हम उसका first word याद कर लेते हैं, जैसे इसमें example दिया है, कि जितने भी colors होते हैं, आपके, किसके, rainbow के, तो उसमें violet है, indigo, blue, green, yellow, orange, red, seven colors होते हैं, अब हम इतने सारे को जो है, कैसे याद करेंगे, बहुत बार confused हो जाते हैं, क्योंकि हम बहुत सारे colors को जानते हैं, तो मान लो हमारे मन में pink आजे, तो हम pink लगा देंगे उसके अंदर, लेकिन ऐसे में क्या होगा, interference होगा, क्योंकि हम colors को बहुत करना सकते हैं, जैसे violet का V ले लिया, indigo का E, B blue से, G का green, yellow का Y, O का orange और R का red, तो ये एक word बन गया, विब क्योंकि है, इसे बोलते हैं, first letter technique, तो इसके through B, हम हमारी memory को enhance करने में help कर सकते हैं, इसमें को और चीज़े कर सकते हो, examples लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर, ऐसे example लिख और, ओके, chunking में क्या कर सकते हो, तो वो 1947 और वो जो example दिया था, वो लिख लो, ठीक है, कैसे लिखो के example को, ऐसे लिखो, example लिखा, ऐसे लिखो, and then इसमें, chunking लिखके, chunks लिखके, 1991, 1947, 2004, इसको पहले, और इसको बात में, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो, lossy method और keyword method में भी, अगर आपको कुछ example suitable लगता है, तो वो भी आप लिख सकते हो, तो वो पता है कि चार्ट में ही सारी चीज़े दिख जाएंगी, कि आपको सब कुछ आता है, फिर आप उसको explain कर रहे हो, यह चीज़े बहु को detail में हम discuss कर चुके हैं, और साथी साथ में question answers भी कर चुके हैं, जो आपकी book में दिये हैं, so this is all of our nine questions of chapter number 7, human memory, जिसके हमने answers देखे, flow charts देखे, pattern जो मैंने note कर वाया है, उसको अच्छे से note करके रखना, वो आपको अच्छे से आगे तक काम आएगा, 12th में भी वही काम आन नहीं है, still कोई भी doubt है, तो मुझे बताना comment section में, आपके सारे doubts को मैं वहाँ पर भी answer कर दूँगी, ठीक है, और मैं जितना पूसती हूँ ना, इतना कि ये समझ में आया, इसका answer दो, वो भी मुझे comment section बताया करो, मैं सब के comments को like भी करती हूँ, जहां मुझे लगता है, तो revise, revision is the key to success and revision is also a key, जिसके through memory में रहेगा सारा chapter, ठीक है, तो ये आपको पते चला ना, human memory से, तो वहीं हम करेंगे, हम करेंगे revision, जो भी हमने पड़ा है, ताकि हम उसको भूले नहीं, ठीक है, एक बार में पूरे chapter को करेंगे, revise, है होप सो, सारी चीजे clear है, कोई भी doubt है, तो मुझे comment section में बताओ, हम मिलेंगे next lecture में, बस जाते जाते एक और छोटी सी information ले लो मुझसे, कि Magnet Brins की website को कैसे access करना है, तो जैसे कि आप जानते हो, daily lectures आपको मिलते है, Magnet Brins की YouTube चैनल पर, साथ ही साथ में Magnet Brins की app है, उसे भी आप Play Store से डाउनलोड कर सकते हो, अब देखो जो Magnet Brins की website है, वो है सबसे मज़दार चीज, वहाँ पर आपको मिलेंगे सारे courses, सारे classes, सारे subjects, सारे topics, सारे chapters, सब कुछ मिलेगा, और sequence में मिलेगा, सबसे बड़ी बात है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई परिशानी नहीं होगी, किसी चीज को ढूंडने में, ऐसा Magnet Brains.com, जैसे आप यह एंटर करोगे, यह Magnet Brains Education Platform आपके सामने उपन होगा, इसको स्क्रॉल करोगे तो देखोगे, यहाँ पर explore top courses के option दिये हैं, यहाँ पर यह देखो सारे classes हैं, सारे courses हैं, आपको जो भी class या जो भी course पढ़ना है, उस पर बसे click करना, जैसे मानलो आपको देखो आप यहाँ पर CUET है, Hindi Medium है, English Medium है, UP Board है, बिहार Board है, आपको जो भी पढ़ना है, जैसे आपको English Medium पढ़ना है, तो आपने English पर click किया, classes K2L, आप यहाँ पर आपको सारी classes दिख रही हैं, आपको जो class पढ़ना है, मानलो आपको class 11 पढ़ना है, तो आप class 11 पर click कर दो, आपको यह दिख रहे हैं, सारे subject class 11 के, ठीक है, सभी के नीचे watch now लिखा हुए, आपको दिख रहा है, जो भी subject आपको पढ़ना है, watch now पर click कर दो, जैसे मानलो आपको class 11 psychology पढ़ना है, तो यह class 11 psychology लिखा है, book का नाम भी लिखा है, book का नाम आपने दिखा, watch now पर click किया, यहा सारे chapter wise videos, अब आपको यहां सारे chapter दिख रहे हैं, आपको जो chapter पढ़ना है, उस पर click करा, उस से related sub topics देखे, जो topic पढ़ना है, watch now पर click किया, तो कोई भी course हो, कोई भी class हो, कोई भी subject हो, कोई भी topic हो, कोई भी chapter हो, just click on watch now और यह आपका video open, अब यहां पर बढ़िया से concepts को इसलिए आप Magnet Brins के website को access कर सकते हो, यहां पर आपको 100% free and quality education मिलती है, बिना किसी paid subscription के, यहां पर आपको कोई payment नहीं करना, कोई coupon नहीं खरीदना, किसी तरह का कोई भी आपको payment नहीं करना है, सब कुछ free है, quality के साथ में, best teachers के साथ में, बस बने रहे हो Magnet Brins के साथ में, और अपने friends और relatives को भी Magnet Brins के बार में बताओ, ताकि वो भी 100% free and quality education को access कर सके, so I hope so, सारी चीज़े clear हैं, और वीडियो पसंद आया, तो जल्दी से कर दो, like, share और subscribe, हम मिलेंगे हमारी next video lecture में, thank you very much